हेलो फ्रेंड्स आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत हैं मैं हूँ बाल मुकुन मौर्या और आप देख रहे हैं ग्यान एक स्पी तो टॉपल सी न्यूस लिबस के लिए मैंने ये मास्टर क्लास क्रियेट की इसमें आपको एक हजास से ज़्यादा इंपॉर्डन क्वेशन्स मिलेंगे और अधिकतर ऐसे क्वेशन्स हैं जो कि टॉपल सी एक्जाम में पूछे गए हैं और इस क्लास में आपको टॉपल सी न्यूस लिबस पे आधाई सभी टॉपिक्स पे क्वेशन्स मिलेंगे तो अगर आप टॉपल सी एक्जाम की तयारी कर रहे हैं तो ये एक लिखने को मिलेंगी और प्लस आपको ट्रपल से एक्जाम क्वालिफाई करने में काफी मदद मिलेगी ओके तो आए देखते हैं आज का सबसे पहला question और हम चाहेंगे कि आप इसको एक mock test के तरह लिजे और इन सभी questions के right answer आप लोग comment box में comment करते रहेगा last में आपके कितने questions correct हुए हैं comment करके जरूर बताएगा तो हर एक question के बीच में आपको हम थोड़ा सा time देंगे इस बीच आप इन questions के right answer comment box में comment कर सकते हैं तो सबसे पहला question है पिछली slide पर जाने की shortcut key क्या है page down, page up, back space या फिर B तथा C और ये सबी questions आपको हिंदी और इंगलिस तोनों language में मिलेंगे तो आपको जो भी language पसंद आते हैं उसमें आप questions के right answer comment कर सकते हैं तो इस question के right answer होगा option D, B तथा C पिछली slide पर जाने के लिए back space या फिर page up का इस्तिमाल किया जाता है अगला question है F, SF का phone room क्या है और इस question के right answer है option B, free software foundation इसका full form होता है और अगला question है LibreOffice में track change option किस menu में होता है तो LibreOffice के वीडियो में मैंने अल्रेडी बताया है practically कि track change क्या होता है इसका कहाँ पर हम इस्तिमाल करते है तो अगर आपने इस syllabus नहीं complete किया है तो आप हमारे channel की playlist में जाके triple C, new syllabus नाम की playlist है यहाँ से आप triple C का नया syllabus complete कर सकते है और इस question का right answer है option B, edit menu के अंदर होता है track change का option और अगला कुछ ने निम्ड में से कौन सा cyber सुरच्छा खत्रे का एक प्रकार नहीं है denial of service, man in the middle attack, fishing या फिर piracy और man in the middle attack कई बार short form में लिखा रहता है M, I, T, M और इसका full form भी कई बार एक सामें पूछा गया है तो इसका full form होता है man in the middle attack और इस question का right answer है option D, piracy जो की cyber सुरच्छा खत्रे का एक प्रकार नहीं है और अगला कुछने USST का पूर्ण रूप क्या है और इस question का right answer है option C, unstructured supplementary service data और अगला कुछने निम्न में से कौन सा उक्रण सीधे मुद्रित पार्थ input करने के लिए इस्तिमाल किया जा सकता है OCR, OMR, MICR जिसको पुलते हैं माइकर या फिर उप्रोक्त सभी और इस question का right answer है option A, OCR और इसका full form भी कई बार्थ जाम में पूछा जाता है optical, character, recognition इसका full form होता है और अगला question है संदेश या mail बनाने के लिए हम किस बिकल पर click करते हैं send, compose, draft या फिर create तो ये question email से जुड़ा हुआ है अगर हम किसी को mail send करना चाते है तो इन में से किस का या कौन से बिकल का इस्तिमाल करेंगे और इस question का right answer है option भी compose और अगला question है input file के अंत में कौन सा नियंतरन वर्ण संकेत देता है तो ये question जुड़ा हुआ है Linux operating system से और ये question काफी important है कई बार triple C exam में repeat हुआ है और इस question का right answer है option B, control plus D और अगला question है USST कहाँ पर कारी करता है mobile, ATM, POS, POS का full form होता है point of sale या फिर all of the above तो USST एक mobile banking service होती है और इसके इस्तेमाल हम mobile के द्वारा करते है तो इस question का right answer है option E, mobile और अगला question है internet के जनक कौन है ये काफी popular question है I hope आप सभी को पता होगा इस question का right answer क्या है तो यहाँ इस question से कई सारे questions पूछे जा सकते हैं इस question का right answer है option E, band surf ने internet को double up किया या इनको internet का जनक कहा जाता है अब अगला option है या पे Tim Berners-Lee, इन्होंने www.wide web को double up किया था और इन्होंने TCP protocol को भी double up किया था और अगला option है Ray Tomlinson एक question पूछा जाता है कि सबसे पहला email किसके द्वारा भीजा गया तो Ray Tomlinson के द्वारा सबसे पहला email भीजा गया था और इसी तरह से एक और question पूछा जाता है कि सबसे पहले browser को किसने double up किया थो most है कि सबसे पहला GUI पे आधारिती एक web browser है जिसको Mark Anderson ने double up किया था इस question से कई सारे questions बन सकते हैं तो आप इसको अच्छी तरहिके से कहीं पे no down कीजिएगा और अगला कुछने CSS का mode room क्या है और इस question का right answer है option C Cascading Style Seats और अगला कुछने slide के उपरी margin में क्या print किया जाता है footer, header, text या फिर इन में से कोई नहीं और इस question का right answer है option B header print किया जाता है और अगला कुछने IMPs के द्वारा भुकतान किया जा सकता है तो triple C exam में true false के कुछ questions पूछे आते हैं हलाकि समय true false के questions बहुत ही कम पूछे आते हैं 10 से 5 ही questions ऐसे होते हैं जो की true false में पूछे जाते हैं और total 100 questions होते हैं triple C exam में और इस question का right answer होगा true बिल्कुल सही IMPs के माध्यम से भुकतान किया जा सकता है और अगला कुछने www का पूण रूप क्या है ये काफी popular question है यहाँ पे देखी चार बार w लिखा गया है और तीन बार होता है तो इसका full form होता है word wide bib जबकि यहाँ पे चार बार लिखा गया है और इस पे बेस्ट कई और भी questions पूछे जा सकते हैं और इस question का right answer है option B word wide bib warm इसका full form होता है और कई बार exam में ये भी पूछा जा सकता है कि www क्या है तो यहाँ पे देखी चार बार अगर डबलू लिखा हुआ है तो यह होता है एक टू जी क्या है triple C syllabus में एक E governance नाम का topic है जिससे जुड़ा हुआ यह question है और इस question का right answer है option A business to government और अगला question एक किस topology में computer एक दूसरे से जुड़े होते है तो कौन से ऐसी topology है जहाँ पे computer direct एक दूसरे के cable के माध्यम से जुड़े होते हैं star, ring, tree या फिर miss और इस question का right answer है option D mass topology mass topology कैसी topology होते है जहाँ पे जितने भी systems होते हैं वो directly cable के माध्यम से एक दूसरे से connect होते हैं और अगला कुछ ने Ubuntu में default browser क्या है और कई बार एक साम में ये भी पूछा जा सकता है Ubuntu क्या है तो Ubuntu एक Linux पे आधारित operating system एक Linux flavor operating system है तो सबसे पहला option है Firefox, Chrome, Opera या फिर chromium और इस question का right answer है अपसने Firefox, Ubuntu operating system में default web browser होता है और अगला कुछ ने कौन सा network सहरों, देसों और दुनिया को जोड़ता है LAN, MAN, WAN या फिर WAN और इन सबी के full form में पूछे आते हैं Local area network full form होता है LAN का MAN, Metropolitin Area Network और WAN का full form होता है Wide Area Network और WAN, WAN का full form होता है Virtual Area Network और इस question का right answer है option C, WAN और अगला कुछ ने अब एकस पहली mechanical calculator machine थी तो इस question का right answer होगा false अब आकस एक manual calculating machine थी जिसको बिस्सो का सबसे पहला manual computer माना जाता है और अगर हम mechanical calculator की बात करें तो Pascal scale Pascal के द्वारा डबल अब किया गया सबसे पहला mechanical calculator था और अगला कुछ ने calc में max का मान क्या होगा जहां range a1 colon a3 दिया है तो calc या excel में एक function इस्तेमाल कियाता है max जो की maximum value को निकालने के लिए इसका हम इस्तेमाल करते हैं और इस question का right answer होगा option A max a colon a3 जब हम excel या calc में range को define करते हैं महां पे colon का इस्तेमाल किया जाता है जैसे यहां पे लिखा हुआ a1 colon a3 एक range है जहां से a1 colon a3 के बीच जितने भी cells होंगे उन सबी को यह calculate करेगा और महां पे जो भी available values होंगे उनमें से maximum value को find out करेगा और अगले कुछे ने whatsapp पर किसी group में कितने लोगों को जोड सकते हैं सबसे पर आप सने 128, 256, 500 या फिर 512 तो आप में बहुत से लोग होंगे जो किसी न किसी group में जुड़े होंगे या आपने खुद कोई group बनाया होगा तो आपको पता है को इसमें maximum कितने members को add किया जा सकता है और इस question का right answer है option B 256 और अगला question है निम्न में library office का extension है और यह question काफी popular है और इस question का right answer है option D.oxt library office का extension होता है और अगला question है E governance में B2B क्या है और इस question का right answer है option A business to business और अगला question है Linux एक open source application software है तो इस question का right answer होगा false अब यहाँ पर problem क्या है Linux एक open source system software का उदारण है या फिर एक तरीके का operating system है Linux एक operating system है जो की open source है लेकिन यहाँ पर इस question में लिखा गया है application software software जो की गलत है जिसके विज़े से question का right answer होगा false और अगला कुछने एक computer को IP के आवस्ता किस में होते है LAN, MAN, Internet या फिर उप्रोक्त सभी तो जब हम किसी device को किसी network के साथ connect करते हैं तो वहाँ पे IP address required होता है ताकि उस network पे उस particular machine को या device को identify किया जा सके तो इस question का right answer होगा option D उप्रोक्त सभी क्योंकि ये सभी एक network के प्रकार है और अगला question है library office में spread seat क्या है Excel, Calc, Lotus, VG Calc बहुत simple सा question है और इस question का right answer है option D calc अगला question है library office में प्रतिवक्त सीट में column की अधिक्तम संख्या कितनी है ये question काफी popular है एक्सर्ट प्रस एक्जाम में पूछा जाता है और इस question का right answer है option C 1024 और अगला question है library office में एक सिल में अधिक्तम वर्ण की संख्या क्या है means library office Calc के किसी एक सिल में अधिक्तम कितने character लिखे जा सकते है और इस question का right answer है option D 32767 total number of character किसी एक सिल में लिखे जा सकते है और अगला question ने July 2010 में इंडिया के लिए कौन सा browser launch किया गया तो आज इस video में मैंने सभी topics related questions को सामिल किया है जो कि पहले triple C exam में पूछे जा चुके हैं तो आप इस video को last तक जहूर देखेगा काफी important questions आपको देखने को मिलेंगे और यह ऐसे questions हैं जो कि कई कई बार triple C exam में repeat हो चुके है और इस question का right answer है option C epic एक browser है जो कि July 2010 में इंडिया के लिए launch किया गया था और अगला question है LibreOffice में help की shortcut की क्या है ती काफी simple से question है इस question का right answer होगा option E F1 LibreOffice या फिर OpenOffice या फिर अगर हम बात करें Microsoft Office के तिन तीनों में help के लिए F1 का इस्तिमाल किया जाता है और अगला question है calc में दिनांग insert करने की shortcut की क्या है और इस question का right answer है option B control plus colon का इस्तिमाल किया जाता है और इसी तरह question पूछा जा सकता है calc में time insert करने की shortcut की क्या है तो इस question का right answer हो जाएगा control plus shift plus colon और अगला question है भेजा हुआ mail कहां पर store होता है inbox, bin, draft या फिर send box तो जब आप किसी को email भेजते हैं तो गो email आपको कहां पर दिखाई पड़ेगा और इस question का right answer है option D send box जब आपका mail send हो जाता है तो वो send box के अंदर मिलता है और अगला question है email द्वारा attachment भेजने की आदिकतम सीमा क्या है 15 MB, 20 MB, 25 MB या फिर 15 GB और इसी तरह एक और question पूछे जाता है कि किसी भी email account में maximum storage caps T क्या होती है, कितना storage मिलता है तो इस question का right answer होगा option D 15 GB तक मिलता है किसी एक email account में mail storage के लिए और इस question का right answer होगा option C 25 MB और अगला question ने personal computer किस प्रकार का computer है mini, micro, mainframe या फिर small और इस question का right answer है option B micro computer है, personal computer को हम micro computer के नाम से भी जानते है और अगला question है, LibreOffice Calc में default cell चौणाई क्या है ये question काफी popular है, कई बार exam में repeat हुआ है तो जब आप LibreOffice Calc में काम करते हैं तो वहाँ पे आप देख सकते हैं किसी भी cell की default चौणाई क्या है और उसे आप change भी कर सकते हैं लेकिन जब वहाँ पे आप values देखते हैं कि इसकी चौणाई कितनी है तो वो inches में display करता है तो इस question का right answer है option C 0.89 inch और कई बार इसको centimeter में convert करके भी इस question को पूछा गया है तो आप इसको centimeter में convert करके कहीं पे note down कीजेगा और अगला कुछ ने library office writer में नई file open करने की shortcut की क्या है control plus n, alt plus n, shift plus n या फिर control plus o तो यह काफी simple से question है maximum application में control plus n किसी एक नई file को create करने के लिए control plus n shortcut की का इस्तिमाल किया जाता है और अगला कुछ ने writer में save as की shortcut की क्या है तो writer के videos में मैंने already यह सारी shortcut की इस काफी detail में practical के साथ बताई है तो अगर आपने triple C news syllabus नाम की playlist है वहाँ से videos देखे होंगे तो easily आप इस तरह के सभी questions के answer दे पाएंगे क्योंकि मैंने वहाँ पे practically सभी shortcut keys को पता है writer, calc और impress को हर इक topic को काफी detail में practical के साथ explain किया है तो अगर आपने नहीं देखा है तो आप इन videos को जरूर देखी का इससे आपको काफी कुछ सेखने को मिलेगा और plus अगर आप triple C exam देने जा रहे हैं इससे आपको काफी help मिलेगी तो इस question का right answer है option C control plus plus S का इस्तिमाल किया जाता है save as के लिए अब ये कई बार पूछा जाता है save as का इस्तिमाल क्यों किया जाता है कहां पे करते हैं अगर पहले से save किसी file को किसी दूसरी location पे या किसी दूसरे नाम से save करना है तब हम save as का इस्तिमाल करते हैं और पहले बार जब आप किसी file को create करते हैं उसको save करना चाते हैं तो save का इस्तिमाल करते हैं और अगला question है निम्न में कौन सा social media सबसे लोगपरी है तो ये काफी simple से question होगा आप सभी को पता होगा कौन सा ऐसा social media है जो सबसे ज़्यादा popular है Facebook, Twitter, Telegram या फिर Instagram और इन सभी questions के PDF आपको Telegram चैनल पे मिल जाएंगे तो आप चाहें तो join कर सकते हैं इस कलिंग इस वीडियो के description में दिया गया है तो इस question के right answer है option A, Facebook सबसे लोगपरी social media है और अगले question ने user और software के मद्द समन्वे स्थापित करता है तो सबसे पहला option ने system software application software, central processing unit या फिर hardware तो operating system के video में मैंने काफी detail में बता है कि operating system क्या है किस तरह से काम करता है तो operating system user और software के मद्द एक समन्वे या फिर interface प्रोवाइड करने का काम करता है जो कि एक system software का उधारन है तो इस question का right answer होगा option ने system software और अगला question ने A.E.P.S का पूर्ण रूप क्या है ये भी काफी popular question है और इस question का right answer है option ने A.E.P.S का फुल फॉर्म होता है और अगला question है इस question का computer है प्रतम, द्वती, त्रती या फिर चतुर्थ और इस question का right answer है option B. द्वती मिन्स second generation का एक computer है और कई बार ये भी पूछा जा सकता है ये किस प्रकार का computer है तो इस एक main frame computer है IBM 1401 और अगला question है I.E.M. का उदारन नहीं है तो I.E.M. का full form होता है instant messenger तो सबसे पहला option है Instagram, Telegram, WhatsApp, Facebook तो यहाँ पे पूछा गया है कौन सा उदारन नहीं है तो इस question का right answer है option D. Facebook और अगर यहाँ पे लिखा होता Facebook messenger तो Facebook messenger एक instant messenger का उदारन है जबकि Facebook instant messenger का उदारन नहीं है एक simple सा social media platform है और अगला question है E.C.S. का पूण रूप क्या है और इस question का right answer है option है Electronic Clearing Service जो की banking से जुड़ा हुआ एक question है और अगला question है 3D printing किसके लिए उप्योग किया जाता है बहुतिक से digital या digital से बहुतिक या फिर दोनों या फिर इन में से कोई नहीं तो 3D printer का इस्तेमाल के जाता है किसी object को print करने के लिए means digital to भौतिक इस question का right answer होगा option B और अगला question है या किसी square को बनाते समय shift के साथ ना बनाए तो उसका प्रतिरूप होगा छोटा बनेगा, बला बनेगा, पूर्ण square नहीं बनेगा या फिर slide के बीच नहीं बनेगा तो impress के वीडियोज में मैंने practically बताया है अगर आप shift के साथ में किसी square को बनाते हैं तो क्या होगा और shift के बिना उसे बनाते हैं तो क्या difference होगा और इस question का right answer होगा option C पूर्ण square नहीं बनेगा जब आप shift के साथ किसी object को ड्रैक करते हैं तो चारो direction में एक साथ बढ़ता है ताकि वो पूर्ण square बन सके तो यहाँ पर इस question का right answer है option C और अगला question है जब एक उब्भोकता, दूसरे उब्भोकता के साथ सेवाओं का आदान प्रदान करता है तो क्या कहलाता है C to G, C to B, C to C या फिर B to C और इस question का right answer है option C C to C means consumer to consumer और कई बार exam में इसका full form भी पूछा गया है और अगला question है इन में से कौन सा search engine चीन का है याहू, Google, Baidu, Yandex और इस question का right answer है option C Baidu और अगला question है Facebook क्या है Social Media, Media, Entertainment या फिर उप्रोगत सभी तिये काफी simple सा question है आप सभी को पता होगा इस question का right answer क्या है option A, Social Media और अगला question है इन में से कौन एक internet का नाम है NTT, NET, NFT या फिर NIT तो इन्टरनेट को NET के नाम से भी जानते है तो इस question का right answer होगा option B, NET और अगला question है spread seat में row और column के प्रतिछेदन को क्या कहते है जहाँ पर row और column मिलते हैं तो उस particular location को या जगे को किस नाम से जानते हैं बिल्कुल size question का right answer होगा option C, Cell और अगला question है इनमें से कौन सही image format है JPG, GIF, BMP या फिर उप्रोक्त सभी तो किसी image को store करने के लिए कई अलग अलग तरह के image extension का इस्तेमाल किये जाता है जिसमें से JPG, GIF, BMP ये सभी image के extensions होते हैं तो इस question का right answer होगा option D, उप्रोक्त सभी और अगला question है calc में full screen की shortcut की गया है तो calc, writer और impress इन सभी के important shortcut keys के वीडियोस में पहले upload कर चुका हूँ अगर आपने नहीं देखा है तो cc news syllabus नाम की playlist है यहां से ही आप सभी shortcut keys के वीडियोस देख सकते है और इस question का right answer है option D, control plus F plus J और अगला question है STTP में T का मतलब क्या है कई बार exam में STTP का full form पूछा जाता है इस question का right answer होगा text transfer क्योंकि STTP का full form होता है hyper text transfer protocol और कई बार exam में यह भी पूछा जाता है कि STTP protocol किस port number पे कारी करता है तो port number 80 पे STTP काम करता है और अगला question है LibreOffice Writer में अधिक्तम जूम क्या है 300, 400, 500 या फिर 600 और इस question का right answer है option D, 600 LibreOffice Writer का maximum जूम है वो होता है 600 और अगला question है retweet करना क्या कहलाता है तो सबसे पहला option है फिर से posting दोबारा post, नया post या फिर इन में से कोई नहीं और इस question का right answer होगा option A, फिर से posting और अगला question है credit card का बिसकार किस नहीं किया ये काफी important question है अगर आपको इस question का right answer नहीं पता है तो आप कहीं पे note down कीजेगा और इस question का right answer है option A, John Begins ने credit card का बिसकार किया और अगला question है TCP IP network model में कितनी layers होती है तो कई बार exam में EV पूछा जा सकता है कितनी प्रकार के network models है तो दो तरह के network model हैं जिनका इस्तिमाल किया जाता है एक होता है TCP IP और दूसरा होता है OSI network model तो TCP में total 4 layers होती है जबकि OSI की बात करें तो आपे total 7 layers होती है तो इस question का right answer होगा option A, 4 layers और अगला question है निम्न में GUI पर आधारित operating system कौन सा है Linux, Windows, Ubuntu या फिर उप्रोक्त सभी GUI का full form होता है graphical user interface, Linux, Windows, Ubuntu ये सभी GUI पर आधारित operating system है तो इस question का right answer होगा option D, परोक्त सभी अब यहाँ पर एक और question पूछा जा सकता है इन में से कौन सा operating system है जो कि GUI और CUI means command user interface दोनों पर आधारित है तो Linux और Ubuntu Ubuntu एक operating system है जो कि Linux पर based होता है ये दोनों CUI और GUI पर काम करते हैं इनका दोनों में इस्तेमाल किया जा सकता है और अगला question है Inbox और Outbox दोनों समान है बहुत simple सा question है इस question का right answer होगा false Inbox और Outbox दोनों अलग-अलग होते हैं किसी के द्वारा भेजेगे email को Outbox के अंदर store किया जाता है जबकि जो mail हम receive करते हैं वो Inbox के अंदर store होता है और अगला question ने monitor वा keyboard किस प्रकार का device है Simplex, Harp Duplex, Full Duplex या फिर Duplex तो इससे related भी कई बार अलग-अलग तरह से questions पोछे जाते हैं तो आपको पता होना चैए Simplex, Harp Duplex या Full Duplex क्या होता है तो Simplex में क्या होता है किसी एक direction में data भेजा जा सकता है जैसे कि आपका cable TV Cable TV में क्या होता है वो सिर्फ signals को receive करता है इसी तरह अगर हम keyboard और mouse की बात करें या monitor की बात करें तो ये एक ही direction में data को flow करते हैं जैसे monitor सिर्फ data को receive करता है, keyboard सिर्फ data input करता है मींस keyboard keys के माध्यम से system को input देता है तो एक ही direction में या पे data flow होता है तो इस case में इस question का right answer होगा option A Simplex और अगर हम Harp Duplex की बात करें तो याँ पे दोनों direction में data भेजा जा सकता है जबकि same time पे दोनों direction में data भेजना Harp Duplex में possible नहीं होता है और इसका एक example होता है walkie talkie जब हम walkie talkie के माध्यम से बात करते हैं तो वहाँ पे over and out last में जब हम अपना sentence complete करते हैं तो over and out बोलते हैं तो इसका मतलब होता है कि अब आप बोल सकते हो जो आप बोलना चाहते हैं तो एक time पे एक ही direction में data flow होने की condition में वहाँ पे Harp Duplex का इस्तेमाल किया जाता है और अगर हम full duplex के बात करें तो यहाँ पे दोनों direction में data same time पे flow होता है और इसको हम example के तोर पे अगर देखें तो mobile phone जिसमें आप दोनों direction में एक साथ बात करते हैं तो एक दूसरे को same time पे आवाज सुनाई पड़ते हैं तो it means यहाँ पे दोनों direction में same time पे data flow हो रहा है और अगला कुछने Linux system में कुल run इस्तर है means कितने run labels होते हैं Linux operating system में 4, 5, 6 या फिस 7 ये काफी important question है और कई बार exam में ये भी पूछा जा सकता है कि run labels का इस्तिमाल किस command की साथ किया जाता है तो एक init process होता है जिसके साथ में हम run labels का इस्तिमाल करते हैं वो total 7 labels होते हैं 0, 2, 6 यहाँ पे जो counting होती है वो total 7 होती है जबके जब हम इसका इस्तिमाल करते हैं तो 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 इस तरह से run labels का इस्तिमाल किया जाता है और अगला question है 25 computer वाले network में किस topology के लिए सबसे ब्यापक cable बिचाने की आवस्तिता होगी तो कौन से ऐसी topology है जिसको setup करने के लिए सबसे ज़्यादा cables की जरुवत होती है star, mesh, ring या फिर bus तो यह काफी simple question है इस question कर आई टान सोग option B mesh topology में सबसे ज़्यादा cables की requirement होती है क्योंकि यहाँ पे जितने भी systems होते हैं वो एक दूसरे के साथ direct cable के माध्यम से connect होते हैं जिसके वाज़े से यहाँ पे maximum cables की requirement होती है as compared to star, ring या फिर bus topology अब यहाँ पे एक और question पूछा जा सकता है कि 25 computer को mesh topology के माध्यम से connect करने पे total कितने cables की आवज़ सकता होगी तो इसके लिए एक formula होता है topology के वीडियो में मैंने बताया है explain किया है किस तरह से हम इस formula के इस्तेमाल कर सकते हैं तो यह formula होता है n n-1 divide by 2 तो इस तरह से हम निकाल सकते हैं total number of cables कितने लगेंगे तो आप इस तरह से निकाल सकते हैं कि 25 computer को mesh topology के माध्यम से connect करने पे कितने cables की आवज़ सकता होगी और अगला कुछने flight simulator आम तोर पर निम्द स्रेणियों में से किस स्रेणि का होता है application software, system software, embedded software या फिर open source software और इस question का right answer है option C, embedded software अब embedded software होते क्या है यह manufacturer द्वारा जब हम hardware को double up करता है जो भी manufacturer उस time पे उसके अंदर एक application या software को store करता है जिसको बोला जाता है embedded software और अगला कुछने network पर computer के बीच data packets aggressive करने के लिए निम्ल खित में से कौन सा उपकरण जिम्मेदार है repeater, modem, router या फिर hub और यह सभी networking device होते हैं इसके बारे में भी मैंने triple C, news syllabus, online classes में इन सभी devices के बारे में काफी detail में बताए किस तरह से यह काम करता है और कहाँ पर इसका इसका इस्तेमाल के जाता है तो आप एक बार इस playlist को जरूर देखिएगा इससे आपको काफी कुछ सेखने को मिलेगा और इससे आप syllabus भी complete कर पाएंगे और triple C, news syllabus पर बेस टीस अभी वीडियोज आपको इस playlist में मिल जाएंगे तो इस question का right answer यह option C, router के इस्तेमाल किया जाता है और अगला question ने निम्न लिखित में से कौन एक बंद दरवाजे से गुजरने की अनुमती देने के लिए बैतिगत, क्रेडेंसियल पढ़ने के लिए एक भावतिक सुरच्छा प्रणाली में कारे करता है access control reader, सुरच्छा scanner, BR sets या फिर memory card reader तो कई बार जब आप किसी office में जाते होंगे तो वहाँ पर जो कर्मचारी होते हैं, employee होते हैं वो entry कले एक card का इस्तेमाल करते हैं जो कि swipe card की तरीके का होता है, entry card होता है तो इस question कर I answer होगा, option A access control card reader का इस्तेमाल किया जाता है उस card के माध्यम से उस दरवाजी को open करके हम वहाँ पर entry कर सकते हैं और अगला कुछ ने केवल computer program के वास्तविक कारी को model करने वाले संचालन के चरणबत तरीके जो सीधे निस्पादित नहीं किया जा सकता है तो कई बार क्या होता है जब आप questions को हिंदी में देखते हैं तो पढ़ने में या समझने में difficulty हो सकती हैं तो आप उसका English version जरूर देखें ताकि आपको समझ में इस question में क्या पूछा गया है तो किसी भी program को लिखने से पहले या किसी भी problem को solve करने से पहले उसकी algorithm डबल अप की जाती है जो किसी भी problem को solve करने का step by step solution होता है तो इस question का right answer है option D algorithm और अगला question है निमले खित में से कौन MS word में find and replace का बिकल्प नहीं है match case find whole words only match prefix find by document date तो इसको भी मैंने practically बताया है किस तरह से हम find and replace का इस्तिमाल कर सकते है और वहाँ पे कौन कौन से options होते है तो इस question का right answer है option D find by document date नाम का कोई भी option नहीं होता है मेंस इसका हम इस्तिमाल नहीं कर सकते है और अगला कुछन है IP network पर audio और video के लिए किस protocol का उप्योग करते है ये काफी important question है सबसे पहला option है BGP, RTP, UDP, SMTP और इस question का right answer है option B, RTP और कई बार इक साम में इसका full form भी पूछा जा सकता है तो इसका full form होता है real time transmission protocol और अगला कुछने बिलों के भुकतान के लिए online प्रणाली का लाभ है अगर आप online bill payment करते हैं तो उसका क्या फायदा होगा बिल पे secure है, बिल भुकतान सुविदा जनक है या फिर बिल पे आपका समय बचाता है या फिर उप्रोगत सभी तो बहुत सिंपल से question इस question का right answer होगा option do उप्रोगत सभी ये सभी laugh मिलते हैं या benefit मिलते हैं अगर हम online payment का इस्तेमाल करते हैं और अगला कुछने पंच card सबसे पहले किसके द्वारा paste किया गया था ये काफी popular question है अगर आप history से जुड़े हुई वीडियोस देख चुके होंगे तो आपको पता होगा इस question का right answer क्या है और इस question का right answer है option हर्मन होलरेत हम यहाँ पे questions के बीच में ज्यादा time duration नहीं रख रहे हैं क्योंकि काफी सारे questions discuss करने हैं तो इस वज़े से यहाँ पे थोड़ा सा gap कम करने हैं आप जल्दी से जल्दी इन सभी questions के right answer comment box में comment करते रहेगा और अगला question ने भीजे गए email कहाँ पर store होते हैं inbox, draft, send box या फिर trash box तिये question कई अलग अलग तरह से पूछा जाता है जैसे कुछ time पहले अभी यहाँ पे question discuss कर चेके हैं जो कि same इसी तरह का था और इस question का right answer रोगा option C, send box भीजे के email send box के अंदर store होते हैं और अगला question ने ब्रत्तकार plate के रूप में भंडारण का माध्यम कौन सा है flash, drive, disk, registers, gas, memory तो circular plates के form में storage के लिए हम इस्तेमाल करते हैं disk का तो इस question का right answer रोगा option B, disk और अगला कुछने OLX किसका उदारण है सबसे पहला option B to B, B to C, C to C, या फिर C to B तो OLX एक ऐसा platform है जहाँ पर आप सामान को purchase कर सकते हैं या फिर sell कर सकते हैं तो यहाँ पर सिर्फ customers होते हैं जो कि अपना product sell करते हैं या फिर कुछ customers होते हैं जो कि वहाँ से products को purchase करते हैं तो इस question का right answer है option C, C to C means consumer to consumer का इस्तेमाल करता है या इस पे आधारित OLX एक platform है जो काम करता है और अगला question है C for text क्या है तो इस cyber security से जुड़ा हुआ एक question है जो कि computer science में cryptography नाम का एक subject है जिस से जुड़ा हुआ एक question है और यहाँ पर जब हम कोई message भीजते हैं तो उसे secure बनाने के लिए उसको हम encrypt करते हैं और इस question का right answer है option C encrypted text को हम cipher text के नाम से भी जानते हैं और कई बार एकसाम में यह भी पूछा जा सकता है कि encrypted text को किस नाम से जानते हैं तो cipher text को encrypted text के नाम से जानते हैं या फिर encrypted text को हम cipher text के नाम से भी जानते हैं और decrypted text को हम plain text के नाम से भी जानते हैं Decrypted Text को किस नाम से जाना जाता है तो उसको हम Plain Text के नाम से जानते हैं और अगला कुछिन है जब हम Computer में दस्तवेज बनाते हैं तो अस्थाई रूप से दस्तवेज कहां पर संग रहित होता है जब कोई हम Document Create करते हैं तो Temporary वो कहां पर Store रहता है और इस Question का Right Answer होगा Option यह RAM Random Access Memory में जब हम कोई Document Create करते हैं और जब तक उसे हम Save नहीं करते हैं वहाँ पर काम करते रहते हैं तब तक वो Document हमारा RAM पर Store रहता है जब उसे हम Save करते हैं तो वो Document हमारा Hardisk पर या जो भी हमारा Secondary Store डिवाइस से वहाँ पर Store हो जाता है और अगला कुछ ने ULSI का किस पीड़े में प्रियोग हुआ और कई बार एक्जाम में इसका Full Form भी पूछा जा सकता है तो इसका Full Form होता है Ultra Large Scale Integration तो 5th Generation में ULSI और AI means Artificial Intelligence इन दोनों का इस्तेमाल किया जाता है तो इस Question का Right Answer होगा Option D, 5V means 5th Generation और अगला कुछ ने Calc में Filter क्या है तो यह मैंने Calc के वीडियोज में Practically बताएं कि Filter Option कहां पे होता है और इसका हम किस तरह से इस्तेमाल करते हैं तो आप इन सभी वीडियोज को जरूर देखे इससे आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा और इस तरह के Questions के Right Answer भी आप इसली दे पाएंगे तो इस Question का Right Answer है Option है बिसिस्ट पंक्तियों को देखने के लिए और अगला कुछ ने निम्न में असमांतर Operator कौन सा है Means Inequality Operator कौन सा है और इसको मैंने पहले Practically भी बता है कि Calc में या Excel में Inequality Operator के लिए किस सिंबल का इस्थिमाल करते हैं इस Question का Right Answer होगा Option A Less Than, Greater Than ये दोनों साइन एक साथ अगर हम इस्थिमाल करते हैं तो एक Inequality Operator की तरह से काम करता है और अगला कुछ ने ट्रेंडिंग सिंबल क्या है तो ये बहुत सिंबल से Question आप सरी को पता होगा Has Track का इस्तिमाल किया जाता है तो इस Question का Right Answer है Option C Has और अगला कुछ ने Linux में किस कमांड का उप्योग किसी फाइल के स्वामेत Means Ownership को बदलने के लिए किया जाता है ये भी काफी Important Question है और इस Question का Right Answer है Option D C-H-O-W-N और इसका Full Form होता है Change Ownership अगर किसी फाइल या डारेक्टरी की Ownership चेंज करना है तो इस Particular Command का इस्तिमाल किया जाता है और अगला कुछ ने Operating System का मूल है सबसे पहला Option है Init Process, Kernel, Bios या फिर इन में से कोई नहीं तो इस Question का Right Answer है Option B, Kernel जो कि Linux Operating System का मुख्य या Main Component होता है और अगला कुछ ने P2P और Client Server Architecture समान है ये Question कई बार repeat हो चुका है ट्रिपल सी एकसाम में जब से इन ट्रिपल सी का नया स्ले बस लागू हुआ है और P2P का मतलब होता है Point to Point ये Peer to Peer और Client Server ये कलक तरीकी का Architecture होता है जहाँ पे एक Server होता है और कई सारे Client होते हैं जो कि उस Server का इस्तिमाल करते हैं जबकि Peer to Peer की बात करें तो यहाँ पे दो सिस्टम Directly Cable के माध्यम से एक दूसे से Connect होते हैं जिनके पास Similar Permissions होते हैं जबकि अगर हम Client Server Model की बात करें तिहाँ पे Server जो भी Permission Client को देता है सर्फ उन्ही Permissions को वो Accept करता है या उसी Permission के Basis पे काम कर सकता है तिहाँ पे Client और Server इन दोनों के बीच में जो Communication होता है वो Maximum Depend करता है Server के उपर क्योंकि वो Limited Permissions देता है Client को और Client से उतना काम कर सकता है या उस तरह की Request भीज सकता है जो से Permissions दे गई हैं जबकि Peer-to-Peer में बात करें तिहाँ पे दोनों के पास समान Permissions होते हैं तो इस Question का Right Answer होगा False क्योंकि ये दोनों Equal नहीं होते हैं या समान नहीं होते हैं और अगला कुछन है निम्न में से कौन Web Browser का उदारण नहीं है तो सबसे पहला आप्सने Google Chrome Internet Explorer Safari अवास तो इस Question का Right Answer है आप्सन डी अवास तेक Antivirus है ना कि Web Browser और अगला कुछन है एक Firewall हो सकता है Hardware, Software Hardware और Software दोनों या फिर इन में से कोई नहीं तो Firewall किसी भी सिस्टम को सुरच्छा प्रदान करता है जब हम किसी Laptop, Desktop और किसी भी Computer को इंटरनेट से Connect करते हैं तो Firewall उसकी सुरच्छा के लिए जाता है जो कि Software या Hardware दोनों फॉर्म में हो सकता है या फिर Hardware और Software का Combination भी हो सकता है तिस Question कर आइट आंसर होगा Option C, Hardware और Software दोनों और अगला Question है C, A, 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 S का पोर्ण रूप क्या है ये Question जुड़ा हुआ है Cloud Computing से और इस Question कर आइट आंसर है Option C, Communication as a Service और अगला Question ने Bheem App द्वारा भेजे जा सकने वाले धन की सीमा क्या है 20,000 per transaction या 40,000 per day या फिर 10,000 per transaction या फिर A और B दोनों तो Bheem App के माद्यम से आप 20,000 per transaction कर सकते हैं या फिर एक दिन में maximum 40,000 रुपे भेज सकते हैं जो कि एक Normal Theme App का Limit होता है तो इस Question कर आइट आंसर हुगा Option D, A और B दोनों और अगला Question ने एक ही समय में कई प्रोग्राम चलाने को कहा जाता है Multitasking, Foreground Tasking Single Tasking या फिर Symmetric और इस Question कर आइट आंसर है Option A, Multitasking और अगला Question ने भारत से बाहर पैसे भीजने के लिए उप्योग होता है RTGS, NEFT, SWIFT या फिर IFSC और यहां पर एक और Question पुछा जा सकता है कि भारत से बाहर पैसे Receive करने के लिए इन में से किसका इस्तिमाल किया जाता है ति इन दोनों Question का सहीम आंसर होगा इस Question का Right Answer आंसर है Option C, SWIFT Code का इस्तिमाल किया जाता है और अगला Question है NEFT सुविधा की सुरुवात कब हुई 2002, 2004, 2005 या फिर 2008 और इस Question का Right Answer है Option C, 2005 में NEFT सुविधा की सुरुवात हुई और अगला Question है LibreOffice Writer में Default Page Orientation क्या है तो दो तरह की Page Orientation होते है एक होता है Landscape और दूसा होता है Portrait तो अगर हम Writer की बात करें तो यहाँ पे Default Page Orientation होता है Portrait तो इस Question का Right Answer होगा Option D, Portrait और अगर हम Impress की बात करें या फिर PowerPoint की बात करें तो यहाँ पे जो Default Page Orientation होता है वो Landscape तो यह याद रखिएगा इस पे बेस भी कई सारे Questions पूछे जाते है और अगला Question है CC से एक से अधिक Email नहीं बेज सकते हैं कई पर एक्साम में CC का Full Form भी पूछा जाता है तो यह Question पूछा गया है Email से Related जब आप किसी को Mail बेजते हैं तो यहाँ पे CC और BCC दो तरह के Options होते हैं तो CC का Full Form होता है Carbon Copy और BCC का Full Form होता है Blind Carbon Copy तो यहाँ पे इस Question में पूछा गया है CC से एक से अधिक Email नहीं बेज सकते हैं जोकि गलत है CC में आप Multiple Email आइडी टाइप करके कि आप कई सारे लोगों को एक साथ Email भेज सकते हैं तो इस Question का Right Answer होगा False और अगला को इसने Libre Office में थिसारस के लिए Short Cut कुणजी क्या है तो जब आप Impress, Calc या PowerPoint, Word, Excel में काम कर रहे होते हैं तो कई बार आप कुछ Word टाइप करते हैं और उसके बारे में उसका Synonym या Antonyms जानना चाते हैं तो हम थिसारस Option का इस्तिमाल करते हैं ओके तो इस Question का Right Answer होगा Option B Control प्लस F7 और इसी तरह से गर आप किसी Particular Word की Spelling चेक करना चाते हैं तो आपे F7 का इस्तिमाल किया जाता है और अगला कुछने Libre Office में Word Count कहां दिखाई देता है Task Bar, Status Bar, Title Bar या फिर Side Bar और इस Question का Right Answer है Option B, Status Bar जो की सबसे नीचे का बार होता है जहां पे Total Number of Pages कितने हैं या Total Number of Word Count दिखाई पड़ता है और अगला कुछने Phone Pay क्या है E-Valid, NIC Card, E-Governance या फिर E-Mail तो आप में से बहुत से लोग होंगे जो Phone Pay का इस्तिमाल करते हैं जो की एक E-Valid है तो इस Question का Right Answer होगा Option E-Valid और अगला कुछने Default Roop से Libre Office Calc में कितने Work Seat होते हैं तो जब आप Libre Office Calc को Open करते हैं तो आपे Default Roop से एक Work Seat Open होते हैं आप चाहें तो आपे Multiple बना सकते हैं और कई बार एकसाम में ये भी पूछा जा सकता है कि अधिकतम कितने Work Seat बना सकते हैं तो Libre Office Calc में जो अधिकतम Work Seat Create करने की सीमा है वो है 10,000 में अधिकतम 10,000 सीट साब बना सकते हैं जबकि Default Roop से एक सीट होते हैं तो इस Question का Right Answer होगा Option है 1 और अगला कुछेने Email ID में कितने भाग होते हैं तो सबसे पहला Option है 1, 2, 3, 4 तो किसे भी Email ID में दो पार्ट होते हैं सबसे पहला Part होता है User ID और उसका Next Part होता है Domain Name तो User Name और Domain Name दो पार्ट होते हैं जिसको Separate करने के लिए Add the Rate Symbol का इस्तेमाल करे जाता है तो इस Question का Right Answer होगा Option B 2 और अगला कुछेने वाइफाई का पूर्ण रूप क्या है तो इस Question का Right Answer है Option C Wireless, Fidelity, Wi-Fi का Full Form होता है और अगला कुछेन है किस कार्ड के लिए हम अग्रेम भुगतान करते हैं मिन्स कौन सा ऐसा कार्ड है जिसके लिए Advance में पेमेंट करने की आवसकता होती है तो इस Question का Right Answer है Option D प्रिपेड कार्ड के लिए Advance में पेमेंट करने की आवसकता होती है और अगला कुछेन है इनिट प्रक्रिया मींस प्रॉसस की ID क्या है तो Linux में जितने भी प्रॉसस होते हैं उनकी प्रॉसस ID होती है तो इनिट एक प्रॉसस है जिसकी प्रॉसस ID होती है 1 तो इस Question का Right Answer होगा Option B ये काफे Important Question है और ये भी Question कई बार टुपल सी एकजाम में रिपीट हो चुका है अगला कुछेने Function Sailing 120,11 का मान क्या होगा ये काफे Important Question है इससे पहले भी कई बार रिपीट हो चुका है इसको दो तरह से पूछा जाता है तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं Sailing Function क्या करता है जैसे यहाँ पे लिखा गया है 120,11 इसका मदलब है जब हम Sailing Function को अपलाई करते हैं तो 120 के बाद कौन सा ऐसा नंबर आएगा जोकि 11 से Divisible होगा इसी तरह से एक और Function पूछा जाता है तो अगर हम यहाँ पे Sailing का इस्तेमाल करते हैं तो 120 के बाद कौन सा ऐसा नंबर होगा जोकि 11 से Divisible होगा तो इस Question का Right Answer होगा Option C 121 जोकि 11 से Divisible है जोकि 120 के बाद नंबर आता है और इसी तरह से गर यहाँ पे Sailing के जगे पे फ्लोर का इस्तेमाल किया जाता है तो फ्लोर भी सेम इसी तरह से काम करता है बस फ्लोर में यह difference होता है कि Sailing यहाँ पे 120 के जस्ट बाद वाले नंबर को Consider करता है कि कौन सा ऐसा नंबर है जोकि यहाँ पे दे गए जैसे कि यहाँ पे लिखा होगा 11 यहाँ पे जो भी नंबर होगा उससे डिविजबल कौन सा नंबर होगा और अगर हम यहाँ पे फ्लोर का इस्तेमाल करते है तो यह क्या करता है जैसे यहाँ लिखा गया है 120 तो 120 से पहले कौन सा ऐसा नंबर होगा जो इस particular number जैसे कि यहां पे लिखा गया है 11 जो कि इससे divisible होगा तो यहां पे floor और selling दो तरह के functions पूछे आते हैं और यह question लगबग इसी तरह से कई बार repeat हो चुका है काफी important question है तो आप इसको अलग से कहीं पे note down कीजेगा और अगला question ने तस्वीर की दिशा बदलने के लिए हम clip art में किस बिकल्ब का उपयोग करते हैं rotate, move, cut या फिट, transpose तो यह काफी simple question है अगर हम किसी picture को rotate करना चाते हैं तो rotate option का इस्तेमाल करते हैं इस question का right answer होगा option A और अगला question ने इस सिच्छा संस्थानों के लिए domain name क्या है .org, .int, .edu या फिर उप्रोगत सभी तो आप कई अलग-अलग educational institutes के domain name देखते होंगे उनके website के domain name क्या होते हैं उससे आपको पता चल जाएगा कि यह किस प्रकार की domain है तो यहाँ पर इस question का right answer है option C, .edu और इसी तरह से सिच्छन संस्थानों means educational institutes के लिए .ac.in नाम का domain भी यूज किया जाता है और अगला question ने दिशा और स्थान को खोजने के लिए किस app का उपयोग करते हैं और इस question का right answer है option D, Google Map और अगला question ने recycle bin भेजे बिना किसी वी फाइल को स्थाई रूप से हटाने के लिए means delete करने के लिए किस shortcut कुझी का इस्तेमाल किया जाता है तो इस question का right answer होगा option E, shift plus delete के साथ अगर किसी file को हम delete करते हैं तो वो recycle bin में ना जाके directly delete हो जाती है, एक तरह से permanently वो file delete हो जाती है और अगला question E-wallet कहां पर उपयूग कर सकते हैं तो सबसे पहला option है, online shopping, digital payment, online ticket booking या फिर उप्रोक्त सभी तो आजकल कई तरह के e-wallet का इस्तेमाल किया जाता है, जिसका इस्तेमाल online shopping या digital payment या फिर online ticket booking क्लिक किया जा सकता है तो इस question का right answer है option D, उप्रोक्त सभी और अगला question ने Instagram किस से सम्बन्दित है, Twitter, Facebook, Google या फिर या हो तो Instagram की parental company है Facebook, तो Instagram Facebook से related है, सम्बन्दित है, इस question का right answer होगा option B और अगला question ने CC का पूर्ण रूप, तो I hope पता चल चुका होगा, इस question का right answer क्या है, क्योंकि इससे पहले भी हम इसको explain कर चुके है बिल्कुल साई, इस question का right answer है, option B, carbon copy और अगला question है, UPI में U क्या है, तो UPI का full form होता है, unified payment interface, तो इस question का right answer होगा, option B, unified और अगला question है, hyperlink insert करने की shortcut की क्या है, और इस question का right answer है, option A, control plus K, जो कि impress, writer, calc, या फिर MS Word, Excel, PowerPoint, इन सभी में, same shortcut key का इस्तेमाल किया जाता है, hyperlink को insert करने के लिए, hyperlink क्या होता है, किस तरह से हम इसको insert करते हैं, practically already मैं calc, impress और writer की वीडियो में बता चुका हूँ और अगला question है, library office writer में page break करने की shortcut की क्या है, और इस question का right answer है, option B, control plus enter, और इसी तरह से एक question पूछा जाता है, paragraph बिना change की के, line change करने की shortcut की क्या है, तो ये, इस question का right answer हो जाएगा, shift plus enter, और अगला question ने, topology का उपयोग, land के लिए, नहीं किया जा सकता, तो topologies का इस्तेमाल किया जाता है, किसी भी network में systems को आपस में किस तरह से connect किया जाएगा, कई तरह की topologies होती हैं, जैसे की star, mess, burst, tree, ring, तो इस question का right answer होगा, false, land, man, when, इन सभी में topologies का इस्तेमाल किया जाता है, और अगला question ने, O, S, S का पौन रोग क्या है, और इस question का right answer है, option D, open source software, और आप लोग इन सभी questions के right answer, जरूर comment box में comment करते रहे, से आपका confidence level डबलप होगा, और last में कितने questions correct हुए हैं, ये भी हमें comment करके जरूर बताएगा, और अगला question ने, IMEI number में कितने digit होते हैं, तो IMEI एक number होता है, जो कि आपके phone में physically store किया जाता है, means जब आपका phone manufacturer होता है, तो manufacturer द्वारा आपके phone में ये store कर दिया जाता है, जो कि एक address होता है, जिसके मादम से आपके mobile phone को track किया जाता है, और इस question कर right answer है option B, 15 या फिस 17, और अगला question ने, IMEI pin में कितने digit होते हैं, तो जब आप किसी IMEI application का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि भीम, तो यहाँ पे दो तरह के pin इस्तेमाल होते हैं, एक login pin होता है, जिससे आप अपने UPI account में login कर सकते हैं, तो वहाँ पे total 4 digit का pin required होता है, और अगर हम transaction pin की बात करें, जो M pin का एक तरीके का प्रकार होता है, M pin होता है, जिसके माधिन से आप किसी को amount transfer कर सकते हैं, या फिर आप अपने bank account का balance चेक करने के लिए, इस pin का इस्तेमाल करते हैं, जो कि एक 6 digit का pin होता है, तो इस question कर I answer है, option है 4 digit, और अगला question है, PTM कारोबार इस्तांतरित करता है, सबसे पहला option है, digital payment, e-ballot, online bank, या फिर इन में से कोई नहीं, और इस question का right answer है, option है, digital payment, और अगला question है, ब्लूटूथ किस प्रकार का network है, land, man, van, या फिर pen, तो ब्लूटूथ पर्सनल एरिया network मीन्स, pen का एक उदारण है, इस question का right answer होगा, option डी pen, और अगला question है, ब्यक्तिगत computer की पहचान करने के लिए, IMEI महत्तुपूर्ण है, तो इस question का right answer होगा, false, IMEI number का इस्तिमाल किया आता है, mobile phone को track करने के लिए, जबकि computers को track करने के लिए, उसकी पहचान के लिए, Mac address का इस्तिमाल किया जाता है, और अगला कुछने, POS का उप्योग किसके साथ होता है, PIN, CVV, MPIN या फिर में से कोई नहीं, तो POS का full form होता है, point of sale, एक machine होती है, जहाँ पे आप card स्वाइब करके payment कर सकते हैं, तो जब आप POS के माधम से payment करते हैं, तो वहाँ पे आपको ATM PIN की requirement होती है, तो इस question का right answer होगा, आप तर ने PIN, और अगला को इसने control plus Y किसके लिए उप्योग किया जाता है, तो अगर आप triple C exam की तयारी कर रहे हैं, तो में यह तरप से हमेशा एक suggestion रहता है, कि अगर एक बार में आप एक अच्छे grade से triple C के exam qualify करना चाते हैं, तो आप slabbers जरूर complete करें, slabbers complete करने के लिए मुश्किल से आपको 10 से 12 दिन का time लगेगा, और यह freely available है, आप हमारे चैनल की playlist में जाके triple C new slabbers नाम की एक playlist है, उसको follow कर सकते हैं, और इसके सास्त में आप practice भी क कर सकते हैं, practice करने के लिए आप हमारी website www.ganxp.com पे visit कर सकते हैं, यहाँ पे आपको triple C new slabbers के recording questions मिल जाएंगे, और चाहे तो आप हमारे चैनल पे काफी सारे videos upload हैं, जो कि online test से related हैं, जहाँ पे आपको काफी important questions के videos मिल जाएंगे, आप यहाँ से practice करते रहें, और इस video में भी काफी सारे ऐसे questions होंगे, जो कि same to same question आपको triple C exam में देखने को मिल सकते हैं, ओके तो इस question के right answer और option B, redo, control प्लस Y का इस्तिमाल किया जाता है, redo के लिए, और अगले कुछ ने भीम एप कब launch किया गया था, 2014, 15, 16 या फिस 17 और इस question के right answer है, option C, 2016 में भीम एप को launch किया गया था, और अगला question है, लिब्रे आफिस इंप्रेस में नई slide जोड़ने की shortcut की क्या है, इस question को लेकि कई सारे लोग confused रहते हैं, अगर हम नई presentation बनाना चाहते हैं, तो नई presentation create करने के लिए हम इस्तिमाल करते हैं, control प्लस N का, और अगर हम कोई presentation बना रहे हैं, वहाँ पे कोई एक नई slide एड़ करने हैं, तो उसके लिए हम इस्तिमाल करते हैं, control प्लस M, तो इस question का right answer है, option B, control प्लस M, क्योंकि इस question में पूछा गया है, नई slide जोड़ने की shortcut की क्या है, जोगी control प्लस M होगी, और अगला question है, one nibble में कितने bytes होते हैं, तो one nibble होता है, four bit, और eight bit equal होता है, one byte, तो I hope समझ में आ चुका होगा, इस question का right answer क्या है, one nibble होता है, half byte के बराबर, तो इस question का right answer है, option B, 0.5, और यह question कई बार पूछा गया है, कई बार यहां पे 0.5 के जगे पे half लिखा रहता है, और अगला question है, भीम आप को किस रिजर बैंक गवर्नर के समय प्रारम किया गया, तो यह भी काफी important question है, और भी कई अलग अलग तरह के एक्जाम्स में इस question को पूछा जा सकता है, तो इस question का right answer है, option B, उर्जित पतेल, और अगला question है, formula div b2, b3 का परिणाम क्या होगा, यदि b1 equal 1, b2 equal 3, b3 equal 6 हो, 1, 2, 3, या फिर name question mark, तो जब किसी भी प्रकार की formula error होते हैं, तो वहाँ पे has name question mark का एक error message आता है, तो div नाम का कोई function नहीं होता है, जिसके वज़े से this question का right answer होगा, option D, name has question mark, और अगला question है, mobile phone किसका उदाहरण है, सबसे पहला option है, mini computer, micro computer, मुख्य computer या फिर्ण में से कोई नहीं, और इस question का right answer है, option B, micro computer, और अगला question है, phone pay के द्वारा एक दिन में transaction सीमा क्या है, 20,000, 40,000, 50,000, या फिर 1,00,000, और इस question का right answer है, option D, 1,00,000, और अगला question है, आकार में सबसे बड़ा computer किस PD का था, तो यह काफी आसान question है, आप सभी को पता होगा, किस generation के computer, आकार में सबसे बड़े थे, और इसके मैंने generation के वीडियोस में काफी detail में भी बताया है, कौन-कौन से technology इस्तेमाल होती थी, कौन-कौन से computers थे, तो इस question कर right answer है, option D, पहली PD या first generation, और अगला question है, phone पे किस से संबन्दित है, NPCI, UPI, RBI या फिर E-Valid, तो phone पे कि UPI F है, तो इस question कर right answer होगा, option B, UPI, और अगला question है, BGA का phone रूप क्या है, तो BGA graphics port होता है, और इस question कर right answer है, option B, video graphics array, जिसके माध्यम से monitor को CPU से connect किया जाता है, कई अलग-लग display unit को इस port के माध्यम से connect किया जाता है, जैसे कि monitor या फिर projector, और अगला question माईकर कोड में कितनी संख्याएं होती है, तो अगर आप checkbook का इस्तिमाल करते हैं, तो वहाँ पे checkbook में नीचे की तरफ माईकर कोड दिया रहता है, तो इस question का right answer है, option D, nine digits, जो माईकर कोड होता है, वो total nine digits का होता है, और अगला question ने दस्तवीज part के पीछे धुंदला दिखाई देता है, तो अगर आप कोई document create करते हैं, उसके नीचे धुंदला सा क्या दिखाई पड़ता है, वाटर मार्क, इस question का right answer होगा, option C, वाटर मार्क, जब आप किसी document में वाटर मार्क सेट करते हैं, तो आपका जो भी text content होता है, वो उस वाटर मार्क के उपर दिखाई देता है, जबकि वाटर मार्क सबसे नीचे उस document में धुंदला सा दिखाई पड़ता है, और अगला question ने market place, फेस्बुक द्वारा प्रदान की जाने वाली किस प्रकार की सेवा है, और यहां से एक और question पूछा जा सकता है, कि market place किसका उत्पाद है, या किस से संबंदित है, तो marketplace फेस्बुक से संबंदित है, marketplace फेस्बुक का एक अलक से platform है, जो कि बिलकुल OLX की तरह से काम करता है, यहां पे लोग अपने सामान को खरीज सकते हैं, बेज सकते हैं, खरीदने और बेजने के लिए इस platform का इस्तेमाल किया जाता है, हलाकि marketplace फेस्बुक का जो application है, platform है, अभी तक हिंडिया में launch नहीं किया गया है, तो इस question का right answer है, option is C to C, customer to customer, और अगला question है, निम्न में क्या hard copy तयार करता है, scanner, monitor, printer या फिर disk, तो document हमाई दो तरह के होते हैं, एक soft copy format में होता है, एक होता है hard copy format, जो हमाई system में store document होते हैं, वो soft copy में होते हैं, जो हम print करते हैं, जो printer के माध्यम से हमें print out मिलता है, वो एक hard copy होता है, तो hard copy तयार करने के लिए, create करने के लिए हम इस्तिमाल करते हैं, printer का, तो इस question का right answer हो और अगला कुछने email द्वारा फाइले भेजने को क्या कहते हैं upload, download, aggressive, attach आप इस तरह के कई सारे questions आप अलग-अलग तरह की books में या pdf में पढ़ सकते हैं लेकिन कई बार क्या होता है questions हमें समझ में नहीं आते हैं तो यहाँ पर मैं वीडियो में काफी detail में question को explain करने कोसिस करता हूँ ताकि इससे जुड़ा हुआ कोई भी doubt है वो clear हो जाए तो इससे क्या होता है आप इस questions आजली याद कर सकते हैं या याद हो जाते हैं बिलकुल इस question का right answer होगा D, attach और अगला कुछने निम्ण में CP command के बारे में मदद पाने के लिए किसका उपयोग करेंगे और कई बार एक्साम में ये भी पूछा गया है कि Linux operating system में किस command का استعمال किसी भी command की help के लिए किया जाता है तो man एक command होता है जो किसी भी command की help के लिए man का استعمال किया जाता है जिसका syntax होता है सबसे पहले आपको लिखना है man और उसके बाद एक single space दिना है उसके बाद उस particular command को type करना है जिसके बारे में आप जानना चाते हैं तो इस question कर right answer option b man space cp और अगला question है impress में alignments जैसे text image को ब्यवस्थित करने के लिए प्रियोग करते हैं तो इस question कर right answer होगा option d layout का इस्तेमाल करते हैं और अगला question है LibreOffice writer में templates का प्रबंधन करने के लिए shortcut कुझी क्या है तो template को manage करने के लिए कौन सी shortcut की इस्तेमाल की जाते है writer के shortcut की इसके वीडियोज में practically बता चुका हूँ किस तरह से हम slide के template को या writer के template को manage करने के लिए कौन सी shortcut की इस्तेमाल करेंगे तो इस question का right answer होगा option एक control plus if plus n का इस्तेमाल करते हैं और अगला question है impress के लिए default extension क्या है means जब हम impress में किसी भी presentation को save करते हैं तो by default किस extension में save होती है और इस question का right answer है option B ODP open document presentation इसका full form होता है तो full form भी पूछा जा सकता है आप इसको भी याद रखिएगा open document presentation और अगला question है facebook account खोलने की नियुनतम उम्र क्या है 12 year, 13 year, 16 year या फिर 18 year और इस question का right answer है option B 13 year अगर आप facebook account open करना चाहते हैं तो कम से कम आपकी उम्र 13 साल होनी चाहिए और अगला question है कौन से memory बार बार refresh होती है ROM, RAM, P-ROM या फिर E-P-ROM और इस question का right answer है option B RAM random access memory जो की बार बार refresh होती रहती है और कई बार exam में RAM और ROM से related कई अलग अलग तरह के questions पूशे जाते हैं जैसे की ROM एक non-volatile memory है, non-volatile वो memory होती है जो की power off होने के बाद भी data store रहता है और RAM एक volatile memory है, जैसे हम power off करते हैं अपने system को shutdown करते हैं इसमें store data automatic delete हो जाता है और अगला question ने कौन सा नया browser बिंडो 10 के साथ paste किया गया है तो इस question कर right answer option D, it's एक नया browser है जो की बिंडो 10 के साथ में launch किया गया है और अगला question ने छोटे छोटे pixels को icon कहा जा सकता है तो यह काफी important question है icon किसी भी program का एक graphical form होता है जिसको हम click करके उस particular application को या program को run कर सकते हैं या open कर सकते हैं जबकि अगर हम pixels की बात करें तो यह हमारे display unit के सबसे छोटे components होते हैं तो इस question कर right answer होगा false क्योंकि यह दोनों अलग-अलग होते हैं और अकला question है क्या email id में उप्योग करता नाम बदल सकते हैं क्या किसी एक email id में username बदला जा सकता है रोज 7 ता 1 दो बार हमेशा कभी नहीं तो किसी भी email id को create करने के बाद उसका username बदला नहीं जा सकता है तो इस question का right answer होगा option D कभी नहीं और अगला question है निम्न में Linux पर आधारित operating system नहीं है Ubuntu, Red Hat, CentOS, BST तो Ubuntu, Red Hat, CentOS ये तीनों Linux पर आधारित operating system है जबकि BST एक Linux operating system नहीं है और अगला question है IBM system 38 computer work का प्रतने दित्तु करता है means किस प्रकार का computer है small scale computer, large scale computer या फिर super computer या फिर इन में से कोई नहीं ये भी एक important question आप चाहिए इसको अलग से no down भी कर सकते है तो इस question का right answer है option है small scale computer और अगला question है calc में वर्तमान बिंडो से बाहर निकलने के लिए shortcut key क्या है तो यहाँ पे जिसे लिखा गया है calc और जिसी तरह से यहाँ पे impress और writer भी लिखा जा सकता है इन तीनों के लिए same shortcut key का इस्तेमाल किया जाता है और इस question का right answer option है control plus w और अगर हम पूरी तरह से library office को बंद करना चाहते हैं तो इसके लिए इस्तेमाल करते हैं control plus q और अगला question है ps2 port में कितने pin होती है ps2 एक port होता है जिसके माद्यम से mouse को या keyboard को connect किया जाता है इसमें total 6 pins होते है तो इस question का right answer होगा option b6 हलाकि ps2 एक ऐसा port है जो कि आज की date में एक तरह से outdated है अभी जो जितने भी नए pc आते हैं laptop होते हैं वहाँ पे आपको ps2 port देखने को नहीं मिलेगा इसके जगा पे usb port का इस्थिमाल किया जाता है और अगला कुछने mail भीजने के लिए standard protocol है तो email system में तीन अलग अलग तरह के protocol का इस्थिमाल किया जाता है सबसे पहला protocol होता है SMTP Simple Mail Transfer Protocol जो कि किसी भी email को भीजने के लिए इस्तिमाल किया जाता है तो इस question का right answer option C SMTP अब यहाँ पे दो और protocols इस्तिमाल किया जाते हैं mail को receive करने के लिए tutte work दोनों email को receive करने के लिए इस्तिमाल किया जाते हैं और यह दोनों अलग अलग जगा पे काम करते हैं अगर आप internet email जैसे की Gmail, Yahoo Mail इन सब का इस्तिमाल करते हैं तो वहाँ पे IMAP, Internet Message Access Protocol का इस्तिमाल होता है और अगर आप किसी application के माध्यम से जैसे की email clients होते हैं जैसे की Outlook Express का इस्तिमाल करते हैं वहाँ पे email को download करने के लिए POP means Post Office Protocol का इस्तिमाल किया जाता है और अगला कुछने plugin software को किसने प्रसिद्ध बनाया ये भी काफी popular question है, कई बार exam में पूछा गया है तो जैसे आप Chrome browser को इस्तिमाल करते हैं तो वहाँ पे कुछ add-ons होते हैं जिनको आप download करके उसके अंदर install कर सकते हैं जब आप अपने Chrome browser को use करेंगे तो वहाँ पे उन applications को भी आप उसके साथ में इस्तिमाल कर सकते हैं तो ये कुछ होते हैं plugin software तो अब यहाँ पे पूछा गया है किसने plugin software को प्रसिद्ध बनाया तो इस question कर right answer है option भी NetScape Navigator और कई बार एक सामें ये भी पूछा जा सकता है कि NetScape Navigator क्या है तो एक dev browser है और इसी से related एक और question पूछा जाता है कि नम्न में कौन सा browser है जो की paid है तो NetScape Navigator एक paid browser है मींस इसको इस्तिमाल करने के लिए हमें पहले से purchase करना पड़ता है और अगला question है नमीनतम browser कौन सा है Google Chrome, Internet Explorer, Mozilla Firefox या फिर Opera और इस question कर right answer है option है इन में से सबसे latest Google Chrome है जो की Google के द्वारा launch किया गया एक web browser है और अगला question है हम एक समय में एक computer में दो operating system का उप्योग कर सकते हैं और इसी पर बेस्ट एक और question पुछा जाता है किसी एक system में एक से अधिक operating system को install किया जा सकता है तो हम किसी एक system में कई operating system इस्तेमाल कर सकते हैं या install कर सकते हैं जिसको हम बोलते है dual boot लेकिन उन दोनों operating system को एक साथ इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है तो इस question का right answer होगा false और अगला question है अगर हम mail में कुछ दस्तावेज जोड़ना चाते हैं तो हम कौन सा बिकल्प चुनते हैं link, compose, attachment या फिर add काफी simple सा question है और इस question को कई अलग अलग तरा से पूछा जाता है तो जब हम किसी email के साथ में कोई document भीचना चाते हैं तो attachment option का इस्तेमाल करते हैं तो इस question का right answer है option C, attachment और अगला question Linux किस प्रकार का operating system है multitasking, multi user, multi programming या फिर उप्रोगत सभी तो Linux एक ऐसा operating system है जिसमें multitasking, multi user, multi programming ये सभी features होते हैं तो इस question का right answer होगा option D, उप्रोगत सभी और अगला question ने calc का file extension क्या है और कई बार exam में ये भी पूछा जाता है calc क्या है तो calc के एक प्रकार की spreadsheet है तो इस question का right answer है option C, dot O, D, S और exam में इसका full form भी पूछा जा सकता है कि O, D, S का full form क्या है तो open document spread seed इसका full form होता है और अगला question ने mac पते का आकार क्या है means mac address कितने bit या byte का होता है तो देखते हैं आप में से कितने लोग इस question का right answer दे पाएंगे I hope आप सभी को पता होगा इस question का right answer क्या है लेकिन तब भी आप यहाँ पे कई सारे लोग होंगे जो गलतिया करेंगे तो देखते हैं कितने लोग इस question का right answer दे पाएंगे तो mac address होता है 48 bit का और अगर हम इसे byte में convert करते हैं तो यह हो जाएगा 6 byte इस question का right answer होगा option B 6 byte क्योंकि यहाँ पे दिखी लिखा हुआ है byte 48 byte कई लोगों ने इस question का right answer दिया होगा option D जो कि यहाँ पे लिखा है byte अगर यहाँ पे लिखा होता है bit तो इस question का right answer होता option D और अगर हम 48 bit को byte में convert करते हैं तो यह हो जाता है 6 byte तो कई बार इस तरह से questions को थोड़ा सा घुमा फिर आगे पूछा जाता है यह question काफी popular है अलगी बहुत simple सा इससे पहले भी हम कई बार इसको discuss कर चुके हैं तो किसी भी folder को directory के नाम से भी जानते हैं तो इस question का right answer होगा true और अगलक उसने mac address hexadecimal में लिखा होता है तो mac address एक ऐसा code होता है जो कि हमारे system में manufacturer के द्वारा store किया जाता है कई बार exam में यह भी पूछा जा सकता है कि mac address कहां पे store होता है तो जो हमारा land card होता है उसके अंदर mac address स्टोर किया जाता है और इसके माद्यम से जब हमारे system internet या किसी भी network से connect होता है तो उसके माद्यम से हमारे system को track किया जा सकता है और इस question का right answer है true mac address hexadecimal में लिखा होता है और अगला question है नाबाड किसकी सिफारिस पर स्थापित हुआ है काफी popular question है कई बार exam में पूछा जा चुका है और इस question का right answer है option है B.C.U. रमन समिती के द्वारा नाबाड की स्थापना हुई और अगला question है vacuum tube का उप्योग कब किया जाता था पहली PD, दूसरी PD, तीसरी PD या फिर चौथी PD और इस question का right answer है option ही first generation में vacuum tube का इस्थेमाल किया जाता था जबकि second generation की बात करें तिहाँ पे transistor का इस्थेमाल हुआ है और अगर हम third generation की बात करें तो IC का इस्थेमाल हुआ है और अगर हम चौथी PD की बात करें तिहां पे LSI means large scale integration का भी इस्तिमाल किया गया है और अगला कुछी ने संस्थान की पहचान संख्या IIN कितने अंकों की होती है 4, 5, 6 या फिर 8 और ये question जुड़ा हुआ है banking से और कई बार exam में इसका full form भी पूछा गया है तो इसका full form होता है institution identification number इसको भी कहीं पे note down कीजेगा तो NPCI के द्वारा जितने भी banks होते हैं उन सभी को IIN numbers इसू किया जाता है और इस question का right answer होगा option C 6 digit का होता है IIN number और अगला question ने www tier 1 network है तो network setup करने के लिए तीन अलगला categories की companies involved होते हैं tier 1, tier 2 और tier 3 tier 1 वो companies होते हैं जो countries को आपस में connect करने के लिए अपने cables को बिछाते हैं और tier 2 वो companies होते हैं जो अपने country के अंदर cities को आपस में connect करने के लिए network बिछाते हैं और tier 3 वो companies होते हैं जो उप्भोगता मींस user तक उस connection को पहुचाते हैं तो www क्या है worldwide web जो की tier 1 का एक उदारन है इस question का right answer होगा true और अगला question है case sensitive match के लिए क्या उप्योग किया जाता है ये काफ़ी important question है तो उससे पहले हम समझ लेते हैं case sensitive होता क्या है तो जैसे यहां लिखा गया है match case अब यहां पे match में M capital है case में C capital है और इसी को small letters में भी लिखा जा सकता है match case तो यहां पे यह दोनों अलग अलग तरा से होंगे अगर हम case sensitive का इस्तिमाल करते हैं ये case sensitive को activate करते हैं उस case में small में लिखा गया match और capital में लिखा गया match या फिर title case में लिखा गया match इन तीनों को अलग अलग consider किया जाएगा तो अगर हम case sensitive match करना चाते हैं या check करना चाते हैं तो उस case में एक option होता हमाई पास match case इसको अगर हम on कर देते हैं तो उसके बाद ये capitals में लिखे गया words को या small में लिखे गया words को अलग अलग consider करता है तो इस question का right answer है option A और अगला question ने PPP और client server दोनों समान architecture है तो by mistake equation हो गया repeat और इसको हम पहले explain कर चुके हैं तो इस question का right answer होगा false क्योंकि ये दोनों अलग अलग architecture होते हैं और अगला question ने cloud cube model में कितने प्रकार के आयाम means dimension मौजूद हैं ये भी question काफी popular है कई बार exam में पूछा गया है एक नया topic triple C syllabus में add किया गया है cloud computing जिससे जुड़ा हुआ ये question है तो इस question का right answer होगा option C 4 total 4 dimensions होते हैं cloud cube model में और अगला question ने IBM 1401 एक main frame computer है तो इसको हम पहले explain कर चुके हैं I hope आप पता होगा इस question का right answer क्या है क्योंकि इससे पहले question पूछा गया था कि IBM 1401 किस generation का computer है और यहाँ पे पूछा गया है IBM 1401 एक main frame computer है जो कि बिल्कुल साइस question का right answer होगा true IBM 1401 एक second generation का computer है जो कि main frame computer है और अगला question है operating system का नाम जानने के लिए command क्या है तो यह question पूछा गया है Windows operating system से related अगर हम Windows operating system में उसका version जानना चाते हैं नाम जानना चाते हैं इन में से किस command का इस्तिमाल करेंगे और इस question को हम पहले भी practically बता चुके हैं कौन सा command इस्तिमाल करेंगे किस तरह से इस्तिमाल करते हैं तो यहाँ पे time जादा ना लें इस वज़े से हम यहाँ पे इसको practically नहीं बता रहें और अगलग इसने के बी में बी क्या है तो के बी, एमबी, जीबी, टीबी इस तरह से अलग-अलग storage unit होते हैं तो इस question कर I answer होगा byte, kilobyte और अगलग इसने बड़े network के लिए किस topology का उपयोग किया जाता है ring, mess, bus या फिर star तो बड़े network means जहाँ पे काफी सारे computers को हमें network के माध्यम से connect करना हो तो वहाँ पे कई तरह की problems आती है जैसे कुछ हमारे node dead हो जाती है कुछ lines disconnect हो जाती है कुछ lines में problem आती तो कौन से ऐसी topology है जो इस तरह की problems को easily solve कर सकते हैं वहाँ पे, तो इसके लिए हम इस्तेमाल करते है start topology का, start topology में एक center में hub या switch के इस्तेमाल किया जाता है, जिससे बाकी सारे computers को connect किया जाता है तो यहाँ पे अगर कोई भी system dead होता है या disconnect होता है, तो बाकी network पे किसी भी प्रकार का कोई effect नहीं पड़ता है जिसकी वाज़े से start topology को बड़े network setup करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है जबकि अगर हम छोटे network को setup करना चाहें तो यहाँ पे rank, mess या फिर bus का इस्तेमाल कर सकते हैं और अगला कोईशने किसी email खाते में means account के लिए अक्सर किस सब्द का उप्यूग किया जाता है जिसमें भंडारण छेतर सामिल है तीवी काफी simple से question इस question के राइटान सुरू गॉप्सन सी mail box और अगला कुछने यह email पते का हिस्सा नहीं है underscore, add the rate, dot या फिर space तो इन में से किस का इस्तेमाल किसी भी email id में नहीं किया जा सकता तो किसी भी email id में underscore का इस्तेमाल कर सकते हैं add the rate का इस्तेमाल की जाता है user और domain name को अलग करने के लिए dot का भी इस्तिमाल कर सकते हैं इस space का इस्तिमाल नहीं किया जा सकता है तो इस question का right answer है option D space और अगला question है electronic meeting सब्द के रूप में जाना जाता है तो electronic meeting के लिए इन में से किसका इस्तिमाल किया जाता है तो इस question का right answer है option C teleconferencing और अगला question ने computer द्वारा कौन सा operation नहीं किया जाता है सब्सक्राइब आप्सन है understanding, controlling, processing या फिर inputting तो computer के पास खुद की सोचने की छमता नहीं होती है तो इस question का right answer होगा understanding ये operation इसके द्वारा नहीं किया जाता है और अगला question ने print out पर rulers दिखाई नहीं देते हैं तो जब आप word या writer में काम करते हैं तो वहाँ पे हम ruler का इस्तिमाल करते हैं कि अपने document पे लिखे गए content को align कर सकें तो इस question का right answer होगा true जब हम print out करते हैं तो वहाँ पे जो rulers होता है वो visible नहीं होता है और अगला question है spread sheet में योग खुजने के लिए किस tool का उपयोग किया जाता है तो calc या excel में किस particular option का इस्तिमाल करते हैं total करने के लिए इस question का right answer option c auto sum और अगला question है smart phone में किस प्रकार का lock system मौजूद नहीं है तो आप सभी लोग अपने phone को किसी न किसी lock medium से या माध्यम से एक तरीके से उसे lock करते होंगे जैसे कि encryption, swipe, pin, pattern कौन सा ऐसा तरीका है जो locking system नहीं है और इस question का right answer option c encryption phone का locking system नहीं है और ये भी पूछा जा सकता है इन तीनों में ये सभी तीनों प्रकार होते हैं locking system के इन तीनों माध्यम से अपने phone को आप lock कर सकते हैं यहां से एक और question पूछा जा सकता है इन में से कौन सा locking system secure नहीं है तो swipe इन में से secure locking system नहीं है क्योंकि जब हम swipe को enable करते हैं तो हमाई phone को कोई भी simply हमारी screen पे swipe करके इस phone को unlock कर सकता है और अगला question है land scap क्या है ती काफी simple जग्वेश्चन है इस question का right answer है option C page orientation land scap portrait ये दो प्रकार की page orientation होते हैं और अगला question है आप प्रस्ट भूमी में एक प्रक्रिया means process या program कैसे चला सकते हैं ये question पूछा गया है Linux operating system पे based question है तो background में किसी process या program को run करने के लिए इन में से किसका इस्तेमाल करते हैं तो इस question का right answer है option E and और अगला question है operating system का नाम प्रदर्शित करने के लिए किस command का उप्योग किया जाता है और ये question related है Linux operating system से तो Linux operating system में operating system का नाम display करने के लिए किस command का इस्तेमाल करेंगे तो इस question का right answer है option C यू name और अगला question है cache memory को DRAM chip के उप्योग से क्रियान वित किया जाता है तो इस question में पूछा गया है cache memory को DRAM के माध्यम से डबलब किया जाता है या implement किया जाता है तो इस question का right answer होगा false क्योंकि cache memory को SRAM से डबलब किया जाता है means cache memory को डबलब करने के लिए SRAM का इस्तिमाल किया जाता है और अगला question ने optical disk में उप्योग की जाने वाली तकनीक कौन सी है reflective, refractive, laser beam या फिर diffraction तो optical disk में उप्योग जाता है laser beam का तो इस question का right answer है option C laser beam और अगला question ने 3D printer दुनिया की बस्तूओं को print करता है तो आप सभी को बता होगा 3D एक ऐसा printer होता है जो की object को print करने के लिए इस्तिमाल के जाता है तो बिल्कुल साइज question का right answer होगा true और अगला question है DNS का full form क्या है means DNS का पोन रूप पूछा गया है तो इस question का right answer है option C domain name server और कई बार यहां पर domain name system भी लिखा होता है और अगला question है बार कोड और QR कोड एक ही सब्द है तो यह दोनों अलग अलग प्रकार की code होते है बार कोड एक one dimension code होता है जबकि QR code की बात करने तो यह two date means two dimension code होता है तो इस question का right answer होगा false यह दोनों एक ही सब्द नहीं है और अगला question है printer की गुडवक्ता को किस में मापते हैं तो किसी भी printer की quality को मापने के लिए measure करने के लिए इसे किस का इस्तेमाल के जाता है CPM, PPM, DPI, LPM और इन सभी के full form भी आपको पता होने चाहिए CPM का full form होता है character per minute PPM का full form होता है page per minute DPI का full form होता है dot per inch और LPM का full form होता है line per minute तो किसी भी printer की quality को जाचने के लिए DPI का इस्तेमाल के जाता है means dot per inch और अगर हम printer की speed की बात करें तो CPM, PPM, LPM ये सभी printers की speed होती है जो कि अलग-अलग प्रकार के printer की speed को मापने के लिए किया जाता है जैसे character printers होते है या dotmatics printer में CPM का इस्तेमाल किया जाता है जो हमारे laser printers होते है या फिर inkjet printer होते है उसमें page per minute उसकी speed मापी जाते है LPM जो हमारे line printers होते है उनकी speed को मापने के लिए LPM line per minute का इस्तेमाल किया जाता है और अगला question ने repeat के लिए shortcut की क्या है तो repeat क्या है किस तरह से इस्तेमाल करते हैं जैसे undo, redo होता है उसी तरह से repeat होता है तो repeat का इस्तेमाल किया जैसे previous जो भी आपने काम किया इसको दुबारा से same करने के लिए हम यहाँ पर repeat shortcut की का इस्तेमाल कर सकते हैं या repeat option का इस्तेमाल कर सकते हैं तो इस question का right answer option एक control plus y जो कि repeat की एक shortcut की है और इसको हम calc, impress या फिर writer में इस्तेमाल कर सकते हैं इन तीनों में same shortcut की का repeat के लिए इस्तेमाल किया जाता है और अगला कुछ ने PDA का पूर्ण रूप क्या है तो इस question का right answer है option C, personal digital assistant और अगला कुछ ने LibreOffice Calc में अधिकतम font आकार क्या है तो इस question का right answer होगा option D क्योंकि maximum font size होता है 999.999 जो की 1000 के बराबर होगा और अगला कुछ ने A, B, R, S में S का मतलब क्या है तो A, B, R, S का full form होता है आधार, based, remittance, service तो इस question का right answer है option B, service और अगला कुछ ने Artificial Intelligence का पहला सम्मेलन कहा हुआ ये काफी important question है ये question पिछले मैंने टपलस exam में पूछा गया है और इससे पहले भी ये question पूछा जा चुका है तो इस question का right answer है Dartmouth College चुकि US का एक college है जहाँ पे सबसे पहला AI का सम्मेलन या conference हुआ और अगला कुछ ने e-commerce का उदारण है पे टियम, फ्लिप कार्ट, इंडिया मार्ट या फिर उप्रोक तो सभी तो इस question का right answer होगा option D, उप्रोक तो सभी ये सभी e-commerce के उदारण है और अगला कुछ ने calc में cell की चौडाई कितनी होती है तो यहाँ पर देखिए options में cm के इस्तेमाल किया गया है जबकि आप अगर calc में उसकी चौडाई देखते हैं तो वो inches में दी रहती है तो कई बार लोग यहाँ पर गलतियां करते है और इस question का right answer है option E, 2.26 cm और यहाँ पर अगर आप calc में देखेंगे तो वहाँ पर लिखा रहता है 0.89 inch तो अगर आप 0.89 inch को cm में convert करते हैं तो यह होगा 2.26 cm और अगला question है एक computer virus किसके द्वारा बनाया जाता है प्रकृति द्वारा, machine द्वारा, manisoo द्वारा या फिर उप्रोक्त सभी तो computer को किसी इंसान द्वारा डबल अप किया जाता है तो इस question का right answer option C, manisoo से द्वारा और अगला question कितने दिनों बाद email में trash अपने आप delete हो जाता है तो trash एक box होता है जब आप किसी email को delete करते हैं तो automatic वो trash box के अंदर move हो जाता है जो कि 30 दिनों के बाद trash के अंदर जितने भी emails होते हैं वो automatic delete हो जाते हैं तो इस question का right answer option B ये question काफी popular है कई बार exam में पूछा जा चुका है और अगला question है यू SST के द्वारा digital lane देन किया जा सकता है तो बिलकुल सही इस question का right answer होगा true mobile banking के लिए यू SST का इस्तेमाल किया जाता है और अगला question कोई file default route से कहां पर save होती है तो जब आप अपने operating system पर काम कर रहे होते हैं किसी file को save करते हैं तो by default वो कहां पर save होती है तो इस question का right answer है option B my document लेकिन आप चाहें तो उसकी location को change भी कर सकते हैं और अगला question है sum 1,0,true,false यह काफी important और tricky question है तो देखते हैं आप में से कितने लोग इस question का right answer दे पाएंगे तो sum एक function है जिसको हम इस्तिमाल करते हैं total करने के लिए इसको actually a calc दोनों में इस्तिमाल कर सकते हैं दोनों में सेम तरह से काम करता है अब यहाँ पे सबसे पहले लिखा गया है 1 और दूसरा यहाँ पे लिखा गया है 0 और तीसरा लिखा गया है true और यहाँ पे false तो यहाँ पे computer में true का मतलब होता है 1 और false का मतलब होता है 0 तो यहाँ पे अगर हम देखें तो 1 और 1 यहाँ पे दो बार 1 आया है बाकी दो बार 0 आया है तो अगर हम यहाँ पे 1 प्लस 0 प्लस 1 प्लस 0 करते हैं तो क्या आएगा टूटल आएगा 2 तो इस question का right answer होगा option D2 ओके तो I hope समझ में आ चुका होगा इस तरह से कई बार trickiest तरह के questions पूशे जाते हैं और कई बार लोग इस तरह के simple questions के answer गलत देके आते हैं तो यहाँ पे इस question का right answer होगा D2 और अकला question है किसी part के उपरी भाग पर लिखे गए छोटे part को कहा जाता है तो अगर आप कोई text type करते हैं उस text के उपर की तरफ कोई छोटा text लिखते हैं तो उसको किस नाम से जानते हैं super script इस question का right answer होगा option is super script और अगर किसी text के नीचे एक छोटा text लिखते हैं तो होता है sub script और अगला question है टेली ग्राम के संस्था पक कौन है और इस question का right answer होप्शन है पावल, डिवरो, टेली ग्राम के संस्था पक है और आप लोग comment box में comment करके बताएगा टेली ग्राम को किस year में launch किया गया और अगला question ने फाइलों को हटाने के लिए किस command का उप्योग किया जाता है और ये question जुड़ा हुआ है Linux operating system से Linux operating system में files को remove करने के लिए हटाने के लिए rm command का इस्थिमाल किया जाता है जिसका full form होता है remove तो इस question का right answer है option C ने निमन में कौन सा file format LibreOffice impress में जोड़ा जा सकता है WMA, WMV, MPEZ या फिर उप्रोक्त सभी तो इन सभी के full form भी पूछे जा सकते है तो सबसे पहला option है आपे WMA इसका full form होता है window media audio और WMV का full form होता है window media video और MPEZ का full form होता है moving picture expert group तो इस question का right answer है option D उप्रोक्त सभी सभी प्रकार के file format LibreOffice impress में जोड़े जा सकते है और अगला कुछने आप अपनी cryptocurrency कहां store करते हैं E-Valid, Cloud, Email या फिर Bank और इस question का right answer है option E-Valid और अगला कुछने ATM का विसकार किस ने किया ये question कई बार repeat हुआ है triple C exam में और आज के इस test में हम banking से related और use now से related questions भी discuss करेंगे जैसे कि मैं पहली बता चुका हूँ triple C ने उस लिबस के जितने भी topic हैं सभी topic पे बीस्त आज हम question discuss करने वाले हैं ये test काफी important है से आपको exam में काफी help मिलेगी तो आप इस test को last तक जरू देखीगा ओके तो इस question का right answer है option E zone, address, word, baron इन्होंने ATM का अविसकार किया था और अगला कुछने ने निम्न में OPD से सम्बन देत है सबसे पहला option है ORS, among, EPS या फिर इनमें से कोई नहीं तो triple C news syllabus में एक नया topic add किया गया है ORS और इसका full form होता है online registration system government की तरफ से एक नया platform launch किया गया है जहाँ पे government और private hospital को इस platform से जोड़ा गया है और यहाँ पे patient अपने आधार card के माध्यम से OPD के लिए registration कर सकते हैं या appointment book कर सकते हैं तिस question का right answer है option है ORS और अगला कुछने UPI दोरा भुकतान करने की समय सीमा क्या है सुबा 7 बजी से साम 8 बजी तक या सुबा 8 बजी से साम 7 बजी तक या फिर सुबा 8 बजी से साम 6 बजी तक या फिर इन में से कोई नहीं मीन्स कोई समय सीमा नहीं और इस question का right answer है option D कोई समय सीमा नहीं UPI के माध्यम से आप 24 आवर किसी भी time payment कर सकते हैं और अगला question है LibreOffice Calc में default cell उचाई क्या है और इस question का right answer है option C 0.18 inch और अगला question है LibreOffice में होते हैं Writer, Calc, Draw या फिर उप्रोक्त सभी तो LibreOffice एक application software है एक तरीकी का package है जिसमें कई अलग अलगतरा के applications होते हैं जैसे कि Writer, Calc, Draw ये सभी applications LibreOffice के अंदर होते हैं तो इस question का right answer है option D प्रोक्त सभी और अगला question ने cut, copy और paste का विकल्ब किस menu में होता है और इस question का right answer है option B edit menu के अंदर cut, copy और paste जैसे options होते हैं और अगला question है इन में से सबसे तेज कौन है buffer, सहायक memory जिसको हम secondary memory के नाम से जानते हैं P room या फिर hard disk और इस question का right answer है option E buffer memory सबसे तेज होते है और अगला question है निमन में कौन सा bank बित्ती नहीं है SDFC, ICICI, HSBC या फिर बजाज finance बित्ती ये bank का मतलब होता है जहां पर लोग अपना account open करते हैं और अपने पैसे जमा करते हैं या फिर निकालते हैं तेन में से कौन सा ऐसा bank है जो बित्ती ये bank नहीं है और इस question का right answer है option D बजाज finance से एक finance company है जो कि सिर्फ loans प्रवाइड करती है और अगला कुछने ASCII का पोन रूप क्या है ये question काफी popular इस पर भी कई सारे और questions पूछे जाते हैं और इस question का right answer है option C American Standard Code for Information Interchange एक तरह की coding technique है जो computer में alphabet, numbers, special character या symbols को represent करने के लिए इस coding technique का इस्तेमाल किया जाता है Sky7 और Sky8 दो तरह के versions होते है Sky7 एक 7-bit का code होता है जबकि Sky8 एक 8-bit का code होता है और CPBST और question पूछे जाता है Sky7 से कितने maximum character represent किया जा सकते है तो Sky8 एक 7-bit का code है जिससे maximum 128 character को represent किया जा सकता है जबकि अगर हम Sky8 की बात करें तो एक 8-bit का code है और इससे maximum 256 character को represent किया जा सकता है और अगला कुछने MMID में कितनी संख्याएं होती है और इस question का right answer है option D 7 digits और अगला कुछने निमन में non-impact printer कौन सा है line printer, drum printer, laser printer या फिर उप्रोक्त सभी तो printer दो तरह के होते हैं impact और non-impact और इस question का right answer है option C laser printer एक non-impact printer है इसी तरह ink-z printer भी एक non-impact printer है जबकि line printer, drum printer ये सभी impact printer की category में आते हैं और अगला कुछने निमन लिकित में से कौन सा बिकल्प की छमता, तो वहां से आप देख सकते हैं आपका जो password है, वो कितना strong है तो इस question का right answer है option C password छमता ये password strength और अगला कुछने निमन लिकित में से किसमे data पुनर प्राप्ति की संदर में सबसे तेज पहुंच समय है means इसमें से कौन सा ऐसा storage device है जिसमें access time सबसे कम है या जल्दी से इसमें data access किया जा सकता है और इस question का right answer है option C SSD और इसका full form भी पूछा जा सकता है तो इसका full form होता है solid state drive जो कि CD, DVD, hard disk इन तीनों से faster है और अगला question है निम लखित में से कौन Unix पर आधारित नहीं है drawbin, freebst, python या फिल linux और इस question का right answer है option C python, python एक programming language है जबकि drawbin, freebst, linux ये तीनों operating system Unix operating system पर आधारित है और अगला question ने HTML के अलावा web page के द्रस से सुरूप को set करने के लिए निम्न विकल्पों में से किसका उपयोग किया जाता है XML, CTML, CSS, TCP तो HTML code के साथ में एक दूसरा code भी यूज किया जाता है ताकि web page को attractive बनाया जा सके और ये code होता है CSS और इसका full form होता है cast cadding style sheets और इसका full form भी कई बार exam में पूछा गया है और अगला question है library office writer एक application software नहीं है तो ये बहुत simple सा question इस question का right answer आप सभी को पता होगा इस question का right answer होगा false क्योंकि library office writer एक तरह के application software है और अगला question है PGP का मतलब क्या है और ये question काफी popular है PGP का full form होता है pretty good privacy तो इस question का right answer है option A और एक और इसी पे base question पूछा जा सकता है कि email में security के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है तो email में security के लिए PGP का इस्तेमाल किया जाता है pretty good privacy और इसी तरह से एक और question पूछा जा सकता है कि PGP किस से संबन्दित है तो PGP email security से संबन्दित है और अगला को इसने जो CPU और Input-Output के बीच संकेतों की गतविधियों को नियंतरित करता है ALU Control Unit, Memory Unit, Secondary Storage तो CPU के तीन मुख्य कंपोनेंट होते हैं ALU Control Unit जिसको सौट में बोलते हैं CU और Memory Unit जिन में से Control Unit सभी कंपोनेंट को कंपोनेंट को कंपोनेंट करता है तो इस question का right answer option भी Control Unit और अगला कोशने लिब्रे आफिस इंप्रेस में optimal zoom percent क्या है तो अगर आप लिब्रे आफिस इंप्रेस राइटर ये calc में जाएंगे जूम सेक्षन में तो वहाँ पे आपको optimal zoom का एक option दिखता है अगर आप उसे set करते हैं तो आप एक default optimum zoom होता है जो की set हो जाता है तो इसमें पूछा गया है लिब्रे आफिस इंप्रेस में optimal zoom percent क्या है तो इस question का right answer है option c 77 percent और अगला question है निमने में प्रथम graphical web browser कौन सा है तो ये काफी popular question है और इस question का right answer आप सभी को पता होगे इस question का right answer है option b mosaic और अगला question ने artificial intelligence के जनक कौन है और इस question का right answer है आप सभी जोन मैक काया थी AI के जनक है और अगला question ने vacuum tube के अब इसकारक कौन है और इस question का right answer है आप सभी जोन एम्ब्रोज फ्लेमिंग और अगला question है लिब्रे आफिस कैल्क में अधिकतम कितनी seat बना सकते हैं ती काफी popular question है आप सभी को पता होगा कई बार हम इसको discuss कर चुके हैं और इस question का right answer है option C 10,000 और अगला question है computer network में bandwidth क्या है तो bandwidth किसी network में maximum data transfer rate होता है या दर होता है तो इस question का right answer है अधिकतम data transfer दर जिसको हम बोलते है bandwidth और अगला question है SEO का पूर्ण रूप क्या है तो यहाँ पर हम questions के बीच में थोड़ा सा time कम रख रहे हैं क्योंकि बहुत सारे questions discuss करने हैं तो आप लोग इन questions के right answer comment box में comment करते रहेगा और इस question का right answer है option C search engine optimization और अगला question है FDM क्या है और यह question कई बार triple C exam में पूछा गया है कई बार लिखा होता है FDM का पूर्ण रूप क्या है या FDM का full form क्या है और इस question का right answer है option E fuse deposition modeling इसका full form होता है जो कि 3D printing से related है और अगला question है warm boot किसे कहते है तो booting दो प्रकार की होती है cold boot और warm boot अब इन दोनों में difference क्या होता है अगर हमारा system पूरी तरह से shutdown है और जब हम उसे start करते हैं तो उस time पे जो booting होती है उसको हम बोलते है cold boot और अगर हमारा system running stage में है उसको हम restart करते हैं तो उस booting को हम बोलते है warm boot इस question का right answer है option B restart और अगला question है MySpace की स्थापना किस वर्स में हुई और एक्साम में यह भी पूछा जा सकता है कि MySpace क्या है तो MySpace एक तरह का social networking platform है और इस question का right answer है option B 2003 में MySpace की स्थापना हुई और अगला को इसने अलीबाबा के संस्थापक कौन है और एक्साम में यह भी पूछा जा सकता है कि निम्ड में कौन सा e-commerce website है वहाँ पे एक अलीबाबा का option दिया जा सकता है तो अलीबाबा एक तरह की e-commerce website है जैसे कि Amazon है उसी तरह से चाइना की अलीबाबा एक e-commerce website है और इसके जो संस्थापक है उनका नाम है Jack Ma तो इस question का right answer है option है Jack Ma और अगला कुछन है LibreOffice इंप्रेस में default page orientation क्या है तो writer और calc में जो page orientation default होता है वो होता है portrait होगर हम इंप्रेस की बात करें तो यहाँ पे default page orientation होता है land scap तो इस question का right answer है option C land scap और अगला कुछन है UPI के द्वारा सिर्फ online भुकतान किया जा सकता है बिल्कुल साइस question का right answer होगा true UPI के माध्यम से सिर्फ online lane देन किया जा सकता है और अगला कुछन है calc में cell के column को select करने की shortcut की क्या है तो यह question कल भी मैंने discuss किया था और practically बताया था वहाँ पे पूछा गया था row को select करने की shortcut की क्या है और इस question में पूछा गया है column को select करने की shortcut की क्या है और इस question का right answer है option B control plus space और अगला कुछन है computer में pan का full form क्या है तो इस question का right answer है option B personal area network और bluetooth personal area network का एक उदारण है और अगला question है key logger क्या है virus, fireball, antivirus या फिर spyware और इस question का right answer है option D spyware key logger एक तरह का spyware है अगर ये spyware आपके system में है तो आप अगर कुछ पी type करते हैं अपने keyboard के माध्यम से तो ये आपके keyboard पे प्रस की गई keys के record को store करता है और किसी और के पास भीज सकता है तो ये एक तरह का key logger spyware होता है और अगला question है IFSC code का full form क्या है और इस question का right answer है option C Indian financial system code और अगला question है EBCDIC का पूर्ण रूप क्या है तो जैसे sky होता है उसी तरह की एक और coding technique है जिसका नाम है EBCDIC और इस question का right answer है option C extended binary coded decimal interchange code तो ये भी एक coding technique है sky 7 की तरह इसका भी इस्तेमाल किया जाता है coding के लिए और अगला question है Twitter किस प्रकार की site है ये काफी popular question है कई बार double C exam में पूछा गया है और इससे पहली भी मैं कई बार discuss कर चुका हूँ तो आपको पता होगा इस question का right answer क्या है बिल्कुल सही इस question का right answer है option B micro blog और अगला question है LibreOffice Calc में अन्तिम edited cell तक पहुचने के लिए shortcut की क्या है और इस question का right answer है option C control plus int और अगला question है CPU में कौन से memory होती है RAM, ROM, register या फिर CAS memory तो CPU means central processing के अंदर registers होते हैं जिसका internal processing के लिए इस्तिमाल किया जाता है means internal calculations होते हैं उसका intermediate data होता है उसको registers में store किया जाता है तो इस question का right answer है option C register और ये कई अलग अलग तरह के register इस्तिमाल की जाते हैं और अगला question है Libre office writer में line की शुरुआत में जाने के लिए shortcut कुणजी क्या है और इस question का right answer है option B home किसी line की शुरुआत में जाने के लिए home का इस्तिमाल करते हैं और अगर हम line के last में जाना जाते हैं या ant में जाना जाते हैं तो end की का इस्तिमाल करते हैं और इसी तरह किसी document के सबसे पहली line पे जाने के लिए हम control प्लस home का इस्तिमाल करते हैं और page के सबसे last में जाने के लिए control प्लस end का इस्तिमाल करते हैं और अगला कुछ ने IMPS का full form क्या है या पूर्ण रूप क्या है और इस question का right answer है option B immediate payment service और अगला कुछ ने LinkedIn पर रोजगार संबन्धी चीजे होती है तो LinkedIn एक तरह का social networking website है जहाँ पे companies अपनी job post करती है और लोग अपने यहाँ पे CVs post करते है तो एक तरह से रोजगार संबन्धी चीजें यहाँ पे upload होते हैं तो इस question का right answer होगा true और अगला question है UTR number में कितनी संख्याएं होती है तो जब आप किसी को RTGS या NEFT के माध्यम से payment करते हैं तो वहाँ पे आपको एक UTR number मिलता है और इस question में पूछा गया है UTR में कितनी संख्याएं होती है तो इस question का right answer है option D16 और अगला question है निम्न में Ubuntu operating system में छिपी हुई file दिखाने के लिए shortcut key क्या है तो Ubuntu एक Linux पे आधारित operating system है तो यहाँ पे hidden file को show करने के लिए कि shortcut key का इस्तेमाल किया जाता है और इस question का right answer है option B control plus H और इस test में हम जितने भी question discuss कर रहे हैं वो सभी के सभी question डुपल सी एक्जाम में पहले पूछे जा चुके है तो आपको इससे पता होगा किस तरह के डुपल सी एक्जाम में questions पूछे आते हैं इन में से काफी सारे questions हैं जो कि कई कई बार टुपल सी एक्जाम में repeat होते रहते हैं और अगला question है फाइल की अनुमती 764 का अर्थ क्या है ये काफी popular question है कई बार पूछा गया है अगस्त में भी पूछा गया था September और October में भी कई बार ये question repeat हुआ है और इस question का right answer है option B हर एक पढ़ सकता है मालिक सहित समू लिख सकता है अकेले मालिक निस्पादित कर सकता है तो Linux operating systems rated ये question पूछा गया है Linux operating system में अगर किसी file को 764 permission assign की जाते है तो उसका मतलब होता है इस file को कोई भी read कर सकता है और admin या फिर admin उससे related जो groups होते हैं सिर्फ वो उस file में लिख सकते हैं लेकिन यहाँ पे उस file को सिर्फ execute करने की permission admin के पास होती है जैसे कि यहाँ पे last line में लिखा गया है अकेले मालिक निस्पादित कर सकता है तो वो जो admin होता है सिर्फ वो उस file को execute कर सकता है और अगला question है नेस कॉम का पूरा नाम क्या है और इस question का right answer है option है National Association of Software and Services Companies इसका full form होता है और अगला question है LibreOffice Calc में formula insert करने की shortcut की क्या है और इस question का right answer है option B, control plus F2 और अगला question है LibreOffice Calc में cell की अधिकतम उचाई कितनी होती है तो यह काफी important question है यहाँ पे inches में पूछा गया है maximum कितनी height हो सकती है normally एक question पूछा जाता है कि minimum कितनी height होती है या minimum कितनी चौडाई होती है और यहाँ पे पूछा गया है अधिकतम कितनी उचाई हो सकती है और इस question का right answer है option D 39.37 inch maximum उचाई हो सकते है किसी भी excel की और अगला question है secondary memory का उदारण है तो सबसे पहला option है room, DRAM, SRAM या फिर pen drive और इस question का right answer है option D pen drive एक secondary memory है और यहाँ पे इसी से रेटेट कई और भी questions पूछे जा सकते हैं जैसे कि DRAM का full form पूछा जा सकता है जो कि dynamic random access memory होता है और इसी तरह SRAM का भी full form पूछा जा सकता है static random access memory और कई बार exam में पूछा जाता है CAS memory किस से बनी होती है तो CAS memory SRAM से बनी होती है और अगला question ने formula F C1 greater than 10 और यहाँ पे लिखा गया है A और यहाँ पे लिखा गया है B का परणाम क्या होगा यदि C1 equals 7 हो A, B, 1 या फिर 0 तो calc या फिर excel में इस एक function होता है जिसका इस्तेमाल किया जाता है condition को test करने के लिए तो यहाँ पे दिखिए condition दी गया है C1 greater than 10 अगर यह condition true होती है तो उस case में यहाँ पे जो लिखा गया है वो आएगा और अगर यह condition false होती है तो उस case में यह आएगा तो I hope समझ में आ चुका होगा इस question का right answer क्या है बिलकुल सही इस question का right answer है B क्योंकि यहाँ पे यह condition होगी false 7 10 से greater नहीं है और अगर यह condition है line printer की speed किस में मापी जाते है LPM, CPM, PPM तो इन सभी के full form भी आपको पता होने चाहिए LPM का full form होता है line per minute CPM का full form होता है character per minute और PPM का full form होता है page per minute तो line printer की speed मापी जाते है LPM में जो क्यों होता है line per minute और अगला question माउस में प्राथमिक और दोती की आपस में बदली जा सकती है तो triple C new syllabus की classes में मैंने practically बताया था किस तरह से हम keys को आपस में change कर सकते हैं अगर कोई left hander है तो keys को आपस में change करके mouse का इस्तेमाल कर सकता है तो बिलकुल साइस question का right answer होगा true और अगला question ने दो या दो से अधिक topology के solution को क्या कहा जाता है और इस question का right answer है option C hybrid और अगला question ने asymmetric cryptography में कितनी कुंजियों का उपयोग होता है और इसी तरह से एक और question पूछा जा सकता है कि symmetric cryptography में कितनी कुंजियों का उपयोग होता है तो symmetric cryptography में सर्फ एक key का इस्तेमाल किया जाता है उसका नाम होता है public key और अगर हम asymmetric cryptography की बात करें तिहाँ पे 2 keys का इस्तिमाल किया जाता है किसी भी message को encrypt करने के लिए या फिर उसे decrypt करने के लिए तिहाँ पे asymmetric में 2 keys होते है एक होती public और दूसरा होता है private public एक ऐसी key होते है जिसको publicly distribute किया जाता है और private एक ऐसी key होते है जिसको अपने pass रखा जाता है जब कोई message भीषता है तो वो public key के माध्यम से उसे encrypt करता है और जब हमारे पास वो message आता है उसको decrypt करने के लिए हम अपनी private key का इस्तिमाल करते हैं तो इस question का right answer होगा option B2 और अगला question एक cloud computing में cloud क्या है तिही काफी simple से question है आप सभी को पता होगा इस question का right answer option C internet और अगला question है Daisy wheel किस प्रकार का printer है matrix printer, impact printer, laser printer या फिर manual printer और इस question का right answer option B impact printer और अगला question है नेमलेकित में से कौन ISP सुविधा प्रदान करता है Reliance, Bipro, TCS या फिर Microsoft ISP का full form होता है internet service provider तो Reliance एक internet service provider है तो इस question का right answer होगा option E Reliance और अगला question है नेमलेकित में सीधे hardware पर क्या स्थापित किया जाता है software, firmware, application software या फिर system software ये भी एक important question है और इस question का right answer है option B, firmware जैसे की BIOS और अगला question है LibreOffice writer में font आतार को कम करने के लिए हम किस menu का उप्यूग करते है और इस question का right answer है option B, format menu और अगला question है नेमल में एक antivirus नहीं है तो आपकी screen पे हिंदी और इंगलिस दोनों language में एक साथ questions डिस्प्ले होंगे जिनके right answer आप उपर options दिये रहते हैं पे mark कर सकते हैं और triple C का exam कैसे देते हैं इस पे based मैंने एक वीडियो बनाया तो इस question का right answer है option C, BLC एक media player है जबकि ABZ, Bitdefender, Norton ये सबी क्या हैं antivirus के उदारण है और अगला question है IFSC code में कितने one होते हैं means कितने character होते हैं ये इस question में पूछा गया है तो अगर आपका account PNB bank में है तो आपके bank account का जो IFSC code होगा वो होगा PUNB तो यहापे total four characters होते हैं तो इस question का right answer होगा option C और अगला question है निम्ण में दुनिया का पहला mini computer कौन सा था और इस question का right answer है option C PDP1 दुनिया का यह word का सबसे पहला mini computer था और अगला question है माउस का बिसकार किसके द्वारा किया गया और इस question का right answer है option C Douglas C. Engelbert ने माउस का विसकार किया था और अगला question है product 300, minus 5 का मान क्या होगा तो product एक function होता है जो की multiply करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है जैसे यहां लिखा गया है 300, minus 5 तो अगर आप 300 को minus 5 से multiply करेंगे तो क्या result आएगा I hope आपको समझ में आ चूगा होगा इस question का right answer क्या है इस question का right answer होगा option B, minus 1500 और अगला question है LibreOffice Writer में drop down box में अधिकतम font size क्या है तो यह drop down box होता क्या है इसको भी आप देख लीजे अगर हम यहां पे writer में जाते हैं और writer को open करते हैं तो यहां पे अगर आप font size देखेंगे इस जगे पे click करेंगे तो minimum font size यहां पे 6 दिया रहता है इस drop down box में और अगर हम maximum की बात करें तो सबसे नीचे जाएंगे तो यहां पे 96 दिया गया है तो drop down box में maximum 96 होता है जबकि minimum होता है 6 ओके तो इस question का right answer होगा option C, 96 और अगला question है hub की जगा किस device का उप्योग किया जा सकता है सबसे पहला option है router, bridge, switch या फिर gateway तो hub यह switch का इस्तिमाल किया जाता है start topology में तो इस question का right answer है option C, switch hub एक broadcasting device होता है जबकि switch एक unicast device है और अगला question है num में कौन binary file format है तो system में कुछ ऐसी files होते हैं जो binary file format में store की जाते हैं खास तोर पे यह operating system द्वारा create की गई files होते हैं जो कि by default हमाई system में store रहते हैं तो इनका file extension क्या होगा इससे related equation पूछा गया है इनमें से निम्ण में कौन binary file format है और इस question का right answer है option B .com नाम की जो files होते हैं वो binary files होते हैं और अगला कुछ ने आरो ही क्रम में ब्यवस्थित करें GB, MB, TB या फिर KB RO ही means बढ़ते हुए क्रम में इसको arrange करना है तो अगर हम GB, MB, TB, KB में देखें तो सबसे छोटा है KB तो सबसे पहले आएगा KB, उसके बाद आएगा MB फिर GB और उसके बाद फिर TB तो इस question का right answer है option D KB, MB, GB और TB और अगला question है अगर हम एक mail aggressive means forward करना चाहते हैं तो हम चुनेंगे forward, reply, compose या फिर send तो जो mail हमें receive होते हैं या हमारे inbox में रहते हैं उनको हम किसी दूसरे को forward के माद्यम से भेजते हैं तो इस question का right answer होगा option E forward और अगला question है credit card में APR क्या है ये काफी important question है, कई बार repeat हुआ है और इसी तरह से APR का full form पूछा गया है तो इस question का right answer है option E, annual percentage rate और अगला question है IPB6 का size क्या है तो सबसे पहला option है 16 bit, 32 bit, 128 bit या फिर 48 bit तो IP address के दो version है, IPB6 और IPB4 IPB6 या सबसे latest version है और इसका size होता है 128 bit और अगर हम IPB4 की बात करें तो इसका size होता है 32 bit और अगला question ने disk का उप्यूग करने से पहले से format करना जरूरी है तो अगर आप किसी disk को market से purchase करते हैं तो क्या उसे हम इस्तेमाल करने से पहले format करने के बाद ही उसका उप्यूग कर पाते हैं तो इस question का right answer होगा false क्योंकि जो disk होती है वो पहले से pre-formatted आते हैं डारेक्टली आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं और अगला question है e-wallet के प्रकार है और ये question काफी detail में हम पहले किसी एक बीडियो में discuss कर चुके हैं और यहाँ पे मैंने बताया था close wallet, semi close wallet या फिर open wallet क्या होते हैं तो e-wallet के मुख्यता तीन प्रकार होते हैं close wallet, semi wallet और open wallet तो इस question का right answer है option A और अगला question ने FTP एक फाइल को इस्थांतरित करने के लिए कितनी समानतर means parallel TCP connection का उपयोग करता है 1, 2, 3 या फिर 4 तो FTP एक प्रोडोकॉल है, file transfer protocol जिसका file send करने के लिए इस्तिमाल किया जाता है तो यह TCP connection के दो parallel lines का इस्तिमाल करता है तो इस question का right answer हो जाएगा B यहाँ पे दो line इस्तिमाल होते हैं, एक line का इस्तिमाल किया जाता है data को send करने के लिए और दूसी line का इस्तिमाल किया जाता है उसके acknowledgement के लिए कि ये data packet यहां पे पहुँच चुका है और अगला कुछने hyperlink हो सकता है text, drawing object या फिर picture या फिर उपरोग तो सभी तो अगर आप किसी website का इस्तिमाल करते हैं तो वहाँ पे देखते होंगे image के साथ में या किसी object के साथ में या किसी text के साथ में hyperlink को attach किया जाता है तो इस question का right answer option do प्रोग तो सभी इन सभी के साथ hyperlink को link किया जा सकता है और अगला कुछने RTGS भुगतान पूरा हो जाता है तुरंद 2 गंटे, 4 गंटे या फिर 6 गंटे में तो इस question का right answer option b 2 गंटे, RBI के द्वारा जो समय सीमा तेह की गई है उसमें RTGS भुगतान होने के बाद 2 गंटे में वो balance टांसफर हो जाता है और अगला कुछने निम्ड में कौन एक web browser नहीं है mozilla, fox pro, internet explorer या फिर net escape navigator और इस question का right answer option b fox pro एक programming language है ना कि web browser और अगला कुछने land network में निम्ड में से कौन सा उप्यूग करताओं को computer program और data साजा करने की अनुमती देता है file server, printer server, sanchal server या फिर उप्रोक्त सभी ये काफी important question है इस question का right answer के आप लोग comment करते रहे है और इस question का right answer है option e file server का इस्तेमाल किया जाता है और अगला question है दोध पादो की बिक्री की प्रदर्शन की तुलना करने के लिए आप किस प्रकार के चार्ड का उप्योग करेंगे और इस question का right answer है option b column chart का इस्तेमाल करते है प्रड़क्स की sale को आपस में compare करने के लिए और अगला question है यद कोई company notes की संख्या बलाती है तो क्या प्रभावित होगा notes का मतलब होता है किसी network में कुछ नए devices या computers को attach करना तो अगर किसी network में कुछ नए devices को या नए computers को उसके द्वारा जोड़ा जाता है तो उसमें क्या प्रभाव पड़ेगा प्रदर्शन बिस्तोसनीता या फिस्तुरच्छा या फिर उप्रोग्त सभी तो अगर किसी network में number of notes की संख्या बढ़ती है तो उसकी speed कम हो जाएगी तो इस question का right answer है प्रदर्शन और अगला question है किसी file में user login session record करने के लिए किस command का उपयोग किया जाता है और ये question जूड़ा हुआ है linux operating systems related और पहला option है micro, read, script या फिर इन में से कोई नहीं और इस question का right answer है option C script नाम के command का इस्तिमाल किया जाता है और अगला question है library office calc में अन्तिम column क्या है means इसमें पूछा गया है जो अन्तिम column name है वो क्या है तो अगर आप calc के इस्तिमाल करते हैं यहाँ पे अगर आप control के साथ में right arrow की प्रस करेंगी तो आप सबसे last column पे जा सकते हैं और तो यहाँ पे आप देख सकते हैं amj last column name दिया हुआ है तो इस question का right answer होगा option b amj और अगला question ने clip board क्या है यह question काफी simple सा इसको थोड़ा सा describe करके लिखा गया है एक्जाम में काफी simple से question को बढ़ा चड़ा के पूछा रहता है तो इस तरह के जो भी questions होते हैं उनको आप एक से दो बार read करें तभी आपको समझ में आएगा इस question में क्या पूछा गया है तो इस question का right answer है option D अस्थाई रूप से cut या copy कियेगे data को संग्रहित करने के लिए computer memory में एक भंडारन में storage और यहां से एक और question पूछा जाता है clip board में maximum कितने item copy करके या cut करके रखे जा सकते हैं तो maximum 24 item को store करके रखा जा सकता है और अगला question है Paytm किस से संबन्दित है यह भी काफी important question है और जैसे कि यह पूछा जा सकता है Paytm किस company से related है या किस company से संबन्दित है और इस question का right answer है option E 197 communications नाम की company है संसा है जिस से related है Paytm और अगला question है 3D printer किस के द्वारा नहीं बनाया जाता यह भी काफी popular question है कई बार पूछा गया और यहाँ पे options को change कर दिया जाता है और इस question का right answer option B Apple Apple 3D printer को नहीं बनाती है और अगला question है if 1 plus 1,2 plus 2,3 plus 3 का परिणाम क्या होगा तो देखते हैं आप में से कितने लोग इस question का right answer दे पाएंगे और अगर condition false होगी तो यहाँ पे जो लिखा गया वो result आएगा अब देखें true का मतलब होता है computer में 1 और false का मतलब होता है 0 तो यहाँ पे अगर हम 1 plus 1 करते हैं तो यह 0 नहीं होगा यह 1 या 1 से बड़ा number है तो इसको computer 1 में consider करेगा means condition true है तो इसके इसमी क्या आएगा 2 plus 2 means इस question का right answer होगा C4 तो अगर हम इसको यहाँ से copy करते हैं और आपको एक बार calc में इसका इसका इस्तेमाल करके भी बता देते हैं तो यहाँ पे अगर हम किसी एक cell में जाते हैं और इस particular function को paste कर देते हैं तो यहाँ पे मैंने paste कर दिया अब जैसे यहाँ पे इंटर की hit करेंगे आप देख सकते हैं जो result आ रहा है वो 4 है तो इस question का right answer है option C4 और अगला question है लिब्रे office writer में watermark किस menu में मौजूद है अगर आप watermark insert करना चाते हैं लिब्रे office writer में है तो आप किस menu का इस्तिमाल करेंगे और इस question का right answer है option C, format menu के अंदर watermark insert करने का option होता है और अगला question है Linux operating system में MV command का क्या उप्योग है यह काफी important question है कई बार repeat हुआ है और इस question का right answer है option C, A और B दोनों तुह क्या गरता है किसी file को एक इस्तान से दूसरे रस्थान पर ले जाने के बिए इसका इस्तिमाल करे जाता है यह और निर्देशी का means directory को एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर ले जाने के इस command करे जाता है तो it means mv command है जो कि file या directory को एक location से दूसी location पर move करने के लिए इस command का इस्तिमाल के जाता है और अगला question है OS जो Linux पर आधारित नहीं है Ubuntu, BST, Red Hat, CentOS और ये भी question काफी popular है कई बार exam में पूछा गया है तो Ubuntu, Red Hat, CentOS ये सभी Linux operating system पर आधारित है तो इस question का right answer होगा option B, BST एक ऐसा operating system है जो Linux पर आधारित नहीं है और अगला question है Apple अपने phone में किस company की chip का प्रियोग करता है और ये भी question CCC exam में पूछा गया है Intel, Microsoft, IBM, TSMC तो Apple अपने phone में TMC कंपनी के, TSMC कंपनी के chips का इस्तिमाल करता है और अगला question है रोबोट सब्द किस chip सब्द से वर्नित हुआ ये काफी important question है और ये भी question कई बार exam में पूछा गया है और इस question का right answer option B, Robota और अगला question है PowerPoint के किसी table में अधिक्तम कितने row और column हो सकते हैं और यहाँ पे PowerPoint की जगे पे impress लिखा हुआ भी हो सकता है और इन दोनों questions के right answer सेम होंगे और इस question का right answer है option C, 75 row और 75 column ये impress और PowerPoint दोनों के लिए सेम है और अगला question है अगला question है EPS में निम्न लिकित में से कौन सा input ग्रह के bank को निर्धारित करता है तो आधार enabled payment system में निम्न में से किसका इस्तेमाल किया जाता है इससे related पूछा गया है question और इस question का right answer है option B, IIN और अगला question है किसी प्रक्रिया की बिस्यस्ताओं को प्रदर्शित करने के लिए किस command का उप्योग किया जाता है और ये question Linux operating systems related है तो किसी process की characteristics को दिखाने के लिए किस command का इस्तेमाल करेंगे और इस question का right answer है option C, PS command का इस्तेमाल करते हैं और अगला question है निम्न में से कौन सा protocol उप्योग करता को mail server से mail प्राप्त करने की अनुमती देता है तो mail server से mail receive करने के लिए एक protocol इस्तेमाल किया जाता है जिसका नाम होता है P.O.P.3 तो इस question का right answer है option B, P.O.P.3 और इसका full form होता है post office protocol version 3 और अगला question है print कतार से print को रोखने के लिए किस command का उप्योग किया जाता है LPR, LPQ, LPRM या फिर LPC और ये भी question Linux operating system से related है और इस question का right answer है option C, LPRM command का इस्तेमाल किया जाता है और अगला question ने Linux में command के पूर्ण बीवरण के लिए किस command का उप्योग करते हैं help, info, man या फिर question mark तो अगर आप Linux operating system में किसी command के बारे में detail में जानना चाते हैं या help लेना चाते हैं तो इन में से किस command का उप्योग करेंगे और इस question का right answer है option C, man एक command होता है जिसका इस्तेमाल किया जाता है और अगला question है search engine का उदाहरन है Unix, Alta Vista, Vista या फिर Linux तो Unix, Vista या फिर Linux ये तीनों operating system के उदाहरन है जबकि Alta Vista एक search engine का उदाहरन है तो इस question का right answer है option B, Alta Vista अगला question है LibreOffice Writer में text को heading में बदलने के लिए shortcut कुझी क्या है, control plus 1, control plus 2 या फिर control plus 3 या फिर उप्रोप्त सभी तो LibreOffice Writer में heading 1 के लिए control plus 1, heading 2 के लिए control plus 2 और heading 3 के लिए control plus 3 का इस्तेमाल किया जाता है means this question का right answer होगा option D, Approved सभी और अगला question है निमलकित में से कौन सा सब्द एक robot भुजा की up-down गती को संदर भित करता है ये काफी important question है और इस question का right answer है option A, Pitch रोबोट आम की up-down moment को Pitch के नाम से जाना जाता है और अगला question है निमलकित में से कौन सा सब्द रोबोट भाह के बाएं, दाएं, आंदोलन को संदर भित करता है Pitch, Yaw, Swing या फिर Vertical और ये दोनों question डुपल C exam में पूछे गए है रोबोटे के एक नया topic डुपल C ने उसले बस में add किया गया है और इस question का right answer है option B, Yaw और अगला question है 3D सामगरी देखने के लिए पहना जाने वाला उपकरण निम्न में से कौन सा है HMD, Gear, Glass या फिर उप्रोक्त सभी और इस question का right answer है option है HMD, Head Mount, Display और अगला question है LibreOffice Calc में Cell Insert करने के लिए किस shortcut key का इस्तेमाल किया जाता है control plus shift plus plus, control plus plus या फिर alt plus plus और इस question का right answer है option B, control plus plus का इस्तेमाल किया जाता है Cell Insert करने के लिए और अगला question है IFSC code में होता है 10 digit 3 letters या फिर 3 अच्छर या 14 अंक 4 अच्छर या 7 अंक 4 अच्छर या 11 अच्छर तो IFSC code total 11 digit का होता है और इस question का right answer है option C, 7 अंक means total 7 digits होती है और 4 letters होते हैं और अगला कोई इसने Wi-Fi password के लिए कम से कम कितनी digit required होते हैं जैसे कितनी minimum कितने digit का password रखा जा सकता है 4, 5, 6 या फिर 8 और इस question का right answer है option D, minimum 8 digit का password required होता है और अगला कोई इसने what is DuckDuckGo, web browser, search engine, operating system या फिर application software और इस question का right answer है option B, search engine DuckDuckGo एक search engine है और अगला कोई इसने library office writer में push button बिकल्ब किस menu में होता है तो इस question का right answer है option C, form एक menu होता है जिसके अंदर आपको मिलेगा push button तो अगर आप यहाँ पे जाएंगे, form एक menu आप देख सकते हैं, tables के just next में form एक menu दिया हुआ है अगर आप इस पे click करते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, push button का option दिया है आप चाहें तो अपने किसी भी document में इस तरह का push button बना सकते हैं तो जैसे कि यहाँ पे मैंने इसको draw किया है, यहाँ लिख क्या रहा push button आप चाहें तो double click करके इसको edit कर सकते हैं और अपने इस आप से customize भी कर सकते हैं कई सारे options होते हैं ओके तो इस question का right answer है option C, form और अगला question है, library office calc में अधिक्तम, zoom, percent क्या है, 100, 200, 400 या फिर 500 और इस question का right answer है option C, 400 अगला question है, digilocker, पंजी करण के लिए निम्न में से कौन सा आवस्यक है, pen number, आधार number, mobile number या फिर उप्रोक्त सभी तो digilocker है कैसा locker होता है, जहाँ अपने document की soft copy store करके रख सकते हैं इसमें आपको 1GB storage मिलता है और अगर आप यहाँ पे registration कराना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको mobile number की जरूरत होते हैं तो इस question का right answer है option C, mobile number registration के बाद आपको आधार card से भी link करना जरूरी है अगर आप चाहते हैं इसको digitally कहीं पे आप अपने certificate को verify कराना चाहते हैं तो इससे पहले आपको अपने digilocker को आधार card के साथ link करना होगा लेकिन यह आप इस question में पूछा गया है पंजी करन means registration के लिए सिर्फ आपको mobile number की आवसकता होती है और अगला को इसने ascii 7-bit का code है और यह बिसेस्ट रूप से अधिक्तम कितने वर्णों को निरुपित कर सकता है तो इसको हम पहले भी बता चुके हैं I hope याद होगा इस question का right answer option c 128 characters और अगला को इसने nimnical function का परिणाम क्या होगा और यहाँ ते एक function लिखा गया है count a b c 3 4 5 count और count a दो अलग अलग प्रकार के functions होते है और इस question का right answer होगा option a 3 यहाँ पे a b c दो letters है यह alphabets है और यहाँ पे 3 4 5 numbers है तो count function सिर्फ numbers को count करता है अगर यहाँ पे count के जगे पे हम count a का इस्तिमाल करेंगे तो यहाँ पे number यह alphabets सभी को count करेगा उस case में इस question का right answer हो जाएगा b और अगला question है निम्न मेंसे कौन सा एक संसाधन प्रबंधक के रूप में कारी करता है और उपयूग करता हो और hardware के बीच interface प्रदान करता है तो इस question का right answer है option D operating system और अगला question है दी गए बिकल्पों में से बिसम को ग्याद कीजिए सबसे पहला option है firefox, internet explorer, bing या फिर chrome यहाँ पर इस question का right answer है option C bing एक search engine का नाम है जबकि firefox, internet explorer या फिर chrome ये सभी browsers है और अगला question है edwag, in या किस PD के computer के उदारन है प्रत्थम, दूसरी, तीसरी या फिर चौथी और इस question का right answer है option है प्रत्थम यह दोनों computer first generation के computers है और अगला question है virus, trozen और key logger उप्योगता means utility software के उदारन है तो इस question का right answer होगा false, यह एक malware है नकी utility software और अगला question है निम्न में से किस bank की साखाएं सबसे अधिक हैं तो यह काफी popular question है आप सभी को पता होगा किस bank की सबसे ज़्यादा साखाएं हैं तो इस question का right answer है option B, S, B, I और अगला question है जीवन भीमा का अर्थ है मसीन का भीमा, मनुस्य और मसीन का भीमा, मनुस्य का भीमा या फिर उप्रोक्त सभी और इस question का right answer है option C, मनुस्य का भीमा और अगला question है आवर्थी means recurring जमा खाता क्या है रासी को एक बार में जमा किया जाता है प्रतेक माह एक निश्चित रासी जमा की जाते है या फिर रासी को माह में कई बार जमा किया जाता है या फिर उप्रोक्त में से कोई नहीं और इस question का right answer है option B, प्रतेक माह एक निश्चित रासी जमा की जाती है और अगला question है, NPCI में रुपे सेवा का आरंभ कब किया और NPCI का full form होता है National Payment Corporation of India तो इस question का right answer है option D, अप्रेल 2013 में रुपे सेवा का सुबारम हुआ और अगला question है, bank में खाता खोलने की निउन्तम आयू क्या है तो यह बहुत simple सा question इसको पहले भी हम discuss कर चुके, यहाँ पे लिखा गया था SBI में खाता खोलने की निउन्तम आयू क्या है तो इस question का right answer option है 10 years और अगला question है, किस मुद्रा note में सुरच्छा धागा होता है तो आपने दिखा होगा note में security thread रहता है, जिसको बोलते हैं सुरच्छा धागा तो 50, 200 या 500 कौन से असी note है, जिसमें ये सुरच्छा धागा होता है और इस question का right answer है, option D उप्रोगत सभी इन सभी प्रकार के notes में सुरच्छा धागा होता है और अगला question है, सिच्छा रिण तो सबसे पहला option है, tuition, fees और खर्चों के लिए दिया जाता है या course पूरा होने पर चुकाया जाता है या फिर देश तथा विदेश में पढ़ने के लिए दिया जाता है या फिर उप्रोगत सभी तो इन में से कौन सा statement है, जो कि education loan के लिए सही है और इस question का right answer है, उप्रोगत सभी ये सभी education loan से related है और अगला question है, निमन में कौन सा bank खाता है आवर्ती जमा खाता, bank बचत खाता, मियादी जमा खाता या फिर उप्रोगत सभी तो इस question का right answer है, उप्रोगत सभी ये सभी bank accounts के types है और अगला question है, भारती रिजर्ब बैंक द्वारा अधिकतम किस मोल का note जारी किया जाता है ती काफी simple question है, वर्तमान में अधिकतम currency का जो note होता है, वो है 2000 तो इस question का right answer होगा, option B और इसी प्याधारी तीक और question पुछे जाता है कि अभी तक भारती रिजर्ब बैंक द्वारा जारी किया गया अधिकतम मोल का note क्या है या कौन सा है, तो इस case में इस question का right answer हो जाएगा 10,000 RBI के द्वारा अधिकतम currency जो जारी की गई है अभी तक वो 10,000 का एक note था जिसको पहले काफी पहले demonetize किया जा चुका है और अगला question ने सावध जमा खाता जिसको बुलते है FD की नियूंतम अवधी क्या है और इस question का right answer है option A 7 days नियूंतम आप 7 days के लिए FD account open कर सकते हैं और अधिकतम की बात करें तियो होता है 10 साल या फिर 10 year और अगला question है overdraft की सुविधा किस bank खाते पर मिलती है चालू खाता, जन्दन खाता, आवर्ती जमा खाता या फिर A तथा B दोनो और इस question का right answer है option B A तथा B दोनो current account और जन्दन account दोनों में overdraft की सुविधा मिलती है अगला question है PMJDY यूजना में क्या क्या लाब है तो PMJDY का full form होता है प्रधान मंत्री जन्दन यूजना तो सबसे पहला option है 30,000 का जीवन भीमा होता है 5000 तक overdraft की सुविधा रहती है या फिर 1,00,00 तक accidental भीमा होता है या फिर उप्रोक्त सभी और इस question का right answer है option do प्रोक्त सभी PMJDY में overdraft की सुविधा 5000 से बढ़ा कर 10,000 कर दी गई है अगर questions पुराने database से पूछे जाएंगे तो वहाँ पे 5000 दिया होगा और अगर updated question होंगे तो वहाँ पे इस जगे पे overdraft की सुविधा में 5000 के जगे 10,000 लिखा हुआ हो सकता है और अगला question है मुद्रा यूजना जिसको short में मुलते है PMY में ब्यवसाइक लिए अधिक्तम लोन की सीमा क्या है 1,5,5,10,5 या फिर 15,5 लाग तो इस question का right answer है option C 10,000 और अगला question है निम्न में PMY की category नहीं है सिसू, किसूर, बच्चपन या फिर तरोन और इस question का right answer है option C बच्चपन नाम की category नहीं होते है PMY की तीन category होते है सिसू, किसूर और तरोन और अगला question है PMY की किसूर category में कितना लोन मिलता है तो इस question का right answer है option B 5,000,000 और अगला question है प्रधान मंतरी मुद्रा यूजना की सुरुवात कब हुई तो इस question का right answer है option A 8,000,000,000 और अगला question है PMSBY मींस प्रधान मंतरी सुरुच्छा बीमा यूजना क्या है एक G1 बीमा है दुरुगटना बीमा है या G1 सुरुच्छा बीमा या फिर उप्रोगत सभी तो PMSBY एक दुरुगटना बीमा है तो इस question का right answer होगा option B और अगला question ने PMJJBY मींस प्रधान मंतरी G1 जोत बीमा यूजना कई बार इनके full form exam में पूछे आते हैं कि वासिक किस्त क्या है और इस question का right answer है option C 330 रुपए वार्सिक होती है PMJJBY में और अगर हम PMSBY मींस प्रधान मंतरी सुरुच्छा बीमा यूजना की बात करें तो इसकी वार्सिक किस्त होती है 12 रुपए yearly और अगला question है सिक के कौन जारी करता है RBI, SBI, भारत सरकार या फिर उप्रोग्त में से कोई नहीं तो इस question का right answer है option C भारत सरकार और अगला question है प्रधान मंतरी जेवन जो तिबीमा यूजना की सुरुआत कब होई 2014, 2015, 2016 या फिर 2017 और इस question का right answer है option B 2015 और अगला question है निम्न में सबसे मजबूत wireless सुरच्छा प्रणाली कौन सी है WEP, WPA, WPA2 या फिर WPA3 और इस question का right answer है option D WPA3 सबसे सिक्योर है और अगला question है और इस question का right answer है option C OPERA Software हम यहाँ पर questions के बीच में time थोड़ा सा कम रख रहे हैं क्योंकि काफी सारे question discuss करने है और अगला question है कुमंग एफ कब लाँच किया गया था नॉम्बर 2014, नॉम्बर 2015, 17 या फिर 18 और इस question का right answer है option C नॉम्बर 2017 अगला question है LinkedIn किस कंपनी का उत्पाद है Google, Yahoo, Microsoft या फिर इन में से कोई नहीं और इस question का right answer है option C Microsoft और अगला question है OTP की समय सीमा क्या होती है 5 minute, 10 minute, 30 minute या फिर कोई सीमा नहीं और इस question का right answer है option B 10 minute तक OTP की समय सीमा होती है और अगला question है QR code को किस ने और कब विक्सित किया तो इस question का right answer है option A Denso Wave 1994 में QR code को double up किया था और अगला question है UPI सीवा की सुरुवात कब हुई ये सभी important questions हैं तो आप इस test को last तक जरूर देखेगा काफी कुछ सीखने को मिलेगा इनमें से बहुत से questions होंगे जो आपको triple C exam में देखने को मिलेंगे तो इस question का right answer है option B 11 April 2016 और अगला question है USST के द्वारा fund transfer की सीमा क्या है 5000 per day या फिर 5000 प्रतियर या फिर 20,000 per day या फिर A तथा भी दोनो तो इस question का right answer है option B, A तथा भी दोनो per day आप 5000 तक transaction कर सकते हैं USST के माध्यम से और यहाँ पर जो yearly limit होती है वो 50,000 और अगला question है नमन में से किसने भीम आप को बिक्सित किया RBI, SPI, NPCI या फिर IBA तो इस question का right answer है option C, NPCI National Payment Corporation of India ने भीम आप को बिक्सित किया अगला question ने UTR नमबर क्या है unique transaction reference या फिर UTR नमबर एक 22 character code होता है या फिर RTGS में lane देन की बिसिस्ट पहचान करने के लिए उप्योग किया जाता है या फिर उप्रोक्त सभी अब कई बार UTR में क्या होता है पूछा जाता है UTR में कितनी digits होती है और यहाँ पे options लिखे रहते है 10, 12, 14, 15, 16 इस तरह के इससे एक number दिया रहता है और वहाँ पे 22 नहीं रहता है और उस case में इस question का right answer होता है 16 क्योंकि NEFT के माद्यम से transaction करने पे जो UTR number generate होता है वो 16 digit का होता है जबकि अगर हम बात करें RTGS के माद्यम से transaction करने की तो वहाँ पे जो UTR number generate होता है वो 22 character का एक code होता है तो इस question का right answer हो जाएगा उप्रोक्त सभी यह सभी UTR से related options है और अगला question है IMPS सेवा की सुरुवात कब होई और इस question का right answer है option B 22 number 2010 अगला question है future skill portal किसके द्वारा launch किया गया यह काफी important question है विप्रो, HDL, NASCOM या फिर Nailit और इस question का right answer है option C NASCOM यह सभी important questions है तो अच्छी तरीके से देखिएगा और यहाँ पे हम ज़्यादा detail में explain करने कोशिस नहीं कर रहे है ताक कि आपका time बचे और अगला question है internet of things सब्द का बिसकार किस ने किया और इस question का right answer है option B Kevin Aston ने IOT सब्द का बिसकार किया था और अगला question है निमलखित में से कौन एक antivirus program है Norden, Avira, Quickhill या फिर उप्रोक्त सभी तीए बहुत simple सा question है इस question का right answer होगा option D उप्रोक्त सभी यह सभी antivirus के प्रकार है अगला question है एक license उप्योग करता को copyright सामगरी का उप्योग करने की अनुमती देता है तो अगर आप कोई ऐसा application या product purchase करते हैं जिसके लिए license की जरूरत होती है तो आप उसका copyright license का इस्तेमाल कर सकते हैं तो इस question में कहा गया है एक license उप्योग करता है जिसने license purchase किया है copyright सामगरी का उप्योग करने की अनुमती देता है अगर कोई copyright content है उसको आप purchase करते हैं तो उसका आप उप्योग कर सकते हैं तो इस question का right answer होगा true और अगला question है नेमलकित में से कौन digital प्रमाल पत्र मानक है ये काफी important question है अगर आपको इस question का right answer नहीं पता है तो आप कहीं पे note down कीजेगा और इस question का right answer है option B x.509 और अगला कुछ ने fireball का इस्तिमाल किस से बचने के लिए किया जाता है तो fireball एक security system होता है जिसका इस्तिमाल किया जाता है अनदिकृत access से बचने के लिए तो इस question का right answer है option D अनदिकृत पहुँच से बचने के लिए fireball का इस्तिमाल किया जाता है और अगला कुछ ने WPS का पून रूप क्या है और इस question का right answer है option B Wi-Fi protected setup इसका full form होता है और अगला कुछ ने Bitcoin किसने बनाया और इस question का right answer है option है सतोसी नाका मोटो और अगला कुछ ने blocks chain क्या है एक बड़ा distributed peer-to-peer network एक प्रकार की cryptocurrency आउनलाइन लेन देन करना या फिर एक केंदी करत आउनलाइन खाता और इस question का right answer है option है बड़ा distributed peer-to-peer network और अगला कुछ ने Bitcoin को दुनिया में लाने वाले सोध पत्र का नाम क्या है ये सभी question बहुत important है और इससे पहले टपलस exam में पूछे जा चुके हैं तो इस question का right answer है option है white paper और अगला कुछ ने Bitcoin की अधिक्तम संख्या कितनी हो सकती है तो इस question का right answer है option बी 21 million और अगला कुछ ने Google Docs एक प्रकार का cloud computing है तो इस question का right answer होगा true Google Docs cloud computing पर आधारित है और अगला कुछ ने SAAS का पूर्ण रूप क्या है तो इस question का right answer है option है software as a service अगला कुछ ने नेमन में से कौन एक समय में कई उप्योग करता हो मींस user को support कर सकता है micro computer, mini computer, mainframe computer या फिर B तथा C दोनो तो mini computer या फिर mainframe computer की बात करें तो इस question का right answer होगा option D, B तथा C दोनो और अगला कुछ ने LibreOffice Calc में बनाई गई फाइल को क्या कहा जाता है sheet, worksheet, workbook या फिर document और इस question का right answer है option C workbook के नाम से जानते हैं और अगला कुछ ने internet traffic को ब्यवस्थित करने में router मुखे भूमे का निभाते हैं तो router एक networking device है जो की network में traffic को control करता है तो इस question का right answer होगा true और अगला कुछ ने internet को packet switching network भी कहा जाता है क्योंकि यहां किसका प्रियोग करता है sttp, ip address, tcpip या फिर ftp और इस question का right answer है option c tcp, ip protocol का इस्तेमाल करता है और अगला question है वानिजिक गत बिधियों में समान निता किस भासा का प्रियोग किया जाता है पास्कल, logo, kobol या फिर basic और इस question का right answer है option c, kobol और अगला question है NetScape Navigator किसका उदारण है search engine, web server, web browser या फिर्ण में से कोई नहीं तो NetScape Navigator एक प्रकार का web browser है तो इस question का right answer होगा option c, web browser और इसी pbsd का और question पूछा जाता है NetScape एक तरह का paid browser है और अगला question है नेमलकित में से कौन operating system को खोलने और RAM में लोड करने के लिए जिम्मेदार है cmos, bios, bootstrap, loader या फिर dmos ये काफी important question है तो देखते हैं आप में से कितने लोग इस question का right answer दे पाएंगे और इस question का right answer है option c, bootstrap, loader ये काम करता है और अगला question है tifff की full form क्या है तो ये एक image का type होता है, extension होता है ये भी आप याद रखेगा और इस question का right answer है option c, tagged image file format और अगला question है mbr का पूर्ण रूप क्या है और इस question का right answer है option d, master boot record और अगला question है SNMP का पूर्ण रूप क्या है तो इस question का right answer है option c, simple network management protocol और अगला question ने terminal windows को बंद करने के लिए किस command का उप्योग किया जाएगा तो terminal का इस्तिमाल किया जाता है linux में command को execute करने के लिए तो अगर आप terminal window को close करना चाते तो इन में से किस command का उप्योग करेंगे और इस question का right answer है option c, exit command का इस्तिमाल किया जाता है अगला question ने UPI के माद्धम से पैसे भीजना क्या कहलाता है push, pull, send या फिर forward तो इस question का right answer है option ने push पैसे भीजना push कहलाता है और अगर हम पैसे receive करने की बात करें UPI के माद्धम से तो ये होता है pull और अगला question ने Linux आधाई तो operating system के उदाहरण है Windows XP, Windows 10, Red Hat, Chromium या फिर iOS, Unix या फिर इन में से कोई नहीं और इस question का right answer है option b Red Hat, Chromium ये दोनों Linux पे आधारी तो operating system है और अगला question ने किस Windows operating system में start button नहीं है तो इस question का right answer है option C Windows 8 में start button नहीं है और अगला question ने निमलगित कुंजियों में से कौन सी toggle कुंजी नहीं है cap lock, num lock, scroll lock या फिर control तो इस question का right answer है option D control एक toggle कुंजी नहीं है और अगला question ने packet का IP address सामानिता किसके द्वारा बिसलेसित किया जाता है तो data packet का IP address हमेशा router के द्वारा analyze किया जाता है तो इस question का right answer होगा option B router और अगला question ने web crawler क्या है एक computer virus, एक browser, एक car crumb जो website को crumb बद करता है या फिर एक hacker समुदाए जो website को hack करता है और इस question का right answer है option C एक car crumb means program जो website को crumb बद मीन्स इंडेक्स करता है और अगला question ने IAM का पूर्ण रूप क्या है तो इस question का right answer है option B instant messaging और अगला question ने number keypad पर इन में से कौन सी कुझी नहीं होती है तो आप keyboard पर देखते होंगे वहाप एक अलग से number keypad दिया रहता है तो इन में से कौन सी key है जो इस number keypad पर नहीं होती है control, del, enter या फिर num log तो इस question का right answer है option A, control और अगला question ने bios setup में boot device को बदलने के लिए किस बिकल्ब का उपयोग किया जाता है boot number, boot code, boot sequence या फिर boot तो अगर आपके system में एक से ज़्यादा operating system होते हैं तो आपको वापे boot sequence set करना होता है तो इस question का right answer है option C, boot sequence और अगला question ने टेलनेट द्वारा किस परिवाहन प्रोडोकॉल का उपयोग किया जाता है FTP, TFTP या फिर SMTP या फिर TCP और इस question का right answer है option D, TCP प्रोडोकॉल का इस्तेमाल किया जाता है और अगर हम टेलनेट प्रोडोकॉल की बात करें तो remote access के लिए इस प्रोडोकॉल का इस्तेमाल किया जाता है और अगला question ने लेनेक्स में booting के दोरान कौन सा process run label programs को क्रियान with करता है means execute करता है init, kernel, grub या फिर MBR और इस question का right answer है option A, init और इसके साथ में 026 number का भी इस्तेमाल किया जाता है और अगला question है ROM, P-ROM और E-P-ROM में संगरहित program कहलाते हैं software, system software, firmware या फिर operating system और इस question का right answer है option C, firmware जैसे की BIOS और अगला question है internet बनाने के लिए ARPA net के साथ किस network को जोड़ा गया था NSF net, BSF net, LAN या फिर www तो ARPA net के साथ में NSF net को जोड़ा गया था तो इस question का right answer होगा option A और अगला question है M commerce means mobile commerce की सुरुवात किसने की और इस question का right answer है option B, Kevin Duffy और अगला question ने नेमलकित में से कौन Linux में एक default media player है B, L, C, Z, Norm, media player या फिर इन में से कोई नहीं और इससे पहले भी हम 200 most important question का एक video upload कर चुके हैं जिसका link इस video के description में दिया गया है तो आप इस video को भी जरूर देखीगा उसमें आपको इस video से अलग questions मिलेंगे और काफी important questions है तो इस question का right answer option B, Z, Norm नाम का player होता है जो कि default Linux operating system में होता है और अगला को इसने device driver किस प्रकार की software है application software, system software, upiogita means utility software या फिर ये hardware की प्रकार है तो जब भी आप कोई नया device खरीते हैं जैसे की keyboard, mouse या फिर कोई नया printer खरीते हैं तो उसके साथ में device driver मिलता है जिसको आप install करते हैं अपने system में उसके बाद ही आप उस device को इस्थिमाल कर सकते हैं तो इस question का right answer होगा option B, device driver system software की category में आते हैं और अगला को इसने निमलकित में से कौन computer प्रणाली में एक bad bus नहीं है data bus, memory bus, पता means address bus या फिर system bus तो हमारे computer system में कई अलग अलग तरह की bus इसका इस्तेमाल किया जाता है जैसे data bus, address bus, system bus, control bus तो इस question का right answer होगा option B, memory bus नाम की कोई भी bus इस्तेमाल नहीं होती है और अगला को इसने bitcoin किस प्रकार की blockchain पर आधारित है तो bitcoin एक public blockchain पर आधारित है तो इस question का right answer होगा option B, public और अगला कोईशने, micro ATM सेवा किस वर्स सुरू की गई और इस question का right answer है option D, 2018 और अगला कोईशने, name में कौन networking device नहीं है router, gateway, fireball या फे इन में से कोई नहीं तो router, gateway ये दोनो networking device है fireball जो कि security device हाता है ये software और hardware दोनों form में हो सकता है तो इस question का right answer होगा option C, जो कि networking device नहीं है और अगला को इसने credit card का दूसरा नाम क्या है debit card, plastic money, आसान money या फिर में से कोई नहीं तो इस question का right answer है option B, plastic money credit card को plastic money के नाम से भी जानते हैं और अगला को इसने twitter पर अधिक्तम कितने समय के video upload किये जा सकते हैं और इस question का right answer है option D, 2 minutes, 20 seconds और अगला को इसने BDS का पूर्ण रूप क्या है और इस question का right answer है आपसने virtual dedicated server और अगला को इसने Instagram पर अधिक्तम कितने समय के video upload किये जा सकते हैं 30 seconds, 60 seconds, 10 minutes या फिर 2 minutes और इस question का right answer है option B, 60 seconds के video upload किये जा सकते हैं Instagram पर और अगला question है किस topology में सूचना का प्रवाह एक ही दिसा में होता है तो आज के test का last question है तो कई अलग-अलग प्रकार की topologies होते हैं जैसे कि ring, burst, star, miss तो इस question का right answer है option है ring topology अगर हम ring topology के बात करें तो कुछ यहां पर स्टाइके का structure होता है यह systems हैं जो कि आपस में एक दूसरे के साथ connected है अब यहां पर जो data transmitted होता है वो किसी एक ही direction में flow होता है means अगर यह direction होगी तो सिर्फ इस direction में data इस तही के से move करता रहेगा तो यहां पर एक ही direction में data flow होता है तो इस question का right answer होगा option A, ring topology cloud computing में कौन सी company अग्रणी नहीं है Microsoft, Google, Amazon या फिर Intel और इसी question पर बीस्ट कई और भी questions पूछे जा सकते है जैसे कि Microsoft की cloud service क्या है उसका नाम क्या है तो Azure और इसका नाम होता है और इसी तरह से question पूछे जा सकते है कि Google की cloud service क्या है उसका नाम क्या है तो Google cloud है और इसी तरह से question का right answer है वो option D है Intel जो कि Cloud Computing से सम्मंदित किसी भी प्रकार का कोई भी उत्पादन नहीं करती means Cloud Computing related कोई भी service Intel के द्वारा प्रवाइट नहीं के जाती तो यहाँ पर एक और question पूछा जा सकता है Amazon की जो web service है जो Cloud Computing service है उसका नाम क्या है तो Amazon web service और कई बार इस short form में लिखा रहता है AWS और इसका full form भी पूछा जाता है तो इस question से कई सारे questions बन सकते हैं तो इसको अच्छे से देखिएगा ओके तो देखते हैं अगला question और अगला question है Cloud Computing में Cloud क्या दर्स आता है Internet, Wireless Network, Storage या फिर लोग तो Cloud Computing में Internet को Cloud करते हैं इस question का right answer है ओप्शन है Internet और अगला question है Cloud Computing interaction के लिए एक Internet connection की आवस्चता है और इस question का right answer होगा true बिलकुल अगर हम Cloud Computing service का इस्तिमाल करना चाते हैं तो हमें Internet के माध्यम से connect होना पड़ता है जिसके लिए एक Internet connection की आवस्चता होती है और अगला question है इन में से कौन सा Cloud Computing उप्वियोग का एक प्रमुख प्रकार नहीं है तो Cloud Computing हमें कई अलग अलग तरह की services प्रोवाइड करता है तो इस question का right answer है ओप्शन है hardware as a service जो की Cloud Computing की कोई service नहीं है और कई बार exam में इनके full form पूछे जाते हैं जैसे कि सबसे पहली service है platform as a service software as a service या फिर infrastructure as a service और कई बार इनके short form लिखे रहते हैं और full form पूछे जाता है PAS का full form क्या है या फिर SAS का full form क्या है या फिर IaaS का full form क्या है तो इसको भी आप अच्छे से ध्यान रखिएगा और अगला question दिखते हैं Cloud Computing के बारे में नंबर एक चिंता क्या है तो सबसे पहला option है सरल उप्यूग, बहुत महंगा, सुरच्छा, चिंताएं या फिर बहुत सारे प्लेटफॉर्म तो जैसा कि आप सभी को पता होगा Cloud Computing एक online service है इंटरनेट के माध्यम से service का उप्यूग किया जा सकता है तो यहाँ पर इस question का right answer होगा option C, सुरच्छा, चिंताएं मींस यहाँ पर security related issues रहते हैं और अगला कुछ ने Google Docs एक प्रकार का Cloud Computing है तो आज के test में आपको काफी interesting और important questions देखने को मिलेंगे तो आप इस test को last तक जरूर देखीगा तो बिल्कुल सही इस question का right answer होगा true Google Docs एक Cloud Computing है और अगला question है S, A, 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 S का पूर्ण रूप क्या है Software as a service, system software as a service या फिस software as a system, या फिस system as a service तो इसको हम पहले भी discuss कर चुके हैं right answer आप सभी को पता होगा इस question का right answer option है software as a service और अगला question है Cloud में storage device की कितनी स्रेणिया है means storage device कितने प्रकार के इस्तेमाल की जाते है Cloud Computing में 1, 2, 3, या फिर 5 इस question का right answer है option B two types की storage device इस्तेमाल की जाते है क्लाउड में और यहां पे मैंने इसका नाम भी नोट डाउन कर दिया है अब चाहिए तो इसको अलग से नोट डाउन भी कर सकते हैं तो यहां पे सबसे पहला होता है block storage device या फिर file storage devices और अगला कुछने निमलकित में से कौन एक cloud service model नहीं है तो इस question का right answer है option D application as a service जो की cloud computing का model नहीं है और अगला कुछने IMEI number में कितनी संख्याई होती है 10, 12, 14 या फिर 15 तो इस वीडियो में मैं total 100 questions discuss करने हैं इस वह इसे हम थोड़ा सा जल्दी कर रहे है तो इस question का right answer होगा option D 15 और अगला कुछने IMEI number देखने के लिए किस code का प्रियोग करते हैं तो अगर आप अपने mobile में अपने mobile का IMEI number चेक करना चाहते हैं तो इन में से किस code का इस्तेमाल करेंगे तो इस question का right answer है option E और अगला कुछने IMEI number में कितने भाग होते हैं तो इस question का right answer है option D 4 parts होते हैं और अगला कुछने Mac address कितने bits का होता है 16, 32, 48, 64 काफी popular question है कई बार exam में पूछा जा चुका है और इससे पहले भी इस question को हम कई बार discuss कर चुके हैं बिल्कुल साइस question का right answer है option C 48 और कई बार 48 bit को byte में convert करके लिखा जाता है और पूछा जाता है कितने bytes का होता है तो यहाँ पे 6 bytes का होगा अगर आप 48 bits को bytes में convert करेंगे तो होगा 6 और अगले कुछने mac address में कितनी संख्याएं होती है means mac address कितने digit का होता है और mac address एक physical address होता है जिसके द्वारा किसी भी computer को track किया जा सकता है तो इस question का right answer है option C 12 digits और अगले कुछने mac address किस में लिखा होता है binary, octal, decimal या फिर hexadecimal और इस question का right answer है option D hexadecimal mac address hexadecimal में लिखा होता है और अगले कुछने mac address कहां पर store होता है motherboard, modem, operating system या फिर NIC card और खईबार NIC card का full form पूछा जाता है तो network interface card होता है जो mac address होता है वो NIC card में store किया जाता है जो manufacturer होता है जब NIC card को develop करता है उस time पे mac address में store कर देता है तो ये manufacturer के द्वारा mac address को NIC card के अंदर write किया जाता है और कई बार यहाँ पे NIC card के जगे पे आपको LAN card लिखा हुआ मिलेगा क्योंकि NIC card को हम LAN card के नाम से भी जानते हैं और अगला question है उपेरा बेब ब्राउजर किस कंपनी द्वारा बिक्सित किया गया तो इस question का right answer आप्सेन है उपेरा software और अगला question है मोजला Firefox ब्राउजर किस कंपनी द्वारा बिक्सित किया गया और इस question का right answer आप्सेन भी मोजला कॉर्पोरेशन और अगला question है इट ब्राउजर को किस operating system के साथ launch किया गया iOS, Linux, Windows 8 या फिर Windows 10 और कई बार एक्साम में ये भी पूछा जा सकता है इट ब्राउजर को किस कंपनी ने डबल अप किया तो इसको Microsoft ने डबल अप किया इसको Windows 10 के साथ पहली बार launch किया गया तो इस question का right answer होगा option D Windows 10 और अगला question है निमन में क्या instant messenger का उदारण नहीं है WhatsApp, Telegram, Twitter या फिर Facebook messenger तो अगर instant messenger की बात करें तो ऐसे application होते हैं तो इस question का right answer है option C, Twitter Twitter एक social networking site है यहाँ पे real time पे chatting नहीं की जा सकती जिसकी वज़े से यह instant messenger का उदारण नहीं है और अगला question है ORS सुभिधा क्या है और कई बार exam में इसका full form भी पूछा जाता है तो online registration system इसका full form है तो सबसे पहला option है OPD के लिए online registration system, exam के लिए online registration system, job के लिए online registration system या फिर business के लिए online registration system और इस question का right answer option नहीं OPD के लिए online registration system और अगला question है ORS portal के माध्यम से क्या सुभिधाएं मिलती है रक्त की उपलबता, lab report, OPD booking या फिर उप्रोगत सभी और इस question का right answer है option D, उप्रोगत सभी और अगला question है नहीं लिए खित में से कौन e-commerce का वर्णन करता है तो सबसे पहला option है electronic तरीके से ब्यवसाई करना, कारोबार करना, सामानों की विक्री या फिर उप्रोगत सभी तो e-commerce के माध्यम से electronic तरीके से ब्यवसाई किया जा सकता है कारोबार किया जा सकता है, सामानों को बेचा या खरीदा जा सकता है इस question का right answer होगा option D उप्रोग्त सभी और अगला question है नेमलकित में से कौन e-commerce के लिए चार मुख्य प्रकारों में से एक है B to B, B to C, C to B या फिर उप्रोग्त सभी और इस question का right answer है option D उप्रोग्त सभी ये सभी प्रोग्त प्रकार हैं और इनके full form ही कई बार एकसाम में पूछे आते हैं B to B का full form होता है business to business B to C का full form है business to customer या फिर consumer और C to B का मलब होता है consumer to business और अगला question है नेमलकित में से क्या blog से सम्मंदित नहीं है सबसे पहला option है blog एक website है सभी blog website होते हैं सभी website blog होते हैं या फिर एक blog मूल रूप से एक web blog है और इस question का right answer है option C सभी website blog होते हैं ये option इससे सम्मंदित नहीं है जबकि यहाँ पे second statement लिखिए सभी blog website होते हैं सभी blog website हो सकते हैं पर सभी websites blog नहीं हो सकते हैं तो इसको आप इस तरह से याद कर सकते हैं और अगला question है उमंग का पूरा नाम क्या है और इस question का right answer है उप्सन इए unified mobile application for new age governance काफी बार ये repeat हो चुका है question काफी important है और अगला question है users उमंग एप को कितनी अलग अलग भासाओं में प्रियूग कर सकते हैं और इस question का right answer है उप्सन डी 13 और अगला question है उमंग एप कब लाँच किया गया था और इस question का right answer है उप्सन सी नामबर 2017 में उमंग एप को लाँच किया गया था और अगला question है उमंग एप का प्रियोग किस operating system पर किया जा सकता है android, windows, ios या फिर उप्रोग तो सभी और इस question का right answer है option D उप्रोग तो सभी इन सभी operating system पर उमंग एप का इस्तेमाल किया जा सकता है और अगला question है digital locker किया है तो सबसे पहला option है दस्तावेजों और प्रमाल पत्रों के electronic प्रतियों को रखता है और next option है प्रमाल पत्रों के लिए आवेदन कर सकते हैं या फिर bank account को सत्यापित करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर उप्रोग तो सभी और इस question का right answer है option ने दस्तावेजों और प्रमाल पत्रों के electronic प्रतियों को रखने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है तो इस question का right answer है option A और अगला question ने digital locker सेवा की सुरुवात कब हुई और इस question का right answer है option B 2015 नेक्स question है digital locker में document रखने के लिए कितना space मिलता है 500MB, 1GB, 5GB या फिट 10GB और इस question का right answer है option B, 1GB और अगला question है ने निम्ड में LinkedIn से सम्मन देता है तो सबसे पहला option है social media platform नौकरी चाहने वाले अपना CB पोस्ट कर सकते हैं, company job पोस्ट कर सकते हैं या फिर उपरोगत सभी तो LinkedIn एक ऐसा social media platform है जहाँ पे jobs related informations upload की जाते हैं और यहाँ पे कोई भी अपनी CB apply कर सकता है या CB post कर सकता है या फिर किसी company में कोई vacancy आती है तो वो company अपनी vacancies related information को यहाँ पे post कर सकते है इस question का right answer होगा option D उपरोगत सभी और अगला question है जो किसी से जुड़ा हुआ है LinkedIn किस company का उत्पाद है और इस question का right answer है option C Microsoft अगला question है WhatsApp के संस्थापक कौन है आप दिन बर में कई बार WhatsApp का इस्तेमाल करते हैं तो सायद बहुती कम ऐसे लोग होंगे जिनोंने इस बारे में सोचा होगा कि WhatsApp को किसने डबल अप किया और इस question का right answer है option D A तथा B इन दोनों लोगोंने मिलके WhatsApp को डबल अप किया है और अगला question है QR code को किसने और कब विक्सित किया ये question काफी popular है कई बार एक्साम में पूछा जाज़ चुका है और इस question का right answer है option A डेंसो वेव 90-94 में QR code को डबल अप किया था और कई बार एक्साम में QR का full form पूछा जाता है तो QR का full form है quick response code और अगला question ने QR code में कितने number संग्रहित किये जा सकते है और इस question का right answer है 7089 total number संग्रहित या store किये जा सकते है और अगला question भी इसे से जोड़ा हुआ है QR code में कितने alphanumeric one संग्रहित किये जा सकते है ये काफी important question इन दोनों questions को अलग से no down कीजेगा और इस question का right answer है option ने 4296 alphanumeric characters को store किये जा सकता है और अगला question ने UPI का पूर्ण रूप क्या है तो इस question का right answer है option B unified payments interface और अगला question ने कभी कभी UPI के द्वारा payment करने पर OTP या ATM PIN की जरूरत पड़ती है तो इस question का right answer होगा false UPI के द्वारा payment करने के लिए किसी भी परकार की OTP या ATM PIN की जरूरत नहीं पड़ती है और अगला question ने UPI किसके द्वारा बिक्सित भुकतान प्रणाली है National Payment Corporation of India इसको सौर्ट में बोलते हैं NPCI या फिर RBI या फिर Indian Payment Gateway या फिर State Bank of India और इस question का right answer है option ने UPI आप को डबलब किया है या UPI सर्विस को डबलब किया है और अगला question ने UPI सेवा की सुरुवात कब हुई तो इस question का right answer है option B 11 अप्रेल 2016 और कई बार सिर्फ या पे ES पुछे जाते हैं और कई बार पूरा इस तरीके से date पुछे जाता है तो यह याद रखीगा 11 अप्रेल 2016 को UPI सेवा की सुरुवात हुई और अगला question है A.E.P.S का पूर्ण रूप क्या है और इस question का right answer है option B आधार enabled payment system A.E.P.S का full form होता है और अगला question है निम्न में A.E.P.S के द्वारा क्या सुविधा मिलती है तो सबसे पहला option है नगत निकासी, नगत जमा, आधार से आधार, fund transfer या फिरूप रूप रूप तो सभी और इस question का right answer है option D यह सारी सुविधा हमें मिलती है A.E.P.S के द्वारा और अगला question है USST का पूर्ण रूप क्या है और इस question का right answer है option नि unstructured, supplementary, service, data इसका full form होता है और अगला question है USST क्या है mobile service, mobile banking service, internet service या फिर आधार सेबा और इस question का right answer है option B mobile banking service और अगला question ने USST आधारित mobile banking का उप्यूप करने के लिए mobile internet data सुविधा की आवस्यक्ता नहीं है और इस question का right answer होगा true USST किसी भी basic feature phone पे इस्तिमाल किया जा सकता है इसमें internet की आवस्यक्ता नहीं होती है और अगला question है banking रहा क्या डायल करके USST सेवा का लाब उठा सकते हैं और इस question का right answer है option C Asterix 99 has code को डायल करके आप USST के माद्यम से banking सुविधा का लाब उठा सकते हैं और अगला question है USST के द्वारा fund transfer की सीमा क्या है तो USST के द्वारा हम एक दिन में 5000 तक payment कर सकते हैं और वार्सिक जो limit होती है वो 50,000 इस question का right answer है option D A तथा B और अगला question है MMID का मतलब है mobile money identifier बिल्कुल साइज question का right answer होगा true और अगला question है USST के द्वारा lane देन के लिए क्या आवस्तिक है तो सबसे पहले option है MMID MPIN Dialastic 99 has या फिर उप्रूक्त सधी तो यदि आप USST के द्वारा mobile CMOS का लाब उठाना चाते हैं तो इसके लिए आपको इन सभी चीजों की जरूत पड़ेगी इट मेंस इस question का right answer है option D उप्रूक्त सधी अगलग उसने पहले ATM card में 19 अंक होते थे लेकिन अब उन्हे 16 अंकों का मानकी करण कर दिया है और इस question का right answer होगा true इस समय जितने भी debit card या credit card इस्तेमाल होते हैं उन सभी में 16 digit होते हैं और इस पर बेस पर एक question पूछा जा सकता है कि ATM card कितने digit का होता है या ATM card में कितने number का अंक दिया होता है तो 16 digit का इस्तेमाल किये जाता है और अगला कुछ ने ATM card और credit card में CVV कितने digit का होता है और इस question का right answer option ए 3 digit जब आप अपने ATM card को या credit card को पलट के पीछे के तरब देखेंगे तो वहाँ पे 3 digit का एक number रहता है जो कि CVV number होता है और अगला कुछ ने CVV का पूर्ण रूप क्या है में इसका full firm क्या होगा और इस question का right answer है option B card verification value और अगला कुछ ने नगत निकासी के लिए debit card और credit card का उप्योग कर सकते हैं इस question का right answer होगा true हम debit card या credit card दोनों से ATM के माध्यम से पैसे निकाल सकते हैं और अगला कुछ ने पॉस मसीन के द्वारा payment करने पर CVV की आवस्यक्ता नहीं पड़ती और कई बार एक्साम में पॉस का full firm पूछा जाता है तो point of sell मसीन इसका full firm होगा और इस question का right answer होगा false जब हम post machine के द्वारा payment करते हैं तो इस time पे हमे CVV नंबर की आवस्यक्ता होती है और अगला कुछ ने जिस bank से credit card ले रहे हैं उसका account होना जरूरी है तो इस question का right answer होगा false जरूरी नहीं होता है अगर आपका bank account उस bank में नहीं है जिससे आप credit card ले रहे हैं तो तब भी आपको credit card issue कर दिया जाता है और अगला कुछ ने भीम app द्वारा किस भुकतान सेवा का उपियोग किया जाता है तो सबसे पहला option है RTGS, NEFT, MPIN या फिर IMPS और कई बार examines अभी के full form भी पूछे आते हैं तो यह भी आप याद कर लिजी RTGS का full form होता है Real Time Gross Settlement, NEFT का full form होता है National Electronic Fund Transfer और MPIN का full form होता है Mobile Banking Personal Identification Number और IMPS का full form होता है Immediate Payment Service और इस question का right answer है Option D, IMPS सुपिधा का उप्यूग किया जाता है और अगला question है NEM LAKIT में से किसने Bheem App को विक्सित किया RBI, SBI, NPCI या फिर IBA और इस question का right answer है Option C, NPCI, National Payment Corporation of India ने Bheem App को विक्सित किया है और अगला question ने RTGS का पूर्ण रूप क्या है तो पहले सी मैं इसका full form बता चुका हूँ इस question का right answer होगा Option B, Real Time Gross Settlement और अगला question B, RTGS पे आधारित है इस पे भी कई सारे questions एक्जाम में पूछे जाते हैं तो RTGS त्वारा payment transfer की समय सीमा क्या है हाली में RTGS और NFT की द्वारा payment की जो समय सीमा है उसको update कर दिया गया है चेंज कर दिया गया है तो इस question का right answer है Option C, Car A Diverse मींस working days में सुबा 8 बजे से लेके साम 6 बजे तक RTGS के माध्यम से भुक्तान किया जा सकता है और अगला question RTGS त्वारा भुक्तान की नियुनतम सीमा क्या है तो यदि आप RTGS के माध्यम से payment करना चाते हैं तो नियुनतम जो सीमा होते होते 2,00, 2,00 या 2,00,000 से उपर के amount को या transfer करने के लिए N.E.F.T. सुबिदा का इस्तेमाल किया जाता है और एक और CP-based important question पूछा जा सकता है कि RTGS के माध्यम से कितनी अधिकतम रासी भेजी जा सकते है या फिर RTGS की अधिकतम सीमा क्या है तो इसकी कोई upper limit नहीं होती है और अगला कुछने UTR number क्या है और इसी तरह एक काफी popular question है triple C exam में पूछा जाता है चेक के माध्यम से payment करने की अधिकतम सीमा क्या है तो चेक के माध्यम से अधिकतम payment की कोई सीमा नहीं होती है आप कितना भी amount किसी को pay कर सकते है तो इस question के right answer होगा option D उप्रोग तो सभी यह सारे points आप अच्छे से कही पे note down की जिगा UTR number क्या है इसका full form होता है unique transaction reference कई बार इसका full form भी exam में पूछा जा सकता है और अगला point है यहाँ पे UTR number 22 characters का एक code होता है तो यह भी याद रखेगा कई बार exam में पूछा जा सकता है UTR कितने digit का होता है तो 22 characters का एक code होता है और यहाँ पे RTGS में lane lane की business पहचान करने के लिए इसका उप्योग किया जाता है तो इस question का right answer है option D और अगला कुछने IFSC क्या है तो यह काफी important question इसी question में आपको कई सारे questions के answer मिल जाएंगे जैसे कि यह पूछा जा सकता है कि IFSC का full form किया तो सबसे पहला option है Indian Financial System Code और कई बार exam में यह भी पूछा जा सकता है कितने digit का code होता है तो यह 11 digit का code होता है और अगला option दिया है पहले 4 word means starting के जो 4 characters होते हैं bank का प्रतिनिधित्व करते हैं और अंतिम जो 6 digits होती है वो साखा का प्रतिनिधित्व करते हैं तो it means इस question का जो right answer है option D यह सभी options IFSC से related हैं इस उपरोग तो सभी इस question का right answer होगा और अगला को इसने क्या NFT के उप्योग से बिदेश में भुकतान किया जा सकता है NFT का perform होता है National Electronic Fund Transfer और यह सिर्फ इंडिया के अंदर payment के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है इस question का right answer है false और अगर आप इंडिया से बाहर payment करना चाते हैं भुकतान करना चाते हैं तो इसके लिए swift code का इस्तेमाल किया जाता है और अगला question है IMPS क्या है तो सबसे पहला option है Immediate Payment Service Next option है भुकतान करने की कोई समय सीमा नहीं means किसी भी time IMPS के माद्यम से payment किया जा सकता है और अगला option है एक बार में अधिक्तम 2,00,000 तक भुकतान कर सकते हैं तो यह सभी options जा सकते हैं जैसे इसका full form पूछा जा सकता है और यह पूछा जा सकता है कि समय सीमा क्या है तो इसकी कोई समय सीमा नहीं होती है अब 24 hour किसी भी time IMPS के माद्यम से payment कर सकते हैं और अगला question है IMPS सेवा की सुरुवात कब हुई और इस question का right answer है 22 November 2010 में IMPS सेवा की सुरुवात हुई और अगला question ने IMPS त्वारा भुकतान करने के लिए किसका उप्योग किया जा सकता है MMID and Mobile Number Account Number and IFSC Code या फिर आधार Number या फिर उप्रोगत सभी IMPS का उप्योग किया जाता है खासतोर पे UPI Apps में तो अगर आप UPI या एप इस्तिमाल करते हैं तो आपको पता होगा कौन-कौन से option से हम किसी को payment कर सकते हैं और इस question का right answer है option do उप्रोगत सभी इन सभी माध्यम से IMPS के द्वारा भुकतान किया जा सकता है और अगला question है internet of things सब्द का अबिसकार किस ने किया तो ये एक नया topic है जो कि triple c news labels में पहली बार introduce किया गया है और इस question का right answer option B Kevin Aston ने internet of things सब्द का अबिसकार किया था और अगला question ने internet पर उप्योग करता गत्विधी पर नजर रखता है और उस जानकारी को किसी और को संचरित मीन्स टांसफर करता है malware, spyware, adware या फिर इन में से कोई नहीं और इस question का right answer option B spyware जो होते हैं वो आपकी जो जानकारी होते हैं information होते हैं उसे चुराते हैं और किसी दूसरे के पास transfer करते रहते हैं और अगला question ने या एक program या hardware device है जो internet connection के माधम से आने वाली सूचनाओं को किसी network या computer system में filter करता है antivirus, cookies, fireball या फिर cyber safety और इस question का right answer है option C firewall firewall एक तरीके से guard का काम करता है आपके system में आने या आपके system से जाने वाले सभी data को या monitor करता रहता है अगला question ने email को सुरच्छा प्रदान करने के लिए इस्तिमाल किया जाने वाला protocol कौन सा है SNMP, POP, PGP या फिर STTP और इस question का right answer है option C PGP, pretty good privacy का full form होता है और अगला question है LibreOffice में row की संख्या क्या है और इस question का right answer है option A 1048576 टूटल नंबर और अगला question है LibreOffice में column की संख्या क्या है तो इस question में पूछे किया है LibreOffice Calc में column की संख्या कितनी होती है इस question का right answer option B 1024, total number of columns होते है LibreOffice Calc में Calc, Impress और इन सभी के वीडियोज अपलोड हो चुके है अगर आप triple C exam की तैयारी कर रहे है और Calc, Impress इस ताहिके के जितने भी नएने topics इन सभी के वीडियोज देखना चाहते है तो आप हमारे चैनल की playlist में जाके triple C news syllabus नाम की playlist है जासे आप triple C news syllabus पे आधायर वीडियोज देख सकते है यहाँ पे आपको chapter wise, topic wise सभी वीडियोज मिल जाएंगे और अगला कुछ ने एक course इरा क्या है e-learning, e-commerce, dev portal या फे इन में से कोई नहीं यह question कई बार triple C exam में repeat हुआ है और इस question का right answer है option A e-learning platform और अगला कुछ ने इंटरनेट पर काम करना क्या कहलाता है hosting, publishing, surfing या फिर उप्रोगत सभी तो इस question का right answer है option C, surfing और अगला कुछ ने twitter पर कोई post करते समय कितने word लिख सकते है तो जब आप twitter पर कोई post करते हैं तो वहाँ पर उसकी character limit कितनी होती किसी एक post में कितने maximum character लिखे जा सकते हैं तो इस question का right answer है option D, 280, maximum character वहाँ पर लिखे जा सकते हैं अगला कुछ ने library office calc में special paste की shortcut की क्या है तो इसी तरह से यहाँ पे calc impress या writer लिखा हो सकता है और इन तीनों के लिए same shortcut की का इस्तेमाल किया जाता है और इस question का right answer है option B, control plus shift plus B, paste special की shortcut की होती है और अगला कुछ ने भीम का पोन रूप क्या है तो इस question का right answer है option C, भारत interface for money और अगला कुछ ने OSI का पोन रूप क्या है तो OSI एक networking model होता है और इसमें total seven layers होती है कई बार इन layers के बारे में पूछा जाता है तो application layer, presentation layer, session layer, transport layer, network layer, data link layer और यहाँ पे physical layer यह total seven layers होती है तो सबसे पहले यहाँ पे question पूछा जा सकता है कितनी layers होती है, seven layers होती है और यहाँ पे पूछा जा सकता है कि सबसे उपरी layer कौन सी होती है, तो application layer सबसे उपरी layer होती है और यहाँ पे सबसे निचली layer कौन सी होती है, तो physical layer सबसे निचली layer होती है और इस question का right answer है option E, open system interconnection और अगला question ने impress में अधिक्तम जूम किया है, इसको अच्छे से देखेगा, कई बार लोग यहाँ पे confused हो जाते हैं और इस question का right answer है option D, 3000, यहाँ पे 300 नहीं लिखा गया है, यहाँ पे 3000 इंप्रेस में maximum जूम होता है 3000, और अगला question ने impress में निउन्तम जूम किया है, और इस question का right answer option E, 5% निउन्तम यहाँ पे 5% होता है और maximum होता है 3000, और अगला question ने calc में column cell की default height किया है और कई बार यहाँ पे values को centimeter में convert करके लिखा जाता है, और इस question का right answer option E, 0.18 inch और अगला question ने भारत में credit card सुरू करने वाला पहला bank कौन सा है, और यह question काफी important है, कई बार exam में repeat हुआ, इस question का right answer option E, Central Bank of India ने भारत में सबसे पहले credit card की सुरूआत की, और अगला को इसने IRCTC की किस website सी ततकाल ticket book कर सकते हैं और इस question का right answer है, option B, www.irctc.co.in, यह IRCTC की एक official website है, यहाँ से आप ततकाल या फिर normal कोई भी ticket book कर सकते हैं और अगला कुछने LibreOffice Writer में default page orientation क्या है, vertical, horizontal, portrait या फिर लैंड स्कैप और इस question का right answer है, option C, portrait, default page orientation होता है, और कई बार exam में पुछा जाता है, कितने प्रकार की orientation होती है तो दो तरह की होते हैं, portrait और landscape, तो calc और writer में जो default page orientation है, वो portrait होता है, जबकि impress में default orientation होता है, लैंड स्कैप इसी तरह अगर हम MS Word, PowerPoint की बात करें, या फिर Excel की बात करें, तो Word और Excel में जो default orientation होता हो, portrait होता है, जबकि PowerPoint में जो default page orientation हो, लैंड स्कैप होता है और अगला कुछने, calc में column cell की default width क्या है तो इस question का right answer है, option C, 0.89 in और कई बार एक्सामें, inch को centimeter में convert करके भी पूछा जाता है, तो इसको भी आप याद कर लीजेगा और अगला कुछने, LibreOffice Writer में new thumb, zoom क्या है और इस question का right answer है, option C, 20% new thumb, zoom होता है और अगला कुछने, LibreOffice Calc में अधिक तम, zoom क्या है और इस question का right answer है, option C, 400% और अगला कुछने, among apps से क्या कर सकते हैं, तो सबसे पहला option है, apply pen card, passport, सिवा, gas booking, या फिर उप्रोक्त सभी और इस question का right answer, option D, उप्रोक्त सभी ये सभी प्रकार की services, among apps के द्वारा मिलते हैं अगला कुछने, Facebook पर एक बार में एक साथ कितने photo upload कर सकते हैं और इस question का right answer है, option B, 30, एक बार में आप 30 pictures upload कर सकते हैं, किसी भी Facebook के एक post में और अगला कुछने, IDS का पूर्ण रूप क्या है, और इस question का right answer है, option E, intrusion, detection system, इसका full form होता है, इसको note down की जिएगा, काफी important है और अगला कुछन है, नेम लखित में से कौन से कुझी toggle की है, cap lock, scroll lock, scap, tap key, या फिर control, या फिर alt और इस question का right answer, option B, cap lock, scroll lock, और num lock, ये सब ही toggle की होते है और अगला question है, लिब्रे आफिस राइटर में tip पनी, means comment लगाने की shortcut की क्या है तो comment हम लिब्रे आफिस राइटर में कैसे लगाते हैं, practically मने राइटर की वीडियोस में बताया है तो अगर आप ने राइटर की वीडियोस नहीं देखे हैं, तो आपको writer, impress, calc, ये सभी वीडियोस मिल जाएंगे triple c news, लिब्स नाम की एक playlist है, यहां से आप ये सभी वीडियोस देख सकते हैं और इस question का right answer है, option B, control plus alt plus C का इस्तेमाल करते हैं और अगला question है, IFSC code कितने अंको का होता है, तो I hope आप सभी को पता होगा, इस question का right answer क्या है क्योंकि इससे पहले भी हम इस तरीके का एक question discuss कर चुके है और इस question का right answer है, option B, 11 digit और अगला question ने निम्न में कौन एक समय पर एक सब्द को मसीन भासा में अनुवात करता है compiler, interpreter, assembler या फिर इनमें से कोई नहीं तो compiler, interpreter, assembler ये सभी क्या है, language translator compiler और interpreter क्या करता है, high label language को machine label language में convert करता है जबकि assembler एक ऐसा translator है, जो कि assembly language को machine label language में convert करने के इसका इस्तिमाल किया जाता है compiler पूरे program को एक बार में read करता है, और फिर उसे machine label language में translate करता है जबकि interpreter क्या करता है, sub by sub, line by line code को read करता है, उसे machine code में convert करता है तो इस question का right answer क्या होगा, आप समझ में आ चुका होगा, option B interpreter और अगला कुछने CD में data store करने की छमता कितनी है 650 MB, या फिस 660 MB, या फिस 670 MB, या फिस 680 MB तो normally आप सभी को पता होगा, CD में 700 MB data store किया जा सकता है बट यहां पे options में 700 MB नहीं है क्योंकि CD दो type की आते हैं, एक CD आते हैं जिसमें 650 MB तक data store किया जाता है तो इस question का right answer, option E 650 MB और अगला कुछने, USST का पूर्ण रूप क्या है और इस question का right answer, option C, unstructured, supplementary, service, data is का full form है और अगला कुछने, RSS का पूर्ण रूप क्या है यह काफी important question है, कई बर exam में repeat हुआ है और इस question का right answer, option E, really, simple, syndication इसका full form होता है, इसको आप अलग से कहीं पे note down जरूर कीजिगा और अगला question है, जो कि आज की test का last question है तो यहाँ पे पूछा गया है, www का पूर्ण रूप क्या है यह काफी popular question है, कई बार exam में पूछा गया है और इस question का right answer, option B, से पहले भी हम इसको कई बार discuss कर चुके है worldwide bib warm, जो की एक search engine है और इसका full form होता है, worldwide bib warm भीम app कब launch किया गया था और इस question का right answer है, option C, 2016 में भीम app को launch किया गया था और अगला question है, analog computer क्या करता है input को distal में बदलता है, distal signal को लेता है या फिर उप्रोगत सभी या फिर इन में से कोई नहीं और इस question का right answer है, option D, इन में से कोई नहीं क्योंकि analog computer physical data को लेता है, physical value को लेता है जैसे कि pressure, temperature या speed और ये directly उसे display करता है या दिखाता है, या mapता है और अगला question है, Libre Office Impress में नई slide जोडने की shortcut की क्या है और इस question का right answer है, option B, control plus M और power point में भी हम control plus M का इस्तेमाल new slide add करने के लिए जोडने के लिए करते हैं और अगला question है, Wi-Fi में 5 का मतलब क्या है तो सबसे पहला option है, frequency, fast information, infrared या फिर fidelity और इस question का right answer है, option D, fidelity और Wi-Fi का full form होता है, wireless fidelity और अगला question है, one nibble में कितने bytes होते हैं तो सबसे पहला option है, one, 0.5, two, या फिर four तो four bit equal होता है, one nibble और eight bit equal होता है, one byte तो I hope समझ में आ चुका होगा, इस question का right answer क्या होगा one nibble equal half byte होता है, means 0.5 और अगला को इसने debit card को ATM card भी कहते हैं तो ये काफी simple से question है, आप सभी को पता होगा, बिल्कुल सही, question का right answer होगा true और अगला question है, Bheem app को किस reserve bank governor के समय प्रारंब किया गया, ये काफी important question है, आप चाहें तो अलग से note down भी कर सकते हैं और इस question का right answer है, option B, उर्जित पतेल और अगला question है, secondary memory का उदाहरण है, तो सबसे पहला option है, room, DRAM, SRAM या फिर pen drive और इस question का right answer है, option D, pen drive, secondary memory का एक उदाहरण है, और अगला को इसने formula div B2, B3 का परिणाम क्या होगा, यदि B1 equal 1, B2 equal 3, B3 equal 6, तो सबसे पहला option है, 1, 2, 3 या फिर has name question mark, और इस question का right answer होगा, option D, has name question mark, क्योंकि यहां पे div नाम का कोई formula नहीं होता है, जिसकी वज़े से यहां पे formula error आएगी और formula error को has name question mark से display होता है, और अगला question formula if C1 greater than 10, और यहां पे double quotes mean double inverted comma में लिखा गया है S, और comma double inverted comma में लिखा गया है No, का परिणाम क्या होगा, यदि C1 equal 3 हो, और इसको हम Excel के वीडियो में practically भी बता चुके हैं और जल्दी हम कैल के भी पूरे complete वीडियो upload करने वाले हैं, तो अगर आप October में triple C के exam देने जा रहे हैं, तो triple C news labels नाम की playlist है, जहांसे आप triple C news labels की भी वीडियो देखते रहें, जल्दी आप पे triple C का news labels complete upload होने वाला है, तो यहां पे अगर हम बात करें, तो यह if एक function होता है, जो नो लिखा हुआ है, तो नो आएगा, तो I hope समझ में आ चुगा होगा C1 की value है 3, तो यहां पे condition होगी false, it means इस question का right answer क्या होगा, option B, no और अगला कुछने mobile phone किसका एक उदारन है, तो सबसे पहला option है, mini computer, micro computer, मुख्य computer या फे इन में से कोई नहीं, तो right answer आ चुगा, इस question का right answer option B, micro computer, और अगला कुछने IBM 700 किस PD का computer है, तो सबसे पहला option है, पहली PD का computer, दूसरी PD का computer, तीसरी PD का computer या फिर चौती PD का computer, बिल्कुल सबसे इस question का right answer आ चुगा, इस question का right answer option B, दूसरी PD का computer, और अगला कुछने, फोन पे के द्वारा एक दिन में transaction सीमा क्या है, ये भी important question है, तो सबसे पहला option है, 20,000, 40,000, 50,000 या फिर 1,00,000, और इस question का right answer है, option D, 1,00, फोन पे के द्वारा एक दिन में अधिकतम 1,00,000 रुपए तक transfer किये जा सकते हैं, और अगला question है, line printer की speed किस में मापी जाते है, तो सबसे पहला option है, LPM, CPM या फिर PPM, तो LPM का full form होता है, line per minute, CPM means character per minute, PPM means page per minute, या फिर उपरोगत सभी, और इस question का right answer option है, line per minute, उके इसी तरह पूछा जाता है, printer की quality किस में मापी जाते हैं, तो इसका right answer होगा, DPI dot per inch, और अगला कुछने, आकार में सबसे बड़ा computer की speed ही का था, चौथी, तीसरी, दूसरी या फिर पहली, तो इस question का right answer है, option D, first generation की computer का size सबसे जादा बड़ा था, और अगला कुछने, mouse में प्राथमिक और दौती की आपस में बदली जा सकती है, बिल्कुल साइस, question का right answer होगा true, change कर सकते हैं, mouse setting में जाके, first key या second key की properties को आपस में exchange कर सकते हैं, और अगला कुछने, phone pay किस से संबन्दित है, NPCI, UPI, RBI या फिर E-Wallet, और इस question का right answer है, option B, UPI, phone पे एक UPI app है, और अगला कुछने, दो या दो से अधिक topology के science using को क्या कहा जाता है, तो सबसे पहला option है, tree, miss, hybrid या fan में से कोई नहीं, और triple C का exam कैसे देते हैं, इस पर मैंने एक पहले से video upload करके रखा है, तो आप इस video को जरूर देखेगा, इससे आपको help मिलेगी कि triple C का exam कैसा होता है, और किस तरह का interface होता है, questions कैसे आते हैं, और वहाँ पे हमें answer किस तरह के से mark करने, और इस video का description में आपको link मिलेगा, आप एक बार exam से पहले जरूर देखेगा, बिल्कुल साइज, question का right answer है, option C, hybrid, और अगला question है, BGA का पूर्ण रूप क्या है, और इस question का right answer है, option B, video graphics array, और अगला question ने, VR का पूर्ण रूप क्या है, तो इस question का right answer है, option C, virtual reality, और अगला question ने, microcode में कितनी संख्याएं होती है, तो इस question का right answer है, option D, total 9, और अगला question ने, asymmetric, cryptography में कितनी कुंजियों का उप्योग होता है, काफी important question है, तो सबसे पहला option है, 1, 2, 3, या फिर 4, तो asymmetric, एक concept होता है, जिसको हम security के लिए इस्तिमाल करते हैं, जब कोई message पेशना होता है, तो उसे encrypt करने के लिए, या फिर decrypt करने के लिए asymmetric, cryptography का इस्तिमाल किया जाता है, और इसमें दो तरीके की की इस्तिमाल होती है, एक होती public और दूसरी होती private, पब्लिक एक ऐसी की होती है, जिसको distribute कर दिया जाता है, पब्लिक में, और प्राइबेट एक ऐसी की होती है, जिसको अपने पास रखा जाता है, message को decrypt करने के लिए private की का इस्तिमाल किया जाता है, जब कि message को encrypt करने के लिए public की का इस्तिमाल किया जाता है, तो इस question right answer होगा option B2 और अगला कुछ ने दस्त वेज पार्ट के पीछे धुंदला दिखाई देता है तो क्या है इसमें से प्रस्ट भूमी, छबी, वाटर मार्क या फिर अग्र भूमी और ये सबी questions आपको English में मिल जाएंगे हमारी website पे तो आप एक बार जरूर विजिट कीजेगा और इस question का right answer है option C, watermark जैसा कि यहाँ पे screen पे आप देख पा रहे होंगे background में हमारे channel का logo लगा हुआ है जो कि आपको धुंदला सा दिखाई पड़ रहा है और यहाँ पे जो text है उसके पीछे दिख रहा है तो यहाँ पे इस question का right answer है option C, watermark और अगला question है cloud computing में cloud क्या है database, mandal, internet या फिर server तो इस question का right answer है option C, internet cloud computing में cloud का मतलब होता है internet और अगला question है marketplace facebook द्वारा प्रदान की जाने वाली कौन सी सेवा है यह काफी important question है तो facebook का एक platform है marketplace आप google पे ज़रू सच कीजिएगा हलकि यह platform इंडिया में अभी तक launch नहीं किया गया है लेकिन यह facebook का marketplace जो application है या platform है वो किस पे आधारित है उससे जड़ा हुआ question है तो सबसे पहला option है C to C, C to B या B to C या फिर B to B और यह भी question पिछले महीने triple C exam में पूछा गया है तो हम यहाँ पे जितने भी questions डिसकस करने हैं वो सभी questions पिछले महीने triple C exam में पूछे जा चुकी है तो इससे आपको पता चलेगा triple C exam में किस तरह के questions पूछे जाते हैं triple C exam में किसी भी प्रकार की negative marking नहीं होती है तो आपको 100 में 100 questions attempt करके आना है और true false के questions बहुत कम पूछे जाते हैं तो इस question का right answer है option A C to C, consumer to consumer या फिर customer to customer भी इसको बोलते हैं जिस पे आधारित होता है तो यहाँ पे जैसे OLX है वहाँ पे हम कोई भी product sell या purchase कर सकते हैं उसी तरह का Facebook के द्वारा Facebook market place एक platform launch किया गया है जो कि C to C पे based है और अगला question है निम्न में क्या banking सेवाओं से सम्मन्धित नहीं है यह काफी important question है तो देखते हैं कितने लोग इस question का right answer दे पाएंगे तो सबसे पहला option है NAFT, ECS, Demand Draft या फिर IMPS और इस question का right answer है option B ECS जो की banking सेवाओं से सम्मन्धित नहीं है NAFT, Demand Draft, IMPS यह सभी banking services से related है ECS का मतलब होता है electronic clearing service और इसके माध्यम से आपके या किसी भी account से पैसे डेविट करने की permission ली जाते है जो की banking service में नहीं आता है यह third party के द्वारा यह service provide की जाते है तो इस question का right answer है option B और अगला question है निम्न में क्या hard copy तयार करता है तो सबसे पहला option है scanner, monitor, printer या फिर disk तो दो तरह की copies होती है, एक hard copy होती है, दूसरी soft copy होती है soft copy हमारी computer में store होती है, या memory में store की जाती है और जबकि hard copy जो होती है, वो printed form में दिखती है means printer के द्वारा मिलने वाली copy होती है, उसको हम hard copy के नाम से जानते है तो इस question का right answer है option C, printer और यहाँ पे एक और popular question पूछा जाता है कि scanner किस तरह का device है तो scanner एक input device होता है, जबकि monitor एक output device है और disk एक storage device है और अगला question है, डेजी वेल किस प्रकार का printer है तो सबते पहला option है, matrix printer या फिर impact printer, laser printer या फिर manual printer और इस question का right answer है, option B, impact printer और अगला question है, email द्वारा फाइलें भेजने को क्या कहते है अपलोड, डाउनलोड, aggressive या फिर attachment तीए काफी simple से question है, इस question का right answer, option D, attachment बोलते है और अगला question है, निमलकित में से कौन ISP सुविधा प्रदान करता है तो ISP का मतलब है internet service provider तो सबसे पहला option है, Reliance, Wipro, TCS या फिर Microsoft और इस question का right answer है, option A, Reliance इंटरनेट service provider की सुविधा प्रदान करता है और अगला question है, निमल में CP command की बारे में मदद means help पाने के लिए किसका उपयोग करेंगे यह काफी important question है, जोकि Linux से जुड़ा हुआ है तो Linux में हम किसी command की अगर help लेना चाते हैं उसके बारे में जानना चाते हैं, तो इन में से किसका उपयोग करेंगे तो सबसे पहला option है help cp, man cp, about cp, या फिर cp help तो अगर आपको इस question का right answer नहीं पता है तो इसे अलग से no down कीजिएगा, काफी important है और इस question का right answer option b man cp यहाँ पे man एक command यूज किया जाता है, उसके साथ में हम उस particular command को लिखते हैं जिसके बारे में हमें जानना है या उसकी help लेनी है, तो यहाँ पे जिससे cp command है और यह copy करने की command होती है, तो यहाँ पे अगर copy command के बारे में हमें help चाहिए तो यहाँ पे लिखेंगे man और उसके बार लिखेंगे cp और अगला question है, निम्न में सीधे hardware पर क्या इस्थापित किया जाता है, तो सबसे पहला option है, software, firmware, application software या फिस system software और इस question का right answer है, option B, firmware जैसे की BIOS, BIOS एक firmware है, जिसको सीधे hardware means रोम पेज, स्थापित किया जाता है, या store किया जाता है, तो अगला question है, impress में elements जैसे text, image को ब्यवस्थित करने के लिए प्रियोग करते हैं, यह भी काफी important question है, तो सबसे पहला option है, design, scheme, presentation या फिर layout तो अगर आप कोई presentation बना रहा है, impress में, और वहाँ पे text और images को ब्यवस्थित करना है, या arrange करना है, तो इन में से किसका इस्तेमाल करते हैं और इस question का right answer है, option D, layout का इस्तेमाल करते हैं और अगला को इसने LibreOffice Writer में templates का प्रबंधन, means management करने के लिए, किस shortcut कुझी का उपयोग करेंगे Ctrl प्लस Shift प्लस N, Ctrl प्लस Alt प्लस N, या फिर Ctrl प्लस Shift प्लस T, या फिर Ctrl प्लस T तो आप चाहें, इसको अलग से no down कर सकते हैं, important shortcut की और इस question का right answer option है, Ctrl प्लस F, प्लस N और अगला को इसने निम्न में एक antivirus नहीं है, तो सबसे पहला option है, AVG, Bit Defender, BLC, या फिर Norton बिल्कुल साह, इस question का right answer आ चुका है, इस question का right answer option C, BLC, एक media player है, ना कि antivirus और अगला को इसने impress के लिए default extension क्या है, ODF, ODP, या फिर OFP, या फिर PPT और इस question का right answer है, option B, ODP, open document presentation इसका full form भी होता है, तो ये full form भी पूछा जा सकता है और अगला question है, IFSC code में कितने 1 means character होते हैं, 2, 3, 4, या फिर 6 तो इस question का right answer है, option C, 4 characters, इस्तिमाल होते हैं, जैसे कि पंजाब national bank, अगर आपका account है, तो आपके account का IFSC code होगा, वो होगा PUNB, तो आप count कर सकते हैं, आपे total 4 characters, इस्तिमाल होते हैं, जितने भी bank के IFSC code होते हैं, उन सभी में 4 characters का इस्तिमाल किया जाता है और अगला question ने Facebook account खोलने की निउन्तम उम्र क्या है, तो आप में से बहुत से लोग होंगे, जिनका Facebook account होगा, अलमुछ सभी का Facebook account होगा, तो आपने क्या कभी जानने की कोशिस की, कि minimum age क्या होनी चाहिए, Facebook account उपन करने की, 12 year, 13 year, 16 year, या फिर 18 year और इस question का right answer है, option B, 13 year, और शुरुवात में 18 year था, जिसको बाद में change करके, 13 year कर दिया गया, मींस, 13 साल से कम का अगर कोई है, तो वो Facebook account उपन नहीं कर सकता, और अगला कुशन है, निम्ण में दुनिया का पहला mini computer था, ये भी एक important question है, तो IBM system 36, या फिर PDP second, या फिर PDP one, या फिर Vax 11, और इस question का right answer है, option C, PDP one, word का सबसे पहला mini computer था, और अगला question है, कौन से memory बार बार refresh होते हैं, तो सबसे पहला option है, रूम, रैम, पी रूम, या फिर एपी रूम, और इस question का right answer है, option B, रैम, जो की बार बार refresh होती ही रहती है, और अगला question है, परम super computer को कहां पर बिक्सित किया गया था, और कई बार exam में ये भी पूछा जा सकता है, कि इंडिया का सबसे पहला super computer कौन है, तो परम 8000 सबसे पहला इंडिया का super computer है, जिसको CDAC ने double up किया था, और इस question का right answer है, option D, CDAC की पूने ब्रांच ने परम super computer को बिक्सित किया था, और अगला question है, कौन सा नया browser Windows 10 के साथ पेस किया गया है, internet explorer 9 या फिर internet explorer 10 या फिर internet explorer 12 या फिर EDGE, और इस question का right answer है, option D, EDGE browser को Windows 10 के साथ पेस किया गया है, या introduce किया गया है, और इसी तरह एक और question पूछा जा सकता है, कि internet explorer का latest version क्या है, तो यह है, internet explorer 11, आप चाहें तो इसको भी note down कर सकते हैं, और अगला को इसने mouse का बिसकार किसके द्वारा किया गया, यह काफी important question है, तो सबसे पहला option है, तो यह सभी ऐसे scientist के नाम हैं, जो की काफी important है, अक्सर इनके नाम पे based कई सारे questions पूछे जाते हैं, तो अगर हम हर्मन होलरित की बात करें, तो इन्होंने punch card का बिसकार किया था, और Charles पे बस जिनको computer का जनक कहा जाता है, इन्होंने difference engine डबलब किया था, जो की word का सबसे पहला mechanical computer था, और अगर हम इस question की बात करें, तो इस question का right answer है option C, Douglas C. Engelbert ने mouse का अविसकार किया था, और अगर हम bin surf की बात करें, तो इन्होंने TCP IP protocol का अविसकार किया था, जिसकी वज़िसे इनको internet का जन्मदाता कहा जाता है, और अगर हम इस ने छोटे छोटे pixel को icon कहा जा सकता है, ये भी एक important question है, तो इस question का right answer होगा, false, क्योंकि pixel हमारे display unit की smallest unit होती है, जबकि icon की बात करें, तो इस program का एक link होता है, जो कि graphical form में होता है, जिसको operate करने के लिए, open करने के लिए, execute करने के लिए icon का इस्तेमाल किया जाता है, और अगला question है, product 300, minus 5 का मान क्या होगा, तो ये question calc से जुड़ा हुआ है, तो सबसे पहला होतने 1500 या minus 1500, या फिर error आएगी, या फिर name, question mark, means यहाँ पे formula error होगी, तो product एक function होता है, जिसको multiply करने के लिए, इस्तेमाल किया जाता है, तो अगर हम 300 को minus 5 से multiply करेंगे, तो I hope समझ में आ चुका होगा, इस question का right answer क्या है, बिल्कुल सही, इस question का right answer option B, minus 1500, और अगलकों इसने क्या email ID में, उप्योग करता नाम बदल सकते हैं, तो सबसे पहला option है, रोज means daily, सापता ही, दो बार, या फिर हमेशा, या कभी नहीं, तो जैसा कि आप सभी जानते होंगे, email ID में दो parts होते हैं, एक होता है username, और दूसरा होता है domain name, तो अगर हम एक example की बात करें, तो जैसे कि मेरा एक email ID है, info.gyanxp.gmail.com, तो info.gyanxp.gmail.com, जबकि add.gmail.com एक domain name है, तो क्या हम username बदल सकते हैं, और इस question का right answer होगा, option D कभी नहीं, हम अपने email ID का username नहीं बदल सकते, और अगला question है, लिब्रे office writer में, drop down box में अधिक्तम font size क्या है, तो यह question कई अलग अलग तरह से पूछा जा सकता है, जैसे कि लिब्रे office writer में, निउन्तम font size क्या है, या अधिक्तम font size क्या है, और जैसे कि यहाँ पे पूछा गया है, drop down box में अधिक्तम font क्या है, तो यह अलग question है, तो drop down के अगर बात करें, तो minimum font size होता है, यहाँ पे 6, और अगर हम अधिक्तम की बात करें, तो इस question का right answer है, option C 96, अधिक्तम होता है drop down में, और अगर हम manual की बात करें, जो की type करके आप change कर सकते हैं, तो manually यहाँ पे type करके, minimum 2 font size लिया जा सकता है, जबकि अधिक्तम की बात करें, तो 999.99, इसका अधिक्तम font size होता है, तो आप note down करेंगे, काफी important है, और अगला question है, निम्ण में, Linux पर आधारी तो operating system नहीं है, ये भी एक most important question है, तो सबसे पहला option है, Ubuntu, Red Hat, CentOS, या फिर BSD, और आप लोग playlist से, online test के videos देखते रहेगा, exam तक आप यहीं से practice करते रहें, और आप हमारी website, www.gyanixp.com से भी practice करते रहें, वहाँ भी काफी important questions मैंने upload किया है, जो कि triple C new syllabus पर बेस्ट है, बिल्कुल साइज question का right answer होगा, option D, BST, जो कि Unix पर आधारित है, और अगर हम Ubuntu, Red Hat, या CentOS की बात करें, तो ये तीनों operating system, Linux पर बेस्ट हैं, या आधारित हैं, और अगला कुछी ने hub की जगा, किस device का उप्योग किया जा सकता है, router, bridge, switch, या फिर gateway, और इस question का right answer है, option C, switch, तो hub की जगे पर हम switch का इस्तेमाल कर सकते हैं, और कई बार exam में एक और important question पूछा जाता है, कि hub और switch किस तरह के device हैं, तो hub एक broadcasting device होता है, means hub के पास जब कोई data send होता है, या hub कोई data receive करता है, तो वो क्या करता है, जितने hub से connected systems होते हैं, उन सभी के पास उस data को भेज देता है, जबकि अगर हम switch के बात करें, एक unicast device होता है, switch सिर्फ उस data को उसी computer के पास भेजता है, जिसके लिए वो data भेजा गया है, तो ये भी काफी popular question है, कई बार टॉपल से exam में पूछा गया है, तो आई होप समझ में आ चुका होगा, hub एक broadcasting device है, जबकि switch एक unicast device है, और इस question का right answer है, option C, switch hub की जगे पे इस्तेमाल किया जाता है, और start topology में hub या switch को हम इस्तेमाल करते हैं, और अगला कुछ ने IBM system 38 computer work का प्रत्यने धित्त करता है, means किस class का ये computer है, small scale computer या फिर large scale computer या फिर super computer या हिन में से कोई नहीं, और इस question का right answer है, option C, small scale computer और कई बार या पे mini, micro, main frame लिखा होता है, तो ये IBM system 381 mini computer का उदारण है, आप चाहें तो इसको भी कहीं note down कर लीजे, काफी important है, निम्न में से सबसे मजबूत wireless सुरच्छा प्रणाली कौन सी है, WEP, WPA, WPA2 या फिर WPA3, और इस question का right answer है, option D, WPA3, और इसका full form भी exam में पूछा जा सकता है, तो ये होता है, wireless protected access version 3, और अगला question है, Mac address किस में लिखा होता है, binary, octal, decimal, hexadecimal, ये question कई बार triple C exam में repeat हुआ है, तो इस question को हम पहले भी कई बार discuss कर चुके हैं, इसके बारे में काफी detail में मैं पहले भी बता चुका हूँ, तो इस question का right answer है, और ये हेक्जाडेसिमल में लिखा जाता है, जो कि 12 digit का code होता है, और इसका size होता है 48 bit, और अगला question है, निम्न में क्या instant messenger का उदारण नहीं है, तो instant messenger ऐसे applications होते हैं, जहांपे आप real time में chatting कर सकते हैं, तो WhatsApp, Telegram, Twitter, Facebook messenger में से कौन सा instant messenger का उदारण नहीं है, और इस question का right answer हो जाएगा option C, Twitter, Twitter एक micro blogging है, नाकि instant messenger, और अगला question है, उमंग एप कब launch किया गया था, 2014, 2015, 2017 या फिर 2018, ये सब ही ऐसे questions हैं, जो कि कई कई बार टॉपल सी एक्जाम में पूछे जाते हैं, और इस question का right answer है, option C, 2017 में उमंग एप को launch किया गया था, और अगला question है, डिश्टल लॉकर सेवा की सुरुवात कब हुई, और इस question का right answer है, option B, 2015 में डिश्टल लॉकर की सेवा की सुरुवात हुई, और इसमें आप अपने document की soft copies रख सकते हैं, और अगला question है, निम्ड में LinkedIn से संबन देते हैं, तो सबसे पहला option है, social media platform, नौकरी चाहने वाले अपने CV पोस्ट कर सकते हैं, company, job, पोस्ट कर सकते हैं, या फिर उप्रोगत सभी, तो इस question का right answer हो जाएगा, option D, उप्रोगत सभी, ये सभी LinkedIn से related हैं, means LinkedIn क्या है, social media platform है, जहांपे आप अपनी CV पोस्ट कर सकते हैं, और जो companies होती हैं, वो अपनी vacancies को यहांपे पोस्ट करती हैं, और अगला कुछन है, LinkedIn किस company का उत्पाद है, सबसे पहला option है, Google, Yahoo, Microsoft, या फिर इनमें से कोई नहीं, और triple C exam कैसे देते हैं, इस पर बेस्ट मैंने एक वीडियो अप्लोड किया है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के description में मिल जाएगा, इस वीडियो में मैंने पूरा process बताया है, किस तरह से triple C का exam दे सकते हैं, और यहाँ पे किस तरह से questions डिस्पले होते हैं, इस सारी चीजे मैंने detail में बताई, तो exam से पहले आप एक बार इस वीडियो को जरूर दिखीगा, कई बार क्या होता है, जब आप exam देने जाते हैं, तो पूरा process नहीं पता होता है, उसको समझने में काफी time लगता है, तो अगर आप इस वीडियो को देखते हैं, तो आपको पूरा process समझने में आ जाएगा, किस तरह से आपको वाप exam देना है, तो इस question का right answer है, option C, Microsoft, और अगला question है, OTP को फिर से भेजने के लिए कितनी बार अनुरोध किया जा सकता है, 3, 5, 10 या फिर कोई सीमा नहीं, और इस question का right answer है, option B, 5, आप 5 बार लगातार OTP की request, send कर सकते हैं, और अगला question है, UPI सेवा की सुरुवात कब हुई, और इस question का right answer है, option B, 11 अप्रेल 2016, और कई बार या पे सिर्फ years लिखे रहते हैं, या पे मैंने पूरा complete date लिखती है, 11 अप्रेल 2016 को, UPI सेवा की सुरुवात हुई, और अगला question है, इस question का right answer है, और अप्रेल अप्रेल की सुरुवात कब हुई, और कई बार एक्साम में पूछा जाता है, फ्यूचर इस्किल पोर्टल की सुरुवात किस ने की, तो नेस्कॉम एक कंपनी है, जिसने फ्यूचर इस्किल पोर्टल की सुरुवात की, और इस question में पूछा गए इसकी सुरुवात कब हुई है, तो इस question का right answer है option B, 19 फरवरी 2018 को फ्यूचर इस्किल पोर्टल की सुरुवात हुई, और अगला question है इन्हें लखित में से कौन डिस्टल प्रमालपत्र मानक है, तो आपको पताना है इन्में से कौन सा डिस्टल प्रमालपत्र का स्टेंडर है, और जो लोग इस महीने CCC का एक्जाम देने जा रहे हैं, उन्हें सभी से मिली एक request है, आप अपने exam के कुछ questions हमें जरूर भेजीगा, question भेजने के लिए आप हमें comment कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो हमें whatsapp पे send कर सकते हैं, और जब भी आप हमें questions पेज़ते हैं, कुछ ऐसे questions पेज़िए, जिनको आपने हमारे वीडियोस में नहीं देखा है, या फिर आपको लगता है, ये काफी unique और important question है, और जिसका आपको right answer नहीं पता, तो इन questions को हम अपने वीडियोस में discuss करेंगे, इससे आपको पता चलेगा, उन questions के right answer क्या है, प्लस जो लोग आने वाले दिनों में, टॉपल सी के exam देते हैं, उनको इन सभी questions से काफी help मिलती है, तो इस question का right answer हो जाएगा, option B, X.509, digital प्रमाल पत्र का standard है, और अगला question है, की logger क्या है, या फिर उप्रोग तो सभी, तो यह काफी simple से questions है, और काफी ऐसे questions होंगे, जो की triple C exam में आपको देखने को मिलेंगे, तो इस question का right answer है, option C, spyware, key logger क्या है, spyware होता है, spyware क्या होता है, कि जो हमारा keyboard होता है, उसमें key logger, अगर कोई application के form में, या hardware के form में लगा दिया जाता है, तो जब भी आप कोई keyboard में, कोई भी key प्रस करते हैं, तो उसकी proper recording करता है, तो spyware का काम होता है, आपके keyboard पे प्रस की गई keys को record करना, और अगला question है, Libre Office Calc में, नियुन्टम font size क्या है? तो इस question का right answer हो जाएगा, option A, 2, नियुन्टम font size होता है, 2, और अगला question है, Apple Company का पहला network server था, तो आज के इस वीडियो में हम, total 50 questions discuss करेंगे, और last में comment करके जरूब बताएगा, आपके कितने questions correct हुए हैं, तो इस question का right answer है, option A, signer, नाम का, सबसे पहला network server, Apple Company ने launch किया था, और अगला question है, Twitter के एक tweet में, अधिक्तम कितने सब्द हो सकते हैं, ये सभी काफी common questions है, अक्सर टॉपल सी एक्जाम में, कई कई बार पूछे जाते हैं, और इस question का right answer है, option C, 280 maximum character, आपको किसी भी tweet के लिए, इस्तिमाल कर सकते हैं, और अगला question है, bank को internet से कब जूडा गया, तो इस question का right answer है, option C, 1996 में, bank को internet से जूडा गया, और अगला question है, LibreOffice में, word count option किस menu में होता है, edit, view, tools, या फिर insert, इस तरह के कई सारे questions को, मैं पहले भी कई बार practically बता चुका हूँ, तो अगर आपने previous videos देखे होंगे, तो आपको याद आ रहा होगा, इस question का right answer है, option C, tools, tools menu के अंदर होता है, word count का option, और अगला question है, cut, copy, or paste का बिकल्ब किस menu में होता है, file, edit, view, या फिर format, और इसके साथ साथ आप लोग, previous online test के जितने भी videos हैं, उनको देखते रहे हैं, और इस question का right answer है, option B, edit menu में होता है, cut, copy, or paste का option, और अगला question है, किसी document का end कहा जाता है, header, footer, end note, footnote, और हाली में मैंने एक video upload किया था, online test का, जिसमें end note क्या होता है, footnote क्या होता है, उसको practically बताया था, तो अगर आपने देखा होगा, तो याद आरा होगा, और इसलिए आप इस question का right answer दे पाएंगे, तो इस question का right answer है, option C, end note, जो कि document का, सबसे last part होता है, या end होता है, और अगर हम footnote की बात करें, तो footnote हमेशा, हर एक page की last में add होता है, और अगला question है, computer network में bandwidth क्या है, अधिक्तम data transfer दर, या फिर अधिक्तम data transfer speed, या फिर अधिक्तम data transfer time, या फिर अधिक्तम signal transfer दर, तो इस question का right answer हो जाएगा, option है, अधिक्तम data transfer दर, means maximum कितना data, एक साथ भेजा जा सकता है, और अगला question है, WhatsApp instant messaging का एक कुदार रण है, तो ये काफी simple question है, I hope आप सभी को पता होगा, इस question का right answer क्या है, बिल्कुल सही, इस question का right answer हो जाएगा true, WhatsApp के माध्यन से हम, real time में chatting कर सकते हैं, जिसकी वज़े से, ये stand messenger का उदारण है, और अगला question है, warm boot किसे कहते हैं, तो booting दो तरह के होते हैं, cold boot और warm boot, जब हमारा system पूरी तरह से, shut down होता है, और हम उसे on करते हैं, उस time पे जो booting होती हैं, उसको हम cold boot के नाम से जानते हैं, cold booting उसको बोलते हैं, और जब हमारा system on होता है, चल रहा होता है, उसको हम जब restart करते हैं, और अगला कोशने क्याल्क में print preview की shortcut कुंजी क्या है अब यहां पे क्याल्क के जगे writer या impress भी हो सकता है तो इन तीनों के लिए same shortcut की का इस्तेमाल के जाता है print preview के लिए इस question का right answer है option b control plus shift plus o print preview की shortcut की है और अगला कुशने अत्यधिक इस्तेमाल की जाने वाली AI भासा कौन सी है को बोल, lisp, चावा या फिर उप्रोक्त सभी और इस question का right answer है option b lisp सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाने वाली language है और अगला कुशने line printer की speed किसमे मापी जाती है lpm, cpm या फिर ppm तो कई अलग अलग तरह के printers होते हैं और इनको दो categories में divide किया गया है impact और non impact और इनकी speed को भी अलग अलग तरह से measure किया जाता है जैसे line printer की speed को मापने के लिए lpm means line per minute का इस्तेमाल करते हैं कई बार इनके full form भी exam में पूछे आते हैं cpm character per minute यह हमारा impact printer होता है और line printer भी एक impact printer का type है और अगला option है आपके ppm और इसका full form होता है page per minute तो laser printer या inkjet printer की speed होते हैं इसको ppm means page per minute में map आ जाता है और अगला question है bitcoin किसने बनाया यह question कई बार triple c exam में repeat हो चुका है और bitcoin का एक cryptocurrency है और इस question का right answer है आफसा ने सतोसी नाका मोटो ने bitcoin को double up किया और अगला question है आप cryptocurrency कहां खरीज सकते हैं means bitcoin अगर आप purchase करना चाते हैं तो कहां से purchase कर सकते हैं एक नीची लेंदेन से या फिर एक bitcoin ATM से या फिर आदान प्रदान करना या फिर उप्रोगत सभी तो इस question का right answer हो जाएगा option D उप्रोगत सभी इन सभी माध्यम से आप bitcoin या cryptocurrency को खरीज सकते हैं और अगला question ने bitcoin को दुनिया में लाने वाले सूध पत्र का नाम क्या है white paper, black paper, green paper, yellow paper तो जल्दी से बताई इस question का right answer क्या होगा और triple C exam में total 100 questions पूछे आते हैं जिसके लिए आपको 90 मिनट का time मिलेगा और यहापे किसी भी प्रकार की negative marking नहीं होते हैं तो इस वज़े से आपको पूरे ये पूरे questions attempt करके आने हैं जब आप exam दे रहोंगे तो आपकी screen पे दू language में एक साथ question दिखाई पड़ेंगे जैसे Hindi और English दोनों में एक साथ questions स्क्रीन पे display होंगे इसमें आपको अलग से language सेलेक्ट करनी की आवसकता नहीं होगी आपको जिस language में questions समझ में आ रहा है उसमें आप read करिए उपर आपको option मिलेगा जहांसे आप correct answer mark कर सकते हैं तो यहाँ पे questions दो तरह से आते हैं जैसे Hindi और English एक combination आता है अगर आपने form fill up करने के time पे अपनी कोई original language सेलेक्ट किये जैसे गुजराती, Marathi, Bengali तो वहाँ पे English के साथ मराथी, गुजराती या बेंगॉली में भी questions आपको दिखाई पड़ेंगे तो यहाँ पे English एक common language है जो कि सभी papers में दिखाई पड़ेगी आपको और हिंदी जगे कोई भी दूसरी original language हो सकती है तो इस question का right answer हो जाएगा option A, white paper bitcoin को दुनिया में लाने वाले सूध पत्र का नाम है और अगला question ने blockchain bitcoin के समान है तो इस question का right answer हो जाएगा false क्योंकि blockchain एक technology है जिस पे आधारित bitcoin है और यहाँ पे बोला गया है blockchain bitcoin के समान है और अगला कुछ ने bitcoin की अधिक्तम संख्या कितनी हो सकती है तो जो cryptocurrency होते हैं उनकी पहले से limit तैंकर दी जाती कि इससे ज़्यादा cryptocurrency नहीं create की जा सकती तो इसी तरह से bitcoin एक cryptocurrency और इसकी भी एक limit fix है कि इससे ज़्यादा bitcoins को नहीं create किया जा सकता तो जल्दी से बताई इस question का right answer क्या होगा इस question का right answer है option B 21 million maximum bitcoin की संख्या हो सकती है और अगला question ने cloud computing interaction के लिए एक internet connection आवस्यक है तो अगर आप cloud computing से जुड़ना चाते हैं या interact होना चाते हैं तो क्या इसके लिए internet की आवस्यक्ता होती है तो इस question का right answer हो जाएगा true आप जा सकती है जा सकती है जा सकती है और अगला कुछने इन में से कौन सा cloud computing उपयोग का एक प्रमुख प्रकार नहीं है hardware as a service, platform as a service, software as a service, infrastructure as a service और इन सभी के full form कई बार एक्जाम में पूछे जाते हैं जैसे लिखा होता है PAS का full form क्या है या फिर SAAS का full form क्या है या फिर IAS का full form क्या है तो इसको भी कहीं पे दिमाग में अच्छे से बिठा लिजें इन सभी के full form अक्सर टॉपल्स एक्जाम में पूछे जाते हैं तो इस question का right answer है, option है hardware as a service, जो की cloud computing का उप्योग नहीं है और अगला कुछन है, artificial intelligence के पिता के रूप में किसे जाना जाता है ये काफी popular question है, अक्सर टॉपल्स एक्जाम में पूछा जाता है और इस question का right answer है, option है John McCarthy जिनको artificial intelligence का पिता कहा जाता है और अगला कुछन है, email के जन्मदाता कौन है, ये भी question बहुत जादा popular है, अक्सर टॉपल्स एक्जाम में पूछा जाता है और इस question का right answer है, option B Ray Tom Linson ने सबसे पहला email भेजा था और इनको email का जन्मदाता कहा जाता है और अगला कुछन है, internet पर काम करना क्या कहलाता है hosting, publishing, surfing या फिर उप्रोगत सभी तो ये काफी simple से question है, इस question का right answer हो जाएगा, option C, surfing internet पर काम करने को कहते हैं, surfing और अगला question है, ceiling 1201,10 का मान क्या होगा ये question काफी popular, इसको कई अलग अलग तरह से पूछा जाता है कल की online test में भी मैंने इस question के बारे में बताया था तो ceiling और floor दो ऐसे functions हैं, जिस पर बेस्ट हमेशा triple C exam में questions पूछे जाते हैं तो इस question का right answer हो जाएगा, option C, 1210 means 1210 इस question का right answer होगा, कैसे आता है इसको हम कई बार practically बता चुके हैं, तो आप सभी को पता होगा और अगला question है, asymmetric cryptography में कितनी कुंजियों का उपयोग होता है तो दो तरह की cryptography होते, symmetric और asymmetric तो इस question में पूछा गया है, asymmetric cryptography में कितनी कुंजियों का उपयोग होता है तो इस question का right answer है, option B, 2 अब यहां से question बनता है, पूछा जा सकता है कि asymmetric cryptography में कौन-कौन सी दो कुंजियों का उपयोग होता है तो एक होती, public और दूसरा होता है, private key, दो keys कर इस्तिमाल किया जाता है public ऐसी keys होती है, जिसको publicly distribute कर दिया जाता है और private एक ऐसी की होती है, जिसको खुद के पास रखा जाता है तो public key का काम होता है, कि जब कोई उसे message भीजता है तो public key के माध्यम से उसको encrypt करता है और उस encrypted message को decrypt करने के लिए private key का इस्तिमाल किया जाता है तो asymmetric cryptography में दो keys का इस्तिमाल होता है, public और private और अगला question है, facebook पर अधिक्तम कितने friends हो सकते हैं और यह question भी कई बार exam में पूछा जा चुका है, काफी popular है उससे पहले भी हम कई बार इस question को बता चुके हैं तो इस question का right answer है option C, अधिक्तम 5000 friends हो सकते हैं और अगला question है, blockchain technology क्या है Bitcoin में प्रियोक होने वाली technology, सुरचित लेन देन में सहायक A तथा B दोनों या फिरने से कोई नहीं तो इसको थोड़ा सा एक example के साथ समझ लेते हैं तो इसली समझ में आएगा और याद भी रहेगा तो blockchain क्या होता है, distributed peer-to-peer network होता है यहां पर काफी सारे इस्ताइक के systems होते हैं जो कि अलग-अलग locations पे होते हैं और इस इंटर्नेट के माद्यम से एक दूसरे के साथ connect होते हैं इस तरह से kibles के माद्यम से एक दूसरे से connect होते हैं अब यहां पी blockchain में क्या होता है जो भी आपे transactions होते हैं उन सभी transactions के detail हर एक system के पास individually store की जाती है माल लिजे इन दोनों nodes के बीच में एक node है A और दूसरा node है B इन दोनों के बीच में कोई भी lane देन होता है तो इसकी जानकारी बाकि जितनी भी nodes हैं उन सभी के पास भीज दी जाती है और यह सभी node उस जानकारी को अपने पास store करके रखते हैं तो यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ यह होते है कि यह सुरच्छित lane देन में सहायक है जैसा कि यहाँ पे second point दिया गया है अब इन दोनों के बीच में कोई lane देन हुआ है तो यह जानकारी सभी connected nodes के पास store हो जाती है अब इन में से कोई भी node अगर dead होता है या destroy हो जाता है या out of network चला जाता है तब भी यह जो जानकारी है वो सुरच्छित रहती है तो हर हाल में जो जानकारी होती है वो blockchain technology में store रहती है इसी वज़े से इसको सबसे ज़्यादा secure माना जाता है और यहाँ पे hacking करना एक तरके से impossible है अगर माली जे कोई एक system compromise हो जाता है और उसे hack कर लिया जाता है तो उस case में क्या होगा अगर इस system को हम modify कर देते हैं या hack कर लेते हैं तो blockchain technology एक ऐसी technology है जिसको hack करना एक तरह से impossible है और इसमें जो lane देन होता है वो काफी ज़्यादा सुरच्छित होता है क्योंकि ये सभी connected notes के उपर अपनी जानकारी को individual store करके रखता है तो यहाँ पे जैसे माली जे अगर simple से example इसको जब समझाते हैं class में तो इस तरह कर समझाते हैं कि जैसे कि अगर आप कोई register कराते हैं property की तो उस case में क्या होता है कि हमारा जो detail होता है वो register office में submit हो जाता है लेकिन यहाँ पे क्या है अगर government उसको deny कर देते हैं तो आप उस register को कहीं भी claim नहीं कर सकते हैं लेकिन blockchain technology का इस्तेमाल होने से क्या है कि वो जो जानकारी होती है जो दो notes के बीच में transaction होता है उसकी जानकारी सभी notes के पास store होती तो अगर कोई एक note deny करता है कि यह information correct नहीं है तो other notes उसे claim कर सकते हैं कि नहीं यह जानकारी हमाई पास इस date में update हुई थी और यह सही है तो यह सबसे ज़्यादा सुरच्छित technology होती है और भविस्स में इसका सबसे ज़्यादा इस्तिमाल होने वाला है जिसकी वेज़ से इसको triple C में एक topic के रूप में add किया गया है तो इस question का right answer बजाएगा option C A तथा B दोनो means bitcoin में प्रियूक होने वाली technology है blockchain और सबसे ज़्यादा सुरच्छित लेंदेन में सहायक है और अगला question है इन में सी क्या cyber attack है fishing, MITM, अब यहाँ पर कई बार MITM इस तरह से लिखा होगा पूछा जाएगा इसका full form क्या होता है तो इसका full form होता है man in the middle attack sniffing या फिर reply attack तो जल्दी जबताएगा इस question का right answer क्या होगा तो इस question का right answer option B man in the middle attack अब यह क्या होता है इसको भी एक बार example के साथ समझ लिजए मान लिजए हमारे पास एक system यहाँ पर है और दूसरा यहाँ पर है यह हमारा system A है और दूसरा है B अब यह दोनों अपने network के माधियम से एक दूसरे से communicate करते है मान लिजए यहाँ पर कोई attacker आता है और वो अपना जाल यहाँ पर भिछा देता है तो जब कोई system A, system B के पास कोई data भीजता है इस line के माधियम से तो उस data को यह पहले read करता है उसे modify कर देता है उसके बाद इसको B के पास भीजता है तो इस तरीके से जो hacking होते है या cyber attack होता है उसको बोलते है man in the middle attack तो I hope समझ में आ चुका होगा तो इस question का right answer है option B और अगला question है pocket wallet किस bank ने start किया तो pocket नाम का wallet किस bank ने start किया SDFC, ICICI, SBI या फिर BOB means bank of baloda तो pocket नाम का e-wallet या wallet start करने वाली bank का नाम है ICICI bank तिस question का right answer हो जाएगा option B ICICI और अगला question ने पहला search engine कौन सा है यह भी काफी popular question है yahoo, google, archie, altabista तो आपको यहां से पता चल जाएगा यह सभी search engine के नाम है तो इस question का right answer है option C, Archie सबसे पहला search engine है और अगला question है instagram पर अधिक्तम कितने समय के वीडियो upload किये जा सकते है 30 seconds, 60 seconds, 5 minutes या फिर 2 minutes और यह question भी कई बार triple C exam में पूछा जा चुका है instagram के संस्थापक कौन है किस year में launch किया गया था इसमें अधिक्तम कितने second का वीडियो upload कर सकते तो यहां से कई सारे question triple C exam में पूछे आते है अगर हम नियूंतम की बात करें तो यह 3 second minimum 3 second का वीडियो instagram पे पोस्ट कर सकते है और अगर हम अधिक्तम की बात करें तो इस question का right answer हो जाएगा option B, 60 seconds means अधिक्तम 1 minute का वीडियो आप instagram पे पोस्ट कर सकते है और अगरा question नियू यू यू पी का पोन रूप क्या है इसका full form भी कई बार एक्साम में पूछा गया है और इससे पहले धी मैं कई बार बता चुका हूँ तो इस question का right answer है option B, national unified ussd platform एक ऐसा platform है जिसके माध्यम से आप mobile से mobile banking सुविदा का लाव उठा सकते हैं बिना internet connection की और अगला question ने ATM card की सुरुवात सबसे पहले किस ने की थी SBI, HSBC, SDFC या फिर ICICI और यहां से एक और question पुछा जाता है कि इंडिया में सबसे ज़्यादा branch किस bank की हैं या साखाएं किस bank की हैं तो SBI की सबसे ज़्यादा साखाएं हैं इंडिया में और इस question का right answer है option B HSBC bank ने सबसे पहले ATM card की सुरुवात की और अगला question है निम्न में एक एंटी वाइरस नहीं है ABG, Bit Defender, BLC, Northern तो इस question का right answer हो जाएगा option C, BLC एक media player है ना कि antivirus तो इस question का right answer है option C और अगला question है hub की जगा किस device का उप्योग किया जा सकता है router, bridge, switch या फिर gateway तो इस question का right answer है option C, switch का इस्तेमाल किया जा सकता है router एक networking device है जो की network पे traffic को manage करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है bridge एक networking device है जिसका इस्तेमाल किया जाता है दो network को आपस में connect करने के लिए अगर वो same protocol पे काम करते हैं और अगर दो ऐसे network हैं जिनको हम connect करना चाते हैं लेकिन वो अलग-अलग protocols पे काम करते हैं तो इस case में हम वह आपे gateway का इस्तेमाल करते हैं तो यह आद रखिए कि कई बार इस पर 20 पर question exam में पूछे जाते हैं और अगला question एक credit card में APR क्या है इस बारे में भी कई बार question पूछा गया है और इसका full form भी कई बार exam में पूछा गया है तो इस question का right answer हो जाएगा option A annual percentage rate credit card में APR का मतलब है और अगला question है hyperlink हो सकता है तो सबसे पहला option है text, drawing object, pictures या फिर उप्रोक्त सभी तो hyperlink insert करनेंगे लिए shortcut की इस्तिमाल करते हैं control plus K और hyperlink को text, drawing object, image इन तीनों के साथ जोड़ा जा सकता है तो इस question का right answer हो जाएगा option D उप्रोक्त सभी हलो फ्रेंड्स आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ बाल मुकंद मौर्या और आप देख रहे हैं गया next P तो आज हम discuss करेंगे LibreOffice और OpenOffice से related questions जो के CCC News Libres में इस topic को सामिल किया गया है तो आज कटे से start करने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि LibreOffice या OpenOffice होता क्या है और ये MS Office से किस तरह से different है तो हाली में कुछ लोगों ने साइद इसका नाम सुना होगा हलाकि ये बहुत पुराने software से इनको बहुत पहले से use किया जा रहा है तो basic अगर हम difference की बात करें MS Office और LibreOffice या OpenOffice में तो MS Office या Microsoft Office एक paid software है जो कि जिसके लिए हमें payment देना पड़ता है उसके बाद हम उस application को या Microsoft Office के जो भी packages होते हैं उनका हम इस्तेमाल कर सकते हैं जबकि अगर हम बात करें LibreOffice या OpenOffice के तो ये Open Source Software है इसके लिए हमें किसी भी प्रकार की license या फिर payment की जरूरत नहीं होते हैं इसको हम simply internet से download करके इसका इस्तेमाल कर सकते हैं अगर हम similarities की बात करें तो ये MS Office या LibreOffice या OpenOffice लगबग 80% same होते हैं उसी तरह से काम करते हैं इन में इस्तेमाल होने वाली shortcut keys भी लगबग 80% same होते हैं तो अगर आपने अभी तक Excel, Word और PowerPoint पढ़े हैं तो ऐसा नहीं कि आप exam में इससे related questions नहीं आएंगे या LibreOffice से ही सिर्फ question पूछे जाएंगे तो आप answer नहीं दे पाएंगे हलाग अभी तक clear नहीं हुआ है कि CCC exam में LibreOffice या OpenOffice से ही सिर्फ question आएंगे या फिर इन दोनों से आएंगे means MS Office या फिर LibreOffice या Microsoft Office को mix करके इनसे questions पूछे जाएंगे तो ये तो अगस्त में CCC exam के बाद ही पता चलेगा कि कहां से किस topic से questions पूछे जा रहे हैं तो अगर आपने Word, Excel, PowerPoint की तयारी की है तो कोई problem नहीं है लगबग 80% सेम चीज़े यहां पे होती है सेम उसी तरीके की shortcut कीज होती है लगबग interface भी उसी तरीके का होता है अगर हम difference की बात करें तो यहां पे जो MS Word होता है या उपकर आपिट की जाना जाता है अगर हम MS Excel की बात करें तो Excel को Open Office या Libre Office में Cal के नाम से जाना जाता है और अगर हम PowerPoint की बात करें तो Open Office या Libre Office में PowerPoint को IMPRES के नाम से जाना जाता है तो आई हो क्या differences है? कुछ आपको idea हो चुका होगा आगे हम questions जब discuss करेंगे तो automatic आपको समझ में आएगे कि LibreOffice या OpenOffice या Excel में क्या differences होते हैं तो अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe button पे click करके subscribe करें साथ में bell icon on करें ताकि जब भी हमारा कोई live test लाइब class start होती है उसका notification आप तक पहुंचता रहे अगर आप CCC exam के practice करना चाते हैं तो आप हमारी website www.ganxp.com पे visit कर सकते हैं यहाँ पर मैंने latest questions upload कर दियें तो आप यहाँ से regular basis पे practice कर सकते हैं तो आई दिखते हैं आज का सबसे पहला question और इन questions के right answer आप लोग comment box में comment करते रहेगा और last में कुछ बीच बीच ऐसे questions होंगे जिनको हम practically भी बताएंगे इससे आप को समझ में आएगा कि library office या open office और MS office में क्या difference है तो सबसे पहला question है नेम लेकित में से कौन सी file extension open office writer से सम्मंधित नहीं है तो सबसे पहला option है txt.sxwcsv तो अगर आपको पता है इन questions के answer तो आप comment कर सकते हैं अगर नहीं पता है तो यह questions के right answer आप लोग कहीं पे जरूर नोट डाउन करें important questions है तो इस question का right answer है option dcsb चुकि open office writer से सम्मंधित नहीं है अगला question है लिब्रे office में word processing क्या है तो अभी मैंने explain किया I hope आप इस question का right answer आप जरूर दे पाएंगे तो इस question का right answer है option d writer लिब्रे office या open office में word processor को मुलते हैं writer अगला question है लिब्रे office में spread seat क्या है draw, impress, calc या फिर writer लिब्रे office ओपन office में एक और अलग से application होता है जिसको बुलते हैं draw और इसका काम होता है कुछ अगर छोटे मोटे आप designs बनाना चाहते हैं तो इस particular application का हम इस्तेमाल करते हैं जैसे आपको flow chart बनाना है या ER diagram बनाना है किसी भी तरीके का कोई simple सा diagram बनाना है तो आप इस application का इस्तेमाल कर सकते हैं और ये open office या library office package में सामिल होता है और इस question का right answer है calc तो अगला question है library office में power point क्या है यहाँ पे थुड़ी सी typing mistake है तो आप please इसे consider कर ले और इस question का right answer है option B impress में थोड़ा से यहाँ पे जल्दी discuss करने कोशिस कर रहा हूँ क्योंकि 50 questions discuss कर रहे हैं कुछ लोग बोर हो जाते हैं कि मैं 20-20 थोड़ा ज्यादा gap कर देता हूँ तो अगला question है library office क्या है एक company जो office software बेचती है एक छबी संपादन software या एक कार्याले उत्पादगता software या फिर एक संगठन और इस question का right answer है option C एक कार्याले उत्पादगता software जिसका इस्तेमाल किसी office में कई अलग लगत रखे documentation के लिए किया जाता है अगला question है library office software suite में एक साथ bundle किये गए कई applications सामिल है तो जैसे हम MS office की बात करें तो यहाँ पे भी कई अलग लगता है कि एक application एक साथ bundle की form में मिलते हैं जैसे कि word, excel, powerpoint, access यह सभी मिलते हैं इसी तरह library office या open office में भी कई अलग लग applications मिलते हैं जैसे कि writer, calc, impress, draw तो इस question का right answer होगा true उकी तो अगला question है library office केवल खुले दस्तावीज प्रारूप में फाइलों को open और save करता है इस question को पहले अच्छी तरीके समझें उसके बाद इस question का right answer reply करें इस question का कहने का मतलब है library office या open office में बनी फाइले ही सिर्फ open office या library office में open या save की जा सकते हैं या किसी other प्रारूप या means extension की files को भी save किया जा सकता है जोकि word, excel, powerpoint से संबन देत हो तो इस question का right answer होगा false ये word, excel, powerpoint की files को भी open या save कर सकता है अगला question है library office में Microsoft office प्रारूप जैसे की docx, pptx, xlsx में फाइलों को खोलने और सहजने means save करने के लिए समर्थन सामेल है means इस प्रारूप में भी file को save किया जा सकता है लिब्रे office या फिर open office में तो बिल्कुल साइस question का right answer होगा true, in formats ये extensions में भी लिब्रे office या open office में create की गई files को save किया जा सकता है अगला question है library office software चला सकते हैं macOS में या फिर Linux machine पे या Windows operating system पे या Linux और Windows और Mac इन तीनों तरीके के operating system पे तो इस question का right answer है option D, Linux, Windows और Mac OS इन तीनों पे लिब्रे office या open office को install करके इसका इस्तिमाल किया जा सकता है अगला question है calc cell के अंदर एक नई line या paragraph बनाने के लिए control के साथ में किस कुंजी संयोजन का प्योग करेंगे shift, alt, tab या फिर enter तो इस question का right answer है option D, enter, control plus enter की का प्रियोग करेंगे अगला question है calc में संग्रहित दिनांक और समय को आंतरिक रूप से संख्याओं के रूप में जाना जाता है बिल्कुल साइस question का right answer होगा true और ऐसा ही Excel में भी होता है अगला question है हम toolbar को जोल कर या हटा कर writer interface को customize कर सकते है तो toolbar में कई सारे options को add या remove किया जा सकता है और ऐसा हम word Excel PowerPoint में कर सकते हैं और same यह हम यहाँ पे writers में भी कर सकते हैं तो इस question का right answer होगा true अगला question है writer status bar में निमलकित मैंसे कौन प्रदर्शित नहीं होता status bar सबसे नीचे का बार होता है जहाँ पे total number of words, lines, यह सारी चीज़े डिस्पले होते हैं तो वहाँ पे cool words means letter, वर्थमान प्रस्ट संख्या किस particular page पे हैं वो डिस्पले होता है सब दो की cool संख्या means total कितने words हैं वो डिस्पले होता है और computer का नाम तो इसमें से कौन सा ऐसा option है जो प्रदर्शित नहीं होता है बहुत simple सा question है और इस question का right answer है option D, computer का नाम अगला question है writer के लिए अधिकारिक file प्रारूप ODT है means library office में writer में create की गई files को save करने के लिए default file extension क्या है उससे जुड़ा हुआ question है और इस question का right answer होगा true और इसका default extension होता है ODT जैसे की word की बात करें तो यहाँ पे default extension होता है dog DOC अगला question है library office writer में आप microsoft word format DOCX में file save नहीं कर सकते इस question का right answer होगा false हम इस format में भी files को save कर सकते हैं ताकि उस file को MS word में open किया जा सके तो अगला question है यदि आप कोई दस्तावी साजा करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि लोग बस इसे देख सकें और इसे संपादित means edit ना कर सकें तो आपको किसका उपयोग करना चाहिए odt, docx या फिर pdf या फिर doc और इस question का right answer है option c, pdf अगला question है save as रूप में command का उपयोग करते समय आप वास्तों में एक अलग file name के साथ अपने mold दस्तावेश की एक प्रतीब बनाते हैं और मैं अपनी website पे इन सभी questions के English version भी वहाँ पे upload करूँगा तो हाली में ये सभी questions वहाँ पे भी उपलब्द हो जाएंगे वहाँ से आप mock test दे सकते हैं और ये सभी questions आपको mock test में मिल जाएंगे तो इस question का right answer I hope समझ में आ चुका होगा इस question का right answer है true जब आप save as करके कोई file save करते हैं तो वो किसी दूसरी location पे और किसी दूसरे नाम से उसे save किया जाता है अगला question है लिब्रे office writer में यदि आप कोई गलती करते हैं अर्थात कुछ part को हटा रहे हैं तो आप इसे undo command का उपयोग करके सही कर सकते हैं तो बिल्कुल सही काफे simple से question है इस question का right answer होगा true और अगला question है A-series मानक paper आकार क्या है जो अधिकान्स printer समर्थन करते हैं तो कई अलग-अलग series में papers आते हैं जैसे कि A1, A2, A3, A4, A5 तो अधिकान्स printer किस series को follow करते हैं तो बहुत common एक format होता है जो कि printers में इस्तिमाल किया जाता है वो होता है A4 size paper अगला question है pressed margin आपके दस्तावेज के उपर नीचे बाएं और दाएं के चारो और सफेद स्थान है ये भी काफी simple से question है इस question का right answer होगा true जो हमारा page margin होता है वो left, right, up, down in 4 directions में मिलता है जो कि white space रहता है और अगला question है writer में page break डालने के लिए keyboard संयोजन क्या है shift plus A, tab या फिर control plus enter या फिर control plus C बिल्कुल सही इस question का right answer मिल चुक है इस question का right answer है control plus enter और word में भी same यही हम shortcut key का इस्तिमाल करते है तो काफी हद तक मैंने पहले ही बताया 80% shortcut keys और काम करने का तरीका या options लगबग same होते है तो अगला question है जब writer में spell checker tool लाल लहराती रेखा के साथ एक सब्द को चिन्हित करता है तो जरूरी है कि वह वर्तनी की गलती है और इसे ठीक करने की आवस्सक्ता है अब देखते हैं कितने लोग इस question का right answer दे पाएंगे अलो यह बहुत simple सा question है लेकिन थोड़ा सा है logical तो इस question का right answer होगा false क्यों होगा इसका reason है क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है जरूरी word तो जब कहीं हम कुछ type करते हैं और कई बार यह होता है कि जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे यहाँ पे underline आ रहा है और यह red color की एक line है जिग जाइक line आ रहा है तो यहाँ पे spelling mistake यह सो कर रहा है अपने system के according लेकन यहाँ पे मेरे अनुसार कोई भी spelling mistake नहीं है तो इसे जरूरी नहीं होता है कि उसको हम spelling mistake को correct करें या इसमें किसी भी प्रकार की कुछ भी changes apply करें तो यहाँ पे यूज किया गया जरूरी जिसकी वज़े से इस question का right answer होगा false अगला question है आप LibreOffice writer में custom page style नहीं बना सकते और इस question का right answer होगा false हम custom page style बना सकते हैं और ऐसा ही same हम MS Word में भी कर सकते हैं अगला question है LibreOffice writer में template के लिए file extension क्या है यह काफी important question है तो इस question का right answer है option c.ott आप चाहिए तिसे note down करें important question है कई बार exam में पूछा जा सकता है अगला question है आप LibreOffice में template को edit नहीं कर सकते हैं तो जैसे की word में template होते हैं उनका हम इस्तेमाल करते हैं किसे document को create करने के लिए उसी तरह LibreOffice या open office में भी template होते हैं और इस question का right answer होगा false हम template को edit कर सकते हैं और अगला question है impress LibreOffice में सामिल प्रस्तुति मीन slides हो कारिकरम है तो बिल्कुल साहिए इस question का right answer होगा true इंप्रेस क्या है एक presentation software होता है या application होता है अगला question है slides को ब्यवस्थित या sort करने के लिए आप निम्न में से किसका उपयोग कर सकते हैं तो PowerPoint में हम यूज करते हैं slide sorter view और इस question का right answer है option C उपरोग तो सभी और यहाँ पे दो options है slides pen या फिवस slide sorter view इन दोनों से हम slides को sort कर सकते हैं अगला question है एक छिपी हुई slide एक slide है जिसी slide सूच चलाने के दोरान दर्सकों को नहीं दिखाया जाता तो इस question का right answer होगा true बिलकुल सही अगला question है slide transitions वे प्रभाव होते हैं जो प्रस्तुती की सुरुवात में या फिर जब slide किसी प्रस्तुती में बदलती है या फिर जब हम किसी slide के object के अंदर क्लिक करते हैं या फिर प्रस्तुती के अंत में तो powerpoint के videos में मैंने triple c online classes में हाली में बताया था जो triple c news labels पे आधारित हमने videos upload किये हैं तो उसमें मैंने बताया था कि transition और animation इन दोनों में क्या difference होता है तो अगर आपने उस video को देखा होगा तो इजले आप इस question का right answer दे पाएंगे तो transition slide पे apply किया जाता है जबकि animation की बात करें तो slide के अंदर particular किसी object पे apply किया जाता है तो इस question का right answer है जब slide किसी प्रस्तुती में बदलती है तो एक slide से दूसरी slide में जब हम जाते हैं तो वहाँ पे आपको transition effects दिखते है अगला question है slide transitions को हटाने के लिए हम निम्न लागू करते हैं तो क्या option है split transition, non transition, wipe transition या फिर push transition और इस question से कई और questions भी बन सकते हैं जैसे याँ पे तीन transition के types दिखते हैं split, wipe और push ये transition के प्रकार होते हैं और इस question का right answer होगा option B, non transition अगर हमें transition हटाना है तो इस option का उप्योग करते हैं तो अगला question है slide animation transitions के समान है लेकिन वे equal slide में ब्यत्तिगत तत्वमीन्स element पर लागू होते हैं अभी मैंने हाली में explain किया है कि जो animation होता है वो किसी particular object पे apply किया जाता है जबकि जो transition होता है वो slide के उपर apply किया जाता है और ये transition तब देखता है जब एक slide से आप दूसी slide में जाते हैं जबकि animation object change होने पे देखता है तो इस question का right answer होगा true तो अगला को इसे ने impressed छबियों means images के एक set से एक photo album बना सकते हैं आम तोर पर प्रति स्लाइट एक photo के साथ तो जैसा कि मैंने powerpoint के वीडियो में आपको बताया था कि यहाँ पे हम एक photo album बना सकते हैं किस तरह से बनाते हैं मैंने practically वहाँ पे बताया था तो क्या ऐसा possible है कि impress जो कि open office या libra office का एक presentation software है इसमें भी हम photo album बना सकते हैं तो बिल्कुल साइस question का right answer होगा true यहाँ पे भी हम photo album बना सकते हैं तो अगला question है एक slide में कौन सी एक slide है जिसे un-slide के लिए सुरुवाती बिंदो के रोप में उप्योग किया जाता है तो सबसे पहला option है प्रतम slide, master slide, templates या फिस style और इस question का right answer है option B, master slide अगला question है यदि आप एक master slide में एक graphic जोड़ते हैं तो क्या आपके प्रस्तुति के हर slide पर या दिखाई देगा तो master slide एक main slide होती है जिसको मैंने powerpoint के videos में practically बताया था यहाँ पर अगर हम कुछ भी changes करते हैं तो हर एक slide पर वो changes आपको दिखेंगे तो इस question का right answer होगा true अगर हम कोई image किसी एक slide पर master slide के अंदर insert करते हैं तो वो सभी slides पर दिखेगी अगला question है impress में एक प्रस्तुती में केवल एक master slide हो सकती है तो इस question का right answer होगा false multiple master slides हो सकती है और अगला question है express sheet हमें सार्णी बद रूप में data को ब्यवस्थित बिसली सर्ण और संग रहित करने की अनुमती देती है और इस question का right answer होगा true बिल्कुल सही और अगला question है calc express sheet में केवल एक seat हो सकती है जैसे कि आप MS Excel में देखते होंगे multiple seats होती है default हमाई 3 seats open रहते हैं seat 1, seat 2, seat 3 तो यहाँ पर बुला गया है calc express sheet में केवल एक seat हो सकती है तो इस question का right answer होगा false क्योंकि इसमें multiple seats हो सकते हैं आगे हम discuss करेंगे कि maximum कितनी seats हो सकते है या फिर इसका address क्या होता है, size क्या होता है, यह सारी चीज़े हम बात करेंगे बात में और अगला question है calc में spread sheet के लिए default file extension है कौन सा file extension यहाँ पर यूज करते हैं calc spread sheet के लिए जैसे कि Excel की बात करें तो XLS यूज करते हैं तो यहाँ पर कौन सा file extension यूज करते हैं calc spread sheet को save करने के लिए और यह एक important question है आप चाहें तिसे अलग से note down करें तो इस question का right answer है option B ODS अगला question है calc में एक formula हमेशा प्रतीक से शुरू होता है तो यहाँ पर कौन सा symbol यूज करते हैं किसी formula को लिखने से पहले percent dollar and या फिर equal काफी simple से question है और equal sign का हम excel में भी प्रियोग करते हैं और यहाँ पे भी formula लिखने के लिए equal sign का प्रियोग किये जाता है और अगला question है जो कि सबसे ज़्यादा important है formula और यहाँ पे लिखा हुआ है formula के अंदर क्या input देना है hello जो कि double course के अंदर double inverted comma में लिखा गया है फिर इसके बाद लिखा गया है and और फिर यहाँ पे double inverted comma लगाया गया इसके बाद लिखा गया है फिर से and और फिर यहाँ पे लिखा गया है word तो अब इसका result क्या होगा और यह काफी important question है तो अगर हम इस formula को यहाँ से copy करते हैं और Excel पे ले जाके paste करते हैं तो देखे यह formula जिस तरह से calc में काम करता है उसी तरह same Excel में भी काम करेगा तो यहाँ पे मैंने Excel open कर लिया है अब इसको थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ तक ही जिले आपको दिखे और Excel में हम जाके इस formula को paste करते हैं तो यहाँ पे मैंने paste कर दिया एक सायद single space आ गया तो मैं यहाँ पे इसको सही कर लेता हूँ अब जैसे यहाँ पे इंटर की hit करेंगे आप देखेंगे यहाँ पे आ रहा है Hello World तो इस question का right answer क्या है तो यहाँ पे एक रेंज है और यहाँ पे जो values है वो 5,4,6 है तो यहाँ पे total number of 3 numbers है तो इस पर इस question का right answer क्या होगा 3 क्योंकि count function सिर्फ total number of values कितनी है इसे count करता है और अगला question है जो कि यह भी काफी important question है formula यहाँ पे लिखा गया है max b1 colon b3 और यहाँ पे plus min b1 colon b3 और b1 से b3 तक की values होंगी यह cells होंगी उसमें क्या value होगी पहले तो यहाँ पे 5 दिया है 2 दिया है और 7 दिया है तो अगर हम इसको देखें अच्छी तरीके से max function का काम होता है इस range में दी गए values में maximum value क्या है वो find out करेगा तो गर यहाँ पे हम maximum value की बात करें तो 5, 2, 7 में maximum क्या है 7 और फिर यहाँ पे plus का sign लगा हुआ है और इसके बाल लिखा हुआ है min min एक function होता है जो कि minimum value find out करता है तो b1 से b3 की range में जो भी numbers है उनमें से minimum value क्या है 2 तो यहाँ से आएगा max से आएगा 7 और min function के थूँ जो value आएगी होगी 2 तो इस तरही के से इन दोनों को sum करेंगे तो result क्या होगा हमारा option c 9, 7 प्लस 2 अगला कुशने formula, concat और यहाँ पे लिखा है मैंने ग्यान और फिर semicolon फिर उसके बाद double quotes के अंदर x पी लिखा हुआ है और इसका परिणाम क्या होगा means इसका result क्या आएगा तो excel या फिर calc में function इस्तेमाल करते हैं जिसका नाम होता है concatenate अब इसका काम होता है दो strings को आपस में जोड़ना अब मान लिजे आपने एक excel seat बनाई है या calc seat बनाई है या कोई भी spread seat आपने बनाई है और वहाँ पर मान लिजे एक particular column के अंदर आपने लिखा mister और दूसरे column के अंदर नाम लिख दिया उसका तो अब आप चाहते हैं कि ये दोनों एक ही cell के अंदर आ जाए तो हम क्या गरेंगे इन values को concatenate कर देंगे इस function का इस्तेमाल करके तो यहाँ पर same यही function करना इन दोनों values को add करेगा आपस में तो यहाँ पर सबसे पहला option है ग्यान xp या फिर ग्यान xp या फिर ग्यान space xp तो इस question का right answer होगा option c ग्यान xp या पर किसी भी प्रकार का कोई space नहीं होगा इन दोनों strings को ये आपस में जोड़ देगा अगला कुछने formula का परिणाम क्या है तो यहाँ पर एक function यूज किया गया है if जो कि एक logical function होता है और यहाँ पर condition दी गई है c2 20 से बड़ा है और c2 के अगर value की बात करें तो यहाँ पर दिया गया है c2 जो cell है उसके अंदर 5 है और यहाँ पर लिखा गया है yes और यहाँ पर लिखा गया है no यह एक important function होता है तो logical conditions को test करने के लिए हम एक function का इस्टेमाल करते हैं यहाँ पर दिखी यह condition है false तो यहाँ पर एक इस्टाइगी से काम करता है यहाँ पर होती ही condition और इस condition के true होने पर क्या आएगा yes मिलेगा अगर यह condition होती है false तो इस case में यह आएगा तो यहाँ पर अभी इस situation में यह condition false है क्योंकि 5 20 से less है और जब कि यहाँ पर दिखा गया है C2 greater than 20 तो यहाँ पर condition है false तो इस वज़े इस question का right answer क्या होगा no तो यहाँ पर option भी इस question का right answer है अगला question है LibreOffice Calc में कितने प्रकार के cell references होते हैं जैसे कि Excel की बात करें तो वहाँ पर absolute और relative cell references होते हैं तो यहाँ पर कितने प्रकार के cell references होते हैं उससे जुड़ा वा question है तो इस question का right answer है option B2 absolute और relative cell references यहाँ भी होते हैं सेम जैसे Excel में होते हैं उसी तरह से यहाँ पर भी cell references होते हैं अगला कुछ नहीं यह formula copy करने पर cell address बदल जाता है तो address को किस रूप में जाना जाता है absolute या फिर relative तो सबसे पहला option है relative address, absolute address या फिर mixed address या फिर dynamic address इसको पहले भी हम practically बता चुके हैं relative और absolute cell reference में क्या difference होता है तो इस question का right answer होगा option A, relative cell reference में अगर हम formula copy करते हैं तो cell का address change हो जाता है जबकि अगर हम absolute की बात करें तो यहाँ पे absolute cell reference में dollar का sign यूच के जाता है, column name और row name के साथ में तो यह हमारा address होता है fix, अगर हम formula copy and drag करते हैं तो उस case में यहाँ पे जो cell reference होता है वो नहीं बदलता अगला question है, library office में find and replace का option किस menu में होता है तो इस question का right answer है option C, edit menu के अंदर आपको मिलेगा find and replace का option अगला question है, library office calc में अधिक्तम कितने row और column होते हैं, यह काफी important question है और यहाँ से दो questions बन सकते हैं, यह पूछा जा सकता है, कितने number of row होते हैं या फिर कितने number of columns होते हैं, तब भी आप इस question से आप उन questions के answer दे पाएंगे तो इस question का right answer होगा option A, अगर हम row की बात करें तो 1048576 number of row होते हैं और अगर हम column की बात करें तो 1024 means 1024 total number of columns होते हैं तो आप इसे अलग से जरू नूट डाउन करें, यह इस तहीं के questions अक्सर टॉपल सी एक्जाम में पूछे जाते हैं जिसे एक्सल के बारे में पूछा जाता है कितने number of row और columns होते हैं तो LibreOffice में यह total number of row और total number of columns होते हैं अगर हम open office की बात करें तो यहाँ पे row और columns की संख्या चेंज हो जाते हैं यह Excel और open office की जो cell संख्या होती है यह column संख्या होती है वो बराबर होती है तो यहां पे देखे, row और column की बात, अगर हम open office या excel की करें, तो option B इस question के लिए right answer होगा, अगर यहां पे लिखा हुआ है library office, तो उस case में इस question का right answer option A है, अगर यहां पे लिखा होगा open office या excel, तो उस case में इस question का right answer होगा option B उकी तो अगला कुछिन है LibreOffice Calc में अधिकतम कितनी worksheet हो सकती है तो सबसे पहला option है 256, 1028 या फिर यहां पे 10,000 या फिर कोई सीमा नहीं और अगर हम Excel की बात करें तो यहां पे जो worksheet depend करता है आपकी computer memory पे जितनी आपकी computer की memory होगी उतनी worksheet आप create कर सकते हैं अगर हम LibreOffice की बात करें तो इस question का right answer होगा option C 10,000 worksheet आप create कर सकते हैं लेकिन अगर हम open office की बात करें तो यहां पे आप maximum 256 worksheet create कर सकते हैं open office में जबकि LibreOffice में आप 10,000 worksheet को create कर सकते हैं उकी तो अगला लग विसे ने LibreOffice की आलक में self-formate dialogue box open करने की shortcut की क्या है shift plus one, control plus one या फिर alt plus one या फिर control plus alt plus one तो जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ लग बग 80% shortcut keys Excel की और open office या LibreOffice की सेम होते हैं तो एक्सल के अगर हम बात करें तो आपे self-formate dialogue box open करने की shortcut की होते हैं control plus one और सेम यही shortcut की इस्तेमाल होते हैं LibreOffice calc में तो अब आप समझ रहे होंगे कि यहाँ पे आप कई अलग अलग shortcut keys की अगर बात करें तो यहाँ पे लगभग similar shortcut keys यूज होते हैं word, excel में या फिर हम बात करें powerpoint में तो इसी तरह LibreOffice या open office में जो writer या फिर impress या फिर calc होते हैं उनकी shortcut keys 80% तक same होते हैं तो आज के इस पीडियो में हम discuss करेंगे 100 full form जो की काफी important है और यह सभी 100 full form triple C exam में पहले पूछे जाच चुके हैं starting case 60 plus ऐसे full form हम यहाँ पे discuss करेंगे जो की पिछले महिने triple C exam में पूछे गए हैं देखे करके हम discuss करेंगे और यह सभी full form आपको जल्दी हमारी website www.ganxp.com पे भी उप लब दोंगे तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं तो सबसे पहला sort form है OSI और इसका full form होता है open system interconnection OSI एक networking model है जिसमें total 7 layers होती है अगला sort form है JPG जो की image का एक file extension होता है उसका full form होता है joint photographic experts group और अगला है IMEI और इसका full form होता है international mobile equipment identity और अगला sort form है IDS और इसका full form होता है infusion detection system एक तरीके की cyber security से जुड़ा हुआ word है और अगला sort form है IoT Internet of Things और अगला है RSS और इसका full form होता है really simple syndication और अगला sort form है CSS cascading style seats और अगला sort form है www. यहाँ पे चार बार लिखा हो है इसका full form होता है worldwide web worms और कई बार यहाँ पे तीन बार www.w लिखा होता है तिसका full form होता है worldwide web और अगला sort form है B2G और इसका full form होता है business to government और अगला है B2B और इसका full form होता है business to business और अगला sort form है UIDAI और इसका full form होता है unique identification authority of India और अगला है QR एक code होता है इसका full form होता है quick response और अगला है EEP ROM एक तरीकी का ROM का टाइप है और इसका full form होता है Electrically Erisible Programmable Read Only Memory और अगला है ECS जो की Banking से जुड़ा हुआ एक Word है और इसका full form होता है Electronic Clearing Service और अगला है ASCII एक तरीकी की Coding Technique होती है और इसका full form होता है American Standard Code for Information Interchange तो Sky Code दो तरीकी की होते है Sky 7 और Sky 8 Sky 7 एक 7 bit का Code होता है और Sky 8 एक 8 bit का Code होता है और अगला है RTP Real Time Transport Protocol और अगला है IMF और इसका full form होता है Internet Massage Format और next है FDM और इसका full form होता है Fuse Deposition Modeling जो की 3D Printing से जुड़ा हुआ एक Word है और अगला है Swift Code और इसका full form होता है Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication Code अगर आप इंडिया से बाहर कहीं पे पैसे भीजना चाते हैं या किसी इंडिया से बाहर किसी बैंक से पैसे रिसीब करना चाते हैं तो आपको Swift Code का इस्तिमाल करना पड़ता है और अगला है PAN और इसका full form होता है Personal Area Network और इसी तरह एक बैंकिंग से जड़ा हुआ word होता है PAN जिसका full form होता है Permanent Account Number और अगला है Wi-Fi और इसका full form होता है Wireless Fidelity और अगला है IMPS एक तरीकी की Payment Service होती है और इसका full form होता है Immediate Payment Service और अगला है ATM और इसका full form होता है Automated Tailor Machine तो नेक्स्ट है CC जिसका full form होता है Carbon Copy और नेक्स्ट है BCC इसका full form होता है Blind Carbon Copy और ये दोनों words चुड़े हुए है Email से और अगला है OSS और इसका full form होता है Open Source Software और अगला है CAD और इसका full form होता है Computer Added Design नेक्स्ट है ODF और इसका full form होता है Open Document Format और अगला है NASCOM ये काफी important topic है और इस पर बेस्ट हैं पहले भी एक वीडियो में काफी detail में बता चुके NASCOM क्या है और किसलिए काम करता है कौन कौन सी services प्रवाइड करता है तो इसका full form होता है National Association of Software and Services Companies नेक्स्ट है IAM और इसका full form होता है Instant Messaging और अगला है BGA और इसका full form होता है Video Graphics Array नेक्स्ट है VR और इसका full form होता है Virtual Reality और अगला है SSL जोकी Security से जुड़ावा एक Word है और इसका full form होता है Secure Socket Layer और अगला है AAPS जोकी एक Payment Service है और अगला है CRM और इसका full form होता है customer relationship management जैसा कि हम पहले बता चुके starting case 60 plus ऐसे short form है जिनका full form triple C exam में पिछले महीने पूछा जा चुका है तो यह सभी important है गर इनमें से कुछ ऐसे full form है जिसके बारे में आपको नहीं पता है तो से आप अलग से जरूर no down कीजेगा और अगला है ECB और इसका full form होता है external commercial borrowings और अगला है IIN इसका full form होता है issuer identification number और अगला है USSTA code होता है जोकि payment service के लिए इस्तेमाल किया जाता है तो unstructured supplementary service data और अगला है HMD यह काफी important है RSA एक तरीकी की algorithm होती है जिसको message encrypt करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है काफी popular algorithm है और इसका नाम तीन अलगलग scientist ने डबलग किया था उनके basis पे रखा गया है तो सबसे पहले scientist का नाम था Revest फिर अगले scientist का नाम है Samir और अगला है Adelman तो इन तीनों को मिला के इसका short form बनाए गया RSA जो की एक algorithm है और अगला short form है STL और इसका full form होता है Standard Triangle Language और अगला है DES और इसका full form होता है Data Encryption Standard और अगला है SIL Safety Integrity Label और नेक्स्ट है PGP और इसका full form होता है Pretty Good Privacy जो की email से जुड़ा हो एक short form है और अगला है IVR Interactive Vice Response और नेक्स्ट है SEO और इसका full form होता है Search Engine Optimization और अगला short form है CAAS ये काफी important है Communications as a Service और अगला है EPFO और इसका full form होता है Employees Provident Fund Organization और अगला है NUUP ये भी काफी important है और इसका full form होता है National Unified USSD Platform और अगला है PNG जो की एक image का extension होता है image का एक type होता है और इसका full form होता है Portable Network Graphics और अगला short form है MMID और इसका full form होता है Mobile Money Identifier और अगला है MPN और इसका full form होता है Mobile Banking Personal Identification Number और अगला short form है RTGS और इसका full form होता है Real Time Gross Settlement और अगला है NEFT और इसका full form होता है National Electronic Fund Transfer और नेक्स्ट है IFSC और इसका full form होता है Indian Financial System Code और अगला है UMANG जो की एक app होता है इसका full form है Unified Mobile Application for New Age Governance और अगला है POS एक Point of Sell machine होते हैं जहांसे हम payment करके किसी merchant से product purchase कर सकते हैं इसका full form होता है Point of Sell और अगला है ORS एक तरीकी की online service है जो की government dollars start की गई है में जितने भी government hospitals हैं उनको online एक दूसरे के साथ जोड़ा गया है तो इसके माध्यम से आप OPD के लिए online registration करा सकते हैं साथ में आप Blood Bank की inquiry ले सकते हैं या फिर अगर आपने किसी hospital government hospital में अपने आपको दिखाया है या OPD register की है वहाँ पर आपने कुछ reports submit की हैं या फिर आपने कुछ test करा हैं तो इसके reports भी आप online देख सकते हैं तो RS का full form होता है online registration system और अगला है EBRS और इसका full form होता है आधार based remittance service और अगला है UTR और इसका full form होता है unique transaction reference और अगला है EBCDIC और इसका full form होता है extended binary coded decimal interchange code एक 8 bit का code होता है जिससे maximum 256 characters को represent किया जा सकता है और अगला है OCR और इसका full form होता है optical character recognition कई जगे यहाँ पे recognition के जगे पे reader लिखा रहता है लेकिन इसका सही full form होता है optical character recognition और अगला short form है ATA जो की एक storage technology होती है जिसको hardest में इस्तेमाल किया जाता है इसका full form होता है advanced technology attachment और अगला short form है basic programming language है और इसका full form होता है beginners all purpose symbolic instruction code और अगला है CMOS और इसका full form होता है complementary metal oxide semiconductor और अगला है COBOL यह भी एक programming language होती है और इसका full form होता है common business oriented language और अगला है SD RAM और यह भी एक RAM का type होता है इसका full form होता है synchronous dynamic random access memory और अगला है EBZA और इसका full form होता है extended video graphics adapter और अगला है GPRS I hope आप सभी को इसका full form पता होगा general packet radio system और अगला short form है SDMI cable होती है एक port होता है जिसके माधियम से हम audio और video एक साथ transmit कर सकते हैं इसका full form होता है high definition media interface और अगला है ICMP और इसका full form होता है internet control message protocol और अगला है IPP internet printing protocol और next है MIPS और इसका full form होता है million instructions per second next short form है PDA और इसका full form होता है personal digital assistant और अगला है POST जिसको बोलते है post और इसका full form होता है power on self test तो post एक process होता है जब आप अपने system को boot करते हैं तो post process सबसे पहले run करता है वो run time पे आपके system से connected सभी hardware को check करता है memory को check करता है files को check करता है उसके बाद आपको report करता है कि क्या problem है अगर कोई problem नहीं होती तो इस case में आपका system properly boot हो जाता है तो अगला है RD RAM और इसका full form होता है RAM Burst Dynamic Random Access Memory और अगला है RIP एक protocol होता है routing information protocol और अगला है RZ45 एक connector होता है जिसको land cables से connect करने के लिए इसका इस्तिमाल किया जाता है और इसका full form होता है registered jack function 45 और इसी तरीके से एक और connector होता है RZ11 और अगला है SBGA इसका full form होता है super video graphics array और अगला है SATA ये भी एक technology होती story technology जिसको hardest में इस्तिमाल किया जाता है इसका full form होता है serial advanced technology attachment और अगला है SNMP ये काफी important है कई बार टॉपल सी exam में पूछा जा चुका है इसका full form होता है simple network management protocol और अगला है UTP इसका full form होता है unsealed twisted pair और अगला है UNIWAC एक तरीके का computer है जो की word का सबसे पहला commercial computer है इसका full form होता है universal automatic computer और अगला short form है UDP user datagram protocol एक connectionless protocol होता है और इसी तरह से TCP एक protocol है जिसका full form होता है transmission control protocol एक connection oriented protocol होता है तिन दोनों में क्या difference है protocols की videos में मैं पहले explain कर चुका हूँ अगर आपने नहीं देखा है तो हमाई channel की playlist में जाके triple c new syllabus online classes में आपको ये सभी videos मिल जाएंगे तो वहाँ से आप जरूर देखें अगर आप triple c exam की तयारी करना है तो सबसे पहले आपको syllabus complete करना है उसके बाद आपको important questions के videos देखने हैं तो आप आराम से एक बार में अच्छे grade से triple c का exam qualify कर सकते हैं बस आपको किसी भी track पे भरोसा नहीं करना है क्योंकि कोई भी trick आपको triple c का या कोई भी exam पास नहीं करा सकती तो अगला short form है VEO IP और इसका full form होता है WISE over internet protocol और अगला है WAP और इसका full form होता है wireless application protocol next है ARP और इसका full form होता है address resolution protocol और next है DHCP एक server होता है जो कि LAN से connected systems को dynamic IP provide करने के लिए allot करने के लिए इस server का इस्तेमाल के जाता है तो इसका full form होता है dynamic host configuration protocol और अगला है ICMP और इसका full form होता है internet control message protocol protocol और अगला है DDR और इसका full form होता है double data rate तो DDR कई अलगलग तरीके से आता है DDR1, DDR2 एक RAM के types होते हैं और DDR का full form है double data rate और अगला है DDP और इसका full form होता है data gram delivery protocol और अगला है FQDN ये काफी important है कई बार टॉपल्स exam में पूछा गया है इसका full form होता है fully qualified domain name और अगला है NTFS जो की एक file system होता है इसका full form होता है new technology file system और इसी तरह से एक और file system इस्टेमाल होता है जो की होता है FAT32 और अगला है PAP और इसका full form होता है password authentication protocol और अगला है PDN और इसका full form होता है public data network और अगला है SAN ये भी काफी important है कई बार exam में पूछा जा चुका है storage area network और अगला है SDML ये भी काफी important है कई बार पूछा गया है standardized general markup language और अगला है slip ये भी काफी important है कई बार पूछा गया हो इसका full form होता है serial line interface protocol और अगला है SQL structured query language और last है TFTP तो आपने FTP का full form देखा होगा file transfer protocol एक protocol होता है उसी का एक type है FTP और TFTP और इसका full form होता है trivial file transfer protocol Hello friends आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ बाल मुकुंद मौर रहा और आप देख रहे है ग्यानेक्स पी तो आज के online test में triple C news syllabus chapter number 7 पे आधारी कुछ important question discuss करेंगे और इस test में मैंने triple C news syllabus के chapter number 7 के सभी topics को सामिल किया है यहाँ पे सबसे important topic है email जिसका वीडियो में पहले अप्लोड कर चुका हूँ इस वीडियो में email से सभी topics को काफी detail में explain किया है जैसे कि email क्या है किस तरह से काम करता है कौन-कौन से protocols होते हैं उनका क्या काम होता है कि support number का इस्तिमाल करते हैं तो इस वीडियो का description में आपको link मिलेगा इस वीडियो को आप जरूर देखीगा इससे आपको email से सम्बंदी सभी questions के answer मिल जाएंगे ओके तो आएए देखते हैं सबसे पहला question और in questions के right answer अगर आपको पता है तो आप comment box में comment कर सकते हैं अगर आपको in questions के right answer नहीं पता है तो इसे जरूर no down करी गया यह सभी topics triple c news labels में पहली बार सामिल किये गए हैं तो सबसे पहला question है निम्न में hot spot किसका उदाहरण है लैन, man, wlan या फिर wifi तो hot spot को हम access point के नाम से भी जानते हैं जो की wlan means wireless lan का एक उदाहरण है तो इस question का right answer है option c wlan तो अगला question है निम्न में सबसे मजबूत wireless सुरुच्छा पढ़ाली कौन सी है WEP, WPA, WPA2 या फिर WPA3 तो जब आप अपनी mobile में hot spot configure करते हैं तो password के site में आपको एक option मिलता है जहां पिर WEP, WPA या फिर WPA3 जैसे options रहते हैं तिन में से कौन सी प्रणाली सबसे सुरुच्छित है और इस question का right answer है option D, WPA3 सबसे सुरुच्छित प्रणाली है और इसमें जो data होता है वो encrypted form में transmit होता है तो exam में इसके full form भी पूछे जा सकते हैं तो यहां पर मैंने इसका full form no down कर दिया है आप चाहें तो इसे अलग से no down कर सकते हैं यह important है आने वाले दिनों में इससे related questions पूछे जा सकते हैं तो WEP का full form होता है wired equivalent privacy और WPA का full form होता है wireless protected access तो अगला question है IMEI का full root क्या है तो जैसे कि आप जानते होंगे आपके mobile को track करने के लिए code दिया जाता है जो कि manufacturer आपके mobile में पहले से store करके रखता है जिसके दौरा आपके mobile को track किया जाता है तो IMEI का phone root क्या होगा और यह topic CCCC ने उस लिबस में पहली बार सौमिल किया गया है तो इस question का right answer है option C international mobile equipment identities का full form होता है तो अगला question है IMEI number में कितनी संख्याएं होती है 10, 12, 14 या फिर 15 और इस question का right answer है option D 15 अगला question है IMEI number देखने के लिए किस code का प्रियोग करते हैं तो अगर आप अपने mobile का IMEI number चेक करना चाहते हैं तिन में से किस code का इस्तिमाल करेंगे और इस question का right answer है option A asterisk has 06 has इस code का इस्तिमाल करके आप अपने mobile का IMEI number चेक कर सकते हैं और अगला question है IMEI number में कितने भाग होते हैं 1, 2, 3 या फिर 4 ये काफी important question है और इस question का right answer है option D total 4 parts होते हैं अब आईए यहाँ पर आपको हम बता देते हैं कौन-कौन से parts होते हैं इसमें तो यहाँ पर मैंने पूरा note down कर दिया है इस वज़े से ताकि आप इसे अलग से note down कर लें क्योंकि इससे related भी questions पूछे जाते हैं सबसे पहला part होता है जिसमें 2 digit होते हैं जिसको बोलते हैं reporting body और अगला part होता है manufacturer and brand और इसमें total 6 digit होते हैं अगला part होता है serial number जिसमें total 6 digit होते हैं और last के एक digit होते हैं जिसको check digit बोलते हैं तो इस तरीके से EMI number में 14 digit होती है और last के एक digit होती है जो की check digit होती है तो आने वाले दिनों में IMI number जैसे जितनी भी topics हैं chapter number 7, 8, 9 अभी बचा हुआ है 00C news labels की classes में तो इन सभी topics को हम वहाँ पे काफी detail में explain करेंगे बताएंगे check digit आप कैसे IMI number का निकाल सकते हैं तो ये सारी चीज़े आप वहाँ से देख सकते हैं तो अगला question है Mac address कितने bits का होता है ये question कई बार triple C exam में पहले भी पूछा जा चुका है 16, 32, 48 या फिर 64 और Mac address आपके system का एक physical address होता है और इस question का right answer है option C 48 bits और अगला question है Mac address में कितनी संख्याएं होती है और इस question का right answer है option C total 12 digit होती है और अगला question जोकी Mac address सी संबंदित है Mac address किस में लिखा होता है binary, octal, decimal या फिर hexadecimal तो इस question का right answer है option D Mac address hexadecimal number में लिखा जाता है जिसके हर एक डिजिट को colon से separate किया जाता है तो अगर आप अपनी system का Mac address पता करना चाहते है कि कैसे दिखते हैं तो आई एक process simple सा बता देते हैं आप यहाँ पे notification एरिया में देख सकते हैं wifi या फिर network का एक icon रहता है simply आपको यहाँ पे करना है right click और इसके बाद एक option आता है open network का internet settings तो इसके आपको click करना एक नई window open हो जाएगी इसके बाद आपको यहाँ पे view your network properties पे click करना है जैसे आप यहाँ पे click करेंगे कलक से window आती तो यहाँ पे physical mac address दिया हुआ है जो कि d2, 32, 4b, b0, 22, 43 इस तरही के से आपको एक mac address दिखेगा जो कि हर एक digit को colon से separate किया गया और इसमें total 12 या 12 digit का यह code होता है अगला कुछने mac address कहाँ पर store होता है mother boot, modem, operating system या फिर NIC card जिसको बुलते हैं network interface card तो इस question का right answer है option D, NIC या network interface card के अंदर mac address को store किया जाता है और यह हमारे manufacturer द्वारा store किया जाता है अगला कुछने उपेरा, web browser किस company द्वारा बिक्सित किया गया तो जैसे कि मैं पहले ही बता चुका हूँ chapter number 7 की सभी topics को मैंने आज के test में सामिल किया है तो आप इस test को last तक जरूर देखी गए इससे आपको काफी कुछ नया सीखने को मिलेगा और इस question का right answer है option है ओपेरा software company ने ओपेरा web browser को डबल अब किया है और अगला कुछन है mozilla firefox browser किस company द्वारा बिक्सित किया गया mozilla software, mozilla corporation या net scap, communication, corp या फिर IBM तो इस question का right answer है option भी mozilla corporation ने mozilla firefox web browser को डबल अब किया है और अगला कुछन है इस browser को किस operating system के साथ launch किया गया है ios, linux, windows 8 या फिर windows 10 तो इस question का right answer है option d windows 10 operating system के साथ its browser को launch किया गया और कई बार exam में पूछा जाता है its browser किस company द्वारा launch किया गया तो यह microsoft company द्वारा launch किया गया जिसको window 10 में पहली बार introduce किया गया है अगला कुछन है निम्न में क्या instant messaging का उदाहरण नहीं है तो instant messaging का sort form होता है IAM तो सबसे पहला option है WhatsApp, Telegram, Twitter या Facebook Messenger Instant messaging एक ऐसा application होता है जिसमें हम chat कर सकते हैं real time में chat कर सकते हैं एक दूसरे के साथ तो इस ताइके के जो भी applications होते हैं उनको हम बोलते हैं instant messenger Facebook Messenger ये सभी instant messenger के उदाहरण है जबकि Twitter की बात करें तो ये social media networking site है यहाँ पे real time पे chat नहीं की जाती है तो इस वज़े से this question का right answer होगा option C Twitter और अगर यहाँ पे सिर्फ Facebook लिखा होता है तो ये भी instant messaging का उदाहरण नहीं होता और यहाँ पे लिखा है Facebook Messenger क्योंकि इस पे हम real time में एक दूसरे के साथ chat कर सकते हैं तो इस वज़े इस ये instant messaging का उदाहरण है तो अगला question है ORS सुविधा क्या है और ये सभी topics chapter number 7 के news syllabus में सामिल किये गए हैं तो सबसे पहला option है OPD के लिए online registration system exam के लिए online registration system या job के लिए online registration system या फिर business के लिए online registration system तो इस question का right answer है option E OPD के लिए online registration system Indian government ने एक service स्टार्ट किये जिसमें e-hospital की एक सुविधा स्टार्ट किये है और इसमें ORS एक service है जिसमें कहीं से भी किसी भी hospital के लिए online registration कराया जा सकता है इसमें आपको mobile number और आधार card की जरूरत होती और इसके बाद आप online registration किसी भी hospital में कर सकते है और इस service के साथ कई hospital को e-hospital की category में add किया गया है तो अगला question है ORS portal की माध्यम से क्या सुविधाएं मिलती है रक्त की उपलब्ता, lab report, OPD booking या फिर उप्रोक्त सधी तो इस portal की माध्यम से रक्त की उपलब्ता या फिर lab report या OPD की booking करा सकते है तो इस question का right answer होगा option D उप्रोक्त सधी और अगला question है निमलखित में से कौन e-commerce का वर्णन करता है electronic तरीश के से ब्यवसाय करना, कारोबार करना, सामानों की बिक्री या फिर उप्रोक्त सभी और इस question का right answer है option D उप्रोक्त सभी और अगला question है जो की इसी से जुड़ा हुआ है निमलखित में से कौन e-commerce के लिए चार मुख्य प्रकारों में से एक है B to B, B to C या फिर C to B ये भी काफी important question है B to B का मतलब होता है business to business और B to C का मतलब होता है business to customer C to B का मतलब होता है customer to business ये तीनों model e-commerce में इस्तेमाल की जाते है तो इस question का right answer है option D उप्रोक्त सभी तो अगला question है निमलखित में से क्या blog से सम्मंधित नहीं है तो सबसे पहला option है blog एक website है सभी blog website होते हैं सभी website blog होते हैं एक blog मूल रूप से weblog है तो blog को weblog के नाम से भी जानते हैं ये भी question पूछे जा सकता है कि blog को किस और नाम से जानते हैं तो blog को weblog के नाम से भी जानते हैं तो ब्लॉग एक तरीके की online website होते है जहाँ पे कई different अलग-अलग topics पे articles लिखे जाते हैं ये blogs लिखे जाते हैं तो इस question का right answer है सभी websites blogs होते हैं ये option गलत option है जोकि blog से सम्मंधित नहीं है क्योंकि सभी websites blogs नहीं होते हैं जबकि सभी blogs website होते हैं अगला question है उमंग का पूरा नाम क्या है उमंग इंडियन गवर्मेंट के द्वारा launch किया गया एक application एक ऐसा platform है जहाँ पे कई अलग-अलग services को एक साथ combine किया गया है जैसे की EPPF या फिर टैक्स से related जो भी departments है या आधार कार्ड इस ताइके के कई सारे platform को मिला के एक नया platform बनाया गया है जिसमें ये सारी services आपको एक ही platform पे मिलेंगी और इस application का नाम है उमंग और इसका full form क्या होगा जल्दी से आप लोग comment करते रहेगे गर आपको पता है और इस question का right answer है unified mobile application for new as governance तो इस question का right answer है option A ये important question है आप अलग से जरूर no down करेगा और अगलग question है users उमंग आप को कितनी अलग-अलग भासाओं में प्रियोग कर सकते हैं 5, 8, 10 या विर 13 तो इस question का right answer है option D 13 अभी तक उमंग को 13 अलग-अलग भासाओं के लिए compatible बनाया गया है future में और भी भासाओं में add करने का plan है और अगला question है उमंग अप कब launch किया गया था और ये सभी triple C new syllabus में नए topic सामिल किये गया है तो यहाँ पे मैं कुछ questions इन topic पर discuss कर रहा हूँ अगर आपके पास time है तो इन सभी topics के बारे में थोड़ा सा आप अलग से जरूर पढ़िएगा क्योंकि इन से काफी सारे questions भी पूछे जाएंगे पहली बार इन topics को triple C syllabus में सामिल किया गया है तो इस question का right answer है option C number 2017 को उमंग अप को launch किया गया था और अगला question है उमंग अप का प्रियोग किस operating system पर किया जा सकता है तो उमंग अप को किस platform के लिए design या डबलब किया गया है Android, Windows, iOS या फिर उप्रोगत सभी और इस question का right answer है option D उप्रोगत सभी ये Android, Windows और iOS platform के लिए डबलब किया गया है अगला question है digital locker क्या है तो सबसे पहला option है दस्ता वीजों और प्रमार पत्रों की electronic प्रतियों को रखता है अगला option है प्रमार पत्रों के लिए आवेदन कर सकते हैं और next option है bank account को सत्यापित करने के लिए इस्तेमाल करते हैं या फिर उप्रोगत सभी इंडियन गवर्मेंट द्वारा लांच की के digital locker एक बहुत पुरानी सुभिदा है इसमें हम अपने documents को digital form में store करके रख सकते हैं जिनका इस्तेमाल जैसे आप कहीं पे travel कर रहे हैं और आपके पास अपना driving license या RC की copy नहीं है तो उस टाइम पे अगर आपने RC या driving license को digital locker में store करके रखा हैं तो आप वहां से भी digital locker की सहायता से आप अपने document को दिखा सकते हैं तो इस question का right answer है option A दस्ता वेजो और प्रमार पत्रों के electronic प्रतियों को रखता है और अगला question जोकी इसी से सम्बंदित है डिस्टल locker सेवा की सुरुवात कब हुई और इस question का right answer है option B 2015 और अगला question जोकी इसी से related है डिस्टल locker में document रखने के लिए कितना space मिलता है 500MB, 1GB, 5GB या फिर 10GB और इस question का right answer है option B, 1GB free space मिलता है 1GB तक के अपने documents को digital locker में store कर सकते है और अगला question है निम्ण में LinkedIn से सम्बंदित है तो सबसे पहला option है एक social media platform नौकरी चाहने वाले अपने CB पोस्ट कर सकते है company job पोस्ट कर सकते है या फिर उप्रोगत सभी और इस topic को भी CCC News Libbers में सामिल किया गया है जो की chapter number 7 का एक topic है और इस question का right answer है option D उप्रोगत सभी LinkedIn एक service है जो की online social media service है एक platform है जहाँ पे जो job seekers होते हैं वो अपनी CVs पोस्ट कर सकते हैं या जो companies होते हैं वो अपनी company में निकलने वाली jobs की information को upload कर सकते हैं अगला question है LinkedIn किस company का उत्पाद है Google, Yahoo, Microsoft या फिर इन में से कोई नहीं और इस question का right answer है option C Microsoft इसकी एक parental company है तो अगला question है WhatsApp के संस्थापक कौन है आप दिन भर में कई बार WhatsApp को इस्तिमाल करते होंगे साइधी कुछ लोग होंगे जो इस question को कभी search किया होगा या सोचा होगा कि इसके संस्थापक कौन है जैसे कि Facebook के संस्थापक कौन है आप सभी को आई होप पता होगा क्योंकि उस social media पे काफी ज़्यादा active रहते है तो इस question का right answer है option D, A तथा B John, Com, Brain, Acton ये दो ऐसे scientist थे जिन्होंने WhatsApp को double up किया था तो इस question का right answer है option D, A तथा B अगला question है Facebook, Twitter, WhatsApp और Instagram की सुरुवात कब हुई ये एक important question है यहाँ पे मैंने सभी popular platforms को सामिल किया है क्योंकि इस से related questions CCC exam में पूछे जा सकते हैं और यहाँ से एक और question पूछा जा सकता है Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram में सबसे पहले किसकी सुरुवात हुई तो इस question का answer भी आपको इसी से मिल जाएगा और इस question का right answer है option B 2004 में Facebook की सुरुवात हुई थी जबकि 2006 में Twitter लाँच किया गया था और WhatsApp 2009 में लाँच किया गया था ये एक important question है इसका right answer आप जरूर कहीं पर note down करें Hello friends आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ बाल मुकंद मौर रहा है और आप देख रहे हैं ग्या नेक्स पी तो आज के स्टेस्ट में CCC News Labors Chapter No.1 तो कि Digital Financial Tools and Applications है इस पर आधाईथ हम CT, RTGS, IMPS इन सभी topics को मैंने आज के स्टेस्ट में सामिल किया इन सभी पर आधाईथ हम questions discuss करने वाले हैं तो ये काफ़ी important वीडियो है आप इसको last तक जरूर देखेगा इसी तरह में chapter No.7 का पहले ही वीडियो अप्लूड कर चुका हूँ अगर आपने नहीं देखा है तो आपको इस वीडियो के discussion में एक link मिलेगा जासे आप chapter No.7 पे आधारी सभी questions को देख सकते हैं अगर आपने अभी तक हमाई चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe बटन पे click करके subscribe करें साथ में bell icon on करें ताकि जब भी हमारा कोई live class से live test स्टार्ट होता है उसका No.2 के सनाब तक पहुंचता रहे और अगर आप triple C exam के practice करना चाहते हैं तो आप हमारी website www.gyanxp.com पे visit कर सकते हैं तो आई देखते हैं आज का सबसे पहला question और इन सभी questions के right answer अगर आपको पता है तो comment box में comment करके reply कर सकते हैं तो सबसे पहला question है bank द्वारा जारी किये जाने वाले OTP में कितनी संख्याएं होती हैं तो जैसे कि आप online कभी लेंदेन करते हैं आप payment करते हैं तो एक आपके mobile पे OTP भेज़ा जाता है तो उसमें कितनी संख्याएं होती हैं जोड़ोगा question है 4, 5, 6 या फिर 8 इस question का right answer है option C total 6 digit का OTP होता है जो bank द्वारा आपके mobile पे भेज़ा जाता है और अगला question है OTP की समय सीमा क्या होती है means आपके mobile पे भेजा गया OTP कितनी समय के लिए valid होता है 5 minutes, 10 minutes, 30 minutes या फिर कोई सीमा नहीं होती तो इस question का right answer है option B, 10 minutes आपके mobile पे जो OTP आता है वो 10 minutes तक valid रहता है तब तक आप उसका इस्तिमाल कर सकते हैं अपने transactions में अगला question है OTP के जगे ATM PIN का इस्तिमाल किया जा सकता है तो यह बहुत simple सा question है OTP के जगे ATM PIN का इस्तिमाल नहीं किया जा सकता है तो इस question का right answer होगा false अगला question है OTP कहां भेजा जाता है तो सबसे पहला option है पंजिकरत mobile पर पंजिकरत email पर किसी भी mobile पर या फिर A तथा B दोनों पर तो bank द्वारा OTP हमारे registered mobile नंबर पे e-mail ID पर भेजा जाता है तो इस question का right answer होगा option B, A तथा B दोनों पर और अगला question है OTP का इस्तिमाल एक से अधिक lane देन के लिए किया जा सकता है और OTP का full form होता है one time password और इस question का right answer होगा false क्योंकि OTP एक single transaction के लिए generate होता है जिसको हम सिर्फ एक transaction के लिए इस्तेमाल कर सकते है अगला question है कितनी बार गलत OTP डालने पर card को online payment के लिए block कर दिया जाता है तो सबसे पहला option है दो बार, तीन बार, तीन से अधिक बार या फिर card block नहीं होता इस question का right answer है option C 3 से अधिक बार गलत OTP डालने पर आपके card को online payment के लिए block कर दिया जाता है जबकि आप अपने card को offline post machine के द्वारा payment करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं अगला question है OTP को फिर से भेशने के लिए कितनी बार अनुरोध किया जा सकता है कई बार यह होता है कि जब हम OTP generate करते हैं तो bank द्वारा OTP हमारे mobile पे receive नहीं होता है तो हम कितनी बार उसे दुबारा भेशने के लिए request कर सकते हैं तो इस question का right answer है option B 5 times आप request कर सकते हैं दुबारा से OTP भेशने के लिए और अगला question है QR code का phone route क्या है Quick register code, quality register code या Quick response code या फिर इन में से कोई नहीं और इस question का right answer है option C Quick response code, QR code का full form होता है अगला question है QR code को किसने और कब दिखसित किया ये काफी important question है तो इस question का right answer है option C Denso Wave 1994 में इन्होंने डबलब किया था और ये Toyota जो कि Japan की एक automobile company है उसके द्वारा डबलब किया गया था अगला question है QR code में कितने number संग्रहित किये जा सकते हैं 1024, 5028 या 7089 अब इस तरह से जब दी कोई question पूछा जाता है तो यहाँ पर दिखे character लिखा हुआ या फिर number क्योंकि यहाँ पर character और number दोनों की अलग-अलग संख्याएं होती है QR code में तो इस question का right answer है option C 7089 total numbers QR code में store किये जा सकते हैं अगला question है QR code में कितने alphanomeric word संग्रहित किये जा सकते हैं means कितने characters store किये जा सकते हैं जड़ा हुआ question है और इस question का right answer है 4296 आप में से बहुत से लोग होंगे सायद इस question का right answer नहीं जानते होंगे तो इसे जरूर no down करिएगा क्योंकि QR code, OTP ये सारे topic chapter number 8 में नए सामिल किये गए हैं और इन सभी को मैं आज के test में discuss कर रहा हूँ अगला question नहीं UPI का पूर्ण रूप क्या है तो इस question का right answer है option भी unified payments interface UPI का full form होता है अगला question नहीं कभी कभी UPI के द्वारा payment करने पर OTP या ATM PIN की जरूरत पढ़ती है ये काफी important question है UPI के द्वारा जब भी हम payment करते हैं तो किसी भी प्रकार का OTP या ATM PIN की जरूरत नहीं होती है यहाँ पे M PIN का इस्तेमाल किये जाता है तो इस question का right answer होगा false अगला question है UPI किसके द्वारा बिक्सित भुगतान प्रणाली है National Payments Corporation of India या फिर RBI या फिर Indian Payment Gateway या फिर State Bank of India तो UPI NPCI के द्वारा डबल अब किया गया एक payment system है और इसका right answer है National Payments Corporation of India जिसको sort है बोलते हैं NPCI अगला question है UPI सेवा की सुरुवात कब हुई और इस question का right answer है option B 11 अप्रेल 2016 को UPI सेवा की सुरुवात हुई थी और अगला question है A.E.P.S का पूर्ण रूप क्या है ये काफी important question है ये topic C.C. New syllabus chapter no.8 में पहली बार सामिल किया गया है तो A.E.P.S का full form क्या होता है और इस question का right answer है option B आधार enabled payment system ये एक ऐसा payment system होता है जिसमें आप अपना आधार card input करके अपना fingerprint से lane देन कर सकते हैं आप पैसे जमा कर सकते हैं या पैसे bank से निकाल सकते हैं या किसी को आप पैसे भेज भी सकते हैं और अगला question है निम्न में A.E.P.S के द्वारा क्या सुविधा मिलती है तो सबसे पहला option है नगत निकासी, नगत जमा, आधार से आधार fund transfer या उप्रोगत सभी तो I hope अब आप इस question का right answer जरूर दे पाएंगे अलड़ी मैं discuss कर चुका हूँ तो बिल्कुल सही इस question का right answer होगा option D उप्रोगत सभी A.E.P.S के द्वारा ये सभी सुविधाएं मिलती है अगला question है U.S.S.D का phone loop क्या है ये वी एक नया topic है जो की CCC News Labels के chapter number 8 में पहली बार सामिल किया गया है कई बार क्या होता है कि आप अपने mobile में balance चेक करने के लिए कुछ code type करते है तो वहाँ पे U.S.S.D का इस्तेमाल होता है और यही same service payments के लिए भी इस्तेमाल की जा रही है इस समय इंडिया में तो इस question का right answer है option E Unstructured Supplementary Service Data इसका full form होता है आप इसे अलग से जरूर नूट डाउन करें ये काफी important है और अगला question है U.S.S.D क्या है Mobile Service, Mobile Banking Service, Internet Service या फिर आधार सेवा और इस question का right answer है option B Mobile Banking Service अगला question है U.S.S.D आधारित Mobile Banking का उप्योग करने के लिए Mobile Internet Data सुभिदा की आवस्यक्ता नहीं है तो क्या हम U.S.S.D के द्वारा बिना Internet के payment कर सकते हैं और इस question का right answer होगा true क्योंकि U.S.S.D के द्वारा payment करने के लिए Internet की आवस्यक्ता नहीं होती है और अगला question है banking, ग्रहक और यहां पे क्या डायल करेंगे जिसे U.S.S.D सेवा का लाब उठा सकते हैं इन मेंसे कौन सा code डायल करके जो customers होते हैं वो U.S.S.D सेवा का इस्तेमाल कर सकते हैं यह भी काफी important question है और इस question का right answer है option C, Astrick 9 has और इसको आप अपने mobile पे immediate चेक भी कर सकते हैं अगर आपका mobile किसी bank से link है और आपने अपना आधार card वहाँ पे update करा रखता है तो जैसे ही आप इस code को अपने mobile पे dial करेंगे वहाँ पे आपको कई सारे options मिलेंगे जिसमें आप mini statement chip कर सकते हैं balance transfer कर सकते हैं, transactions कर सकते हैं इस तरहीं कई सारे options मिल जाएंगे तो U.S.S.D एक ऐसी सुभिदा होती है जिसमें बिना internet के lane-dane किया जा सकता है और इसको एक basic featured phone में भी इस सुभिदा का इस्तेमाल करके online payment भी किया जा सकता है जिसमें internet की जरूरत नहीं होती है अगला question है U.S.S.D के द्वारा fund transfer की सीमा क्या है? पांच हजार, पचास हजार वार्सिक या फिर बेस हजार प्रति दिन या फिर A तथा B तो इस question का right answer है option D A तथा B अगर आप U.S.S.D सुभिदा के द्वारा payment करना चाहते हैं तो उसके limit होती है एक दिन में पांच जार और प्रति वर्स पचास जार रुपे U.S.S.D के द्वारा payment किया जा सकता है या फिर लेन देन किया जा सकता है अगला question है MMID का मतलब है Mobile Money Identifier बिल्कुल सही question का right answer होगा true MMID का full form होता है Mobile Money Identifier एक code होता है 7 digit का code होता है जो की bank तवारा provide किया जाता है अगर आप किसी से कोई payment receive करना चाहते है तो उसको आप MMID और अपना registered mobile number देके उससे payment receive कर सकते है अगला question है USST के द्वारा लेन देन के लिए क्या आवस्यक है MMID, MPIN, Dial Asterix, 99HAS या फिर उप्रोप्त सभी ये भी एक important question है तो इस question का right answer है option D उप्रोप्त सभी अगर आप USST के द्वारा लेन देन करना चाहते है तो आपको इन सभी की जरूरत पढ़ने वाली है अगला question है credit card में 12 digit और debit card में 16 digit होती है ये भी एक important question है और इस question का right answer होगा false credit card और debit card दोनों में 16 digit होती है अगला question है पहले कई ATM card में 19 अंक मींस डिजिट होते थे लेकिन अब 16 या 16 अंकों का मान की करण कर दिया है ये भी एक important question है तो पहले कुछ ATM cards में 19 digit हुआ करते थे और अभी एक standard बन गया है कि हर एक bank को सभी ATM cards पे 16 digit ही इस्तेमाल कर रहे हैं तो इस question का right answer होगा true पहले 19 digit भी हुआ करते थे अगला कुछने ATM card और debit card में CBB कितने digit का होता है बहुत simple सा question है और इस question का right answer है option ए 3 digit होते हैं जब आप अपना ATM card एक credit card पलड के पीछे देखते हैं जाप एक black color की strip होती है magnetic strip जापे आपके card की सारी information store की जाती ही वहीं पे आपका CBB जोकी 3 digit का होता है लिखा रहता है पहले से वो printed रहता है तो अगला question है CBB का पूर्ण रूप क्या है तो आज का test में मैंने chapter number 8 की सभी maximum topics को काफी detail में cover करने कोशिस किये है अब ही time बहुत कम बचा है इस वज़े से मुझे लगा chapter number 7, 8 और 9 की important questions upload कर दी जाए तो वही मैंने chapter number 7 की videos पहले upload कर चुका हूँ और chapter number 8 के questions आज हम upload कर रहे है और chapter number 9 का next day आपको video मिल जाएगा इनसे आपको triple C exam में काफी help मिलेगी और जिनका exam 3 अगस्त या इसके बाद है उन सभी से मेरी एक छोटी से request है आप हमारा whatsapp number जो की screen पे आपको देख रहा होगा इसको जरूर note down करें और जब आप exam देने जाते हैं अगर आपको कुछ questions याद होते हैं तो please हमें questions जरूर भीज़ेगा ताकि उन questions की basis पे मैं आने वाले दिनों में जो लोग triple C का exam देंगे उन सभी को में help कर पाऊंगा और उन questions के solutions भी आपको same day सामको मिल जाएंगे एक वीडियो के form में जिससे आपको पता चलेगा उन questions के right answer क्या है और काफी ऐसे लोग होंगे जो आगे आने वाले दिनों में triple C का exam देंगे तो उन सभी को उन questions से काफी help मिलेगी तो उमीद करते हैं जो कि आपके card पे पीछे दिया रहता है जो कि तीन डिजिट का code होता है अगला question है नगत निकासी के लिए debit card और credit card का उपयोग कर सकते हैं ये काफी important question है तो credit card और debit card में एक छोटा सा difference होता है पहले मैं इसको discuss कर ले रहा हूँ debit card आपके bank account पे इसू किया जाता है में इस एक prepaid card होता है आपके bank account में जो भी पैसे आपने deposit किये हैं उनको आप debit card के माध्यम से निकाल सकते हैं जबकि credit card एक इसमें जो भी limit होते हैं उस limit का हम online lane देन या कहीं भी post machine के द्वारा payment करने के लिए इस limit का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके लिए हमें कुछ time duration मिलता है जैसे maximum bank द्वारा 50 days का free time period मिलता है अगर आप credit card के द्वारा कोई भी payment कर लेते हैं तो आप वो पैसा 50 तिन के अंदर अंदर गर आप उस bank में deposit कर देते हैं या आपने card में deposit करते हैं आपको किसी भी प्रकार का interest नहीं देना होता है और इसके free period के खतम होने के बाद आपको कुछ charges देने होंगे जो भी bank की guidelines होंगे या rules होंगे उसके इसाब से आपके द्वारा लिए गए या payment कीए गए transactions पे interest charge किया जाता है तो इस question का right answer होगा true हम debit card और credit card दोनों से नगदी निकाल सकते हैं अगला question है post machine के द्वारा payment करने पर CBB की आवस्यक्ता नहीं पड़ती तो इस question का right answer होगा false कई ऐसी machine हैं जहाँ पर हम post machine के द्वारा अगर हम card से payment करते हैं तो वहाँ पर CBB की भी जरूरत पड़ती है और अगला question है जिस bank से credit card ले रहे हैं उस bank का account होना जरूरी है यह भी एक important question है तो जैसे कि मैं पहले ही बता चुका हूँ debit card हमें हमारे bank account पे इसू किया जाता है जबकि credit card जरूरी नहीं होता है कि आप जिस bank से ले रहे हैं वहाँ पे आपका account हो तो इस question का right answer होगा false जरूरी नहीं होता है अगला question है भीम एप दोना किस भुकतान सेवा का उपयोग किया जाता है RTGS, NEFT, MPIN या फिर IMPS तो इस question का right answer है option D IMPS सुबिदा का इस्टेमाल किया जाता है अगला question है भीम एप में प्रति दिन लेन दिन की अधिक्तम सीमा क्या है 1000, 10,000, 15,000 या फिर 20,000 और इस question का right answer है option D 20,000 पर डे भीम एप के दोरा लेन दिन की सीमा होती है और अगला question है नेम लिखित में से किसने भीम एप को डिक्सित किया RBI, SBI, NPCI या फिर IBA तो इस question का right answer है option C NPCI, National Payment Corporation of India ने भीम एप को डबल अप किया अगला question है RTGS का phone रूप क्या है यह बहुत simple सा question है पहले भी triple C exam में पूछा जाता था और अभी भी इसको नए स्लेबस में सामिल किया गया है और इस question का right answer है option B Real Time Raw Settlement और अगला question है RTGS द्वारा payment transfer की समय सीमा क्या है कार दिवस पर सुबा 8 से साम 4.5 बजी तक या कार दिवस पर सुबा 8 बजी से साम 5 बजी तक या फिर कार दिवस पर सुबा 8 बजी से साम 6 बजी तक तो इस question का right answer है option C कार दिवस पर सुबा 8 बजी से साम 6 बजी तक और ये पहले समय सीमा थी 8 बजी से साम 4.5 बजी तक जिसको बढ़ाके 8 बजी से साम 6 बजी तक कर दिया गया है अगला question ने RTGS त्वारा भुपतान की नियूनतम सीमा क्या है एक लाख, दो लाख, पाँच लाख या कोई सीमा नहीं तो अगर आप RTGS के द्वारा पेमेंट करना चाहते हैं तो क्या उसकी कोई नियूनतम सीमा होती है अगर होती है तो वो क्या नियूनतम सीमा है तो इस question का right answer है option B दो लाख से कम की amount को RTGS के द्वारा नहीं भेजा जा सकता और अगला question ने UTR number किया है, ये काफी important है कई बार क्या होता है कि जब आप किसी को RTGS करते हैं, RTGS के आधिम से payment करते हैं, तो आप उसको UTR number देते हैं, ताकि वो पता कर ले कि उसके account में वो पैसा deposit हुआ है या नहीं इससे आप उसके transaction को track कर सकते हैं, तो यहाँ पे मैंने UTR से सम्भनी सारे topics को सामिल कर लिए इस question में बिसिकली एक question आपको बताना था इसमें क्या-क्या चीजे होते हैं, तो सबसे पहला option है, unit transaction reference इसका full form होता है UTR का, और UTR number total 22 character का होता है, या 22 number का एक code होता है, और RTGS में lane देन की business पहचान के लिए इसका उपयोग किया जाता है तो इस question का right answer होगा है, तो सबसे पहला option है, Indian financial system code, यह बिल्कुल सही option है, इसका full form होता है और अगला option है, यह 11 अंको का code है, तो IFC code में total 11 digits होते हैं, और इसी तरह next option है पहले जो 4 characters होते हैं, वो bank का प्रतने धित्त करते हैं, यह किस bank का IFC code है और उसके बाद अंतिम 6 digits होते हैं, वो यह दिखाते हैं, यह सो करते हैं, कि यह किस bank का IFC number है तो I hope समझ में आ गया होगा, इन सभी topics को अच्छे से कहीं पर जरूर no down करें, जैसे कि IFC का full form होता है Indian financial system code, और यह total 11 digits का code होता है, जिसमें सुरुवात के 4 अंक जिसमें character इस्तिमाल की जाते हैं यह bank का प्रतनिधित्त करते हैं जिससे पता चलता है यह code किस bank का IFC code है और अंतिम 6 digits यह सो करते हैं कि इस bank की यह किस branch का IFC code है तो इस question का right answer है option D उप्रोक्त सभी अगला कुछन है क्या NEFT की उप्योग से विदेश में भुक्तान किया जा सकता है तो इस question का right answer होगा false यह internal payment system होता है जिसको within India ही इस system का इस्तेमाल करके payment किया जा सकता है अगला question है IMPS क्या है तो जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूँ मैंने यहाँ पे chapter number 8 जो की triple C news labels में कुछ नए topic सामिल किये गए सभी topics पे based हमें आज यहाँ पे question discuss किये तो उमीद करते हैं काफी कुछ नया सेखने को मिला होगा और कुछ important points भी मैंने यहाँ पे रखे उन्हें जरूर नो down करीगा 100% इन सभी से questions जरूर पूछे जाएंगे क्योंकि यह सभी नए topics हैं तो इस question का सबसे पहला option है immediate payment service इसका full form होता है IMPS का और अगला है भुकतान करने के लिए कोई समय सीमा नहीं किसी भी time 24 hour आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे कि आप B map के द्वारा किसी को payment करते हैं तो वहाँ पे IMPS payment method इस्तिमाल होता है इस वहे से आप 24 hour किसी भी time किसी दूसरी को पैसे भेज या receive कर सकते हैं अगला option है एक बार में अधिक्तम 2 लाग तक भुकतान कर सकते हैं इसकी अधिक्तम सीमा होती है एक बार में आप अधिक्तम 2 लाग तक IMPS के द्वारा किसी को भेज या receive कर सकते हैं तो इस question का right answer है option D उप्रोगत सभी और अगला question है IMPS सेवा की सुरुवात कब हुई ये भी एक important question है तो इस question का right answer है option B 22 November 2010 को इस सेवा की सुरुवात हुई और अगला question है IMPS त्वारा भुकतान करने के लिए किसका अपयोग किया जा सकता है MMID and Mobile Number Account Number and IFC Code या फिर आधार नंबर या फिर उप्रोगत सभी ये भी काफी important question है तो अगर हम IMPS के द्वारा किसी को payment करना चाहते है तो उसके लिए इन में से कोई एक option हमें चाहिए होगा means MMID and Mobile Number चाहिए उसके द्वारा हम payment कर सकते है या फिर account number और उसका IFC Code होना चाहिए या फिर आधार नंबर से भी IMPS के द्वारा भुपतान किया जा सकता है तो इस question का right answer है option D उप्रोगत सरी अगला question है IMPS का लाव उठाने के लिए ग्रहक के पास bank खाता होना जरूरी है ये एक important question है और इस question का right answer होगा false bank खाता होना जरूरी नहीं होता है अगला question है IMPS पर stop payment की सुविधा उपलब्द है means अगर आप IMPS के द्वारा किसी को payment कर देते हैं और उसके बाद उस payment को क्या रूका जा सकता है तो इस question का right answer होगा false IMPS द्वारा payment करने के बाद उस payment को रूका नहीं जा सकता है हेलो friends आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ बाल मुकुन मौर्या और आप देख रहे हैं ग्यानेक्स पी तो आज के इस online test में chapter number 9 future skills and cyber security related question discuss करेंगे और साथ में इस chapter के कुछ important topics को हम brief में discuss करने वाले हैं यह पहली बार एक नया topic add किया गया इसमें कई सारे interesting topics भी हैं तो बीच बीच हम उन सभी topics को discuss भी करेंगे और कुछ important questions भी discuss करेंगे तो कल से अगस्त में होने वाला triple C exam स्टार्ट हो रहा है आप में से बहुत से ऐसे लोग होंगे जिनका कल exam होगा तो उन सभी को मेहित अब से धेर साही सुप कामना है all the best आप अपने exam के बाद comment करके जरूर बताइगा आपका paper कैसा हुआ और अगर आपके पास कुछ exam के question होते हैं आप no down करके हमें WhatsApp पे उनके snap sort भेज सकते हैं आप चाहें तो हमारा WhatsApp नमबर no down कर सकते हैं जो कि आपको वीडियो पे कहीं न कहीं दिख जाएगा ओके तो आई दिखते हैं आज का सबसे पहला question और अगर आप practice करना चाहते हैं आप हमारी website से regular basis पे practice करते रहें यहां भी काफी important question आपको मिल जाएंगे तो सबसे पहला question है future skill portal किसके द्वारा launch किया गया विप्रो, HCL, Nescom या फिर Nylid तो सबसे पहले बात कर लेते हैं future skill portal क्या है कैसा online portal है जहाँ पे कई नई-नई technologies को सामिल किया गया और यहां पे लोगों की skill development के लिए काम किया जाएगा और यहां पे online training प्रोवाइट की जाएगी जो की नई technologies पे होगी जैसे की IoT, Big Data, Cloud Computing, Virtual Reality, AI, Social Mobile, Block Channing Technology, 3D Printing, Robotics इन सभी technologies को future skill portal में सामिल किया गया है और इस question का right answer है option C, Nescom एक company है या organization है जिसने future skill portal को launch किया है यहां पे कई अलग-अलग researchers या फिर trainees या फिर students या employees सभी इस portal के माध्यम से जुड़के इन सभी नई-नई technologies पे development का काम कर सकते हैं या फिर इनको सीखने के लिए इस portal का इस्तेमाल कर सकते हैं तो अब हम आईए देख लेते हैं Nescom का full form क्या होता है क्योंकि इसको भी एक्जाम में पूछा जा सकता है तो इसका full form होता है National Association of Software and Services Companies तो खास्त और पे इस portal पे IT departments related जितने भी research topics हैं उन सबी को सामिल किया गया है जिसको मैं पहले ही discuss कर चुका हूँ तो इसका full form मैंने आप यह note down किया आप चाहे तो अलग सी note down कर सकते हैं ओके अगला question है future skill portal की सुरुवात कब होई यह भी एक important question है तो बीच पीच जितने भी नए नए topics आएंगे उन सबी को हम थोड़ा सा brief में discuss करेंगे और इस question का right answer है option B 19 February 2018 को इस portal की सुरुवात की गई अगला question है पहली मानिता प्राप्त IoT device का नाम क्या है तो सबसे पहला option है smart watch, ATM, radio and video games और IOT का full form होता है internet of things तो अब हम बात कर लेते IOT क्या होता है IOT एक नई technology है यहाँ पे इस technology में क्या होता है कि जितने भी devices होते हैं उन सबी को internet या network की माधिम से connect करके remotely कहीं से भी operate किया जा सकता है इसका एक simple सा उधारन मैं आपको बदाता हूँ यह काता है smart bulk जिसको आप market से purchase कर सकते हैं उसको आप लगाने के बाद अपने mobile से या wifi से connect कर सकते हैं उसके बाद आप remotely किसी भी location से उस bulk को आप on या off कर सकते हैं या उसकी brightness बढ़ा सकते हैं या उसमें color contrast को भी change कर सकते हैं तो कई सारे features होते हैं ति यह IoT का example है इसी तहीं के से बहुत सारे devices आलरडी market में launch कर दिये गए हैं जैसे कुछ air conditions आते हैं जिनको आप कहीं से भी on off कर सकते हैं उनके temperature को control कर सकते हैं इस तहीं के कि जो चीजे होती ही हुआती है IoT के अंदर और यह ऐसी devices होते हैं जिनको network के माध्यम से connect किया जाता है और remotely कहीं से भी operate किया जा सकता है तो इस question का right answer है option B सबसे पहला मानिता प्राप IoT device है ATM machine और अगला question है Internet of Things सब्द का अभिस्कार किस ने किया और इस question का right answer है के बिन, एस्टोन ने Internet of Things सब्द का अभिस्कार किया था अगला question है IoT प्राणाली में मुख्य भाग है सबसे पहला option है sensor, network connectivity, data, भंडारण, अनुप्रियोब या फिर उप्रोक्त सभी तो इस question का right answer है option D उप्रोक्त सभी क्योंकि IoT devices में sensors होते हैं sense करने के लिए network connectivity क्योंकि सभी IoT device network के साथ connect किया जाते है तकि उनको remote location से control किया जा सके और इसमें कुछ data भंडारण applications का भी इस्तेमाल किया जाता है तकि IoT device के द्वारा generate किया गया data उनमें store किया जा सके और इसको बाद में analyze करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है तो अगला कुछ ने IoT में किन जोखिमों और चुनोतियों पर बिचार किया जाना चाहिए तो सबसे पहला option ने privacy and security energy consumption network congestion या फिर उप्रोक्त सभी तो अगर हम IoT की बात करें तो यहाँ पर जितने भी devices होते हैं वो 24 hour network से connect रहते हैं तो यहाँ पर security या privacy की भी problem हो सकती है तो इस पर काम करने की ज़रूरत है यहाँ पर यह जोखिम है इस पर बिचार करना चाहिए अगला point है energy consumption अगर हम अपने devices को 24 hour on करके रखेंगे ताकि वो network से connect रहें तो यहाँ पर energy consumption भी ज़्यादा होगा और अगला point है network congestion अगर बहुत साई devices network के साथ connect हो जाएंगे और वो सभी data भीजना शुरू करेंगे network पर तो वहाँ पर network congestion बढ़ जाएगा traffic काफी ज़्यादा है भी होगा जिससे network में data transmission की जो speed होगी बहुत कम हो जाएगे तो इन points पे काम करने के जरूरत है तो इस question का right answer है option do you prog तो सभी अगला question है निमन में से क्या big data से संबंदित है अब यहाँ पे word यूज हो रहा है big data जिसको हम अभी पे discuss करेंगे तो सबसे पहला option है structured data only या unstructured data only या structured and unstructured data या फिर इन में से कोई नहीं तो big data simple से एक data होता है जो की काफी heavy amount में होता है जो की peta bytes इस ताहिके से होता है heavy amount में data को हम बोलते है big data जिसकी processing काफी complex होती है और इस ताहिके के data को process करने के लिए main frame या super computers की जरूरत होती है एक simple example आपको बताते हैं जो weather forecasting होती ही वहाँ पे बहुत सारे records collect की जाते हैं वो काफी heavy amount और data होता है तो इस ताहिके के data को बोलते हैं big data और एक और दूसरा example लेते हैं जैसे कि आप facebook का इस्तिमाल करते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे लोग facebook platform से जुड़े हुए हैं यहाँ पे बहुत सारे लोग हमेशा कुछ न कुछ पोस्ट करते रहते हैं या किसी को like करते हैं या share करते तो इस तरीके की सारी चीजों के records रखता है facebook तो इसके द्वारा जो जनरेट होने माला data होता है उसको हम बोलते है big data तो simply यहाँ पे इस question का right answer है structured and unstructured data जो की big data से संबंदित होता है means big data में structured और unstructured दोनों तरीके के data सामिल होते हैं तो option C इस question का right answer है अगला question है निम्न में से कौन सा बला data धाचा means framework Google द्वारा बेक्सित किया गया तो big data framework Google द्वारा कौन सा ऐसा framework है जिसको double up किया गया सबसे पहला option है map producer, hadoop, hype या फिर इन में से कोई नहीं तो जैसा कि आप सभी को पता होगा Google एक search engine है जो की indexing करता है अलग-अलग web pages के, websites की और भी बहुत सारे records होते है जिसको अपने database में store करता है तो Google ने big data structure या framework डिजाइन किया उसका नाम किया उससे जुड़ा होगा question है और इस question का right answer है option है map producer नाम का एक indexing big data framework डिजाइन किया है जो की अपने web pages को index करने के लिए स्थेमाल करता है अगला question है cloud computing के बारे में निमलकित में से कौन सा सही है तो सबसे पहला option है या हमेशा इस्थानी computing की तुलना में कम खर्चिला और अधिक सुरच्चित है अगला option है जब तक आपके पास internet connection है आप दुनिया के किसी भी computer से अपने data तक पहुँच सकते हैं और अगला option है केवल कुछी छोटी कमपनिया निवेस कर रहे हैं जिससे या एक जोखिम भरा बन गया है और last option है उप्रोक्त सभी तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं cloud computing क्या होता है cloud computing में क्या होता है कुछ servers होते हैं जो remote locations पे होते हैं आप उस software को अपने system पे इस्टेमाल नहीं कर पाते हैं इसका एक simple solution होता है cloud computing हम क्या करते हैं cloud पे space खरीते हैं और वहाँ पे हम अपने applications को install कर सकते हैं वहाँ पे हम कोई operating system purchase कर सकते हैं या rent पे ले सकते हैं वहाँ पे हम अपने सारे applications को install करके अपने computer के द्वारा internet से connect होके उन सबी applications को इस्तेमाल कर सकते हैं उसी तरह जिस तरह से हम अपने laptop पे install करके कर सकते हैं और इसका एक benefit होता है आप किसी भी computer से कहीं से भी इस application को access कर सकते हैं अगर आपने कोई cloud पे space purchase करके रखा है और वहाँ पे कुछ application को install किया है तो आप उसको remotely किसी भी location से access कर सकते हैं सिर्फ आपको एक normal computer की जरुवत होगी जिसमें कुछ MBRAM और कुछ एक simple operating system चाहिए और वो internet से connect होना चाहिए इसके बाद आप उस cloud से connect होके अपने सारे applications का इस्तिमाल करके अपना आप काम कर सकते हो इसका एक simple example है Google Drive हो सकता है आप में से बहुत से लोग होंगो जो Google Drive का इस्तिमाल करते होंगे जो अपना document Google Drive पे upload करके रखते हैं जिसको remotely हम कहीं से भी access कर सकते हैं तो यह होता है cloud computing technology और इस question का right answer है option B जब तक आपके पास internet connection है आप दुनिया के किसी भी computer से अपने data तक पहुँच सकते हैं तो इस question का right answer होगा option B अगला कुछने cloud computing system के दो मुखे भाग या खंड क्या है तो सबसे पहला option है terminal और notes, front end, back end, network और server इन में से कोई नहीं तो इस question का right answer है option B front end and back end दो यहाँ पे होते हैं front end वो end होता है जिससे हम अपने system का इस्तिमाल करते हैं और back end वो होता है जहाँ पे हमारे application से या software install की जाते हैं remote location पे या clouds पे अगला कुछन है cloud computing क्या है तो इस question का right answer है option B computing का एक model जिसमें आपका computer terminal के रूप में कारी करता है और server का एक network आपके लिए processing power और storage को संभालता है तो जैसा कि मैं पहले explain कर चुका हूँ I hope समझ में आ चुका हूँगा कि cloud computing क्या है तो अगला कुछन है प्रद्योगी की उपयोग करता हूँ को ऐसा महसूस कराती है जैसे वे वास्तों में एक आभासी वातावरण में हैं तो सबसे पहला option है IR, RA, ARX या फिर VR तो triple C news labels chapter number 9 में एक नया topic एड़ किया गया है virtual reality तो इस question का right answer है option D, VR, virtual reality और अगला कुछन है एक display device है जिसे सिर्पर helmet के एक हिस्से के रूप में पहना जाता है जिसमें एक छोटा display optic होता है तो सबसे पहला option है HD, MD, SMD या फिर ARD और ये topic जुड़ा हुए है virtual reality से जो कि chapter number 9 में एक नया topic एड़ किया गया है तो virtual reality एक नया topic है, एक नई technology है और इसको खास तोर पे अभी तक सिर्फ games की दुनिया में इस्तेमाल किया जाता था जिसमें हम कुछ helmets वगर इस्तेमाल करके और ये लगता था कि हम game के अंदर उसी तरीके से behave कर रहे है जिस तरीके से वहाँ पे दिखने वाले object भी हैब करते हैं तो इस question का right answer है option C, H, M, D और इसका full form भी मैंने आपे note down कर दिया है क्योंकि ये काफी important है, पूछा जा सकता है तो आप चाहिए तिसे अलग से note down कर सकते है head mounted display इसका full form होता है अगला question है निमलकित में से कौन एक antivirus program है Norden, Avira, Quick Hill या फिर उप्रोक्त सभी बहुत simple सा question है और इस question का right answer होगा option D, उप्रोक्त सभी, ये सभी antivirus की उदाहरन हैं या programs है अगला question है internet पर उप्योग करता, गत्विधी पर नजर रखता है और उस जानकारी को किसी और को संचारित या send करता रहता है तो सबसे पहला option है malware, spyware, adware या फिर इन में से कोई नहीं और ये भी काफी simple सा और popular question है पहले भी कई बार इस तेगी questions triple C exam में पूछे जाते थे तो इस question का right answer है option B, spyware, इस question का right answer होगा spyware एक application होता है जो आपके system laptop, mobile में कहीं भी आके store हो जाता है और इसके बाद आपकी कुछ secret जानकारियां किसी और के पास भेजता रहता है अगला question है एक license उप्यूग करता को copyright सामगरी का उप्यूग करने की अनुमती देता है तो बिल्कुल से इस question का right answer होगा true अगला question है या एक program या hardware device है जो internet connection के माध्यम से आने वाली सूचनाओ को किसी network या computer system में filter करता है ये काफी important question है तो सबसे पहला option है antivirus, cookies, fireball या फिर cyber safety और इस question का right answer है option B, fireball जो कि software या hardware दोनों form में हो सकता है इसी वज़े से यहाँ पे लिखाए एक program या hardware device है और fireball का basically काम होता है हमारे system से आने या जाने वाले data को ये monitor करता है अगला question है निमलकित में से कौन digital प्रमाड़ पत्र मानक है तो digital प्रमाड़ पत्र होते हैं जैसे कि आपका जो triple C का certificate होगा जिसको आप online download करेंगे वो भी एक digital प्रमाड़ पत्र होगा certificate होगा तिन में से कौन सा standard follow किया जाता है तो इस question का right answer है option B X.509 इस standard को digital प्रमाड़ पत्र सार्टिफिकेट में follow किया जाता है अगला question है firewall का मुख्य काम है monitoring, deleting, copying या फिर moving ति यह बहुत simple से question है I hope आप सभी को इस question का right answer पता होगा और इस question का right answer है आप से निए monitoring firewall का काम होता है हमाई system में आने या जाने वाले data की monitoring करना अगला को इसने proxy server का प्रियोग किस लिए किया जाता है तो सबसे पहला option है आना दिकरत उपयोग करताओं के खिलाब सुर्चा प्रदान करने के लिए अगला option है web page के client request process करने के लिए और अगला option है TCP IP देने के लिए या फिर database access करने के लिए तो proxy server एक virtual server होता है जब हम अपने network को सुरचित बनाना चाते है ताकि हमारे main actual server को कोई hack ना कर पाए तो हम proxy server का इस्तेमाल करते है ताकि जो हमारा data है वो proxy server के रास्ते से root होके जाएगा तो जो hacker होगा उसको सबसे पहले proxy server मिलेगा उसको लगेगा ये data यहां से आ रहा है तो वो उसे hack करने की कोशिस करेगा और इस तरह से हमारा actual server सेफ रहेगा तो यहां पर इस question का right answer है option ए आनधिकरित उपयोग करता के खिलाब सुरच्छा प्रदान करने के लिए proxy server का इस्तेमाल किया जाता है अगला कुशने key logger क्या है ये काफी important topic है तो सबसे पहले option है firm bear, antivirus, spy bear या फिर उप्रोक्त सभी और इस question का right answer है option C, spyware, key logger, software या hardware दोनों form में हो सकता है तो कई बार आप new channels में देखते होंगे ATM machine को लोग इसी तरह से हैट करते है उसी तरह same एक keyboard design करते है उसको ATM के actual keyboard की उपर लगा देते है और इसके बाद क्या होता है कि जब customer वहाँ पे pin press करता है या numbers type करता है या कोई भी information वहाँ पे type करता है तो उपर जो एक अलग से लगाया गया keyboard होता है उन सभी की informations को collect करता रहता है तो इस तरह के से जो key logger होता है वो काम करता है इसी तरह आपके CPU के पीछे कोई device लगा दी जाते है जब आपने keyboard का इस्तेमाल करते हैं कोई भी password टाइप करते हैं तो वह password वहाँ पे store हो जाता है तो यह होता है key logger जो कि एक spyware है लोग की जानकारियां चुराने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है तो इस question का right answer है option C spyware अगला question ने fireball का इस्तेमाल किस से बचने के लिए किया जाता है तो सबसे पहला option है data चले थमले आग का हमला या virus के हमले या फिर आनधिकरत पहुँच तो इस question का right answer है option D आनधिकरत पहुँच या आनधिकरत पहुँच या आनधिकरत एक्सेस से रोगता है तो अगला question है data और password की सुरच्छा करता है यह काफी important question है तो कल से triple C का exam start हो रहा है आप में से बहुत से लोग होंगे जिनका कल exam होगा तो उन सभी को made up से all the best और उमीद करते हैं आप लोग अपने exam के कुछ questions हमें whatsapp पे जरू send करेंगे उन questions को same day मैं discuss करूंगा same day सामको same time पे आपको इन questions के solutions में मिल जाएंगे और इससे पता चलेगा paper का pattern क्या है किस तरह के questions पूछे जा रहे हैं ताकि आने वाले दिनों में जो लोग triple C के exam देने जा रहे हैं उन सभी को में help कर पाऊंगे और इस question का right answer है option यह encryption एक method होता है चापे data को कुछ दूसरे code में convert कर दिया जाता है ताकि जो actual data है वो उस form में ना दिखे ताकि अगर data हमारा hacker द्वारा hack कर लिया जाता है तो उसे वो actual data ना मिल पाए इस तरह से हम अपने data या password को सुरच्छित कर सकते हैं encryption method के द्वारा और अगला question है computer virus program आम तोर पर कहां छिपा होता है तो सबसे पहला option है operating system, application program या disk driver या फिर A तथा B तो computer virus application programs के अंदर भी हो सकते हैं operating system के अंदर भी हो सकते हैं तो इस question का right answer होगा option D A तथा B इस question का right answer है अगला question है email को सुरच्छा प्रदान करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला protocol कौन सा है SNMP या POP या PGP या फिर STTP और इस question का right answer है option C, PGP जिसको बोलते हैं pretty good privacy और इसका full form भी कई बार पहले triple C exam में पूछा जा चुका है और अगला question है WPS का पूण रूप क्या है Wi-Fi Protected System या Wi-Fi Protected Setup या फिर Wi-Fi Protocol Setup या फिर Wireless Protected Setup और इस question का right answer है option B, Wi-Fi Protected Setup इस question का right answer है अगला question है mobile phone को प्रभावित करने के लिए SMS, Bluetooth, Wireless, माध्यम, USB और infrared जैसे network और technology के माध्यम से प्रचारित होता है तो सबसे पहला option है WAMS, Antivirus, Malware या फिर Multimedia Files तो यह कुछ नए topics हैं हो सकता है इस तरही के questions आपको समझ में ना रहे हो क्योंकि CCC News Labus के chapter number 9 में कुछ ऐसे topics ही रखे गए हैं थोड़े से complex हैं जिनको पहले से अगर आपने नहीं पढ़ा तो इस तरही के questions के right answer आप जल्दी नहीं दे पाएंगे क्योंकि कुछ एप गुपत रूप से आपके memory card या contact data तक पहुँच सकते हैं और यह question जुड़ा हुआ है mobile security से तो जैसे आप play store से कुई app download करते हैं तो install करने के बाद कुछ permissions आप मांगते हैं इस तरह से कुछ ऐसे apps होते हैं जो कि आपके memory या फिर contact details को access कर सकते हैं और उसे किसी दूसरे के पास भी भेज सकते हैं तो इस question का right answer होगा true अगला question है आपके mobile phone पर SMS भेज कर आपके phone से पैसे काड़ सकते हैं ये काफी interesting question है और इस question का सबसे पहला option है I am trojans, backdoor trojans, SMS trojan या फिर ransom trojan तो इस question का right answer है option C SMS trojan एक तरीके का virus होता है जो आपके mobile पर SMS के द्वारा आपके mobile account से कुछ पैसे deduct कर सकता है तो सबसे पहला question है browser कारिक्रमों से बेप संसाधनों को access किया जाता है और इन सभी questions के right answer आप चाहें तो comment box में comment कर सकते हैं इसको आप एक test के तरीके से लीजे और last में total score क्या मिला है कितने answers correct हुए हैं वो comment करके जरूर बताईएगा तो इस question का right answer है true web browser का use के जाता है बेप संसाधनों को access करने के लिए अगला question है TCP protocol की जगा UDP protocol का प्रियोग किया जा सकता है तो TCP एक protocol होता है जिसका full form होता है transmission control protocol और UDP का full form होता है user datagram protocol दोनों में एक simple सा difference होता है TCP connection oriented protocol है जबकि UDP के बात करें तो connection less protocol है तो TCP के जगे UDP का इस्तेमाल किया जा सकता है तो इस question का right answer है true अगला question है file का नाम बदलने के लिए run command का उप्यूग करते हैं और ये question जुड़ा हुआ है MS-DOS से और इस question का right answer है true अगला question है BZA को monochrome monitor भी कहते हैं और इस question का right answer है true बिल्कुल सही monochrome monitor या जो monitor होता है या display unit जो होता है उसको हम monochrome monitor के नाम से जानते हैं जोकि CRT monitor होता है उसको भी हम monochrome monitor के नाम से चानते हैं अगला question है किसी भी text को select करने पर एक वाक्या पूरा data select हो जाता है तो आहे हो इस question का right answer आप जरूर दे पाएंगे बहुत simple तर question है इस question का right answer होगा false तो अगला question है dotmatics printer में सिरा और प्रस्ट के बीच carbon ribbon का प्रियोग होता है तो dotmatics printer एक impact printer होता है यहाँ पे head और प्रस्ट के बीच में एक ribbon होता है carbon का ribbon जिसको printing के लिए इस्तेमाल किया जाता है तो इस question का right answer होगा true अगला question है ग्यान xp.at.gmail.com एक सही email id है यह काफी popular question है I hope आप सभी को इस question का right answer पता होगा और यह accept पस exam में पूछा जाता है तो यहाँ पे email id मैंने अपना email id दे रखा है और इस तरह से यहाँ पे कोई भी email id दे दिया जाता है और यहाँ पे कुछ dot dot is तहीं के से कुछ changes की जाते हैं उसके बाद पूछा जाता है कि इन में से सही email id क्या है या कुछ दिया गया email id correct है या नहीं तो इस question का right answer होगा false क्योंकि यहाँ पे continuous दो बार dot का इस्तिमाल किया गया है अगर email में कहीं भी एक से जादा dot इस्तिमाल होता है एक साथ तो वो email id correct email id नहीं होगा अगला question है MS Word में default page orientation landscape होता है और अगला question है MS Word में default page orientation landscape होता है और इस question के right answer होगा false क्योंकि MS Word में default page orientation होता है portrait और जबकि अगर हम power point की बात करें तो वहाँ पे page orientation जो default होता है होता है land landscape अगला question है MS PowerPoint में default page orientation land landscape होता है तो I hope अब आप इस question का right answer जरू दे पाएंगे बिल्कुल सही इस question का right answer होगा true क्योंकि MS PowerPoint में default page orientation land landscape होता है अगला question है task bar को screen पर एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर ले जा सकते हैं तो Windows operating system में सबसे नीचे की जो पट्टी होती उसको मोलते है task bar और आप इसे drag करके किसी दूसरे अस्थान पर left right या top पर ले जा सकते हैं तो इस question का right answer होगा true अगला question है MS Word में image को एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर ले जाने पर cursor do arrows में दिखता है तो अगर आप MS Word या PowerPoint में कोई image insert करते हैं तो आपने देखा होगा है वहाँ पर total eight dots दिखते हैं और यहाँ पर जब हम किसी image को drag करते हैं तो उस case में क्या होता है कि वहाँ पर four directions में चारो direction में एक एक arrow दिखता है कि आप किस direction में उसे move करना चाहते हैं तो इस question का right answer होगा false क्योंकि यहाँ पर दिया हुआ है दो arrow दिखते हैं अगला question है जब computer को on किया जाता है तो data secondary memory में load होता है तो इस question का right answer होगा false क्योंकि जब हमारा system boot करता है उस time पे secondary memory से data primary memory में load होता है अगला question है ms word में गलती से लिखे text को cut करके दोबारा वापस लाने के लिए control प्लस y का उप्योग किया जाता है और इस question का right answer होगा false क्योंकि यहाँ पे control प्लस z का उप्योग करते हैं जबकि control प्लस y redo की shortcut की होती है अगला question है bus topology में मुख्य केबल खराब हो जाने पर networking संचालन बंद हो जाता है तो इस question का right answer है true बेलकुल सही bus topology में मुख्य केबल के खराब होने पे पूरा का पूरा network काम करना बंद कर देता है अगला question है full flex में संचार एक दिसा में होता है full duplex, half duplex ये सब हम पहले भी कई बार explain कर चुके है तो इस question का right answer होगा false क्योंकि full duplex में दोनों तरफ एक साथ संचार किया जा सकता है अगला question है powerpoint में text, video तथा audio जोड़ा जा सकता है और इस question का right answer होगा true ये सब हम अपनी powerpoint slide में add कर सकते हैं और अगला question है network को जोडने के लिए NIC card का प्रियोग होता है तो इस question का right answer होगा false क्योंकि system को ये PC को network से जोडने के लिए NIC card का इस्तेमाल किया जाता है और यहाँ पे लिखावाए network को जोडने के लिए NIC card का प्रियोग किया जाता है तो इस question का right answer होगा false यहाँ पे हम bridge या फिर gateway का इस्तेमाल करते हैं अगला question है LCD monitor की तुलना में CRT monitor अधिक उर्जा का प्रियोग करता है तो I hope यह काफी simple से question है आप सभी को पता होगा इस question का right answer और इस question का right answer होगा true CRT monitor electricity ज्यादा यूज करता है अगला question है character size को points में मापा जाता है तो बिल्कुल से इस question का right answer है true अगला question है MS Excel में AZ777 Excel नंबर है और इस question का right answer होगा true next question host name को IP address से map करने की प्रक्रिया को address resolution कहा जाता है और यह एक important question है इस तरह के जो important questions है आप उसे अलग से जरू note डाउन करें क्योंकि ऐसे questions कई बाए double C exam में repeat होते रहते हैं तो इस question का right answer होगा true बिल्कुल सही अगला question है MS Excel में इस function का प्रियोग सिर्फ number पर किया जा सकता है text पर नहीं तो Excel की videos में मैंने इस तरह के कि सभी functions explain किये हैं if कैसे काम करता है वो मैंने practically बता है तो अगर आपने Excel की videos देखे होगे तो आप इस question का right answer जरू दे पाएंगे और इस question का right answer होगा false क्योंकि हाँ पर इस function को हम text या number दोनों पर apply कर सकते हैं अगला question है MS Excel में int और trunk कुछ पहलो पर समान कारे करते हैं बिल्कुल सही इस question का right answer होगा true intake function होता है जो कि किसी fractional value जैसे के लिखा हुआ है 123.9 या something कुछ ऐसे लिखा हुआ है 56.123.56 यहां पर लिखा हुआ है तो अगर हम इसे integer function के अंदर input करेंगे तो इसका result आएगा 123 और इसी तरह trunk function apply करते हैं तो trunk function क्या करता है आपको कितनी digit के numbers को दिखाना है तो उसमें हम trunk function का इस्तेमाल करते हैं तो कुछ पहलो में क्या होता है int और trunk दोनों समान तरह से कारे करते हैं हर cases में int और trunk समान कार दे नहीं करते हैं या फिर इनसे मिलने वाला result समान नहीं होता है तो यहाँ पर लिखावा है कुछ पहलो पर समान कारी करते हैं इस वोज़े से question का right answer होगा true अगला question है boolean operator का प्योग आम तोर पर संकीन और व्यापक खोश के लिए किया जाता है तो boolean operator होते हैं जैसे कि and or not इस तरह किसे कई अलग अलग operators को हम संकीन या complex search के लिए इस्थेमाल करते हैं तो इस question का right answer होगा true उक्या अगला question है printer header को margin area में print करता है बिल्कुल सही इस question का भी right answer true होगा जो header area या footer area होता है उसको printer margin area में print करता है अगला question है RAM को read and write memory और ROM को read only memory कहा जाता है तो इस question का right answer होगा false क्योंकि RAM होता है random access memory जबकि यहां लिखा हुआ है read and write memory जिसकी वज़े से question का right answer होगा false अगला question है यदि आप चाहते हैं तो आप mail सूची से आसानी से subscribe या unsubscribe कर सकते हैं यह काफी important question है तो कई बार आप देखते हैं अपने mailbox में कई अलग-अलग advertisement companies के mails आपके पास आते रहते हैं या कहीं पर किसी site पर जाके आप अपने आपको register करते हैं तो वो होता है subscription तो अगर आप यहां पर subscribe करते हैं तो आपको वहां पर उस website से आपको कई सारी mails आती रहते हैं इस थान पर पूर भासा का प्रियोग आसान था तो सबसे पहले अगर हम पिछली जितनी भी लैंग्विज हैं programming language हैं उनकी बात करें तो वो ज़्यादा complex थी as compared to आज की date में इस्तेमाल होने वाली programming language की तो अगर इस question के हम बात करें तो HTML से पहले इस्तेमाल होने वाली जो भी programming language थी वो HTML से ज़्यादा complex थी तो इस question का right answer क्या होगा जल्दी से आप लोग comment करते रही और इस question का right answer होगा false और अगर आपने अभी तक cc का complete syllabus नहीं तयार किया है तो आप हमारे चैनल की playlist में जाके cc new syllabus नाम की playlist है जहां से आप cc क complete syllabus तयार कर सकते हैं और साथ में अगर आप practice करना चाहते हैं तो आप हमारी website www.ganxp.com पे भी regular basis पे practice करते रहे हैं यहाँ पे home page पे option दिया है हिंदी और English में आप test दे सकते हैं आपको हिंदी में हिंदी सारे questions मिलेंगे और English option पे click करेंगे तो सारे questions आपको English में मिलेंगे और आप यहाँ पे जितनी बार टेस्ट देंगे उतनी बार आपको ने-ने questions मिलते रहेंगे, हर बार आपको 100 new questions मिलेंगे तो अगला question है, MS Word को Unix operating system पर प्रियोग किया जा सकता है और इस question का right answer होगा false क्योंकि MS Word को Windows operating system के लिए design किया गया है अगला question है, LAN की अधिकता में speed 300 Mbps या Megabyte per second है और इस question का right answer होगा false क्योंकि LAN की speed 1 Gbps तक हो सकती है अगला question है, Ethernet खंड या segment repeater द्वारा जुड़े होते हैं ये थोड़ा सा logical question है, देखते हैं कितने लोग इस question का right answer देपाएंगे और इस question का right answer होगा false क्योंकि जो LAN या Ethernet segments होते हैं उनको जोड़ने के लिए Brizia Gateway का इस्तिमाल किया जाता है अगला question है, IP, datagram की कुल लंबाई में header और data दोनों सामिल होते हैं ये काफी important question है, ये question कई बार triple C exam में repeat हो जुका है और इस question का right answer होगा true बिलकुल सही अगला question है, MS PowerPoint 2003 में अधिक्तम जूम 300% कर सकते हैं तो अगर यहाँ पे MS World जूम की बात करें, तो maximum होता है 500% और minimum होता है 10% जबकि अगर हम PowerPoint की बात करें तो इसमें अधिक्तम जूम होता है 400% और इसी तरह से MS Excel में भी अधिक्तम जूम 400% होता है तो इस question का right answer होगा false अगला question है, MS Word के document को MS PowerPoint में link कर सकते हैं बिल्कुल सही, insert object option की help से हम यहाँ पे objects को link कर सकते हैं अगला question है, TCP IP protocol data को भीजने से पहले छोटे छोटे packets में तोड़ देता है और इस question का right answer है true TCP IP protocol data को send करने से पहले उसे packets में break करता है, उसके बाद उसे send करता है अगला question है, E और S का अभी प्राय है, यह भी question कई बार एक सामने repeat हुआ है और इस question का right answer होगा true, either or survivor अगला question है, full duplex में दोनों तरब से संचार होता है, पर एक साथ नहीं तो इस question का right answer होगा false, क्योंकि full duplex में एक साथ दोनों दिशाओं में संचार होता है तो अगला question है, when में land की अपेच्छा तुटियां कम होती है और इस question का right answer होगा false, क्योंकि when में land की अपेच्छा जादा तुटियां होती है अगला question है, ms powerpoint में control plus d slide delete करने की shortcut की है तो इस question का right answer होगा false, क्योंकि ms powerpoint में control plus d slide की duplicate copy बनाने की shortcut की होती है और अगला question है, internet explorer, windows operating system का एक अंग है या part है और इस question का right answer होगा true, क्योंकि ये windows operating system के साथ pre-installed आता है इस वोई से ये windows operating system का एक component या part है अगला question है, multi media, बहुत सारे media का miss run है जिसमें audio, video, text, image, ये सभी होते है animations, तो इस question का right answer होगा true अगला question है, volume control icon notification area में प्रदर्सित होता है तो windows operating system में जहाँ पे time और date दिखता है ये area को हम notification area बोलते हैं और यहाँ पे लिखाव है volume control icon notification area में प्रदर्सित होता है तो इस question का right answer होगा true अगला question है, network 127.0.0.0 आपके local IP traffic host के लिए आरचित होता है ये एक important question है तो 127 से start होने वाले IP address को हम loopback IP address के नाम से जानते हैं और ये reserve होते हैं, इनको network test करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है तो इस question का right answer होगा true और अगला question है, text होने के बाद ही वर्तनी और grammar check का उप्योग हो सकता है वर्तनी means spelling mistake और grammar mistake क्या text होने के बाद ही चेक कर सकते हैं या इन options का उप्योग किया जा सकता है तो इस question का right answer होगा false आप इस option को बिना text के भी apply कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन वहापे किसी भी प्रकार की grammar mistake या वर्तनी mistake या spelling mistake एक so नहीं होगी, वहापे 00 के form में सारे error so करेगा अगला question है, यदि कई computer किसी printer से जुड़े होते हैं तब एक साथ print दिया जा सकता है बलकुल साथ, question का right answer होगा true अगर किसी printer के साथ कई अलग-अलग computers जुड़े हैं तो एक साथ सभी printer print दे सकते हैं लेगिन वहापे क्या होगा, जिसकी request सबसे पहले आई होगी जिसने सबसे पहले अपना button, print का button प्रेस किया होगा उसका print सबसे पहले निकलेगा, इस तेके से Q में उनके prints निकलेंगे अगला question है, start apology में प्रते एक system एक दूसरे से direct connect होते हैं तो यह start apology से जुड़ा हुआ question है, और आपको पता होगा, start apology में hub या पर switch के इस्तेमाल किया जाता है, जिससे सभी systems connect होते हैं जबकि अगर हम mess topology की बात करें, तो mess topology में सभी system एक दूसरे के साथ direct connect होते हैं तो इस question में बोला गया, start topology में प्रते एक दूसरे के साथ direct connect होते हैं तो इस question का right answer होगा false, क्योंकि ऐसा mess topology में होता है अगला question है, ms excel में संख्या cell के दाएं तरफ और text cell के बाएं तरफ aligned होते हैं और इस question का right answer होगा true, बिल्कुल सही अगला question है, slide में किसी picture या image को background के रूप में प्रियोग नहीं कर सकते ती काफी simple से question है, और इस question का right answer होगा false क्योंकि किसी image या picture को हम slide के background में यूज कर सकते हैं अगला question है, ms excel में cell को split नहीं कर सकते बहुत simple से question है, और इस question का right answer होगा false हम cell को split कर सकते हैं या merge कर सकते हैं, split की गई cell को merge भी किया जा सकता है और आज के test का last question है, dot dmp, dot dmp, dot jpg और dot gif में dot dmp सबसे अलग है क्योंकि या picture नहीं रखता और ये काफी important question है, आप चाहें तो इसे अलग से रोट डाउन कर सकते हैं, तो dot dmp एक dumb file का extension होता है, जबकि bmp, jpg या फिर gif image file के extensions होते हैं, तो इस question का right answer होगा true, बिल्कुल सही picture select करने पर उसमें 8 बिंदू दिखाई पड़ते हैं, और triple c exam में total 100 questions पूशे आते हैं, इसमें mcqs और true false दोनों आते हैं, दोनों में fix नहीं होता है, कितने true false होंगे और कितने mcqs होंगे, कई बार क्या होता है two false जादा आते हैं, और कई बार यह होता है, कि mcqs जादा आते हैं, और इस question का right answer होगा true, जब आप किसी image को select करते हैं, तो वहाँ पे आपने देखा होगा, चारो कॉर्णर पे एक एक डॉट दिखता है, जबकि बीच में भी एक एक डॉट दिखता है, इस तरह किसी total eight डॉट दिखते हैं, अगला question है, बंद लिफाफा इन बॉक्स में प्रदर्सित करता है, कि email पढ़ा नहीं गया है, और यह question email से संबंदित है, और इस question का right answer होग true, अगला question है, बंदोज ओपरेटिंग सिस्टम में सुरच्छा प्रणाली नहीं होती है, तो इस question का right answer होगा false, बंदोज ओपरेटिंग सिस्टम या जतनी भी ओपरेटिंग सिस्टम होते हैं, उसमें security का feature होता है, अगला question है, STP cable में RJ45 connector का उप्योग होता है, और कई बार exam में STP का full form पूछा जाता है, sealed twisted pairs का full form होता है, और इसके साथ में RJ45 connector का इस्तेमाल किया जाता है, तो इस question का right answer होगा true, अगला question है, पिछली वक्षीट पर जाने के लिए हम control प्लस page down का प्रियोग करते हैं, और इस question का right answer है false, क्योंकि पिछली वक्षीट पर जाने के लिए control प्लस page up का प्रियोग किया जाता है, अगला question है, या संभव है कि आप किसी वक्षीट को डाउनलोड करके अपने computer पर save कर सकते हैं, और इस question का right answer है true, आप वक्षीट को अपने system पर डाउनलोड कर सकते हैं, अगला question है, किसी इमारत या मकान में WAN network का प्रियोग किया जाता है, तो यह काफी simple सा question है, और इस question का right answer होगा false, क्योंकि किसी building या किसी मकान में land network का प्रियोग किया जाता है, अगला question है, bit एक binary digit है, तो यह काफी simple सा question है, और इस question का right answer होगा true, और कही बार exam में पूछा जाता है, bit का full form क्या है, या bit का point रूप क्या है, तो इस case में इसका full form होता है, binary digit, means bit का full form होता है, binary digit, अगला question है, compact disk में store किये गए data को edit किया जा सकता है, और इस question का right answer है, false, cd में store किये data को edit नहीं किया जा सकता, अगला question है, internet एक public network है, जिसका कोई मालिक नहीं है, और यहाँ पर जो भी questions हम discuss कर रहे हैं, यह सभी questions, triple C exam में पूछे गए important questions है, और इस question का right answer होगा true, क्योंकि internet एक public network है, तो कई बार यह भी पूछा जाता है, internet किस प्रकार का network है, तो public network है और जिसका कोई मालिक नहीं होता है, और अगला question है, ms word पहले ब्याकरन तुटी, फिर spelling तुटी की पहचान करता है, तो इस question का right answer होगा false, क्योंकि जब भी आप कुछ type करते हैं, तो सबसे पहले spelling mistake को check किया जाता है, फिर उसके बाद grammar mistake को check किया जाता है, अगला question है, shift plus tab का प्रयोग अगली cell में जाने के लिए किया जाता है, और यह भी question होगा false, क्योंकि previous cell में जाने के लिए control plus tab का उप्योग किया जाता है, अगला question है, किसी disk को clean up करते हैं, तो उसे formatting कहते हैं, तो disk clean up एक utility होती है, जो किसी disk में stored temp file को delete करने के लिए इस utility का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि formatting नहीं होता है, formatting एक अलग process है, तो इस question का right answer होगा false, अगला question है, web exploring को surfing के नाम से भी जाना जाता है, तो बिल्कुल सब्सक्राइब इस question का right answer है true, तो अगला question है, IPv4 128 bit और IPv6 32 bit का होता है, तो यह काफी important question है, कई बार इसे अलग लग पूछे जाता है, जैसे IPv4 का size क्या है, या IPv6 का size क्या है, यहाँ पे एक साथ पूछा गया है, तो इस question का right answer होगा false, क्योंकि यहाँ पे just opposite दिया गया है, तो हाले मैंने online CCC classes में IPs rated एक वीडियो अपलोड किया था, जिसमें मैंने पूरा detail में बता है, IP क्या होता है, कितनी classes होते हैं, उनकी range क्या होते है, और IP को किस तरह से लिखते हैं, IPv4, IPv6 के बारे में बता है, तो अगर आपने अभी तक यह वीडियो नहीं देखा है, तो CCC new syllabus नाम के एक playlist है, जहां से आप CCC के new syllabus पर आधार वीडियो देख सकते हैं, और वहाँ पे आपको IP का वीडियो भी मिल जाएगा, तो इस question का right answer आपको पता चल चुका है, false होगा, क्योंकि IPv4 का size होता है 32 bit, और IPv6 का size होता है 128 bit, और अगला question है, hexadecimal में C का मतलब 13 होता है, तो hexadecimal number एक number system है, जिसका base होता है 16, और यहां पे numbers की बात करें, तो 02F numbers होते हैं, यहां पे a digit होती है, तो यहां पे a को 10 से represent किया जाता है, b को 11 से और c को 12 से, तो यहां पे लिखा हुआ है C का मतलब 13, इस question का right answer होगा false, क्योंकि hexadecimal में D को 13 से represent किया जाता है, next question है, अगर आप Excel में formula लगाते समय, equal का प्रियूग नहीं करते हैं, तो formula उस cell में उसी तरह लिखा रहता है, तो इस question का right answer होगा false, अगर हम किसी formula से पहले equal sign नहीं लगाते, तो वो formula काम नहीं करता है, और उसी तरह से उस cell में वो दिखेगा, अगला question है, laser printer में स्याही का प्रियूग नहीं होता है, तो बिल्कुल सही इस question का right answer होगा true, क्योंकि laser printer में toner का प्रियूग किया जाता है, जो कि एक charge powder होता है, और अगला question है, computer की IP address को बदला जा सकता है, बिल्कुल सही, IP address को हम बदल सकते हैं, और अगला question है, किसी domain name की सहायता से, आप अपने दोस्त का email ID सर्च कर सकते हैं, और इस question का right answer होगा false, क्योंकि email ID एक private ID होता है, इसको public कहीं भी किसी भी search engine के द्वारा search नहीं किया जा सकता है, अगला question है, monitor screen पर एक बिंदू को एक pixel कहा जाता है, तो बिल्कुल सही, इस question के right answer होगा true, और अगला question है, आधा byte एक nibble के बराबर होता है, तो 4 bit equal होता है 1 nibble, जबकि 8 bit equal होता है 1 byte, और यहाँ पे लिखाएं, आधा byte एक nibble के बराबर होता है, इस question का right answer होगा true, अगला question है, इंटरनेट फाइल का संग्रा है, तो बिल्कुल सही, इस question का right answer होगा true, web browser को एक web client भी कहा जाता है, और इस question का right answer होगा true, बिल्कुल सही, और अगला question है, compiler और interpreter system software के उदाहरण है, तो यह भी question true होगा, क्योंकि compiler, interpreter, दोनों language translator होते हैं, और language translator system software की category में आते हैं, अगला question है, Microsoft Excel में, has, name, question mark, character 30 को दरसाता है, तो इस question का right answer होगा false, क्योंकि formula error को दरसाता है, और अगला question है, BOL command से computer speaker के value को कम ज़्यादा कर सकते हैं, तो यह question जुड़ा हुआ है DOS से, तो आई इसको हम practically बता देते हैं, किस तरह से जो हमारा BOL command होता है, वो क्या करता है, यह basically आपका जो disk space होता है, यह disk related जो information होते हैं, जैसे disk का ID, उसका नाम, यह सारी चीज़े display करने के लिए, इस command का DOS में उपयोग किया जाता है, तो यहाँ पे हम press करेंगे, बिंडो के साथ में R, और इस तरह से आप यहाँ पे लिखेंगे CMD, CMD कमांड होता है, जो DOS prompt को open करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो यहाँ पे अगर हम CMD टाइप करते हैं, तो यहाँ पे आ चुका है, अब इस समय हम यहाँ पे C drive पे हैं, तो अगर आप देखना चाते हैं, पूरा drive चेंज करना चाते हैं, तो आपको इस drive का नाम उसके साथ colon sign लगाना है, तो यहाँ पे मैं एक drive का नाम लिखूँगा, तो इस तरह से आप drive चेंज कर सकते हैं, अब इस drive की information अगर हमें चाहिए, तो हम यहाँ पे command यूज़ करेंगे BOL, तो यहाँ पे मैंने type किया BOL, और आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, कि यहाँ पे जो drive का name है, तो यहाँ पे उसका नाम है D, और इसका जो serial number है, वो यहाँ पे दिख रहा है, जैसे कि D, E, B, A, और something यहाँ पे F, D, 6, 4, एक ID आ रहा है, जो कि इसका serial number है, तो BOL command क्या करता है, आपका disk का name, जो partition है, उसका name, और उसका serial number डिस्प्ले करने के लिए, इस command का इस्तिमाल किया जाता है, जबकि यहाँ पे लिखा हुआ है, volume को कम ज़्यादा कर सकते हैं, तो इस question का right answer होगा false, और अगला question है, MS Excel में, has, ref का मतलब error message होता है, जो reference cell के delete करने पर दिखाई देता है, और यह काफी popular question है, कई बार पूछा गया है, double six exam में, और इस question का right answer होगा true, अगर किसी reference cell को delete कर दिया जाता है, जिसको आपने कहीं पे formula में use किया है, तो वहाँ पे क्या होगा, एक error message आएगा, जो कि इस form में लिखा होगा, और इसका मतलब होता है, कि reference cell को delete कर दिया गया है, अगला question है, slide sorter view में, slide को delete कर सकते हैं, slide sorter view का उप्योग, slides को arrange करने के लिए किया जाता है, यहाँ पे हम slide को delete भी कर सकते हैं, तो इस question का right answer होगा true, अगला question है, MS PowerPoint में, slides होके दोरान, पिछली slide पर जाने के लिए, space बार का प्रियोग करते हैं, और इस question का right answer होगा false, क्योंकि यहाँ पे हम left arrow का प्रियोग करते हैं, अगला question है, MS PowerPoint में, bullet list के text में animation नहीं दे सकते हैं, और इस question का right answer होगा, false, क्योंकि bullet list पे भी animation अप्लाई किया जा सकता है, और अगला question है, MS DOS में, CLS command का उप्योग screen को, clear करने के लिए किया जाता है, तो यह भी important question है, twice को practically बता देते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे इतना सारा काम कर लिया, अगर हम यहाँ पे टाइप करते हैं, CLS तो यहाँ पे जो हमारी DOS screen है, वो clear हो जाएगी, तो इस तरह से मैंने यहाँ पे CLS टाइप किया, जैसे इंटर की प्रस करेंगे, आप देख पा रहे हैं, DOS screen हमारी clear हो चुकी है, तो इस question का right answer होगा true, और अगला question है, email के body में बिना कुछ लिखे email भीज सकते हैं, और इस question का right answer है true, अगला question है, cash memory RAM के अंदर होती है, तो cash memory RAM और CPU के बीच में होती है, तो इस question का right answer होगा false, और कई बार exam में पूछा जाता है, cash memory किस से बनी होती है, तो यह SRAM से बनी होती है, और अगला question है, टूल मेन्यू से आप spelling, check, micro और mail merge, इत्यादी का उपयोग करते हैं, तो टूल मेन्यू के अंदर, spelling, check, micros, mail merge, जैसे options होते हैं, तो इस question का right answer होगा true, और अगला question है, Windows operating system का उपयोग, Linux operating system के साथ किया जा सकता है, तो बिल्कुल सही, इस question का right answer होगा true, अगर आप Linux operating system, अपने system पे install कर चुके हैं, उसके बाद आप Windows इंस्टॉल करना चाहते हैं, तो कर सकते हैं, या फिर अगर आपने Windows operating system, अपने system पे install करके रखा हैं, तो आप वहाँ पे Linux operating system को भी load कर सकते हैं, और इस तरह से dual boot system बनेगा, और आप जब चाहें, जिस operating system को इस्तिमाल करना, उसे इस्तिमाल कर सकते हैं, अगला कुछन है, टेलनेट का उपयोग, दूसरे computer को संचालित करने में किया जाता है, और इस question का right answer है true, अगला कुछन है, MS Excel में पूरे column को cell में बदला जा सकता है, तो Excel में आप पूरे column को cell में बदल सकते हैं, और इसके लिए हम इस्तिमाल करते हैं, merge cell का एक option होता है, तो IAS को हम practically बता देते हैं, कि सब्सक्राइब किसी column को cell में बदल सकते हैं, तो सबसे पहले आप जिस column को cell में बदलना चाहते हैं, उस column को आपको select करना है, और इसके लिए आपको column heading पे click करना होगा, और इसके बाद यहाँ पे merge and center का एक option है, यहाँ पे जब click करेंगे, तो आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे Excel में convert हो चुका है, तो इस तरह से आप किसी भी column या किसी भी row को एक cell में convert कर सकते हैं, तो इस तरह से भी आप इसको convert कर पाएंगे, इसको भी आप merge कर सकते हैं, इस तरह किसे अगर आप select करते हैं, तो इसे भी आप merge करके एक single cell में convert कर सकते हैं, तो अगला question है, single user system को security की आवसिकता नहीं होती है और इस question का right answer होगा false single user या multi user सभी प्रकार की system को security की आवसिकता होती है और अगला कुछ ने cmd command का उपयोग dos screen open करने के लिए किया जाता है तो अभी practically मैंने बताया कि आप अगर run command पे हैं तो वहाँ पे आप cmd टाइप करेंगे उसके बाद आप dos screen को open कर सकते है तो इस question का right answer होगा true और अगला कुछ ने IP datagram की कुल लंबाई 65,535 bytes होती है और ये काफी important question है कई बार repeat हो जुका है इस question का right answer होगा true और अगला कुछ ने computer को नियंतरीत करने वा प्रोग्राम चलाने वाला software system software कहलाता है तो ये बहुत simple सा question है और इस question का right answer होगा true अगला कुछ ने search engine केवल दस्तावेजों को search करता है तो search engine की साहता से हम कोई text, document या audio file या video file को search कर सकते हैं तो इस question का right answer होगा false क्योंकि यहाँ पे लिखा है केवल दस्तावेजों को search करता है तो अगला question है word processor एक system software का उधारन है तो triple C new syllabus में हम ये सभी topics काफी detail में cover कर चुके हैं तो अगर आपने triple C new syllabus के videos नहीं देखे हैं तो आप हमारी चैनल की playlist में जाके triple C new syllabus नाम की playlist है जहाँ पे new syllabus पर आधारित videos देख सकते हैं और इस question का right answer है false क्योंकि MS Word एक application software का उधारन है अगला question है header और footer email के दो भाग होते हैं तो इस question का right answer होगा false अगर मुख्य भाग की बात करें email के दो दो parts होते हैं एक होता है header और दूसर होता है body अगला question है bus topology में terminator का उपयोग होता है और ये भी question कई बार repeat हो चुका है और काफी important question है तो bus topology की वीडियोस में मैं अलरड़ी बता चुका हूँ terminator का क्या काम होता है कहां पे से इस्तेमाल करते हैं और इस question का right answer होगा true bus topology में terminator का इस्तेमाल किया जाता है और अगला question है MS Excel में पूर्फ cell में जाने की shortcut की shift plus tab है तो बिल्कुल सही previous cell में जाने के लिए हम shift plus tab का इस्तेमाल करते हैं होने के लिए odd plus page up कुणजी का प्रियोग करते हैं तो इस question का right answer होगा false क्योंकि यहां पे हम प्रफम cell पे जाने के लिए home key का प्रियोग करते हैं अगला question है mkdir जिसको बुलते हैं make directories का full form होता है और md command समान कारे करते हैं तो यह question जुड़ा हुआ है ms-dos operating system से और इस question का right answer होगा true क्योंकि यह दोनों command एक ही काम करते हैं डारेक्टरी बनाने के लिए इस command का इस्तेमाल किया जाता है और अगला question है जो कि last है color monitor में color दिखाने के लिए तीन electronic gun का उपयोग किया जाता है और यह भी question बिल्कुल साही true होगा अगला question है library office writer में control plus shift plus backspace shortcut कुणजी का उपयोग क्या है तो जल्दी से comment box में बताए इस question का right answer क्या होगा तो इस question का right answer है option है वाक्य की सुरुआत तक part हटाएं means delete text until beginning of sentence तो इसको practically देख लेते हैं किस तरह से यह काम करता है control plus shift plus backspace तो यहां से इस question को हम copy कर लेते हैं इसको हम library office writer पर paste करेंगे उसके बाद control plus shift plus backspace यूज करेंगे और देखते हैं क्या होता है तो यह writer मैंने open कर लिया यहां पे हम उस question को paste करेंगे अब यहां पे control plus shift plus backspace का क्या काम होता है जैसे आप कहीं पे cursor को रखते हैं या कहीं पे click करते हैं अब इसके बाद अगर आप control plus shift plus backspace प्रिस करेंगे तो देखी क्या होता है तो यहां पे मैंने जैसे ही control plus shift plus backspace प्रिस किया cursor से पहले जितना भी text था वो delete हो चुका तो इस तरह से हम control plus shift plus backspace का इस्तिमाल करके cursor position से पहले जितना भी text है उसको delete करने के लिए shortcut key का इस्तिमाल करते है उके तो आई देखते हैं अगला question तो अगला question है IFSC code में 0 को 11 को वाले IFSC code में से किस पद पर रखा गया है 4, 5, 6, 7 तो जल्दी से comment box में comment करके बताई इस question का right answer क्या होगा IFSC code total 11 digit का होता है आप सभी को पता होगा कई कई बार मैं इस बारे में बता चुका हूँ तो इस question का right answer है option B 5th position पे होता है या 5 भी position पे 0 placed होता है तो आई इसके बारे में कुछ और details देख लेते हैं क्योंकि इस पे based कई सारे questions पोछे जाते हैं तो सबसे पहले आपको इसका full form पता होना चाहिए Indian financial system code इसका full form होता है जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखती आ है और इस code को 2005 में launch किया गया था और अगला point देखते हैं IFSC code total 11 digit का होता है और यह एक alpha numeric code होता है तो यहाँ से कई सारे questions पोछे जाते हैं यह सभी important points इसको अच्छे से देखीगा अगर हम example की बात करें तो किसी bank अगर IFSC code आप देखते हैं तो इस तरह से सबसे पहले सुरुआत में 4 character होते हैं जो कि उस bank को represent करते हैं और फिर इसके बाद आप 5 वी position पे देख रहे हैं 0 जिस पे based equation पूछा गया था और last के जो 6 character होते हैं उस bank की branch को represent करते हैं तो यहाँ पे अगले point में यही लिखा गया है first 4 character जो होते हैं वो represent करते हैं bank name को किस bank का IFSC code है और last के जो 6 characters होते हैं numbers होते हैं वो यह define करते हैं कि यह IFSC code किस branch का है तो यहाँ से भी कई सारे questions पूछे जा सकते हैं अगला point यहाँ पे देखी यह भी important points है use online fund transfer अब इसका इस्तिमाल कहां भी किया जाता है IFSC code का online fund transfer करने के लिए इस code का इस्तिमाल करते हैं जिसमें हम NFT, RTGS, IMPS के माध्यम से अगर payment करते हैं किसी के bank account में तो उसका IFSC code पता होना जरूरी है और अगला point है जो कि इसी से जड़ा हुआ है माईकर, माईकर एक code होता है अगर आपने checkbook देखी होगी तो check में सबसे नीचे एक माईकर code दिया रहता है जो कि 9 digits का होता है इस पे based कई बार exam में questions पूछे रहा चुके हैं कि माईकर क्या होता है तो magnetic ink character recognition इसका full form होता है यह total 9 digits का code होता है और first 3 digits के अगर बात करें तो यह city को represent करता है कि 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 city का माईकर code है और next 3 जो digit होती है वो bank code को represent करते है means किस bank का micro code है और अगर last 3 digits की बात करें तो इस bank की branch को represent करता है तो यहां से कई सारे questions पूछे जा सकते है यह सभी important points है आप चाहे तो इसका snapshot ले लिजे क्योंकि यहां पे based कई सारे questions है जो कि triple C exam में पूछे जाते है तो आए देखते हैं अगला question और अगला question है robotic सब्द किसके द्वारा दिया गया यह काफी popular question है और यह सभी question दिसंबर 2019 triple C exam में पूछे गये important questions है जो कि कई कई बात triple C exam में पूछे जा चुके हैं तो जल्दी से बता इस question का right answer क्या होगा उके तो इस question का right answer है option C इसाग असीम वो जिनके द्वारा robotic सब्द दिया गया और अगला question है P.O.P का पूण रूप क्या है तो जल्दी से बताइए काफी simple सा question इस question का right answer क्या होगा और इस model paper में सभी questions को मैंने हिंदी और इंग्लिस तोनों language में रखा हैं क्योंकि बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिनको हिंदी में questions चाहिए और बहुत से लोग होते हैं जिनको इंग्लिस में चाहिए इस वए से मैंने questions को हिंदी और इंग्लिस तोनों language में रखा है तो इस question का right answer है option E point of purchase जैसे आप सुनते होंगे point of से लिक machine होते हैं उसी तरह point of purchase होता है तो इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं point of purchase आप जानते होंगे bending machine के बारे में जो की point of purchase का एक उदारन है यहाँ पे आप कोई भी सामान purchase कर सकते हैं जिस से related bending machine होगी उसके जो भी products होंगे उन सभी को आप purchase कर सकते हैं इसके लिए आप card के माधियम से या coins के माधियम से payment करके वहाँ से आप product को purchase कर सकते हैं तो यह होता है point of purchase जिसको हम sort में बोलते हैं P.O.P. और यहाँ पे एक छोटी से detail है आप चाहिए इसको note down कर सकते हैं कि point of या जो switchlet bending machine होती है इसका विसकार किस ने किया तो पार्सीवल एवरिट ने इसका विसकार किया था 1880s के दोरान और अगला question है यह काफी popular है कई बार exam में पूछा जा चुका है काफी important question है MIME का पूण रूप क्या है तो जल्दी से बताए इस question का right answer क्या होगा तो इस question का right answer है multi-purpose internet mail extensions तो इसके बारे में थोड़ी से detail देखेंगे कि MIME क्या है और इसका क्या काम होता है इसका full form जरूर याद रखीएगा यह question कई बार exam में repeat हुआ है तो अगर हम MIME की बात करें तो एक supporting protocol होता है SMTP के लिए SMTP एक protocol है जिसका full form होता है simple mail transfer protocol और इस protocol का इस्तिमाल के जाता है email को send करने के लिए लेकिन SMTP के माध्यम से simple text message को ही भेजा जा सकता है अगर हम किसी mail के साथ में audio, video या image या application program को send करना चाते हैं तो उसके लिए MIME supporting protocol का इस्तिमाल किया जाता है तभी आप इन सभी contents को mail के माध्यम से send कर सकते हैं और अगले point में देखें 1991 में bell communications द्वारा प्रस्तावित किया गया था MIME protocol को किसने प्रस्तावित किया, कब प्रस्तावित किया ये भी question पूछा जा सकता है तो 1991 में bell communications ने इसे प्रस्तावित किया या उप्यूग करताओं को internet पर बिभिन प्रकार की data फाइलों का आदान प्रदान करने की अनुमति देता है जैसे आप audio, video, image, application and programs को इसके माध्यम से भेज सकते हैं या receive कर सकते हैं तो देखते हैं अगला question और अगला question है सर्फिंग क्या है? काफी simple से question है तो जल्दी से comment box में बताई इस question का right answer क्या होगा? ओके तो इस question का right answer है option C एक web page से दूसरे web page में जाने को बुलते हैं सर्फिंग और अगला question है land की सीमा means range क्या है? काफी simple से question है और कई बार exam में पूछा भी गया है तो जल्दी से बताई इस question का right answer क्या होगा? एक किलोमेटर से कम या फिर एक किलोमेटर से दस किलोमेटर तक या फिर एक किलोमेटर तक या फिर कोई सीमा नहीं तो network तीन तरह क्या होते हैं land, man और when land का full form होता है local area network man का full form होता है metropolitian area network और when का full form होता है wide area network अगर हम एक्जांपल की बात करें तो किसी एक building या किसी एक block के अंदर जो setup किया गया network होता है उसको बोलते है land means local area network जो किसी एक building या किसी एक घर में काम करता है और अगर हम बात करें man की तो किसी एक city में बिचाये गए network को हम man बोलते हैं जिसका full form होता है metropolitian area network और अगर हम cities को आपस में connect करना चाते हैं या countries को एक दूसरे के साथ connect करना चाते हैं तो इसके लिए जो network setup किया जाता है वो होता है van तो इस question का right answer है option C एक kilometer तक इसकी अधिकतम सीमा होती है उके तो अब हम बात कर लेते हैं pan, land, man और van की क्या range होती है क्योंकि यहां से भी questions पूछे जा सकते हैं तो pan का full form होता है personal area network जिसकी maximum जो distance होती है वो 10 meter तक होती है 0 to 10 meters की range होती है और personal area network की अगर उदारन की बात करें तो यह होता है bluetooth और अगला है यहां पे land जिसकी range होती है 0 to 1 km और man की जो range होती है वो 1 to 50 km की होती है और अगर हम van की बात करें तो more than 50 km इसकी range होती है जो की होता है wide area network उके देखते हैं अगला question और अगला question है calc में column की अधिक्तम उचाई क्या है यह काफी popular question है और यहां से कई और भी questions पूछे जाते हैं जिनको अभी हम discuss करने वाले हैं तो जलती से बताए इस question का right answer क्या होगा ओके तो इस question का right answer है option A 3.937 inch इसको अच्छे से देखिएगा क्योंकि कई बार जब question exam में पूछा जाता है तो inch की जगे इसी तरह से centimeter लिख दिया जाता है तो यहाँ पे जो default height होती है या बिर्थ होती है या यहाँ पे उचाई चाउणाई जो भी होती है इसल की उसको inches में दिखाता है तो यह याद रखिएगा हम इसा जब भी questions पूछे जाएंगे तो आपे options में inches होगा और कई बार इनको inches को centimeter में convert करके options में दे दिया जाता है तो यह भी ध्यान रखिएगा तो अगर हम बात करें default की तो यहाँ पे कई सारे important points है जिस पे basic questions पूछे जाते हैं तो सबसे पहला point देखिए calc में column की अधिकतम चौडाई पूछी जाती है कितनी होती तो अधिकतम चौडाई होती है 39.37 inch और अगला point है calc में column की default चौडाई क्या होती है यह भी question पूछा जा सकता है जैसे पहले question पूछा गया अधिकतम चौडाई उसके बाद पूछा जा सकता है default चौडाई क्या होती है तो यह होता है 0.89 inch और इसी तरह से एक और question पूछा जा सकता है कि अधिकतम उचाई क्या होती है तो उचाई और चौडाई दोनों सेम होती है अगर यहाँ पे चौडाई के जगे पे उचाई पूछा जाता है अधिकतम उचाई तो उस question का भी right answer हो जाएगा 39.37 inch और यहाँ पे last point देखी calc में column की default उचाई क्या होती है तो default चौडाई होती है 0.89 inch और इसी तरहिके से उचाई की बात करें तो यह होता है 0.18 inch तो आप देखते हैं अगला question और अगला question है undo की shortcut की क्या है बहुत simple सा question है तो जल्दी से बताए इस question का right answer क्या होगा बिल्कुल साइस question का right answer है option B control प्लस Z जो की undo की shortcut की होती है तो अगला question है जो की काफी popular है कई बार टुपल सी जामें एक question पूछा जा चुका है कई अलग अलग तरह से तो इस question में पूछा गया है selling 220,11 का मान क्या होगा तो जल्दी से comment box में बताए क्योंकि इस बारे में practically हम कई कई बार अपने वीडियो से में बता चुके हैं selling और floor दो अलग अलग तरह के functions होते हैं जिसका इस्तिमाल हम calc की axle में कर सकते हैं selling function का इस्तिमाल किया जाता है जैसे यहां लिखा गया 220,11 तो 220 या 220 के बाद कौन सा ऐसा number होगा जो की 11 से divisible होगा या 11 का multiple होगा तो यहां पर अगर हम बात करें तो 220,11 का divisible है या 220,11 का multiple भी है तो इस question का right answer हो जाएगा option A220 तो इसको हम practically भी एक बार देख लेते हैं तो easily समझ में आएगा किस तरह से यह function काम करता है इसमें हम कुछ values को change भी करेंगे तो यहां पर इस function को हम कर लेते हैं copy और यहां पर हम calc को open करेंगे तो यहां पर calc मैंने open कर लिया इसको थोड़ा सा करते हैं जूम अब हम यहां पर इस value को paste कर देते हैं तो इस function को मैंने paste किया जैसे हम यहाँ पे enter की hit करेंगे function execute होगा और आप देख सकते हैं यहाँ पे 220 आ रहा है लेकिन अगर हम यहाँ पे कुछ values कुछ change कर देते हैं 220 के जगे पे यहाँ पे 21 करते हैं फिर देखी क्या result आएगा तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे 231 जैसे मैंने यहाँ पे 220 किया जैसे आप देख सकते हैं 221 किया मैंने comma 11 सेम है और जैसे हम यहाँ पे enter की hit करते हैं यहाँ पे आ रहा है 231 means 221 के बाद कौन सा ऐसा number है जोकि 11 से divisible है selling function basically यही value निकाल के देता है जो यहाँ पे दी गई values हैं जैसे 221 है इसमें कौन सा ऐसा number होगा जोकि 221 के बाद आएगा और 11 से divisible होगा selling basically यही value निकाल के देता है और अगर हम selling के जगे पे floor का इस्तिमाल करते हैं फिर देखें क्या होता है यह just opposite तरीके से काम करेगा means 221 से पहले कौन सा ऐसा number होगा जोकि 11 से divisible होगा तो यहाँ पे हम floor टाइप करते हैं और जैसे हम enter की hit करेंगे आप देख सकते हैं इसका result क्या आता है तो देखें 221 से पहले कौन सा ऐसा number है 220 है जोकि 11 से divisible है तो अभी हमने 220 पे जब selling को apply किया तो उस case में क्या आ रहा था 231 और यहाँ पे जैसे मैंने floor apply किया तो यहाँ पे आ रहा है 220 तो इंटर करते हैं अब देखें आप 220 आ रहा है means दोनों अलग अलग तरह से काम करते हैं floor पहली की value देता है जबकि selling बाद की value देता है उके तो इस question का right answer है option A और अगला question देखते है writer में print preview की shortcut की क्या है बहुत simple सा question है काफी popular है इस question का right answer होगा option D control plus O और यह सभी question December मन्त के टुपल सी एक्जाम में पूछे जा चुके हैं इससे पहले भी यह questions कई कई बार पूछे गए है और अगला question है writer में save as की shortcut की क्या है तो जल्दी से बताइए writer में save as की shortcut की क्या है और अगर आप फरवरी में triple सी के एक्जाम देने जा रहे हैं तो आप इस पूरे वीडियो को last तक ज़़ूर देखीगे काफी सारी नई नई चीज़े आपको सेखने को मिलेंगी ऐसे बहुत से questions आज आपको देखने को मिलेंगे जो कि triple सी एक्जाम में कई कई बार repeat होते हैं तो इस question का right answer और आपसा ने control plus plus s writer में save as की shortcut की है तो आप देखते हैं अगला question writer में paste special की shortcut की क्या है writer calc impress इन तीनों की shortcut keys के videos मैंने upload कर देएं जिसका link आपको इस video के discussion में मिलेगा आप इन shortcut keys के videos को जरूर देखीगा तो इस question का right answer है option c control plus shift plus v paste special की shortcut की होते है writer calc impress इन तीनों में paste special की जो shortcut की हो सेम होते है तो अगर यहाँ पे writer की जगे calc या impress लिखा हुआ होता है और यह same question इसी तरह से पूछा जाता है कई बार यहाँ पे writer की जगे calc या impress लिख दिया जाता है और इस question का same answer होगा control plus f plus v तो आईए दिखते हैं अगला question और अगला question है international monetary fund के द्वारा पैसे भेज सकते हैं और कई बार exam में पूछा जाता है IMF का full form क्या है तो इसका full form होता है international monetary fund तो क्या हम इसके द्वारा पैसे भेज सकते हैं तो इस question का right answer है false हम इसके द्वारा पैसे नहीं भेज सकते हैं अगर हमें international कोई payment करना है तो इसके लिए swift code का इस्तेमाल किया जाता है तो देखते हैं अगला question और अगला question है वाई-फाई में FI का क्या मतलब है ये question आपने पहले कई बार देखा होगा और ये काफी simple question है लेकिन काफी popular है XCCC exam में पूछा जाता है तो जल्दी से बताई इस question का right answer क्या होगा बिल्कुल साइब इस question का right answer है option B fidelity FI का मतलब होता है fidelity तो इस question का right answer हो जाएगा option B wireless fidelity अगला question देखने से पहले यहाँ पे कुछ details देख लेते हैं यह होता है Wi-Fi router जिसके माध्यम से हम Wi-Fi connect करके internet का इस्तेमाल कर सकते हैं तो अगर हम traditional Wi-Fi router की बात करें यह 2.4 GHz पे चलता है means इस band पे चलता है इसके जो frequency होती है वो 2.4 GHz होती है जो traditional routers होते हैं Wi-Fi router उनकी बात की जा रही इस पे भी इस question पूछे जा सकते हैं कि router जो की परमपरिक तरीके से इस्तेमाल की जाते हैं उनकी band क्या होती या उनकी frequency range क्या होती है तो यह होता है 2.4 GHz तो अगर हम इसके range की बात करें तो 150 feet होता है घर के अंदर और अगर घर के बाहर की बात की चाहे table insert करने पर default proof से कितने row और column होते हैं तो जल्दी से बता है इस question का right answer क्या होगा तो इसको भी एक बार हम practically देख लेते हैं तो यह हमाई पास है writer और यहाँ पर अगर हम table insert करते हैं तो कई बार यहाँ से और भी questions पूछे जाते हैं table insert करने की shortcut की क्या है तो आप जैसे यहाँ पर table menu पर click करते हैं आप देख सकते हैं insert table और इसकी shortcut की होती control plus F12 इसको note down कीज़ेगा क्योंकि important है कई बार exam में पूछा गया है अगर हम यहाँ पर click करते हैं तो अब आप देखेंगे एक window आती है और यहाँ पर यह insert table की एक window है यहाँ पर जो column है 2 है और row क्या है 2 इस पर भी इस question कई बार पूछी जा चुके है कि default troop से जब आप table insert करते हैं तो वहाँ पर कितने column और row होते हैं तो अब I hope समझ में आ चुका होगा इस question का right answer क्या होगा इस question का right answer है option है 2 row and 2 columns उके अगला question देखिए net escape एक browser है तो यह question true होगा या false होगा जल्दी से comment box में बताइएगा और true false rated कई सारे लोग अलग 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 तरह की questions पूछते रहते हैं कि sir true false के कितने questions आते हैं तो true false के कितने questions आते हैं यह fix नहीं होता है क्योंकि randomly database में इसे 100 questions select होके आते हैं तो कई बार क्या होता है true false काफी ज़्यादा आ जाते हैं और कई कई बार क्या होता है कुछ अलग अलग shift में true false बिलकुल नहीं आते हैं 2, 4, 6 questions ही आपको true false rated देखने को मिलेंगे और कुछ ऐसी shift होते हैं जिसमें true false की भरमार होती है बहुत सारे questions होते हैं 50 and 50 plus ऐसे questions होते हैं जो सिर्थ true false से related होते हैं लेकिन यहाँ पे true false के साथ में आपको किसी भी प्रकार की कोई trick अपलाई नहीं करने हैं अलगि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि आपको tricks बताते हैं तो किसी भी exam को qualify करने की कोई भी trick नहीं होती है ऐसे लोग सिर्फ आपको गुमरा करते हैं ये लोग सिर्फ आपको exam fail करने में help कर सकते हैं क्योंकि कोई भी ऐसी trick नहीं जिससे exam pass किया जा सके तो आपको थोड़ी सी मेहनत करने हैं और आराम से आप triple C के exam निकाल सकते हैं अगर आप एक हपते भी तयारी करते हैं तो एक अच्छे grade से आप triple C के exam qualify कर सकते हैं ओके तो इस question का right answer हो जाएगा true NetScape क्या है एक browser है इस बारे में आप थोड़ी से हम बात करेंगे NetScape किसके द्वारा डबलब किया गया ये भी question पूछा जा सकता है तो NetScape Communications Corporation के द्वारा NetScape browser को डबलब किया गया था 1994 में और ये एक proprietary software है अब यहां से आपके मन में आ रहा होगा कि proprietary software क्या होता है ऐसा software होता है जिसको आप purchase करने के बाद ही इस्तिमाल कर सकते है means एक paid software होता है जिसको हम proprietary software के नाम से जानते है जैसे कि Windows operating system एक proprietary software है जब कि अगर हम Linux की बात करें तो Linux operating system एक open source software है या operating system है जिसका इस्तिमाल हम बिना payment की कर सकते है means बिना license के Linux operating system का इस्तिमाल किया जा सकता है जबकि windows operating system को legally इस्तेमाल करने के लिए आपको license purchase करने की जरूरत होती है क्योंकि proprietary software होता है तो यहां से एक और question पुछा जा सकता है कि net escape कई बारी question पुछा जाता है दूसरी तरह से कि इन में से कौन सा ऐसा browser है जो कि paid है तो net escape navigator क्या है एक paid browser है तो देखते हैं अगला question bridge एक networking device है तो जलती से comment box में बताई इस question का right answer क्या होगा bridge और gateway दो devices होते हैं जिनका हम networking में इस्तेमाल करते हैं bridge एक ऐसा device होता है जब similar protocols पे run करने वाली LANs को आपस में connect करना हो तो वहाँ पे bridge का इस्तेमाल किया जाता है और जब अलगलग protocols पे काम करने वाली LANS को आपस में connect करना हो तो उस case में gateway का इस्तेमाल किया जाता है उके तो एक networking device है तो इस question का right answer हो जाएगा true और last में हमें comment करके जरूर बताइए आपके कितने questions correct हुएं अगर आप आज 60 plus questions correct करते हैं तो आपका triple C exam बहुत अच्छा जाने वाला है आप एक अच्छे grade से triple C के exam qualify करेंगे ओके अगला question पूछा गया था MEA का पूर्ण रूप क्या है यह सभी question दिसम्बर मंद के triple C exam में पूछे जा चुके है तो जल्दी से बता इसका पूर्ण रूप means इसका full form क्या होगा Ministry of External Affairs इसका full form होता है जिसको बुलते हैं बिदेश मंत्राले ओके तो यहां से भी कई सारे questions पूछे जा सकते हैं तो इसकी भी थोड़ी से detail देख लेते हैं भारत के Ministry of External Affairs को Foreign Ministry means बिदेश मंत्राले के नाम से भी जाना जाता है अब यहां से question पूछा जा सकता है किसके मंत्री कौन है means हमारे जो बिदेश मंत्री हैं वो कौन है उनका नाम क्या इस पे बिदेश भी question पूछा जा सकता है तो यहां पे स्री सुभरमन्यम जैसंकर बिदेश मंत्राले के मिनिस्टर या मंत्री हैं और अगला question है टी एफटी का पूछन रूप क्या है टूटल हंडेट questions हम discuss करेंगे तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरू देखीगा ओके तो इस question का right answer है option B तिन फिल्म टांजिस्टर ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है क्योंकि हम यहां पे questions को detail में discuss करने है और अगला question है RTGS का पूण रूप क्या है बहुत सिंपल से question है जल्दी से comment box में बताईए बिल्कुल साइस question का right answer होगा option है real time gross settlement ओके यहां पे और भी questions पूछे जा सकते हैं RTGS के बारे में कि RTGS की timing क्या है तो अगर हम timing की बात करें तो 8 a.m. and 6 p.m. means सुबा 8 बजे से लेके साम 6 बजे तक RTGS के माध्यम से आप payment कर सकते हैं और एक्जाम में यह भी पूछा जा सकता है कि RTGS की सुरुवात कब हुई तो इसकी सुरुवात हुई मार्च 2004 में यह question popular है कई बार पूछा गया है RTGS से लेका कि सुरुवात कब हुई तो और कई बार इसी question में लिखा होता है NEFT और इसका NEFT का फिल फॉर्म होता है National Electronic Fund Transfer बिल्कुल साइस question का right answer है option C 2005, RTGS की शुरुआत हुई थी 2004 में और NEFT की शुरुआत हुई थी 2005 में और कई बार exam में ये भी पुछा जाता है इसकी timing क्या है तो अगर हम इसकी timing की बात करें तो 16 December 2019 से पहले इसकी timing थी 8 बजे सुबा 8 बजे से लेके साम 7 बजे तक लेकिन 16 December से इसकी सेवा 24 आवर कर दी गए means 2400 गंटे आप किसी भी time working या holidays में भी आप इस सेवा का इस्तेमाल करकी online payment कर सकते हैं तो अगर पुराने database से questions पूछे जाएंगे तो NEFT की जो timing होगी उसमें options में आपको सुबा 8 बजे से लेके साम 7 बजे तक का option मिलेगा और अगर updated questions होगे तो आपको यहाँ पे 24 into 7 का एक option होगा जो की question का right answer होगा और अगला question है सिफ़र text में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाती ही काफी popular question है एक से टुपल से exam में पूछा जाता है बिल्कुल साइज question का right answer है option है encryption सिफ़र text में बदलने की प्रक्रिया को कहते हैं encryption अब इसके बारे में थोड़ी से detail देख लेते हैं देखे plain text होता है जो आप simple message लिखते हैं वो होता है plain text तो अगर आप किसी को message करना चाते हैं और आप कोई text type करते हैं और in case वो text किसी और को मिलता है और particular उस recipient के पास नहीं पहुँचता है तो उस case में क्या होता है कि आपके द्वारा भीजे गए message को कोई भी read कर सकता है तो इसको कोई दूसरा read ना कर पाए जिसके लिए encryption required होता है means हम उस plain text को c4 text में convert करते हैं तो आपके द्वारा लिखा गया जो message होता है जैसे यहाँ पे लिखा है Welcome to GyanixP एक plain text है और इसी को encrypt करने के बाद जो text बनता है उसको बोलते हैं c4 text तो यहाँ पे दिखे Welcome to GyanixP लिखा है इसको encrypt करने के लिए मैंने यहाँ पे एक technique यूज किया है जो भी यहाँ पे characters दिये गए हैं उन सभी का अगला character से हमने उसको replace किया जैसे W को मैंने X से replace किया E को हमने F से replace किया L को M से किया इस तरीके से हर एक letters को अगले letters से replace कर दिया तो यहाँ पे जो बनता हो यह text है यह message है यह क्या एक c4 text है इसी तरीके के technique apply की जाते है plain text को c4 text में बदलने के लिए तो plain text को c4 text में बदलने की जो प्रक्रिया होती है इसको बुलते है encryption तो यहाँ पे आप नीची देख सकते है plain text to c4 text को बदलने की process को बुलते है encryption और c4 text से वापस plain text में convert करने की प्रोसस को बुलते है decryption तो यह याद रखिएगा इस पर बेस questions पूछे जाते है और अगला question ने writer में default font name क्या है यह भी question काफी popular है कई बार exam में पूछा जा चुका है तो अगर आप writer open करते हैं तो यहाँ पे देखिए अभी area लिखा हुआ है और अगर हम writer की कोई दूसरी file open करते हैं तो आप इसका default font name देख सकते हैं लिबरेशन सेरिफ यहाँ पे लिखा हुआ रहा है जो कि इसका default font name होता है तो I hope समझ में आ चुका होगा इस question का right answer क्या है तो इस question का right answer हो जाएगा आप सने लिबरेशन सेरिफ जो कि writer का default font name है और अगला question है HTML में sttp का प्रियोग होता है तो जल्दी से बताए इस question का right answer क्या होगा HTML का इस्तिमाल करके web pages को double up किया जाता है design किया जाता है HTML का full form होता है hyper text markup language एक language है जिसका इस्तिमाल web designing की दुनिया में web pages को double up करने के लिए किया जाता है और अगर हम sttp की बात करें तो hyper text transfer protocol एक protocol होता है जो web pages होता है उनको एक system से दूसरे system में transfer करने के लिए इस protocol का इस्तिमाल किया जाता है तो यहाँ पे इस question में पूछा गया है HTML में sttp का प्रियोग होता है HTML में coding का इस्तिमाल होता है जो कि sttml tags होते है वहाँ पे sttp का इस्तिमाल नहीं किया जाता है sttp एक protocol है जो कि web pages को transfer करने के लिए इस्तिमाल होता है तिस वज़िस इस question का right answer हो जाएगा false और अगला question है किस PD का computer सबसे बड़ा था बहुत simple दी question है उके तिस question का right answer है option A first generation की computer का जो size था वो सबसे बड़ा था और अगला question है चाइना का search engine कौन सा है तो Bing, Baidu, Yandex अब यहाँ से याद कर लिजे Bing एक search engine का नाम है Baidu भी एक search engine है Yandex भी एक search engine है कई बार पूछा जाता है इन में से कौन सा search engine नहीं है या इन में से कौन सा search engine है इन में से कोई option दिया जा सकता है तो इस question का right answer है option B Baidu जो की China का एक search engine है और यह Chinese language में उपलब्द है यहाँ से भी एक question पूछा जा सकता है इन में से कौन सा ऐसा search engine है जो की Chinese भासा में सिर्फ Chinese भासा में उपलब्द है तो by do एक search engine है चाइना का जो कि सिर्फ Chinese language में उपलद्ध है और अगला question देखते हैं email में इनमें से किस से बचना चाहिए तो जल्दी से बताई इस question का right answer क्या होगा विसाय पंक ते जिसको बुलते हैं subject line या फिर गलत email पते से या फिर से पढ़ने से या फिर smileys से और इसी तरह से एक और question पूछा जा चुका है पहले क्या हम email में smileys का इस्तिमाल कर सकते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं इस्तिमाल आप message या email में smileys का इस्तिमाल कर सकते हैं उके तो इस question का right answer है option B गलत email पते से अगर आप किसी को mail करना चाते हैं उसका correct email id नहीं लिखते हैं तो आप उसे mail नहीं कर पाएंगे और अगला question इन में से कौन सा email के लिए एक माध्यम है intranet, internet, extranet या फिर उपर के सभी या फिर इस question को दूसी तरह से भी पूछा जा सकता है इन में से किसके माध्यम से email भेजा जा सकता है या receive किया जा सकता है तो इस question का right answer है option D उपर के सभी इन सभी माध्यम से email को भेजा या receive किया जा सकता है अब बात आते हैं intranet क्या होता है तो किसी एक company का private network intranet होता है जिसमें सर्फ वहां के जो employees होते हैं या authorized person होते हैं सर्फ वो ही उस network का इस्तिमाल कर सकते हैं वो होता है intranet internet एक public network है जिसका इस्तिमाल कोई भी कर सकता है कहीं से भी आप connect हो सकते हैं दुनिया के किसी भी कोने से आप internet से connect होके information रिसीब कर सकते हैं या किसी को भी mail कर सकते हैं अब बात आते हैं extranet क्या होता है तो intranet का ही extended रूप होता है extranet intranet में सर्फ company के employees ही उस network का इस्तिमाल कर सकते हैं जबकि extranet में companies के employees के साथ साथ companies के customers भी उस network का इस्तिमाल करते हैं ऐसे network को हम बोलते हैं extranet ये सारी चीज़े काफी important है अच्छे से दिमाग में बिठा लीजेगा ओके तो देखते हैं अगला question इन में से किसने internet को परिभासित किया ये काफी important question है पिछले मैंने triple C exam में पूछा गया है तो इस question का right answer है option D the federal networking council कई बार यहाँ पे network लिखा रहता options में जैसे यहाँ पे लिखा है मैंने the federal network council तो इसको आप देयान दिजेगा इसका जो right answer होगा the federal networking council इस question का right answer है इन्होंने internet को परिभासित किया उके तो अगला question है internet को global information system भी कहते हैं internet को global information system भी कहते हैं तो जल्दे इसे बता है इस question का right answer क्या होगा और आप लोग हमाई channel की playlist में जाके previous जितने भी online test के वीडियोस हैं या test series related जो भी वीडियोस मेंने upload किये हैं सभी वीडियोस को आप देखते रहे सभी वीडियोस में काफी important questions मैंने discuss किये हैं इन सभी वीडियोस से आपको triple C exam qualify करने में काफी help मिलेगी उके तो इस question का right answer हो जाएगा true internet को हम global information system के नाम से भी जानते हैं और अगला question है intranet company की आंतरिक बेब है तो अब बताए intranet क्या है question का right answer क्या होगा true या false बिल्कुल size question का right answer होगा true intranet क्या है company की आंतरिक बेब है और अगला question है extranet एक बेब के भीजर एक बेब है तो अब बताए इस question का right answer क्या होगा बिल्कुल size question का right answer होगा true क्योंकि extranet के अंदर एक बेब के अंदर बेब होता है क्योंकि intranet में सरफ employees ही उस network के इस्तिमाल करते हैं जबकि extranet में customers भी उस network के इस्तिमाल करते हैं तो यहां पे एक बेब के अंदर दूसरा बेब होता है एक होता है employees के लिए और दूसरा होता है customers के लिए कि अगला कुछ ने इन में से कौन इंट्रानेट द्वारा उप्योग नहीं किया जाता TCP, STTP, IP या फिर BSNL और इन सभी के full form भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि कई बार इनके full form भी एक्जाम में पूछे आते हैं TCP का full form होता है Transmission Control Protocol और STTP का full form होता है Hypertext Transfer Protocol, IP का full form होता है Internet Protocol और BSNL का full form होता है विदेश, संचार, निगम, लेमिटेड ओके तो इस question का right answer होगा option D BSNL का इस्तेमाल इंट्रानेट में नहीं होता है ओके तो अगला question है काफी important है इस पर बीस्ट कई सारे questions पूछे आते हैं जिनको आगे हम discuss करने वाले हैं नए 200 रुपए के note का रंग क्या है ये पिछले 2-3 महिने में कई बार repeat हुआ है काफी important question है तो इस question का right answer होगा option A bright yellow means चमकीला पीला color का होता है 200 रुपए का note ओके तो अब और कुछ important चीज़े देख लेते हैं जैसे आपे पूछा जा सकता है कि कौन कौन सी नई currency जारी की गई है या RBI के दोरा कौन कौन सी नए note जारी किये गई है तो RBI के दोरा हाली में 2500, 200, 150, 20, 10 के note जारी किये गए हैं अब इनके color और size के बारे में questions पूछ जाते हैं तो आप एक बार इसका snapshot ले लिजे इन सभी important points को याद कर लिजेगा 2000 note का जो color होता है, होता है mezentा और इसके dimension means size की बात रहे तो 66 mm by 166 mm होता है इसका size और ये भी exam में पूछा जा सकता है कि 2000 का note RBI के द्वारा कब जारी किया गया तो 9.16 में इसको note बंदी के बाद जारी किया गया था और अगला है 500 रुपए का note इसके बारे में भी पूछा जा सकता है जैसे कि आप सभी को पता होगा note बंदी के समय पुराना 500 का note बंद हो चुका है नया market में आ चुका है और इसका color होता है stone gray ये कई बार exam में पूछा गया है नये 500 के note का color क्या है तो इसका color होता है stone gray और अगर हम इसके dimension की बात करें तो यह होता है 66 mm by 150 mm इसको भी याद कर लिजे और इसको भी number 2016 means 2000 note के साथ में इसको भी जारी किया गया था और अगला है 200 रुपए का note इसका जो color होता है bright yellow होता है और इसका dimension है 66 mm by 146 mm और इसको अगस्त 2017 में RBI के द्वारा जारी किया गया था ओके अगला है 100 रुपीज का note इसका color होता है blue green brown purple इसको याद रखेगा blue green brown purple यह दोनों ही एक साथ होंगे options में वो option correct होगा और इसका dimension होता है 66 mm by 142 mm और इसको जारी किया गया था जुलाई 2018 में 100 रुपीज का नया जो note है RBI के द्वारा जुलाई 2018 में जारी किया गया है अब हम बात करतें 50 रुपीज के नये note के बारे में तो इसका जो color होता है fluorescent blue होता है और इसका dimension है 66 mm by 135 mm और इसको अगस्त 2017 में जारी किया गया था अब बात कर लेते हैं 20 रुपीज के नये note के बारे में इसका जो color होता है orange red है color अकसर टॉपल सीक्जाम में पुछा जाता है dimension और color तो इसका color होता है orange red और इसका dimension है 63 mm by 147 mm और इसको जारी किया गया था अप्रेल 2019 में और अगला currency है 10 रुपीज का note इसका जो color होता है chocolate brown होता है जो नया 10 रुपे का note है उसका color है chocolate brown और इसका size होता है 63 mm by 123 mm और इसको जारी किया गया था January 2018 में तो इस सभी important points है यहाँ इस पे based अकसर टॉपल सी exam में questions पूछे जाते हैं तो आप देखते हैं अगला question तो अगला question काफी simple सा है I hope आप बता सकते हो इस question का right answer क्या है नए 200 रुपे के note का आकार क्या है उके तो इस question का right answer है option C 66 mm by 146 mm और अगला question है UPI का पूर्ण रूप क्या है यह भी बहुत common question है एकसर टेपल सी exam में पूछा जाता है UPI का full form होता है unified payment interface तो इस question का right answer हो जाएगा option B उके तो आप यहां से भी कई सारे questions पूछे जा सकते है जैसे UPI किसके द्वारा जारी किया गया तो National Payment Corporation of India के द्वारा UPI सेवा की सुरुवात की गई और यह पूछा जा सकता है कि UPI किस year launch किया गया तो 11 अपरेल 2016 को UPI सेवा की सुरुवात हुई उके तो आप देखते हैं अगला question और अगला question है LibreOffice Writer में heading 3 लगाने की shortcut की क्या है यह भी काफी common question इस question कर I answer हो जाएगा option एक control plus 3 heading 3 या फिर इसी तहिके से control 1,2,3,4,5 headings की अलगलग shortcut कीज होती है अगर आपको heading 3 लगाने तो control plus 3 heading 4 लगाना है तो control plus 4 का इस्तेमाल किया जाता है और अगला question है यदि आपके computer में date और time गलत है तो कहां से सही करेंगे profile setting, system setting, control panel या फिर उप्रोक्त सभी तो जल्दी से बताए इस question का right answer क्या होगा उके तो इस question का right answer हो जाएगा option C control panel के माध्यम से आप computer का date और time सही कर सकते है और अगला question है दुनिया का पहला browser कौन सा है तो जल्दी से बताए इस question का right answer क्या होगा www, mosaic, aids या फिर सफारी तो दुनिया का सबसे पहला non-GUI based जो web browser है वो है www जिसका full form होता है worldwide web तो इस question का right answer हो जाएगा option A और इसी तरह से एक और question पुछा जाता है दुनिया का सबसे पहला GUI means graphical user interface पे आधारित web browser कौन सा है तो इसके इस question का right answer हो जाएगा option B Mosaic एक और question पुछा जाता है कि सबसे latest browser कौन सा है तो latest browser की अगर हम बात करें तो यह होता है aids जो कि window 10 के साथ Microsoft company की तरफ से launch किया गया है safari एक web browser है जो कि apple company का एक web browser है तो यहां से भी कई सारे questions पूछे जा सकते हैं जैसे एक पूछा जाता है apple company के browser का नाम क्या है 10 के साथ में किस browser को launch किया गया है तो 8 जे एक browser है जिसको बेंडो 10 के साथ में launch किया गया है तो कुछ और important points देख लेते हैं क्योंकि यहां से कई सारे questions पूछे जाते हैं triple C exam में तो यहां पे पूछा जाता है www का विसकार किस ने किया तो Tim Berners-Lee नाम की एक scientist थे जिन्होंने 1990 में www जिसका full form होता है worldwide web का विसकार किया था और इसी तरह से एक और question पूछा जा सकता है कि Mosaic web browser को कब विक्सित किया गया तो 1993 में Mosaic जो की graphical user interface पे आधारित सबसे पहला web browser है और इसको double up किया था Mark Anderson ने तो यह भी कई बार exam में पूछा गया है Mosaic web browser को किस ने double up किया तो Mark Anderson ने 1993 में GUI पे आधारित web browser डबलब किया जिसका नाम था Mosaic और अगला question देखते हैं calc windows में कितनी scroll bar होते हैं तो जल्दी से बताए इस question का right answer क्या है उकित इस question का right answer हो जाएगा option B दो scroll bar होते हैं अगर आप calc open करते हैं यहाँ पे example के तोर पे मैं आपको दिखा रहा हूँ मैं आप एक calc open करता हूँ तो यहाँ पे आपको vertical scroll bar और horizontal दोनों ही दिखते हैं जबकि अगर हम writer की बात करें तो यहाँ पे default troop से एक ही होता है तो यहाँ पे अगर हम writer open करेंगे तो दिखिए यहाँ पे सिर्फ vertical scroll bar रहता है default troop से अगर आप इस page को जूम करेंगे तब जाके यहाँ पे horizontal जो हमारा scroll bar होता है वो आएगा तो यहाँ पे default troop से दो scroll bar होते है वर्टिकल और horizontal उके तो अगला question है CRM का पोन रूप क्या है तो जल्दी से comment box में बताई इस question का right answer क्या होगा और इस question का right answer है option है customer relationship management अगला question देखते हैं vacuum tube को कब डिकसित किया गया तो यह काफी popular question है कई बार exam में पूछा गया इस question का right answer है option है 1904 में vacuum tube को बिकसित किया गया था इस पे बेस कई सारे और भी questions पूछे जा सकते हैं एक एक करके देख लेते हैं यहाँ पे दो points को मैंने लिखा है सबसे पहला point है vacuum tube का विसकार किस ने किया एक question पूछा जा सकता है तो John Ambrose Flaming ने 1904 में vacuum tube का विसकार किया अब यहाँ पे एक और question पूछा जा सकता है कि इसको और किस किस नाम से जानते हैं तो thermonic valve, vacuum, diode, canotron, thermionic tube या फिर flaming valve के नाम से भी vacuum tube को जाना जाता है इन में से कोई भी नाम दिया जा सकता है और पूछा जा सकता है इसका अविसकार किस ने किया तो यह याद रखिएगा यह सभी नाम vacuum tube के हैं जिसको John Ambrose Flaming ने 1904 में इसका अविसकार किया था तो आई देखते हैं अगला question और अगला question है personal computer किस प्रकार का computer है बहुत सिंपल दे question है mini, micro, mainframe या फिर उप्रोगत सभी तो थोड़ा सा जल्दी करते हैं और इस question का right answer हो जाएगा micro option भी इस question का right answer है personal computer, micro computer का example है और अगला question है प्रतम generation के computer में storage के लिए किस का प्रियोक हुआ punch card, punch tape, magnetic drum या फिर ए तथा भी दोनो तो first generation में stories के लिए magnetic drum का इस्तिमाल किया गया इस question का right answer हो जाएगा option C, magnetic drum तो यहाँ पर मैंने एक image रखी है जिससे आपको पता चलेगा याद रहेगा कि magnetic drum क्या होता है तो आप यह देख सकते हैं magnetic drum है इस तरही की magnetic drum था जिसका इस्तिमाल first generation में data store करने के लिए किया गया और अगर हम बात करें इसके विकास की या इसके अविसकार की तो आस्टेलिया में 1932 में गुस्ताव तैसिक द्वारा इसका अविसकार किया गया था तो यहां से भी questions पूछे जा सकते हैं कि magnetic drum का आविसकार किस year में किया गया तो 1932 में किया था किस country में या किस देश में किया गया तो आस्टेलिया में किया गया किस के द्वारा किया गया था गुस्ताव तैसिक के द्वारा इसका आविसकार किया गया था ये point अलक्सी note करते रही है, ओके तो आप देखते हैं अगला question, और अगला question है, calc में count function केवल संख्याओं को गिनता है, तो ये question true होगा ये false होगा, जल्दी से comment box में बताइए, बिल्कुल size question का right answer हो जाएगा true, count functions तरिफ संख्याओं को गिनता है, जबकि count एक function होता है, जो कि alpha numeric values को भी count करता है, means alpha weights और numbers दोनों को count करना है, तो हम count एक का इस्तिमाल करेंगे, और सिर्फ संख्याओं को count करना है, तो उसके लिए हम count function का इस्तिमाल करते हैं, और अगला question है, calc में new time zoom क्या है, ये काफी popular question है, x66 exam में पूछा जाता है, ओके तो इस question का right answer है option D, new time means minimum zoom होता है 20%, और comment box में बताई, impress का minimum zoom क्या है, तो अगला question देखते हैं, आटी जीएस की new time सीमा 5 लाख है, तो इस question का right answer हो जाएगा false, आटी जीएस की new time सीमा होती है 2 लाख, 2 लाख या 2 लाख से उपर की amount को online payment करने के लिए, भेजने के लिए आटी जीएस का इस्तिमाल किया जाता है, जबकि 2 लाख से कम amount को transfer करने के लिए, NEFT का इस्तिमाल किया जाता है, और अगला question है, slide sorter view में slide automatic alphabetical order में sort हो जाती है, तो जल्दी से बता इस question का right answer क्या होगा true या फिर false, बिल्कुल साइज, इस question का right answer हो जाएगा false, alphabetical order में automatic sort नहीं होती है, slide sorter view में आप अपने अनुसार slides को arrange कर सकते हैं, sort कर सकते हैं, और अगला question है, what text जो एक website को दूसरी website से जोड़ता है, web text, hyper text, link text, तो इस question का right answer क्या होगा, जल्दी से बताए, जिनका भी आज 60 plus question correct होगा, वो लोग आराम से टपल सीक exam qualify कर लेंगे, और जिनका 70 या 80 plus होता है, तो वो लोग एक अच्छे grade से टिपल सीक exam qualify करेंगे, और जिनका आज 50 से कम questions correct होता है, उनको और थोड़ा सा मेनत करने के ज़रूरत है, आप लोग demotivate बिलकुल भी मत होएगा, थोड़ी से मेनत कीज़े, आपका भी 50 plus, 60 plus answers correct होगे, और आप भी एक बार में अच्छे से, आप भी एक बार में एक अच्छे grade से टिपल सीक exam qualify करेंगे, तो बस थोड़ी से मेनत करते रहे हैं, इसके जरूवत है, तो इस question का right answer option भी hypertext, ओके तो आप दिखते हैं अगला question, आरेम कमांड का क्या प्रियोग है, और ये question पूछा गया है, Linux कमांड से related एक question है, तो आरेम एक कमांड होता है, जिसका Linux में इस्तिमाल किया आता है, clear directory को clear करने के लिए, या फिस sub directory इसको clear करने के लिए, तो इस question का right answer हो जाएगा option D, ए तथा B दोनो, clear directory and clear sub directory, ये question काफी popular है, के बर अर्गसाम में पूछा गया, अगर आपको right answer नहीं पता है, तो इसका snapshot लीजिए और याद कर लीजिएगा, तो आप देखते हैं अगला question, और अगला question है, 200 रुपए के note का रंग stone gray होता है, तो अभी अभी मैंने सभी new currencies के notes के बारे में, काफी details में बताया था, तो अब बताए इस question का right answer क्या होगा, तो इस question का right answer हो जाएगा false, stone gray color होता है 500 रुपीज के नए note का, उकी तो आप देखते हैं अगला question, MS Word का new thumb zoom 50% होता है, तो अभी भी कुछ questions MS Word, Excel, PowerPoints related पूछे जाते हैं, लेकिन ना के बराबर बहुती कम questions होते हैं, जैसे कि December month के 666 exam में, कई अलग-अलग shift में इस तरह की questions मुझे देखने को मिलें, जो कि Word, Excel, PowerPoint से related थे, MS Word में new thumb zoom होता है 10%, जबकि यहां पे लिखा है 50%, और अगला question ने record की shortcut की क्या है, तो अब जल्दी से बताएं, इस question का right answer क्या होगा, और कई लोग सोच रहे होंगे record होता क्या है, तो इसके बारे में हम देख लेते हैं, यह question पूछा क्या है, LibreOffice writers related, तो यहां पे हम writer open करते हैं, अगर आप यहां पे edit menu के अंदर जाएंगे, तो आप देख सकते हैं, track change एक option दिया गया, यहां पे record, control plus shift plus c, इसकी shortcut की होती है, track change क्या होता है, मैंने writer की videos में practically बताया था, तो अगर आपने writer impress calc की videos नहीं देखे हैं, तो आप हमारे चैनल की playlist में जाके, LibreOffice calc impress writer की videos देख सकते हैं, इसके लिए अलग से मैंने एक playlist बना दी है, उके तो इस question का right answer हो जाएगा, option A, control plus shift plus c, और अगला कुछने, OSI model की hardware layer क्या है, network layer, physical layer, data link layer, या फिर उप्रोक्त सभी, अब देखें, यहां से कई सारे questions पूछे जाते हैं, जैसे पूछा जाता है, OSI क्या है, तो OSI का full form होता है, open system interconnection, अब यहां से पूछा जाता है, OSI model में कितनी layers होती हैं, तो total 7 layers होती हैं, अब यह पूछा जा सकता है, कौन कौन से layer होती हैं, तो उसको याद करना है, तो इसके बारे में पहले में कई बार बता चुका हूँ, A, P, S, T, N, D, P, आप यह याद खर लीजे, सारी layers के नाम याद हो जाएंगे, A का full form हो जाएगा यहां पे, application layer, P का मतलब होता है, presentation layer, S का मतलब होता है, session layer, T का मतलब होता है, transport layer, N का मतलब होता है, network layer, D का मतलब होता है, data link layer, और P का मतलब होता है, physical layer, physical layer सबसे पहली layer होती है, जबकि application layer सबसे अंतिम, सात्वी layer होती है, ओके और यहाँ पे इस question में पूछा गया है, OSI model की hardware layer कौन सी है, तो इस question का right answer हो जाएगा, option B, physical layer, hardware layer होती, OSI model की, तो B इस question का right answer है, तो अब देखते हैं अगला question, अगला question है, justify की shortcut की क्या है, बहुत simple जग्वे question है, और काफी लोग ऐसे भी हैं, जिनको नहीं पता है, justify क्या होता है, तो इसको भी हम एक बार practically देख लेते हैं, ताकि उनको भी समझ में आए, कि justify क्या होता है, कई बार आपने सुना होगा, और इसकी shortcut की होती ही, control plus J, लेकिन justify क्या होता है, यह साइद कुछ लोगों को नहीं पता है, तो यहाँ पे dummy text हम insert करते हैं, तो इसके लिए हम shortcut key उज़ करेंगे, DT, और इसके बाद जैसे आप press करते हैं, F3, यहाँ पे dummy text आ जाएगा, तो देखिए dummy text आ चुका है, अब अगर आप यहाँ पे देखेंगे, तो यहाँ देखिए जितना भी text है, वो हमारा left hand side में, एक line में है, है, वो equal नहीं है, तो अगर आप इसको equal करना चाते हैं, दोनों तरब से, तो हमें justify करना होता है, तो उसके लिए सबसे पहले क्या करना है, इस text को हमें select करना है, उसके बाद जैसे हम control J प्रस करेंगे, यह justify हो जाएगा, अब अगर आप इस text को देखेंगे, तो दोनों ही direction में, left और right दोनों ही positions में, इनकी जो line की लंबाई है, वो बराबर है, तो यह होता है justify, तो इस question का right answer यह option B, control plus J, और अगला question है, F10 से F14 तक की संख्याओं में, A9 जोडने पर क्या formula लिखेंगे, अगर आपको F10 से F14 तक की संख्याओं में, E9 जोडना है, तो इसको किस तरह से लिखेंगे, तो इस question का right answer हो जाएगा, option E, equal sum, क्योंकि हमें जोडना है, तो sum का function इस्तेमाल करेंगे, और जब एक particular range में हमें values को जोडना होता है, तो यहाँ पर हम colon का इस्तेमाल करते हैं, जैसे F10 colon F14, plus E9 भी उसके साथ जोडना है, तो यहाँ पर plus करते हैंगे A9, तो इस question का right answer हो जाएगा, option A, और अब दिखते हैं अगला question, राइटर में default page orientation क्या है, तो page orientation दोतरा के होते हैं, portrait और land list के, तो अगर हम writer की बात करें, तो इसका default page orientation होता है, portrait, तो इस question का right answer हो जाएगा, option A, portrait, और अगर हम बात करें, impress की, तो इसका default page orientation होता है, land list, जबकि calc और writer, इन दोनों का page orientation default होता है, portrait, जबकि impress का default page orientation है, वो होता है, land list, के याद रखिएगा यहां से भी questions पूछे जाते हैं उके तो आप देखते हैं अगला question calc में sort वा filter का प्रियोग करने के बाद seat को edit नहीं कर सकते तो sort और filter का इस्तिमाल किया जाता है data को sort करने के लिए या फिर filter करने के लिए तो क्या इन दोनों का apply करने के बाद seat के data को edit नहीं किया जा सकता है तो इस question का right answer हो जाएगा false edit किया जा सकता है और अगला question जो की काफी simple सा है जल्दी से बता है इस question का right answer क्या है calc में formula किस से शुरू होता है बिलकुल सा है इस question का right answer है option A equal sign से calc या फिर excel दोनों में formula लिखने से पहले equal sign का इस्तेमाल करते हैं अगर आप equal sign नहीं लगाते हैं तो उस case में क्या होता है formula उसी तरह से उस cell के अंदर लिखा रहेगा वो formula काम नहीं करेगा जब हम उस formula में सबसे पहले equal sign लगा देंगे उसके बाद अगर हम उसे execute करेंगे तो वो formula वापे काम करेगा और उससे related जो value होगी वो उस cell के अंदर input हो जाएगी तो अब अगला question RTGS की नियुन्तम सीमा 5,00,00 वा NFT में कोई नियुन्तम सीमा नहीं है तो अभी-अभी RTGS और NFT की सीमा के बारे मैंने discuss किया बिल्कुल सही question का right answer हो जाएगा false और अगला question है freeze row या column करने के बाद first row या column freeze हो जाती है इम data दिखाई पड़ता है तो freeze row या freeze column क्या होता है इस बारे में practically मैंने कई-कई बार अपनी वीडियोस में बताया है calc के वीडियोस में मैंने बताया है तो इस question का right answer हो जाएगा true और अगला question है अलग-अलग color का प्रियोक चार्ट में अलग-अलग आंकडे दिखाने के लिए करते हैं तो अगर आप calc अंदर कोई chart डिसाइन करते हैं आपको पता होगा वहाँ पे कई अलग-अलग तरह के colors का इस्तिमाल किया जा सकता है तो अलग-अलग तरह के आंकडों को दिखाने के लिए अलग-अलग color का इस्तिमाल किया जाता है तो इस question का right answer हो जाएगा true उके तो अब देखते हैं अगला question तारों का जाल किस topology में होता है तो अब हम अगर topology के बात करें जैसे कि यहाँ पे topology word इस्तिमाल किया गया है तो star, ring, mess, bus, hybrid, tree यह होती है topologies topology का मतलब होता है systems को आपस में किस तरह से connect करना है यह होता है topology तो अगर हम star topology के बात करें तो यहाँ पे central hub होता है उसके साथ में systems आपस में connect होता है यह होता है start topology और एक और topology होती है जिसको बोलते है mess topology mess topology के अगर हम बात करें तो यह होता है एक तरीके का तारों का जाल अब यह तारों का जाल क्यों होता है इसको भी हम समझ लेते हैं जो Match Stramology होता है उसमें जितने भी systems होते हैं वो सभी system एक दूसरे के साथ directly cable के माध्यम से connected होते हैं अगर यहां पे 5 systems हैं तो यह सभी system एक दूसरे के साथ direct cable से connect होंगे तो इसी तरह से यहाँ पे क्या होगा जब इन सभी को आपस में हम connect करेंगे तो बहुत सारे cables की requirement होगी जिसकी वज़े से यहाँ पे एक जाल सा बन जाएगा तो इस वज़े से इसको बोलते हैं तारू का जाल किस topology में होता है तो इस question का right answer हो जाएगा option C mess topology में तारू का जाल होता है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं in which topology is the wire mess इसी वज़े से इसका mess नाम भी रखा गया है mess topology तो इसको याद रखिएगा क्योंकि कई लोग confused हो जाते हैं और कई लोगों को मैंने बताते हुए सुनाएं कि यहाँ पे start topology इस question का right answer होगा जो कि बिलकुल पूरी तरीके से गलत है तो इस question का right answer है option C mess topology तो आप देखते हैं अगला question LinkedIn profile public या private दोनों हो सकती है तो LinkedIn एक social media platform है तो इस question का right answer हो जाएगा true LinkedIn profile private या public दोनों तरह की हो सकती है दोनों options होते हैं आप जिस तरह से अपनी profile को रखना चाहें रख सकते हैं private कर सकते हैं या फिर आप public भी कर सकते हैं और अगला question है OSI का पूरूरूप क्या है तो अभी मैंने इसका full form बताया था जो जल्दी से बताया इस question का right answer क्या होगा तो इस question का right answer है option B open system interconnection जो की एक networking model है और अगला question है आधार द्वारा hospital में क्या सुविधा मिलती है OPD booking, lab report, blood availability या फिर उप्रोक्त सभी तो इस question का right answer हो जाएगा option D प्रोक्त सभी आधार के माध्यम से government के द्वारा एक सुविधा start की गई है जिसका नाम है ORS जिसका मतलब होता है online registration system यहाँ पे आप अपने आधार card के माध्यम से OPD booking कर सकते हैं, lab report देख सकते हैं या फिर blood availability की जानकारी भी ले सकते हैं और अब अगला question देखते हैं Outlook के साथ attachment की अधिक्तम सीमा क्या है और इसी तरह से question पूछा जाता है email के माध्यम से अधिक्तम कितने size की file को भीजा जा सकता है तो इन दोनों question के अलग-अलग answers होंगे अगर हम email की अधिक्तम सीमा की बात करें तो होता है 25 MB जबकि अगर हम outlook की बात करें तो इस question का जो right answer है वो option हो जाएगा B और अगला question है निमन में कौन Libre office का formula नहीं है ये भी काफी popular question है min, max, avg या फिर इन में से कोई नहीं तो इस question का right answer है option C avg नाम से कोई भी formula नहीं होता है इसके जगे पर average एक formula इस्तिमाल किया आता है जबकि min, max ये दोनों formula Libre office calc में इस्तिमाल होते है और अगला question है 100 रुपए और 200 रुपए के नए note का आकार समान है इसी वज़े से मैंने अभी सभी currencies के notes के बारे में काफी detail में बताया था क्योंकि इस तरह के काफी सारे questions triple C exam में पूछे जाते है तो आप बताए 100 रुपए के नए note का जो size है वो समान है बिलकुल size question का right answer हो जाएगा false इन दोनों notes का जो size है वो अलग-अलग है और अगला कुछ ने LibreOffice impress में छबी means image को handout mode में बदला जा सकता है तो impress के वीडियोस में मैंने बताया है handout क्या होता है इसका क्या इस्तिमाल होता है handout एक audience notes होता है जब आप कोई presentation बनाते हैं उसकी जो print copy होती उसको आप handout mode में print कर सकते है तो उस case में क्या होता है कि आप उस handout को खुद presentation देने के लिए भी इस्तिमाल कर सकते हैं या फिर जो audience में लोग बैठे होते हैं उनको भी हम उसको distribute कर सकते हैं उसमें slide की जानकारी होती है जो आप slides लिखते हैं या बनाते हैं वो सभी slides के छोटे-छोटे pictures रहते हैं जो कि handout के form में रहते हैं और एक handout में maximum आप 9 slide को print कर सकते हैं ये भी question एक टपल सी exam में पूछा जा चुका है कि एक handout में अधिक्तम कितनी slide print की जा सकते हैं तो 9 slide अधिक्तम print की जा सकते हैं तो इस question का right answer हो जाएगा true आप image को handout mode में बदल सकते हैं और अगला question है जो सबसे कमजोर password है तो इन में से कौन सा ऐसा password है जो सबसे कमजोर है जल्दी से बताइए ये काफी simple question है इस question का right answer है option C Delhi88 बहुत simple सा password है जो की सबसे कमजोर है हमेशा जब भी आप किसे account का password setup करते हैं तो वहाँ पे आप कोई special character alphabets में आप lower case अपर case के साथ में numbers का भी इस्तेमाल करें जैसे यहाँ पे देखे P at the rate SS इस्ताइगे से alphabets, capital और lower दोनों case में इस्तेमाल किया गया प्लस यहाँ पे special character का भी इस्तेमाल किया गया आप option D देख सकते हैं जो की सबसे better तरीका है password का यहाँ पे special character upper case letter, lower case letter और numbers का इस्तेमाल किया गया जो की password का सबसे secure format माना जाता है और अगला question है प्लस के छोर और text के बीच की दूरी को margin कहते हैं तो अगर आप इस page layout को देखते हैं तो यहाँ पे दिखिए उपर की तरफ यह जो area है वो हमारा margin area होता है उपर यहाँ पे इस जगे पे यह जो हमारा area है वो margin area इसी तरीके से left, right, up, down, चारो direction में margin area होता है तो यहाँ पे लिखा गया प्रस्ट के छोर और text के बीच की दूरी को margin कहते हैं तो इस question का right answer क्या होगा? True बिल्कुल सही question का right answer हो जाएगा? True तो देखते हैं अगला question PC को switch से connect करने के लिए कौन से cable का उप्योग करते हैं? तो इसको अच्छे से देखे पहले इस question को switch का मतलब वो switch board नहीं जहां से हम power supply करते हैं switch एक networking device होता है जिससे हम अपने PC means computer को connect करते हैं तो switch और PC को आपस में connect करने के लिए कौन से cable की आवस्यक्ता होगी? coxial cable, fiber optic, twisted pair या फिर उप्रोक्त सभी? तो इस question का right answer है option C twisted pair cable का इस्तिमाल किया जाता है अब एक और question यहां से पूछा जा सकता है कि इन cables में सबसे ज़्यादा data transfer करने की दर किस cable की है या किस cable की छमता है सबसे ज़्यादा गती से data भेजने की तो इस question का right answer हो जाएगा fiber optic और अगला question है middle language, low level language, high level language, computer की language है तो computer की एक ही language होते है जिसको बोलते है machine language तो इस question का right answer हो जाएगा false assembly language को हम middle level language बोलते है और machine language को हम low level language बोलते हैं लेकिन यहाँ पे options में तीनों language के बारे में लिखा गया है जिसकी वेज़ इस question का right answer हो जाएगा false middle language, assembly language को बोलते हैं low level language, machine language होते है जबकि high level language होते हैं वो हमारी programming language होते हैं जैसे C, C++, Java यह सभी क्या है high level languages हैं जिसका इस्तिमाल करके हम programs लिखते हैं और अगला question है प्रस्तुती मींस presentation को print करने के लिए दबाएं कौन से shortcut की के इस्तिमाल करके आप अपनी presentation को print कर सकते हैं बहुत simple से question है बिल्कुल साइस question का right answer option B, control plus P तो control plus P अधिकतर जितने भी applications होते हैं उनमें अगर print करने का कोई option होता है तो shortcut की होते हैं control plus P और अगला question है e-commerce कुछ खरीदने या बेचने से सम्मन्दित है ये भी काफी simple से question है बिल्कुल साइ e-commerce में online माध्यम से चीजों को खरीद या बेच सकते हैं और अगला question है online marketing करने वाली website को क्या कहते हैं अगर आप online माध्यम से marketing करते हैं तो उस website को हम क्या कहेंगे ये भी काफी simple से question है इस question का right answer हो जाएगा option B e-commerce और अगला question है library office में पहली slide को क्या कहा जाता है title slide, main slide, style slide या फिर slide master जल्दी से बताए इस question का right answer क्या होगा और इसके साथ साथ आप previous online test के videos और test series के videos देखते रहे हैं ये हमारे channel की playlist में मिल जाएंगे आप इन सभी playlist को follow करते रहे आपको इस video के discussion में सभी important playlist के links मिलेंगे आप यहां से भी directly उन playlist को देख सकते हैं और अगर आप एक बार में triple C के exam qualify करना चाते हैं तो simply आप सबसे पहले syllabus complete करें जो कि freely हमारे channel पे available है और इसके साथ में आप practice करें उसके लिए भी आप हमारी website www.ganxp.com को follow कर सकते हैं यहां से आप practice कर सकते हैं आपको नए syllabus के recording questions मिलेंगे और जितनी बार आप यहां पे home page पे test देंगे उतनी बार आपको नए-ने questions मिलते रहेंगे ओके तो इस question का right answer हो जाएगा option 8 title slide जो सबसे पहली slide होती है उसको हम title slide के नाम से जानते हैं और अगला question ए ATM card में कितने CVV अंक होते हैं बहुत simple question आप सभी को बता होगा ATM में ATM card के पीछे एक 3 digit का code होता है जिसको बोलते हैं CVV इस question का right answer हो जाएगा option B 3 तो अगला question control plus F4 spread sheet को बंद करता है ये भी काफी simple question इस question का right answer हो जाएगा true spread sheet को बंद करना है writer calc impress को बंद करना है तो control plus F4 का इस्तिमाल कर सकते हैं क्या हम एक से अधिक लोगों को एक साथ mail भेज सकते हैं बहुत simple दे question है जल्दी से बताएगा बेलकुल सा इस question का right answer है true हम multiple persons को एक साथ mail भेज सकते हैं उन सभी के email IDs को two field में कॉमा से separate करके लिखना होता है इसके बाद उन सभी को आप एक साथ mail भेज सकते हैं और अगला question है जो की काफी interesting है YouTube पर अधिकतम कितने चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं ये भी question पिछले महिने means December की triple C exam में पूछा गया है YouTubers अधिकतम कितने चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं तो I hope आप सभी ने हमाई चैनल को सब्सक्राइब किया होगा अगर नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजे जल्दी हम कुछ नय को से स्टार्ट करने वाले है और आने वाले दिनों में अगर आप ओ लेबल की तयारी करना चाते है तो आप सभी को पता होगा ओ लेबल कभी syllabus रिवाइज हो चुका है चेंज हो चुका है नया syllabus आया है काफी interesting subjects हैं और सभी subject पे based हम syllabus जल्दी से नई classes start करने वाले हैं तो आप हमारे चैनल पे बने रहेगा हमारे चैनल को subscribe कर लिजे तो अगर हम इस question के right answer की बात करें तो इस question का right answer है option D आप YouTube पर अधिक्तम 2000 चैनल को subscribe कर सकते हैं लेकिन यहाँ पे एक limit भी होते हैं पर डे आप maximum 500 चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं वोकि अगला question एक cloud computing हर एक computer उपकरण के लिए आवस्यक है काफी popular question है इस question को कई बार triple C exam में पूछा गया है बिल्कुल साइस question का right answer बुजाएगा false cloud computing के लिए हर एक उपकरण means computer उपकरण के लिए आवस्यक नहीं है और अगला question है रोम memory को firm bear के नाम से भी जाना जाता है तो आप बताएगे जल्दी से इस question का right answer क्या होगा रोम एक primary memory है जो कि non-volatile है means power off होने के बाद भी यहाँ पे data store रहता है तो इस question का right answer हो जाएगा false हम bios को firm bear कहते है जो कि room के नदर store होता है ना कि room को firm bear तो अगला question देखते है रो और column के बीच की दूरी को क्या कहते है cell, workbook, workseat या फिस seat बिल्कुल size question का right answer हो जाएगा option A cell और अगला question देखते हैं 3D system में 2D system चल सकता है तो यह भी काफी simple question है इस question का right answer हो जाएगा true 3D system में आप 2D system चला सकते हैं पर 2D system में 3D systems आप नहीं चला सकते हैं और अगला question है Instagram से किसी image को save किया जा सकता है और कई बार exam में पूछा जाता है Instagram किस से सम्मन्दित है तो Instagram की parental company है Facebook तो Instagram फेस बुक से सम्मन्दित है और इस question में पूछा गया Instagram से किसी image को save किया जा सकता है तो आप इसे बहुत से लोग होंगे जो Instagram को follow करते हैं इस्तेमाल करते हैं तो जल्दी से बता इस question का right answer क्या होगा और आप हमें ग्यान XP Instagram पे search करके follow कर सकते हैं तो इस question का जो right answer है हो जाएगा false आप Instagram से image या video को save नहीं कर सकते हैं और अगला कुछ ने Windows में extension 4 अच्छर का हो सकता है तो extension की बात करें तो जितनी भी files होते हैं उन सभी का एक उनको पहचानने के लिए extension होता है जैसे doc file होते है उसका extension होता है doc text file का extension होता है txt और executable file का extension होता है ext तो क्या extension 4 अच्छर का हो सकता है जैसे txt, doc, exe तो आप बता है इस question का right answer क्या होगा बिल्कुल सा इस question का right answer होगा true क्योंकि 3 अच्छर या 4 अच्छर का हो सकता है एक example आपको बताते हैं docx आपने सुना होगा एक extension होता है जो कि अगर आपने office 2017 में कोई word में file बनाई है excel में file बनाई है तो वहाँ पे x लगा रहता है जैसे word की file होगे तो docx होगा जो कि 4 character का एक extension है तो यहाँ पे जो windows में extensions होते हैं 4 letters के भी हो सकते हैं तो देखते हैं अगला question paint का file extension क्या होता है तो यह काफी simple से question आप सभी को बता होगा तो जल्दी से बताए बिल्कुल साइस question का right answer है option A BMP और इसका full form होता है bitmap और अब अगला question देखते है वाइरस computer से software और hardware को खराब कर देता है पर data को नहीं तो क्या virus computer के software और hardware को सिर्फ खराब करता है data को नहीं खराब करता है बहुत simple question इस question का right answer हो जाएगा false hardware software और data इन तीनों को virus खराब कर सकता है और अगला question है email पत्र आप अपने mailbox में प्राप्त करते हैं बिल्कुल साइस question का right answer हो जाएगा true आप email को अपने mailbox में receive करते हैं तो अगला question है outlook एक email सेवा है जो इसके द्वारा प्रदान किया जाता है यहाँ पर थोड़ी सी typing mistake है यहाँ पर होना चीक किसके द्वारा प्रदान किया जाता है Google, Apple, Microsoft या फिर Adobe यह भी काफी simple सा question है इस question का right answer हो जाएगा option C Microsoft की email सेवा है outlook और अगला question है CC का पूर्ण रूप क्या है यह भी email से जुड़ा हुए question है काफी popular है कई बार exam में पूछा जाता है इसका full form होता है carbon copy तो इस question का right answer हो जाएगा option A अगर आप कई लोगों को एक साथ mail भेज रहें और आप यह चाते हैं कि उन सभी को पता चले कि यह email किस-किस को भेजा गया है तो email भेजने के समय CC का एक field होता है जहां पे आप उन सभी के email IDs को type कर सकते हैं और वहीं पे एक BCC का option होता है जिसको बुलते है blind carbon copy मालीजे आप 10 लोगों को email भेजना चाते हैं और आप यह चाते हैं कि इन में से किसी को यह ना पता चले कि यह email किस-किस को भेजा गया है तो उन सभी के email IDs को हम BCC में type करते हैं ओके तो अगला question देखते हैं अगला question है outbox और send box दोनों एक हैं तो जब आप किसी को mail भेजते हैं और वो email उस तक नहीं पहुंचता है तो उस time तक जो email होता है वो outbox के अंदर store रहता है और जैसे वो email उस तक पहुंच जाता है वो receive कर लेता है वो email outbox से send box में आ जाता है तो यहाँ पर इस question में पूछा गया outbox और send box दोनों एक हैं तो इस question का right answer हो जाएगा false क्योंकि यह दोनों एक नहीं है तो अगला question देखते हैं IPv6 address का size क्या है और इसी तरीके से IPv4 का भी size पूछा जाता है तो IPv4 का size होता है 32 bits तो इस question का right answer हो जाएगा option C 128 bits यह इसका size होता है और कई बार इसको bytes में convert किया जाता है तो 128 को अगर आप 8 से divide करते हैं तो इसका जो answer आएगा होगा 16 तो कई बार options में इस तरह से bits को bytes में convert करके रखा जाता है और पूछा जाता है इनमें से right answer क्या होगा तो उनमें से अगर bytes में convert किया गया है तो यहां पर एक option होगा 16 bytes जो की correct answer हो जाएगा तो अगला question है spelling जाज करने की shortcut की क्या है F7 F12 F8 या फिर F9 यह भी काफी simple question है इस question का right answer हो जाएगा option A F7 spelling check करने की या जाचने की shortcut की है और अगला question है BCC का pull loop क्या है अभी मैंने बताया BCC क्या होता है किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है बिल्कुल साइए इस question का right answer होगा blind carbon copy तो option A is question का right answer है और अगला question देखते है ADSL BCS प्रकार की DSL DSL का full form होता है digital subscriber line है जिस पर upload गती download से भिन है तो यहाँ पे model paper की आज जितने भी हम questions discuss करें वो सभी की सभी questions दिसमबर 2019 के triple C exam में पूछे गे important questions है इनमेंसे बहुत से questions है जो पिछले कई-कई मैनों से repeat हो रहे है तो आप इन सभी questions को अच्छे से याद कर लीजेगा ओके तो जल्दी से बताए इस question का right answer क्या होगा इस question का right answer हो जाएगा true ADSL का full form होता है asymmetric digital subscriber line जो कि एक बिशेश प्रकार की DSL line है means digital subscriber line है जिस पे upload और download दोनों के गती अलग-अलग होती है इसकी दोनों के speed होते वो अलग-अलग होती है ओके तो आप दिखते हैं अगला question और अगला question है email में सभी attachment सुरच्छित है बिल्कुल साइस question का right answer हो जाएगा false सभी attachment सुरच्छित नहीं होते हैं इसी वज़े से बोला जाता है जब भी आप कोई mail में attachment आता है तो अगर किसी unknown के द्वारा उस mail को भेजा गया उस attachment को कभी open ना करें क्योंकि इसमें virus होने की सम्मावना जादा होते है तो यह हमेशा सुरच्छित नहीं होता है तो आज के टेस्ट का last question है उमीद करते हैं इससे काफी कुछ नया सीखने को मिला होगा तो प्लीज हमाई इस वीडियो को लाइक और से जरूर कीज़ेगा और जो लोग फरवरी मन्त में triple C exam देने जा रहे हैं उन सभी को मेही तरब से धेर साही सुब काम ना है आप लोग अपने exam के कुछ questions हमें जरूर send कीज़ेगा questions send करने के लिए आप हमारा whatsapp number note down कर सकते हैं जो की screen पे दिया हुआ है आप चाहें तो हमें facebook पे send कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो हमें mail कर सकते हैं info.gyanxp.gmail.com तो अगर आप अपने exam की questions भेजते हैं तो उन questions को हम same day discuss करते हैं आपको पता चलता है उन questions के right answer क्या है प्लस जो आने वाले दिनों में जिन लोगों का double C exam होता है उन सभी को in questions से काफी help मिलते हैं तो उमीद करते हैं आप सभी लोग हमें questions जरूर भेजेंगे और आप सभी practice करने के लिए हमारी website www.gyanxp.com पर widget कर सकते हैं यहां पर आपको triple C news labels के recording questions मिलेंगे तो आप यहां से practice करते रहें और साथ में आप हमारे channel की playlist में जाके important questions के videos देखते रहें test reads नाम की playlist है आप इसको follow कर सकते हैं यहां पर आपको सभी news labels पर based questions मिलेंगे जो कि Hindi और English दोनों language में हैं आप इसको भी follow कर सकते हैं और इस video के discussion में आपको काफी अलग अलग तरह की important playlist के links मिलेंगे जिसको आप follow कर सकते हैं जैसे shortcut keys के videos मिल जाएंगे उसकी playlist मिल जाएगी banking related कुछ questions पुछे जाते हैं उसके लिए मैंने अलग से playlist बना दी है जिसका नाम मैंने रखा है banking topic तो आप इस playlist को follow कर सकते हैं Libre Office, Writer, Calc और Impress इन सभी के अलग से मैंने एक playlist बना दी जिसमें आपको एक साथ ये सभी videos मिल जाएंगे इसमें आपको shortcut keys भी मिल जाएंगी Writer, Calc, Impress, इन तीनों की shortcut keys मिल जाएंगे इसके भी अलग से एक playlist बना दी है प्लस अगर आप चाहें तो CCC News Slabers के एक अलग से playlist है आप उसे भी follow कर सकते हैं CCC News Slabers online class नाम की playlist होगी जहां से आप CCC News Slabers के वीडियोस देख सकते हैं जो कि Slabers बेस्ट हैं, ओके तो आप सभी को अगर पसंद आए तो प्लीज आप अपने social media network, whatsapp, facebook इन सभी पे share करते रहीगा तक कि जाता से ज़्यादा लोग हमाई साथ जुड़े और उन सभी के मैं help कर पाऊं तो जाने से पहले अगर आपने इस वीडियो को like नहीं किया है तो please like करें और साथ में अगर आपने अभी तक हमाई चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe बटन टेक क्लिक करके subscribe करें साथ में bell icon on करें ताकि जब भी हमारा कोई video upload होता है उसका notification आप तक पहुंचता रहे है और जल्दी हम O level news labels की classes start करने वाले हैं तो आप हमारे साथ बने रहेगा ओके तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए bye bye thank you thank you for watching